तो नमस्कार सारे व्यूअर्स से और जुड़ गए हैं इस लाइव मैच में। Colombo star versus Jaffna Kings का ये मुकाबला है, दसवां ये मुकाबला है लंका प्रीमियर लीग का। और यहाँ पर एक तरफ होंगे एंजेलो मैथ्यूज, एक तरफ होगी शोएब मलिक की टीम। यहाँ पर देखते हैं कौन सी टीम किस पर भारी पड़ती है। जाफना किंग्स का सफर जो है वो काफी बढ़िया चल रहा है, मुकाबले दर बदर मुकाबले जो है वो जीतते हुए नजर आ रही है और टेबल पे टॉप टू के अंदर जो है मौजूद है। आज देखते हैं क्या अपनी एक और जीत दर्ज कर पाएगी कि कोलंबो स्टार यहाँ से एक मजबूत चुनौती जो है पेश कर पाएंगे। तो आप सब लोग जो है जुड़ जाइए हमारे साथ इस मुकाबले में। आप सभी का स्वागत करेंगे अपने इस यूट्यूब चैनल पर cricket live हिंदी पर। तो लाइव हिंदी Commentary जो है cricket live हिंदी पर स्टार्ट हो चुकी है। तो लाइक करिए आप सब लोग, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को, जुड़ रहिए हमारे साथ लाइव हिंदी Commentary में cricket live हिंदी के साथ। मुकाबला बस कुछ ही देर में शुरू होगा यहाँ पर और उम्मीदें करेंगे कि ज़बरदस्त खेल जो है वो दिखाया जाए, यहाँ पर एक अच्छा मुकाबला देखने को यहाँ पर मिल जाए। अभी एक जो एक मुकाबला जो है वो चल रहा है, उसके खत्म होने के बाद तुरंत बाद यहाँ पर दूसरा मुकाबला शुरू होगा। सात बजे होगा टॉस और साढ़े सात बजे ये मुकाबला जो है वो शुरू होगा। उससे पहले डिटेल एनालिसिस जो है वो शशांक भाई लेके आए हैं आप सबके लिए। तो शशांक भाई ओवर टू you, क्या लगता है, क्या, क्या लगता है कौन सी टीम किस पर भारी रहेगी? तो शशांक भाई बताएंगे सारे एनालिसिस यहाँ पर इस मुकाबले के। तो जुड़े रहिए, चैनल को चैनल को सब्सक्राइब करिए, स्ट्रीम को लाइक करिए, एंजॉय करिए इस मुकाबले को।
तो जी हाँ, चलिए भाई सभी व्यूअर्स को एक बार फिर से नमस्कार, स्वागत करते हैं लंका प्रीमियर लीग के आज के इस दूसरे मुकाबले में। मुकाबला काफ़ी बेहतरीन होने की उम्मीद है। Colombo Stars versus Jaffna Kings की टीमों के बीच में खेला जाएगा आज का ये मुकाबला। तो चलिए देखते हैं किस तरह से मुकाबला रहता है। दोनों टीमें काफ़ी तगड़ी हैं, दोनों टीमों ने इस साल लंका प्रीमियर लीग में अच्छा प्रदर्शन करके दिखाया है। हालांकि कोलंबो की टीम अपना पिछला मुकाबला हार के यहाँ तक पहुंची है, जबकि जाफना की टीम ने पिछला मुकाबला काफ़ी कन्विंसिंगली जीता था। तो चलिए आज देखते हैं कि किस तरह से इन दोनों टीमों का मुकाबला होता है। बाकी सभी लोग यार जल्द से जल्द जुड़ जाइएगा। शुरू कर रहे हैं अपना प्री मैच शो, जहां पर बात करेंगे कुछ स्पेशल प्लेयर्स के बारे में।
कुछ ऐसे प्लेयर्स जो आज आपकी टीम को काफ़ी बढ़त दिलवा सकते हैं, कुछ ऐसे स्टार्स के बारे में बात करेंगे जो आज आपकी फैंटेसी टीम को काफ़ी ऊंचाइयों तक पहुंचा सकते हैं। तो चलिए जुड़ चुके हैं आपके साथ, शुरू करते हैं आज के मुकाबले का काउंटडाउन यहां पर शुरू होने जा रहा है। मुकाबला साढ़े सात बजे होगा, उससे पहले हम आपके साथ जुड़ चुके हैं। चलिए ग्राउंड की अगर बात की जाए तो Pallekele international cricket stadium Kandy Sri Lanka के अंदर ये मुकाबला खेला जाएगा। तो पिच बल्लेबाजी के लिए काफ़ी बेहतरीन लग रही है। जी हाँ, अक्सर शाम के जो मुकाबले हैं वहां पर थोड़ा सा आपको ड्यू का जो इफेक्ट है वो जरूर यहां पर देखने के लिए मिलेगा, लेकिन उसके अलावा मेरे ख्याल से जो पिच है वो बल्लेबाजी के लिए काफ़ी बेहतरीन रहेगी। टॉस जीतने वाले बल्लेबाजी टीम आज भी यहां पर टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करना ही प्रेफर करेगी। चलिए बात करते हैं दोनों टीमों के बारे में। जी हाँ, कोलंबो की टीम है एक तरफ, एक तरफ है जाफना की टीम। तो दसवां मुकाबला है लंका प्रीमियर लीग का। अब तक के नौ मुकाबले खेले गए हैं, काफ़ी बेहतरीन रहे हैं अगर देखा जाए हम दर्शकों के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो चलिए आज देखते हैं आज किस प्रकार का मुकाबला ये खेल कर जाते हैं। चलिए एक बार दोनों टीमों की यहाँ पर निगाहें डालते हैं पॉइंट्स टेबल के ऊपर की अब तक इस लीग में दोनों टीमों ने क्या कमाल करके दिखाया है। तो आप देख सकते हैं जाफना की टीम इस समय सबसे टॉप पर है, चार मुकाबले खेले हैं, तीन जीते हैं, सिर्फ एक मुकाबला हारा है। नेट रन रेट भी यहाँ पर काफ़ी कमाल का है, तो छः पॉइंट्स के साथ टेबल टॉपर है इस समय जाफना किंग्स। वहीं अगर बात की जाए कोलंबो की टीम की, तो एक बढ़िया टीम भी यहाँ पर होने के बावजूद तीन मुकाबले अब तक खेले हैं, सिर्फ एक में ही यहाँ पर जीत नसीब हुई है, दो मुकाबलों में हार का सामना करना पड़ा है कोलंबो की टीम्स का, तो इसी वजह से सिर्फ दो पॉइंट्स हैं। जी हाँ, मुकाबला जो सीरीज है वो काफ़ी तेज़ी से आगे की तरफ बढ़ रही है और अगर कोलंबो की टीम को अपनी जगह बनानी है अगले चरण में तो यहाँ से एक बेहतर खेल थोड़ा सा खेल के दिखाना पड़ेगा। चलिए दोनों टीमों के एक बार स्क्वाड के बारे में बात कर लेते हैं। दोनों टीमों का यहाँ पर टोटल स्क्वाड क्या है, फुल स्क्वाड क्या है, प्लेइंग इलेवन के बारे में भी आपको बताएंगे कि कौन कौन से ग्यारह प्लेयर्स आपको खेलते हुए दिखाई दे सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं जाफना किंग्स की। जाफना किंग्स के अगर लोकल प्लेयर्स की बात की जाए, श्रीलंकाई खिलाड़ी, तो यहां पर होंगे तिशारा परेरा, धनंजय डिसिल्वा, महीश तीक्षणा, बिन्हारू फर्नांडो, दुनित वेलबेगे, सुमिंदा लक्षण, संदीरा समर विक्रमा, परवीन जय विक्रमा, दिलशान मधुशंका, निपुण धनंजय, विजयकांत विजय शाक, तीशन विथूषण, त्रिवेंद्रम दिनोशन, आशाम राधिका, अविष्का फर्नांडो और आसित फर्नांडो यहां पर ये होंगे श्रीलंकाई लोकल प्लेयर्स। बात की जाए विदेशी खिलाड़ियों की इस टीम के अंदर कौन कौन है, तो जिमी नीशम है, शोएब मलिक है, जेम्स फुलर है, रहमतुल्लाह गुरबाज है, वकार सलाम कील है, टॉम कोहलर कैडमोर यहां पर आपको खेलते हुए दिखाई दे सकते हैं। हालांकि बात की जाए किन खिलाड़ियों ने अब तक बेहतर प्रदर्शन करके दिखाया, तो मेरे ख्याल से टॉम कोहलर कैडमोर आज एक बार फिर से बल्लेबाजी में यहां इस टीम की यूनिट रहने वाले हैं। उसके अलावा जिमी नीशम यहां पर अगर खेलेंगे आज के मुकाबले में मौका मिलता है तो एक काफ़ी बढ़िया इंक्लूजन हो सकता है। उसके अलावा शोएब मलिक, जी हाँ, एक्सपीरियंस काफ़ी लेकर आते हैं, लेकिन अब तक थोड़ा सा क्रिटिसाइज का सामना जरूर करना पड़ता है, करना पड़ा है क्रिटिसिज्म का बिकॉज ऑफ स्लो बैटिंग। जी हाँ, थोड़ा सा रन रेट अपना बढ़ाना होगा, स्ट्राइक रेट थोड़ा सा अपना यहाँ से बढ़ाना होगा। शोएब मलिक को हालांकि एक्सपीरियंस बहुत है, जिस नंबर पर वो बल्लेबाजी करने के लिए आते हैं उस नंबर पर बल्लेबाजी करते हुए अक्सर काफ़ी लीगों में उन्होंने काफ़ी टीमों को मुकाबले जिताए हैं, तो उम्मीद यही रहेगी जाफना किंग्स की कि शोएब मलिक एक पुराने शोएब मलिक की तरह आज खेलें। चलिए बात की जाए यहाँ पर अगर तिशारा परेरा की बात की जाए, धनंजय डिसिल्वा की बात की जाए, तो सभी के सभी काफ़ी तगड़ी फॉर्म में यहाँ पर हैं। लेकिन सबसे अगर हाईलाइटेड प्लेयर की बात की जाए इस टीम में से, तो आज भी मेरे ख्याल से वो रहने वाले हैं विजयकांत। जी हाँ, विजयकांत व्यासकांत यहाँ पर रहने वाले हैं सबसे हाईलाइटेड प्लेयर। क्या कमाल की गेंदबाजी की है विजयकांत व्यासकांत ने, बल्लेबाजी में भी अपने हाथ आजमा लेते हैं। तो मेरे ख्याल से आज के इस मैच में जाफना किंग्स की टीम अगर अच्छा परफॉर्म करती है, जीतती है, तो मेरे ख्याल से विजयकांत इस टीम के एमवीपी मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर आपको यहां पर बनते हुए दिखाई दे सकते हैं। चलिए जी हाँ, बात की जाए अगर यहाँ से कोलंबो स्टार्स की, तो ये टीम भी अपने नाम के मुताबिक ही सितारों से सुसज्जित जरूर है। बड़े बड़े खिलाड़ी आपको यहाँ पर खेलते हुए दिखाई देते हैं, चाहे बात की जाए श्रीलंका की, चाहे बात की जाए विदेशी खिलाड़ियों की। तो जी हाँ, एक बार नज़र डालते हैं श्रीलंकाई प्लेयर्स के ऊपर। तो यहाँ पर आपको खेलते हुए दिखाई देंगे एंजेलो मैथ्यूज, चरित असलांका, निरोशन डिकवेला, धनंजय लक्षण, दिनेश चांदीमल, सुखुजा प्रसन्ना, जेफरी वांडसे, निशान मधुशंका, मुदित लक्षण, लक्षित मलिशंगा, केविन कोठीगोड़ा, चतुरंगा कुमारा, नावेद प्रमविथना, चामोद बाटीगे, सुरंगा लकमल, कसुन रजीता, ये आपको खेलते हुए दिखाई देंगे। बात की जाए अगर विदेशी खिलाड़ियों की, तो यहाँ पर आपको दिखेंगे Benny Howell, Romario Shepherd, Dominic Drakes, Ravi Bopara, Naveen ul Haq और उसके बाद आता है नंबर करीम जैनत का। जी हाँ, बात की जाए यहाँ पर टॉप के प्लेयर्स की, तो एंजेलो मैथ्यूज का जो एक्सपीरियंस है वो हमेशा टीम के काम आएगा, इस टीम के लिए बहुत जरूरी है। जी हाँ, एक्सपीरियंस का एक अच्छा मिश्रण प्रदान करते हैं एंजेलो मैथ्यूज अपनी टीम को। बस थोड़ा सा बल्लेबाजी में भी अगर अपने हाथ दिखाएंगे, हाथ खोलकर बल्लेबाजी करेंगे तो टीम के लिए ज़्यादा बेहतर होगा। बात अगर यहाँ से की जाए दूसरे प्लेयर्स की, तो सुरंगा लकमल यहाँ पर काफ़ी महत्वपूर्ण आज एक इंक्लूजन साबित हो सकते हैं इस टीम के लिए। बाकी ये जो टीम है, इस टीम के शायद सभी विदेशी खिलाड़ी, इकलौती ऐसी टीम है जिस टीम के सभी विदेशी खिलाड़ी काफ़ी टॉप क्लास प्रदर्शन करके आ रहे हैं। सभी के सभी खिलाड़ी इन फॉर्म बल्लेबाज और गेंदबाज हैं। चाहे आप बात कीजिएगा बेनी होवल की, चाहे आप बात कीजिएगा यहाँ से रोमारियो शेफर्ड की, चाहे डोमिनिक ड्रेक्स, रवि बोपारा, नवीन उल हक, करीम जन्नत, छः के छः खिलाड़ी यहाँ पर इन फॉर्म हैं। जी हाँ, पिछली लीगों में पिछले अपने मैचों में काफ़ी बढ़िया प्रदर्शन किया है। हालांकि करीम जन्नत पिछले मुकाबले में शून्य रन पर आउट जरूर हो गए थे, लेकिन ऐसे बल्लेबाज वो हैं नहीं कि आपको हर मुकाबले में निराश करते हुए दिखाई देंगे। तो आज काफ़ी उम्मीदें रहेंगी करीम जन्नत से। उसके अलावा रवि बोपारा इस टीम के मिडल ऑर्डर की जान है। जी हाँ, इस टीम के मिडल ऑर्डर को संभालते हैं, शुरुआत बहुत संभल कर करते हैं, लेकिन अंत में ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करने में भी महारत हासिल है और एक्सपीरियंस तो इतना कि आप सोच भी नहीं सकते हैं। जी एक्सपीरियंस से भरपूर है ये खिलाड़ी, तो मेरे ख्याल से गेंदबाजी हो चाहे बल्लेबाजी हो, इस टीम का आज का जो एमवीपी है रवि बोपारा हो सकते हैं मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर अगर आज कोलंबो की टीम यहां से इस मुकाबले को जीतती है तो। तो चलिए यहाँ से थोड़ा सा मौसम की बात करते हैं। मौसम ने थोड़ा सा इस लंका प्रीमियर लीग के इस एडिशन में थोड़ा सा डराया जरूर है। हर मुकाबले में यहाँ पर थोड़ा सा बारिश का साया रहता जरूर है। तो आज के लिए चांस देखते हैं क्या रहने वाला है। तो पल्लीकली श्रीलंका के इस स्टेडियम में आज यहाँ पर धूप खिली रहेगी। जी हाँ, बिल्कुल साफ मौसम है। छब्बीस दशमलव सात डिग्री सेल्सियस यहाँ पर रहने वाला है तापमान। बात की जाए ह्यूमिडिटी की तो इकहत्तर प्रतिशत रहेगी हवा में नमी। उसके अलावा सिर्फ मात्र सत्रह प्रतिशत यहाँ पर बारिश का चांस रहेगा, जो कि मेरे ख्याल से सभी cricket प्रेमियों के लिए एक अच्छी खबर है। मुकाबला पूरा होगा तो देखिए मुकाबला देखने में मजा आएगा, और मुकाबला अगर बीच में बाधित होता है, चाहे कोई भी मुकाबला हो, टी ट्वेंटी हो, फिफ्टी ओवर का हो, टेस्ट मैच हो, जब मुकाबला बीच में बाधित होता है तो देखिए हमेशा एक टीम को एक एडवांटेज तो मिलता है। जी हाँ, एक एडवांटेज जरूर मिलता है, एक टीम को एज मिलता है, एक टीम थोड़ा सा डिसएडवांटेज में जरूर रहती है। चलिए एक बार पिच की तरफ निगाहें डालते हैं। तो पिच हमने कुछ मुकाबलों में देखा है पिछले की पिच ने काफ़ी बढ़िया यहाँ पर बिहेव किया है। पिच बल्लेबाजी के लिए ऐसा लग रहा है कि पिच बल्लेबाजी के लिए अच्छी रहने वाली है। हालांकि स्पिन गेंदबाजों ने अपना कमाल जरूर दिखाया है, लेकिन एक बार जब बल्लेबाज पीटने पर आते हैं तो देखिए फिर यहाँ पर किसी की चलती नहीं है। लेकिन आज भी स्पिन गेंदबाज यहाँ पर काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकते हैं। उसके अलावा मेरे ख्याल से पिच के ऊपर कुछ नहीं है, बिल्कुल पाटा ये विकेट है। बल्लेबाजी के लिए पूरी तरह से भरपूर यहाँ पर आपको रन बनते हुए दिखाई देंगे। सिर्फ और सिर्फ अनलेस अंटिल अगर कोई टीम ही यहां पर कोलैप्स हो जाए तो देखिए कुछ कहा नहीं जा सकता, लेकिन अच्छी बल्लेबाजी करने वाले बल्लेबाज यहां पर भर भर के आपको रन बनाते हुए दिखाई देंगे। तो चलिए यहां से बात कर लेते हैं मुकाबले के कुछ स्टैटिस्टिक्स की। तो यहां पर अगर देखें तो एवरेज टोटल स्कोर है एक सौ तीन रन, जो कि आपको देखने में काफ़ी कम लग रहा होगा क्योंकि मुकाबले हैं जो वो थोड़ा सा अलग चल रहे हैं। जी हाँ, एक मुकाबला काफ़ी हाई स्कोरिंग होता है, दूसरा मुकाबला ही सेम डे पर दूसरा मुकाबला लो स्कोरिंग मैच हो जाता है। तो इसी वजह से जो आंकड़े हैं टोटल स्कोर के, एवरेज टोटल स्कोर के, वो थोड़ा सा जस्टिफाई नहीं करते हैं कि इस पिच को, क्योंकि ये पिच है पूरी तरह से बल्लेबाजों के लिए सौंपी गई है। चलिए टॉस विनर्स देखते हैं। जी हाँ, टॉस विनर्स टॉस जीतकर साठ प्रतिशत टीमें पहले गेंदबाजी करना पसंद करती है और उसमें से चालीस प्रतिशत टीमें अपना मुकाबला जीत भी जाती हैं। पेस वर्सेस स्पिन का अगर आप आंकड़ा देखेंगे तो यहाँ पर पिछले कुछ मुकाबलों के अंदर ये आंकड़ा चेंज जरूर हुआ है, लेकिन जब इस मुकाबले के ऊपर, इस मैदान के ऊपर पहला मुकाबला खेला जा रहा था पल्लीकली स्टेडियम के ऊपर, उस समय स्पिन के आंकड़े यहाँ पर काफ़ी बेहतरीन थे। लेकिन अब धीरे धीरे इस एडिशन में ऐसा लग रहा है कि पिच के अंदर कुछ बदलाव जरूर है, क्योंकि फ्रेश पिच का इस्तेमाल किया गया है इस एडिशन के लिए, तो शायद पिच के ऊपर कुछ बदलाव है। जो हमें पिछले साल स्पिन देखने के लिए गेंदबाजी मिल रही थी इस मैदान के ऊपर, वो यहां से थोड़ा सा मिसिंग लग रही है। स्पिन गेंदबाजों को मदद अभी भी है, इस पिच के ऊपर मदद अभी भी है, लेकिन उतनी मदद नहीं है पहले के अगर कंपैरिजन में देखा जाए तो।
चलिए यहाँ से बात करते हैं हेड टू हेड। दोनों टीमें अब तक चार बार भिड़ी हैं, दो बार मुकाबला नाम किया है कोलंबो की टीम ने अपने नाम, दो बार मुकाबला नाम किया है जाफना की टीम ने अपने नाम। जी हाँ, बात अगर की जाए टीम की फॉर्म की तो आप देख सकते हैं जाफना की फॉर्म काफ़ी बढ़िया, काफ़ी ज़बरदस्त रही है अब तक इस टूर्नामेंट में। पिछले पाँच में से चार मुकाबले अपने जीते हैं। वहीं बात की जाए कोलंबो की टीम तो अपने नाम के मुताबिक अभी तक परफॉर्म करने में नाकाम रही है। कोलंबो स्टार्स की टीम पिछले पाँच में से तीन मुकाबले हारे हैं, दो मुकाबले यहाँ पर जीते हैं। तो आज यहाँ से भाई दबाव रहेगा, दबाव रहेगा कोलंबो की टीम के ऊपर, क्योंकि जानते हैं कि अगर आज का मुकाबला यहां से हारे तो अगले चरण में पहुंचना यहां से मुश्किल से नामुमकिन होता चला जाएगा धीरे धीरे। चलिए अब तक तीन मुकाबले खेले गए हैं इस मैदान के ऊपर। तो पहले बल्लेबाजी की है सड़सठ प्रतिशत टीमों ने पहले बल्लेबाजी करके मैच जीते हैं और पहले गेंदबाजी करने वाली टीम ने तैंतीस प्रतिशत यहाँ पर मुकाबले जीते हैं। आज देखना होगा ड्यू को, ड्यू यहाँ पर कितना महत्वपूर्ण रहने वाला है। जी हाँ, कई बार कप्तान के मन में एक संशय हो जाता है ड्यू को लेकर, तो वो ज़बरदस्ती चाहे पिच बल्लेबाजी के लिए अच्छी भी क्यों ना हो, लेकिन वो ड्यू के चक्कर में कई बार पहले गेंदबाजी करने का फैसला ले लेते हैं। तो मेरे ख्याल से डरने वाली ऐसी कोई बात नहीं है। ड्यू अब तक पड़ी जरूर है इस मैदान के ऊपर, लेकिन इतनी नहीं कि वो आपके गेंदबाजों के लिए नुकसानदेह साबित हो, आपके गेंदबाज वहां पर गेंदबाजी ना कर पाएं। बहुत हल्की फुल्की यहां पर गेंद गीली होती है, जिसका शायद इतना फर्क नहीं पड़ता है जितना आप कप्तानों के मन में इस समय संशय बैठा हुआ है ड्यू को लेकर। तो चलिए यहाँ से चलेंगे हम कुछ प्लेयर्स की तरफ। कुछ प्लेयर्स आपको एक बार दिखा देते हैं जो आज के मुकाबले में काफ़ी महत्वपूर्ण साबित हो सकते हैं अपनी अपनी टीमों के लिए। तो यहाँ से चलते हैं टॉप प्लेयर्स की तरफ। जी हाँ, कौन से ऐसे प्लेयर्स हैं दोनों टीमों की तरफ से जो आज टॉप परफॉर्म कर सकते हैं, टॉप लिस्ट में आ सकते हैं। चलिए सबसे पहले यहाँ पर बात करेंगे धनंजय की कोलंबो स्टार्स की टीम से। तो जी हाँ, अगर इनका आज इंक्लूजन होता है तो मेरे ख्याल से गेंदबाजी बल्लेबाजी दोनों में बढ़िया परफॉर्म कर रहे हैं इस समय धनंजय, तो शायद यहाँ पर एक अच्छे प्लेयर साबित हो सकते हैं। वहीं बात की जाए कोलंबो स्टार्स के दूसरे सुपरस्टार रवि बोपारा की, तो बल्लेबाजी में क्या कमाल का काम किया है अब तक। पिछले मुकाबले में भी गाले ग्लेडिएटर्स के खिलाफ पैंतीस गेंदों में छियालीस रन की पारी खेली थी। शुरुआत थोड़ी सी स्लो जरूर की थी, लेकिन अंत में आते आते अपने स्ट्राइक रेट को बरकरार रखा था रवि बोपारा ने अपने नाम के अनुसार। और वैसे भी ये खिलाड़ी लीग, जितनी भी लीगें होती हैं, जितनी भी लीगों में ये खिलाड़ी खेलता है, तो लीगों का तो ये जो खिलाड़ी है सुपरस्टार माना जाता है। चलिए बात करते हैं अगले दो प्लेयर्स की। जाफना किंग्स की तरफ से गेंदबाजी और बल्लेबाजी में, खासकर गेंदबाजी में जिम्मेदारी रहेगी जेम्स फुलर की। तो हर मुकाबले में विकेट लेके जा रहे हैं, हर मुकाबले में विकेट लेकर जा रहे हैं, रनों को पर भी लगाम लगाने में कामयाब रहे हैं जेम्स फुलर। तो मेरे ख्याल से जाफना की टीम के लिए आज एक महत्वपूर्ण गेंदबाज साबित हो सकते हैं। हालांकि बल्लेबाजी में भी अपना योगदान देते हैं, हाथ आजमाते जरूर हैं बड़े बड़े शॉट्स लगाने में, लेकिन आज इनकी गेंदबाजी की ज़्यादा जरूरत होगी जाफना किंग्स को। चलिए बात करते हैं यहाँ पर सदीरा की। जी हाँ, सदीरा समर विक्रमा की अगर बात की जाए जाफना किंग्स की तरफ से तो इनका भी मुकाबला काफ़ी बढ़िया रहा है। जी हाँ, मुकाबला काफ़ी बढ़िया रहा है, बल्लेबाजी काफ़ी अच्छी की है। विकेट कीपिंग में थोड़ी सी शिकायतें ज़रूर हैं सदीरा से, क्योंकि कुछ एक यहाँ पर कैचीज इन्होंने विकेट के पीछे छोड़े ज़रूर हैं और मिस फील्ड यहाँ पर हुई है विकेट के पीछे। तो सदीरा से थोड़ी सी बस ये विकेट कीपिंग की शिकायत रहेगी। बाकी बल्लेबाजी में उन्होंने भी ठीक ठाक काम किया है और आज मेरे ख्याल से आपको वो भी एक बेहतर बल्लेबाजी करते हुए दिख सकते हैं। चलिए बात करेंगे यहाँ पर नवीन उल हक की। कोलंबो स्टार्स की तरफ से गेंदबाज है, काफ़ी प्रीमियम गेंदबाज है और सबसे महत्वपूर्ण गेंदबाज है नवीन उल हक कोलंबो स्टार्स की टीम के लिए। इनका परफॉर्मेंस करना बेहद जरूरी है अगर टीम को यहाँ से मुकाबलों में जीत हासिल करनी है तो। विकेट हालांकि अब तक लिए हैं, लेकिन थोड़ा सा पिछले मुकाबले में लगा लाइन लेंथ के हिसाब से गेंद उन्होंने डाली नहीं थी तो रन काफ़ी लीक किए थे, रन काफ़ी लीक किए थे इन्होंने। तो उम्मीद यही रहेगी नवीन उल हक से कि आज अच्छा परफॉर्म यहाँ पर करे, रन भी रोके यहाँ पर, क्योंकि टी ट्वेंटी मुकाबले में विकेट लेने के साथ साथ आपको रनों पर भी लगाम लगाना जरूरी है। सबसे बेस्ट गेंदबाज वही होता है जो सामने वाले प्लेयर्स को दबाव में लेकर आता है, उसके बाद विकेट लेता है, जिससे रन भी रुकते हैं, विकेट भी आपको मिल जाते हैं। चलिए बात करते हैं यहाँ पर सुमिदा लक्षण की। जी हाँ, जाफना किंग्स की तरफ से एक और ऑलराउंडर यहाँ पर अब तक खेलने का मौका मिला नहीं है। आज भी शायद मुझे लगता है कि मुश्किल होगा, क्योंकि इतने महत्वपूर्ण मैच में आप ज़्यादा बदलाव करने के लिए नहीं जाएंगे। लेकिन अब बात करते हैं जाफना किंग्स की तरफ से ओपनिंग बल्लेबाज टॉम कोहलर कैडमोर की। जी हाँ, विदेशी खिलाड़ी हैं, अभी तक काफ़ी बढ़िया यहाँ पर परफॉर्म किया जरूर है, सिर्फ एक मुकाबले में खेला है। इससे पहले, इस लीग से पहले ये खिलाड़ी टॉम कोहलर कैडमोर अपनी ज़िंदगी की सबसे बेहतरीन फॉर्म से गुजर रहा था। जिस भी लीग में खेला है उसी लीग में भाई तगड़े ताबड़तोड़ यहां पर रनों की पारियां खेली हैं। तो अब इंतजार रहेगा लंका प्रीमियर लीग में कब अपनी फॉर्म में आ रहे हैं टॉम कोहलर कैडमोर, और मैं उम्मीद करता हूं कि आज के मुकाबले में आपको बढ़िया बल्लेबाजी देखने के लिए मिलेगी टॉम कोहलर कैडमोर के द्वारा। चलिए निरोशन डिकवेला की बात करते हैं। कोलंबो स्टार्स की तरफ से इस टीम के बीच में मिडल ऑर्डर में रीढ़ की हड्डी है निरोशन डिकवेला। बल्लेबाजी काफ़ी कमाल की करते हैं, एक छोर संभाल कर खेलते हैं और अपनी मन मुताबिक अपनी मन मर्जी से जब चाहे तब बड़े शॉट्स लगा देते हैं। निरोशन डिकवेला आज से नहीं खेल रहे हैं, काफ़ी समय हो चुका है निरोशन डिकवेला को खेलते हुए। श्रीलंका की टीम में भी खेलते थे, अब लीग मैचेस में भी खेलते हैं। तो जानते हैं, हम सभी जानते हैं इनकी प्रतिभा को, कितने ये सक्षम बल्लेबाजी कर सकते हैं, विकेट कीपिंग भी कमाल की करते हैं, तो इनसे कोई शिकायत होगी नहीं, ये आज भी आपको परफॉर्म करते हुए दिखाई देंगे। चलिए बात करते हैं विजयकांत व्यासकांत की। जी हाँ, जाफना किंग्स का ये गेंदबाज जिससे कि बच के रहना होगा कोलंबो स्टार्स की टीम को, क्योंकि अक्सर विकेट लेकर जाता है और एक नहीं गुच्छों में विकेट ये गेंदबाज लेकर जाता है। और जाफना किंग्स ही इस मुकाबले को जीतेगी या फिर हारेगी ये डिपेंड करेगा कि विजयकांत व्यासकांत आज किस तरह की यहाँ पर गेंदबाजी करके दिखाते हैं। अब तक काफ़ी बेहतरीन की है, काफ़ी इंप्रेसिव गेंदबाजी की है इस युवा गेंदबाज ने। तो चलिए आज देखते हैं, आज एक विकेट लेकर जाते हैं या फिर दो विकेट लेकर जाते हैं या फिर आज क्या तीन विकेट लेकर जाएंगे। चलिए बात करते हैं जाफना किंग्स की तरफ से अविष्का फर्नांडो की। बल्लेबाज ये भी काफ़ी कमाल का है, रन एकदम आ रहे हैं भाई, ज़बरदस्त रन आ रहे हैं, थोड़े बहुत नहीं ज़बरदस्त रन आ रहे हैं इस बल्लेबाज के। तो अविष्का फर्नांडो आज क्या यहाँ पर जिस प्रकार की बल्लेबाजी कर रहे हैं, एक और अर्धशतक इनके बल्ले से आज देखने के लिए मिल पाएगा।
चलिए बात करें यहाँ पर अगर बिनूरा फर्नांडो की जाफना किंग्स की तरफ से, तो इनका भी प्रदर्शन काफ़ी कमाल का रहा है। जी हाँ, बिनूरा फर्नांडो ने भी काफ़ी कमाल का प्रदर्शन यहाँ पर किया है। तीन विकेट, चार विकेट, एक टी ट्वेंटी मुकाबले में तीन से ज़्यादा विकेट अगर कोई गेंदबाज ले ले तो आप समझ जाइएगा कि जिस तरह से बल्लेबाज ने सेंचुरी बना दी हो, बिल्कुल बराबर का आपको क्रेडिट देना पड़ेगा गेंदबाज को भी। तो काफ़ी कमाल की यहाँ पर गेंदबाजी की है। अब बात करते हैं रोमारियो शेफर्ड की। जी हाँ, कोलंबो स्टार्स के ये गेंदबाज हैं, तो बढ़िया यहाँ पर। तो जी हाँ, बढ़िया प्रदर्शन यहाँ पर करते हुए रोमारियो शेफर्ड भी इस लीग के अंदर अपनी टीम कोलंबो स्टार्स के लिए, हालांकि कोलंबो स्टार्स की टीम मुकाबले ज़्यादा जीती नहीं है, लेकिन जो मुकाबले हारी भी है वहाँ पर भी जो प्रदर्शन है रोमारियो शेफर्ड का वो काफ़ी लाजवाब रहा है। उम्मीद करेंगे आज भी अपने इस प्रदर्शन को बरकरार रखेंगे रोमारियो शेफर्ड। चलिए, ये थे कुछ प्लेयर्स जो आज आपकी टीमों के लिए, अपनी अपनी टीमों के लिए यहाँ पर काफ़ी बेहतर प्रदर्शन यहाँ पर करके दिखा सकते हैं। हालांकि बात अगर की जाए लंका प्रीमियर लीग की, तो लंका प्रीमियर लीग थोड़ा सा यहाँ पर काफ़ी ऐसी लीग है कि जिसके बारे में आप कुछ प्रिडिक्ट नहीं कर सकते हैं। जी हाँ, पिच है, मौसम है, पिच कैसी है, एक्चुअली ऐसा है कि अगर आप मुकाबले से पहले ये सारे स्टेटिस्टिक्स आप जान भी लेंगे तब भी पता नहीं है कि मुकाबले में क्या होगा। काफ़ी अनप्रिडिक्टेबल मुकाबले चलते हुए लंका प्रीमियर लीग के अंदर। लेकिन अब बात करते हैं, चलिए थोड़ा सा भाई फैंटेसी वाले भाइयों का भी ध्यान रखेंगे जरूर। तो ऐसे कौन से खिलाड़ी हैं जो आज आपको आपकी फैंटेसी टीम को काफ़ी नई ऊंचाइयों तक पहुंचाने में मदद कर सकती है और काफ़ी ऊंचाइयों तक भी पहुंचाने में मदद ना करे तो कम से कम ऐसा तो कर सकती है कि देखिए भाई किसी का नुकसान ना हो, खासकर फैंटेसी के अंदर किसी का नुकसान ना हो। तो चलिए यहाँ से शुरू करते हैं। तीन तीन खिलाड़ी देखेंगे, हर सेगमेंट में तीन तीन खिलाड़ी यहाँ से देखेंगे। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं बेस्ट इकोनॉमी की। जी हाँ, बेस्ट इकोनॉमी यहाँ पर किसकी रही है गेंदबाजी के अंदर, तो बात करेंगे इसके बारे में। तो नंबर वन पर आते हैं दुनीत वेलबेग, अब तक दो पारियां खेली हैं, मात्र चार दशमलव चार तीन रन प्रति ओवर के हिसाब से रन दिए हैं। दूसरे नंबर पर आते हैं चरिथ असलांका, कोलंबो की टीम से अब तक दो पारियां खेली है, दो पारियों में जो गेंदबाजी की है रन दिए हैं मात्र सिर्फ पांच रन प्रति ओवर के हिसाब से। जाफना की तरफ से तिशारा परेरा ने भी कमाल की गेंदबाजी की है, तीन पारियों में अब तक गेंदबाजी की है, पांच रन प्रति ओवर के हिसाब से रन दिए। तो ये तीनों गेंदबाज बिल्कुल रनों की गति के ऊपर लगाम लगा देते हैं। जब भी आज भी अगर ये बल्ले गेंदबाजी करने आएंगे तो समझ लीजिएगा कि जो गेंदबाज है इस तरह की गेंदबाजी करेगा इन तीनों में से कि सामने से रन आपके बिल्कुल लीक नहीं होंगे। चलिए गेंदबाजी से अब चलते हैं स्ट्राइक रेट की तरफ। जी हाँ, स्ट्राइक रेट काफ़ी महत्वपूर्ण और उस पूरे लंका प्रीमियर लीग में थोड़ी सी शिकायत ये भी रही है कि बल्लेबाजों का जो स्ट्राइक रेट है वो थोड़ा सा यहाँ पर चिंता का विषय जरूर रहा है। कई बार टी ट्वेंटी मुकाबले ऐसे बन जाते हैं कि जैसे टेस्ट मुकाबला चल रहा हो, टी ट्वेंटी मुकाबले का देखना देखने का मजा ही तब है जब आपको हर एक ओवर या फिर दो ओवर में एक बड़ा शॉट यहाँ पर लगते हुए दिख जाए, नहीं तो फिर कोई औचित्य नहीं बनता टी ट्वेंटी मुकाबलों का। और यहाँ पर थोड़ी सी शिकायत जरूर रही है, लेकिन फिर भी कुछ ऐसे बल्लेबाज हैं जिन्होंने स्ट्राइक रेट अपना बरकरार रखा है। तो जेफरी वेंडरसे होंगे यहाँ पर, जेफरी वेंडर से हालांकि गेंदबाज है लेकिन बल्लेबाजों के स्ट्राइक रेट में इनका नाम टॉप पर शुमार है। एक पारी खेली है, ढाई सौ का स्ट्राइक रेट है। दूसरे नंबर पर है सुरंगा लकमल, तीन पारियां अब तक खेली हैं, एक सौ छियासठ का इनका स्ट्राइक रेट है। रहमतुल्लाह गुरबाज विकेट कीपर हैं जाफना के, तो इनके भी तीन पारियों में यहाँ पर एक सौ सत्तावन का स्ट्राइक रेट है। तो स्ट्राइक रेट फिर भी मैं कहना चाहूँगा कि काफ़ी कम है और एक्चुअली इन दोनों टीमों का नहीं, पूरे अगर आप उठाएंगे यहाँ पर लंका प्रीमियर लीग का तो बल्लेबाजों का जो स्ट्राइक रेट है वो बहुत कम है। चलिए सबसे ज़्यादा छक्के किसने मारे हैं तो रहमतुल्लाह गुरबाज ने मारे हैं तीन पारियों में पांच छक्के। रवि बोपारा ने मारे हैं तीन पारियों में अब तक चार छक्के। धनंजय डिसिल्वा ने मारे हैं अब तक तीन पारियों में तीन छक्के। सबसे ज़्यादा विकेट किसने हासिल किया है तो बिनूरा फर्नांडो ने अब तक सिर्फ दो मुकाबले खेले हैं, सात विकेट यहां पर चटकाकर अपने नाम किए हैं। दूसरे नंबर पर है महेश तीक्षणा, अब तक चार पारियों में पांच विकेट ये ले चुके हैं। डोमिनिक ड्रेक्स ने भी अब तक तीन पारियों में तीन विकेट चटका दिए हैं अपनी टीम कोलंबो के लिए। तो देखना होगा बिनूरा फर्नांडो ने क्या कमाल की शुरुआत की है, क्या कमाल का उनका इंट्रोडक्शन रहा है इस लंका प्रीमियर लीग के अंदर। आज देखना दिलचस्प रहेगा। बिनूरू फर्नांडो की आज गेंदबाजी को देखना यहाँ से काफ़ी दिलचस्प रहने वाला है। चलिए बात की जाए यहाँ पर सबसे ज़्यादा रनों के बारे में तो अविष्का फर्नांडो होंगे टॉप पर, अब तक चार पारियों में एक सौ पैंतालीस रन बना चुके हैं। निरोशन डिकवेला होंगे दूसरे नंबर पर, तीन पारियों में अब तक एक सौ पच्चीस रन बना चुके हैं। वहीं सदीरा समर विक्रमा होंगे तीसरे नंबर पर, तीन पारियों में अब तक एक सौ चौदह रन बना चुके हैं समर विक्रमा। तो चलिए ये थे सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाजों की सूची। अब चलते हैं तो जी हाँ, चलिए अब चलते हैं सबसे महत्वपूर्ण चीज़ पर, फैंटेसी पॉइंट। कौन से प्लेयर्स हैं जिन्होंने सबसे ज़्यादा फैंटेसी पॉइंट देकर आपकी टीमों को जितवाया है, और जितवाया अगर नहीं है तो जितवा सकते हैं। जी हाँ, नंबर वन पर रहेंगे यहाँ पर गेंदबाजों की लिस्ट में बिनूरू फर्नांडो। जी हाँ, बिनूरू फर्नांडो ने दो पारियों में अब तक दो सौ छब्बीस पॉइंट दे दिए हैं। जी हाँ, दो सौ छब्बीस पॉइंट्स दे दिए हैं आपकी टीम के लिए। अविष्का फर्नांडो ने चार पारियों में अब तक दो सौ चौबीस पॉइंट दिए हैं। वहीं निरोशन डिकवेला ने तीन पारियों में अब तक दो सौ बारह पॉइंट दिए हैं। तो ये थे कुछ आंकड़े जिससे आपको थोड़ा सा आइडिया जरूर लग जाएगा ड्रीम इलेवन टीम बनाने से पहले कि कौन से टॉप के तीन प्लेयर हैं हर कैटेगरी के अंदर। उन तीन में से ही आपको दो प्लेयर चुनने हैं। जी हाँ, टॉप के तीन प्लेयर में से ही आपको दो प्लेयर चुनने हैं, बाकी जो एक प्लेयर बचेगा, क्योंकि अगर आप पांच कैटेगरी में से दो दो प्लेयर चुनेंगे तो दस प्लेयर आपके पास हो जाएंगे और बाकी जो एक प्लेयर बचेगा वो आपको अपनी मर्जी से यहाँ पर डिसाइड करना पड़ेगा। लेकिन चलिए उसका भी इंतजाम करेंगे, एक ड्रीम इलेवन टीम भी आपको यहाँ से बनाकर देंगे ताकि जो सारी कंफ्यूजन है, सारी कंफ्यूजन ही यहाँ से क्लियर हो जाए।
तो चलिए जी हाँ, चलते हैं अपने अगले सेगमेंट की तरफ। ये सेगमेंट थोड़ा सा खास ज़रूर है, खास इसलिए है क्योंकि अक्सर जब मैच होता है, मैच की कमेंट्री होती है तो सवाल काफ़ी सारे आते हैं। शुरुआत से पहली गेंद से ही सवाल आने लग जाते हैं कि छः ओवर में कितने रन बनेंगे, दस ओवर में कितने रन बनेंगे, पंद्रह में कितने, बीस ओवर में कितने रन बनेंगे। तो चलिए ये आंकड़ा हमने निकाल के रखा है कि इस मैदान के ऊपर, जिस मैदान पर यह मुकाबला खेला जाएगा और पिछले कुछ मुकाबलों का यहाँ पर आंकड़ा निकाला है कि एवरेज कितने रन बनते हैं, एवरेज कितने रन बनते हैं, जिनको आप अपनी आम भाषा में सेशन बोलते हैं। तो चलिए एक बार उसका आंकड़ा आपके सामने मैं अगर पेश करूं तो इस वेन्यू पर, इस मैदान के ऊपर पिछले नौ मैचों का आंकड़ा अगर देखा जाए तो पहली पारी में छः ओवर में बनते हैं बावन रन, ऑन एवरेज पहली पारी में छः ओवर में बावन रन बनते हैं, दूसरी पारी में छियालीस रन बनते हैं। दस ओवर की अगर बात की जाए तो पहली पारी में ऑन एवरेज इक्यासी रन बनते हैं, वहीं दूसरी पारी में उनासी रन बनते हैं। पंद्रह ओवर की अगर बात की जाए तो पहली पारी का स्कोर रहता है एक सौ इक्कीस रन पंद्रह ओवर की समाप्ति के बाद, वहीं दूसरी पारी का स्कोर रहता है एक सौ तेरह रन। बात की जाए अगर बीस ओवर की तो पहले ओवर की जो पहली इनिंग की जो पारी है वहां स्कोर जाता है एक सौ बयासी रन तक का और सेकंड इनिंग का जो स्कोर है वो रह जाता है मात्र एक सौ इकसठ तक का। तो ये एवरेज स्कोर है इस मैदान का पिछले नौ मैचों का। तो मेरे ख्याल से इससे आपको थोड़ा सा आइडिया लग जाएगा कि ये मैदान किस तरह का है, यहाँ पर रन किस प्रकार से बनते हैं। तो छः ओवर में लगभग लगभग आप मान के चलिए क्या कि लगभग यहाँ से आठ से नौ रन प्रति ओवर के हिसाब से रन बनते हैं पहली पारी में, लेकिन दूसरी पारी में ये आंकड़ा गिरकर छियालीस का रह जाता है। तो चलिए उम्मीद करता हूं कि ये जो स्टैट्स है, ये जो स्टैटिस्टिक्स है आपको यार काफ़ी काम आएंगे। तो चलिए अब चलते हैं ड्रीम इलेवन टीम की तरफ। जी हाँ, एक बार टीम आपको दिखा देते हैं। एक टीम रहेगी आज, दो टीमें भाई बनाई नहीं है, दो टीमों में कंफ्यूजन काफ़ी हो जाता है इन छोटे मैचों में लंका प्रीमियर लीग के। तो एक टीम यहाँ पर बनाई है, देख सकते हैं, चाहे तो स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा अगर कुछ बदलाव होता है। प्लेइंग इलेवन आने के बाद कुछ बदलाव यहाँ पर होता है तो बिल्कुल आपको सुजेस्ट वो कर दिया जाएगा, नहीं तो मेरे हिसाब से काफ़ी बेहतरीन ये टीम है। देख सकते हैं आप, कप्तान हमारे यहाँ पर रहेंगे अविष्का फर्नांडो, वाइस कैप्टन रहेंगे निरोशन डिकवेला, रहमतुल्लाह गुरबाज को हमने टीम में लिया, शोएब मलिक है, रवि बोपारा है। तो बढ़िया मिश्रण किया है हमने एक्सपीरियंस का और युवा प्लेयर्स का, तो एक अच्छे एक्सपीरियंस के साथ ये टीम यहाँ पर बनाई है। गेंदबाजी आप देखिएगा कमाल की है, ऑलराउंडर हालांकि हमने सिर्फ एक रखा है डिसिल्वा, बाकी देखते हैं क्योंकि कुछ गेंदबाज भी इस टीम के अंदर ऐसे हैं जो बल्लेबाजी कर लेते हैं। चाहे आप बात करें डोमिनिक ड्रेक्स की, वो बढ़िया बल्लेबाजी कर लेते हैं, फर्नांडो की आप बात करें वो बल्लेबाजी भी अच्छी कर लेते हैं। तो इसी वजह से चार गेंदबाज यहाँ पर रखे हैं, या तो इनका गेंदबाजी में लक चलेगा या फिर नहीं तो बल्लेबाजी में तो आपको दस बीस तीस चालीस पॉइंट्स तो ये भी देकर चले जाएंगे। तो चलिए अब यहाँ से सीधा चलते हैं एक बार टीम की परफॉर्मेंस की तरफ। एक बार टीम रहेगा यहाँ से। तो चलिए शुरू करते हैं यहाँ पर। टीम की अगर ओपनिंग की बात की जाए, ओपनिंग के अंदर यहाँ पर जाफना की टीम काफ़ी आगे निकल जाती है। जी हाँ, कोलंबो की टीम थोड़ा सा पीछे रह जाती है। पिछले पांच मुकाबलों के प्रदर्शन के आधार पर कोलंबो की टीम काफ़ी पीछे है, जाफना की टीम काफ़ी आगे निकल गई है। मिडल ऑर्डर के अंदर भी जाफना की टीम काफ़ी आगे निकल जाती है। बैटिंग की डेप्थ की जब बात आती है तो वहाँ पर कोलंबो की टीम छोड़ती नहीं है, क्योंकि गहराई बहुत है बल्लेबाजी में। पाँचवें नंबर पर जाइएगा, छठे नंबर पर जाइएगा, सातवें नंबर तक भी बल्लेबाजी ऐसी है कि मुकाबला फिनिश कर सकते हैं। वो टीम, वो जगह थोड़ी सी जाफना की टीम में कम दिखती हुई। तेज गेंदबाजी का जो अटैक है वो जाफना की टीम के पास फुल्ली फ्लैज्ड है। हालांकि कोलंबो की टीम का भी इतना ख़राब नहीं है, लेकिन परफॉर्मेंस के आधार पर यहाँ पर एक्स्ट्रा नंबर हम देंगे जाफना की टीम को। वहीं अगर बात की जाए स्पिन गेंदबाजी की, तो यहाँ पर भी थोड़ा सा कोलंबो की जो हालत है लगातार दिन प्रतिदिन गिरते जा रही है और जाफना की टीम की जो स्पिन गेंदबाजी है उसने कमाल करके दिखाया है। तो ये रहा इन दोनों टीमों का हाल। अब अगर जाने तो यहाँ पर बल्लेबाजी में तो पूरी तरह से पछाड़ देती है जाफना की टीम, बल्लेबाजी में कोलंबो की टीम को पूरी तरह से पछाड़ देती है। तो अब यहाँ पर सिर्फ दो डिपार्टमेंट बचते हैं जाफना की, कोलंबो की टीम के पास, जहां वो बढ़त ले सकती है। सबसे पहली बात तो है उसकी बल्लेबाजी की गहराई। जी हाँ, शुरुआत में अगर एक विकेट, दो विकेट या फिर तीन विकेट भी ये टीम गंवा देती है तो भरोसा रहता है, भरोसा रहता है कि अंत में आने वाले बल्लेबाज कुछ ना कुछ करके जरूर जाएंगे यहाँ से। वो चीज़ जाफना की टीम के पास नहीं है। अगर आप शुरुआती दो या तीन विकेट यहाँ पर गिरा देते हो जाफना की टीम के, तो फिर टीम का संभलना थोड़ा सा मुश्किल ज़रूर हो जाता है। बात की जाए तेज गेंदबाजी तो वो यहाँ पर जाफना के पास बेहतर है, लेकिन स्पिन गेंदबाजी में भी यहाँ पर पलड़ा जो है जाफना की टीम का बेहतर है। तो चलिए यहाँ से एक बार छोटा सा आंकड़ा आपको दिखा देते हैं इस मैदान का। दोनों टीमों ने इस मैदान पर कितने मुकाबले खेले हैं, कैसा प्रदर्शन रहा है। तो चलिए, कोलंबो की टीम ने पल्लीकली स्टेडियम में दो मुकाबले खेले हैं, एक जीता है एक हारा है। यही सेम हाल रहा है जाफना की टीम का। अब तक दो मुकाबले यहाँ पर खेले हैं, एक जीता है एक हारा है। लेकिन एवरेज स्कोर आप देखिएगा कोलंबो का है मात्र एक सौ अट्ठाईस रन, जाफना की टीम का है एक सौ तिरानवे रन। हाईएस्ट स्कोर अगर आप देखें तो कोलंबो की टीम का है यहाँ पर एक सौ उनचास रन, वहीं जाफना की टीम का है दो सौ चालीस रन। लोवेस्ट स्कोर भी यहां पर कोलंबो की टीम पीछे रह जाती है, एक सौ आठ रन है। जाफना की टीम का लोवेस्ट स्कोर इस मैदान के ऊपर एक सौ सैंतालीस है। तो जी हाँ, चलिए मुकाबला काफ़ी बराबरी का हुआ क्योंकि दोनों टीमें काफ़ी तगड़ी है। हालांकि इस समय जाफना की टीम थोड़ी सी आगे निकलते हुए जरूर दिखाई दे रही है इस मुकाबले में, क्योंकि अपनी पिछली परफॉर्मेंस की बदौलत। लेकिन देखिए टी ट्वेंटी मुकाबला यहाँ पर पिछली परफॉर्मेंस काउंट नहीं होती है, सिर्फ जैसे ही बल्लेबाजों की, प्लेयर्स की मैदान के अंदर एंट्री होती है तो एक नया दिन शुरू हो जाता है, एक नया मैच शुरू हो जाता है। आप पिछली परफॉर्मेंस के दम पर यहाँ पर मुकाबला जीत नहीं सकते हैं। जिस दिन मुकाबला है उस दिन जो टीम परफॉर्म बेहतर करेगी, मुकाबले का जीत का जो सहरा है उसके सर पर बंधेगा। तो चलिए आज देखते हैं कोलंबो की टीम या फिर जाफना की टीम। बताएंगे आपको हम अपनी टीम भी कि हमारी टीम आज की कौन सी रहने वाली है। टॉस यहाँ पर बहुत जल्द होने वाला है, मुकाबला भी शुरू होने वाला है, बहुत जल्द ले बहुत जल्द दिए जाएंगे आपके सवाल। तो चलिए देखते हैं कि किस तरीके से आज का ये मुकाबला चलता है।
तो thank you Shashank भाई सारे एनालिसिस देने के लिए। बस कुछ ही देर में, कुछ ही देर में यहाँ पर टॉस होने वाला है, तो जुड़ जाइए हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live हिंदी के साथ। मुकाबला बस कुछ ही देर में शुरू होगा। यहाँ पर <coughs> यहाँ पर कुछ ही देर में जो है मुकाबला शुरू होने वाला है, तो लाइक कर दीजिएगा आप चलो, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को। लंका प्रीमियर लीग का ये दसवां मुकाबला है। एक तरफ होगी कोलंबो स्टार्स, एक तरफ होगी जाफना किंग्स। यहाँ पर स्ट्रॉन्ग टीम की अगर बात करें, जाफना किंग्स काफी स्ट्रॉन्ग नजर आ रही है अब तक। अब एक ही मुकाबला अपना हारा है और सारे मुकाबले जो है वो जीते हैं। कल तो एक हाईएस्ट स्कोर, इस सीजन का हाईएस्ट स्कोर जो है जाफना किंग्स ने बनाया था इसी ग्राउंड के अंदर, पल्लाकेली के अंदर। तो उम्मीद करेंगे कि आज भी एक जबरदस्त खेल हो। कोलंबो अपना पिछला मुकाबला हार गई थी, देखते हैं आज इस मुकाबले में क्या जीत दर्ज कर पाएंगे, क्या यहां से आगे बढ़ पाएंगे, क्योंकि कुछ ही कुछ ही सेकंड्स बाद में, कुछ ही मिनट्स के बाद यहाँ पर जो है वो टॉस होते हुए नजर आएगा। आप देखते हैं कौन सी टीम यहाँ पर बाजी मारती है टॉस के अंदर। जो भी टीम टॉस जीतेगी कोशिश करेगी कि बल्लेबाजी करके एक बड़ा स्कोर खड़ा किया जाए। और पहला मैच काफी रोमांचक हुआ है, क्या दूसरा मैच भी यहाँ पर रोमांचक हो सकता है, क्या देखना होगा। टॉस के बाद बताएंगे आप सबको हमारी टीम कौन सी रहेगी, हम कौन सी टीम को पसंद कर रहे हैं। आज जुड़े रहिए, लाइक करते रहिए, सब्सक्राइब करते रहिए चैनल को। थोड़े बहुत मैसेज लेते हैं भाइयों के। अब हेलो दोस्त, कौन जीतेगा? डीजे फायर भाई, आशु भाई, देखिए हम तो यहां से बता रहे हैं आपको कि थोड़ा टॉस के बाद बताएंगे। टॉस देखेंगे कि भाई कौन पहले बल्लेबाजी कर रहा है। पहला मैच डिफेंड हो गया है, दूसरा मैच भी उम्मीद यही है कि डिफेंड होना चाहिए। Jaffna King won the toss, selected to bat first. भाई चलिए यहाँ पर सिद्धू भाई बोल रहे हैं यहाँ पर कि जो है जाफना किंग टॉस जीत गई है, मगर अभी अपडेट मेरे पास आई नहीं। जैसे ही अपडेट में आती है टॉस की, मैं तुरंत जो है आपके सब आपके सबके साथ जो है साझा कर दूंगा टॉस की डिटेल्स। चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, स्ट्रीम को लाइक करिएगा, एंजॉय करिएगा इस मुकाबले को और भूलिएगा नहीं, भूलिएगा नहीं। कल से जो है बिग बैश लीग जो है वो स्टार्ट हो रही है, तो कल से दिन में भी आपके साथ आपके साथ जो है जुड़ेंगे। दिन में करेंगे बिग बैश का मैच, शाम को करेंगे लंका प्रीमियर लीग। तो भैया आपके लिए डबल धमाका होगा यहाँ पर। जुड़ जाइए हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live हिंदी के साथ। मुकाबला कल काफी बढ़िया रहेगा। पिच पिच देखिए बल्लेबाजी के लिए अनुकूल लग रही है, मगर जैसे जैसे इस, इस पिच के ऊपर खेल हो रहा है, ये पिच थोड़ी सी स्लो हो रही है। दिन के मुकाबले देखा गया डेढ़ सौ रन भी काफी स्कोर रहा है यहाँ पर पूरम जी। बाकी अब यहाँ पर जो है मेरे हिसाब से शायद शाम के मुकाबले में ज्यादा रन बनेंगे, क्योंकि शाम को ड्यू फैक्टर रहता है। कल इसी पिच के ऊपर जाफना किंग्स ने 200 प्लस स्कोर खड़ा किया था, एक हाईएस्ट स्कोर हो गया इस, इस जो है इस सीजन का। तो यहाँ पर जाफना किंग्स खतरनाक बल्लेबाजी कर सकती है इस पिच के ऊपर। बाकी अब डिपेंड करता है कौन टॉस जीतता है, क्या फैसला रहेगा दोनों कप्तानों का। मेरे हिसाब से जाफना किंग्स तो टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का निर्णय लेगी, क्योंकि यहाँ से उनकी बल्लेबाजी जो है वो बिल्कुल फ्री फ्लोइंग हो रही है। अच्छी खासी बल्लेबाजी जो है वो देखने को मिल रही है यहाँ पर। देखते भी क्या होता है। चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, स्ट्रीम को लाइक करिएगा। पल्लाकेली के अंदर जो है कल जाफना किंग्स ने 240 रन बनाए थे यहाँ पर इसी पिच के ऊपर, इसी ग्राउंड के ऊपर, जहां पर रेमनलो गुरबाज ने अच्छी बल्लेबाजी की थी, पैंतीस गेंदों में तिहत्तर रन बनाए थे। और मुझे लगता है कि जाफना किंग्स भी यहाँ पर कोशिश करेगी टॉस जीतकर पहले जो है वो बल्लेबाजी की जाए। और कोलंबो स्टार भी, देखिए कोलंबो स्टार भी चाहेगी कि टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी की जाए, क्योंकि जब यहाँ पर गाले ग्लेडिएटर के सामने खेलने आए थे तो एक सौ चौहत्तर रन चेज नहीं कर पाए, तो चेज प्रॉब्लम जो है वो रहती है यहाँ पर कोलंबो स्टार्स के लिए। अब देखते हैं क्या होता है इस मुकाबले में। टॉस का इंतजार है, टॉस अभी हुआ नहीं है, जैसे ही टॉस होता है आपकी स्क्रीन पर बताते हैं कि भाई टॉस कौन जीता और कौन सी हमारी विनिंग टीम रहेगी। आ, पसंद तो वैसे कोलंबो आ रही है, मगर कोलंबो की बल्लेबाजी यार उस तरीके से हो नहीं रही है जिस तरीके से उनके पास बड़े नाम है। यहाँ पर आ, नाम बड़े हैं, दर्शन छोटे वाली कहानी है कोलंबो स्टार की। और Jaffna Kings, Jaffna Kings यहाँ पर एक बेहतरीन बल्लेबाजी भी कर रही है, गेंदबाजी भी कर रही है। तीन स्पिनर इनके पास है और तीनों स्पिनर जो हैं वो काफी हद तक फॉर्म में है। अभी तिसारा परेरा का बल्ला नहीं बोला है, शोएब मलिक का बल्ला नहीं बोला है, मगर ये टीम जो है पॉइंट्स टेबल में जो है ऊपर की तरफ बढ़ रही है। यहाँ पर अगर पॉइंट्स टेबल की बात करें तो जाफना किंग्स जो है वो दूसरे पायदान पे है, चार मुकाबले खेले हैं, तीन जीते हैं, छह अंक के साथ बनी हुई है। बात करें कोलंबो स्टार्स की तो कोलंबो स्टार ने तीन मुकाबले खेले हैं यहाँ पर और दो हारे हैं और सिर्फ एक जीत जो है वो उनको मिली है। तो क्या आज के इस मुकाबले में कोलंबो स्टार जो है वो जीत दर्ज कर पाएगी? टॉस का इंतजार है भाई, टॉस अभी हुआ नहीं है, जैसे ही टॉस होता है, जी हाँ अब, अब आप आ गया जी आ गई है, ब्रेकिंग न्यूज आ चुकी है कि यहाँ पर जाफना नहीं, यहाँ पर कोलंबो स्टार ने, जी हाँ कोलंबो स्टार ने टॉस जीता है, पहले गेंदबाजी करने निर्णय लिया। टॉस की अपडेट यहां पर आ चुकी है। Colombo Star have won the toss, decided to bowl first. तो पहले गेंदबाजी का निर्णय लिया है एंजेलो मैथ्यूज की टीम ने, एंजेलो मैथ्यूज ने। तो क्या यहां पर आज बड़े स्कोर से रोक पाएंगे, क्योंकि जाफना किंग्स ने कल के शाम के मुकाबले में 240 रन जड़ दिए थे पहले बल्लेबाजी करते हुए, तो क्या आज भी वही खेल हमें देखने को मिलेगा? तो यहां पर आपके स्क्रीन के सामने देख सकते हैं कोलंबो स्टार ने टॉस जीत लिया है, यहां पर पहले गेंदबाजी करने का निर्णय लिया। तो यहां पर ब्रेकिंग न्यूज ये है कि टॉस हो चुका है। आप सब लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, स्ट्रीम को लाइक कर दीजिएगा और जुड़ जाइएगा हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live हिंदी के साथ। टॉस हो चुका है, अब चलते हैं जरा प्लेइंग इलेवन की तरफ, किस तरीके से प्लेइंग इलेवन रहेगी उसका बस इंतजार रहेगा। यहां पर उम्मीद यही है कि भाई आज अच्छा खेले कोलंबो स्टार, क्योंकि जाफना किंग्स की बल्लेबाजी जिस तरीके से इस पिच के ऊपर देखने को मिली है, यहां पर जाफना किंग्स के बल्लेबाजों ने फ्री फ्लोइंग बल्लेबाजी की है और किसी भी गेंदबाज को चलने नहीं दिया है। तो क्या आज यहां पर कोलंबो स्टार इस मुकाबले में क्या जीत दर्ज पाएगी? देखिए अगर मैं कोलंबो स्टार की बात करूं तो कोलंबो स्टार ने अभी तक इस मुकाबले के अंदर तीन मुकाबले खेले हैं जहां पर दो बार चेस करने गए हैं और दोनों बार मुंह की खाई है। यहां पर कोलंबो स्टार दो बार चेस करने गई है और दोनों बार हारी है। यहां पर आज फिर से टॉस जीतकर चेस करने निर्णय लिया। जब देख रहे हैं दिन का मुकाबला डिफरेंट हुआ है, इस पिच पे एक सौ सत्तर एक सौ अस्सी रन काफी अच्छा स्कोर हो सकता था यहां पर जाफना किंग्स के लिए, मगर यहां पर एंजेलो मैथ्यूज का अलग ही सोच, अलग ही दिमाग। यहां पर उन्होंने कहा कि भैया हम तो टॉस जीत कर पहले यहां पर जो है गेंदबाजी करने का निर्णय लेंगे। तो यहां पर कोलंबो स्टार पहले गेंदबाजी कर रही है और जाफना को कह दिया भैया बल्लेबाजी करिए। जाफना को कुछ नहीं करना, जैसे कल बल्लेबाजी कर रही है वैसे ही आज बल्लेबाजी करना है। अगर एक सौ सत्तर एक सौ अस्सी रन बना लेती है तो एक विनिंग टोटल रहेगा यहां पर कोलंबो स्टार्स के लिए। और मुझे लग रहा है कि शायद वही सिचुएशन रहेगी आज भी।
जाफना किंग्स की भाई कि यहाँ से बड़ा स्कोर खड़ा करें और जहां पर कोलंबो स्टार को फंसाएं। देखिए टीम हमारी यहाँ पर जाफना किंग्स रहेंगी, चाहेंगे कि जाफना किंग्स जो है इस मुकाबले जीते, क्योंकि यार फेवरेट्स है। कोलंबो ने इस टूर्नामेंट के अंदर बात की जाए तीन मुकाबले खेले हैं, दो चेज करते हारे, तो चेज इस टीम के बस की हो नहीं रही है। ये टीम जो है वो चेज कर नहीं पा रही है, इसलिए इसकी इनके साथ रहना थोड़ा सा मुश्किल है। जाफना किंग्स ने अगर बात की जाए तो डिफेंड भी अच्छा किया है टोटल को, चेज भी अच्छा किया है। इसी पिच पे इसी पिच पे कैंडी के साथ एक क्लोज मैच, क्लोज एनकाउंटर हुआ था इनका वहां पर, तो कहीं ना कहीं ये पिच जो है वो रास आ रही है जाफना किंग्स के लिए, इसलिए जाफना किंग्स को सपोर्ट करेंगे, उम्मीद करेंगे जाफना किंग्स इस मुकाबले को जीते। टॉस हो चुका है, टॉस जीता है कोलंबो ने, यहां पर गेंदबाजी करने का निर्णय लिया और यहां पर यहां पर बल्लेबाजी का न्योता दे दिया है कोलंबो जाफना किंग्स को। आपकी टीम कौन सी है? मेरी कोलंबो रहेगी भाई। आ, मोहिनी सिंगल जी मेरे सबसे मेरी तरफ से तो देखिए यहाँ पर आ, मेरे को लगता है कि जाफना किंग्स मेरी टीम रहेगी भाई, जाफना किंग्स से जाएंगे क्योंकि यार कोलंबो का रिकॉर्ड जो कहता है उस रिकॉर्ड को देखकर थोड़ा सा घबराहट सी हो रही है, क्योंकि यार अगर यहाँ पर जाफना ने 150 160 रन भी मार दिए तो कोलंबो की बल्लेबाजी कहीं ना कहीं कोलैप्स हो रही है, उस तरीके की बल्लेबाजी देखने को नहीं मिल रही है। ये पिच अनुकूल थी बल्लेबाजी के, आपने देखा है अभी जो रिसेंटली मैच हुआ है वहां पर भी ज्यादा मार्जिन से टीमें हारी नहीं है, मगर डेढ़ सौ रन के लिए अगर आप शुरुआत से ही यहाँ पर डेढ़ सौ साठ रन चेस करने आने उस तरीके की बल्लेबाजी देखने को नहीं मिली है। डिकवेला कल के मुकाबले में अच्छा खेले जरूर थे यहाँ पर, मगर अब वो बल्लेबाजी कुछ खास रही नहीं है। रवि बोपारा रवि बोपारा काफी हद तक फॉर्म में नजर आए। दिनेश चंडीमल इस टीम के अंदर है, इस टीम के अंदर प्लेयर बहुत ज्यादा है मगर देखिए जगह नहीं है। यहाँ पर बैटिंग ऑर्डर जिस तरीके से सूट सेट करा है कोलंबो ने, मुझे तो सूट नहीं, मुझे तो समझ में नहीं आता कैसी बल्लेबाजी उन्होंने सेट करी है। ओपनिंग में अगर निशान डिकवेला हो उनके साथ अगर एंजेलो मैथ्यूज तो ठीक है। नंबर चार पे बल्लेबाजी जो है या दिनेश चंडीमल को भेज सकते हैं, नंबर तीन पे बोलिए उनको खेलने के लिए, एक्सपीरियंस खिलाड़ी है, कहीं ना कहीं एक छोर से संभल के बल्लेबाजी करेंगे। और देखिए पिछले मुकाबले में, कल दिन के मुकाबले में अच्छी बल्लेबाजी की थी दिनेश चंडीमल ने, तो ये टीम के सामने जाफना किंग्स एक स्ट्रांग टीम है, नंबर दो की टीम है, अगर आज जीतते हैं तो नंबर वन पे पहुंच जाएगी। टोटल पांच टीमें हैं, उन पांच टीमों से बैलेंस टीम जो है एक कैंडी की लग रही थी और एक टीम जो लग रही है वो जाफना किंग्स। तो ये जाफना जो है डिफेंडिंग चैंपियन भी है इस टूर्नामेंट में, तो इसलिए जाफना किंग्स को सपोर्ट करेंगे, उम्मीद करेंगे जाफना किंग्स जो है इस मुकाबले जीते। भैया कौन है बेस्ट प्लेयर होगा भाई? आ, संदीप भाई मेरी तरफ से यहाँ पर बेस्ट प्लेयर या तो आप बल्लेबाज को रखिएगा, बल्लेबाजी हो सकता है आज काफी अच्छी हो यहाँ पर। तो यहाँ पर बता दिया जी हाँ, एंजेलो मैथ्यूज ने कल कल के मुकाबले जो टीम थी यहाँ पर चार चेंजेस किए हैं। यहाँ पर ईशान जयरत्ने इज इन, ईशान जयरत्ने जो है वो टीम के अंदर आए हैं। रवि बोपारा इज आउट, सिख है, बीमार है यहाँ पर रवि बोपारा, इसलिए वो है नहीं टीम के अंदर। साथ में यहाँ पर सेकुगा सेकुगा इन है टीम के अंदर, और कशुन रजीता जो है इज इन वेल वेल। देखिए कशुन रशीदा को भी टीम में रख लिया गया है। पाकिस्तान इंग्लैंड को हराया भाई, बिल्कुल अच्छा टेस्ट मैच खेला भाई। पाकिस्तान का इंटेंट थोड़ा सा क्लियर नहीं लग रहा है।
या we had a good game yesterday भाई, बिल्कुल सही बात कह रहे हैं। We made three changes. चलिए दोनों टीमों ने यहां पर अगर बात की जाए तो एंजेलो मैथ्यूज की कोलंबो स्टार ने चार चेंजेस किए हैं, तिसारा परेरा की टीम ने तीन चेंजेस किए हैं। भाई जीतने के बाद भी अगर आपको टीम चेंज करना पड़े तो ये तो अजीब बात है, मगर देखिए लगातार cricket हो रही है। लंका प्रीमियर लीग में अभी कल ही जो है यहाँ पर जाफना किंग से खेला है, फिर एक दिन के बाद तुरंत दूसरा मैच अब वो खेलना पड़ रहा है, तो शायद चेंजेस जो है वो रोटेशन हो जाती है, क्योंकि हर खिलाड़ी जो है जो यहाँ पर परफॉर्म कर रहा है, परफॉर्म करने के बाद कहीं ना कहीं थकावट होती है, वो थकावट जो है चौबीस घंटे में ठीक नहीं हो सकती, इसलिए यहां पर रोटेट कर रहे हैं अपने प्लेयरों को तिसारा परेरा, क्योंकि पांच टीमें इतना बड़ा टूर्नामेंट है नहीं है, और उम्मीद करते हैं यहां पर प्लेइंग इलेवन जो है वो सही टाइम पे आए, क्योंकि इनके रिकॉर्ड कहता है प्लेइंग इलेवन जो है वो सही टाइम पे आती नहीं है, तो यहाँ पर अभी प्लेइंग इलेवन आई नहीं है, मगर ये न्यूज़ आ चुकी है कि तिसारा परेरा ने यहाँ पर तीन चेंजेस किए हैं टीम के अंदर और कोलंबो स्टार ने चार चेंजेस किए हैं। रवि भोपारा टीम के अंदर नहीं है, रवि भोपारा आज खेल नहीं रह गए। यहाँ पर निशान मधुशंका इस टीम के अंदर है और यहाँ पर साथ में है सेकुगा इस टीम के अंदर है, कशुन रजीता इस टीम के अंदर है। भाई चलिए यहाँ पर कुछ चेंजेस किए हुए हैं, वो चेंजेस मैं आपको बता रहा हूँ, अब देखना होगा किस किस खिलाड़ी को बाहर रखा गया है। जैसे ही प्लेइंग इलेवन आती है स्क्रीन के सामने तो मैं तुरंत शो कर दूंगा आपको कि क्या क्या चेंजेस रहेंगे यहाँ पर। बाकी टॉस हो चुका है, टॉस जीता है कोलंबो स्टार ने, पहले गेंदबाजी करने का निर्णय लिया। आप देखते हैं यहाँ से गेंदबाजी जो है वो किस तरीके से होती है। कोलंबो स्टार की गेंदबाजी इनकी होती नहीं है। दिक्कत यह है कि इन्होंने दो मुकाबले चेज करने गए थे और दोनों बार इन्होंने मुंह की खाई है, बिकॉज क्योंकि एक बार इनके सामने एक सौ निन्यानवे का टारगेट था, एक बार एक सौ चौहत्तर का टारगेट था, तो क्या करें एक सौ सत्तर प्लस स्कोर बन गया, तो मेरे को लगता नहीं कोलंबो यहां पर चेज कर पाएगी। बाकी cricket है, अनिश्चितताओं खेल है यार, अनप्रिडिक्टेबल गेम होता है यहाँ पर। उम्मीद करेंगे कि आज जो है एक जबरदस्त खेल जो है वो देखने को मिल जाए। बस प्लेइंग इलेवन का इंतजार कर रहे हैं यहाँ पर। पिच रिपोर्ट काफी अच्छी है, पिच बल्लेबाजी के लिए अनुकूल है। यहाँ पर शाम के मुकाबले में पिच काफी अच्छा बिहेव करती है बल्लेबाजों के लिए, तो मिलता है कि बल्लेबाजी करने में काफी बेटर रहेगा यहाँ पर। रवि बबर आज खेल नहीं रहे, तो देखिए बेस्ट प्लेयर निशान डिकवेला अगर टीम में है तो उनको आप बना सकते हैं, क्योंकि वो अच्छी बल्लेबाजी कर रहे हैं, अच्छे फॉर्म में है, लगातार पचास रन यहाँ पर जोड़ रहे हैं। अगर बात करें जाफना किंग्स से, तो जाफना किंग्स से आप गुरबाज को बना सकते हैं। गुरबाज ने कल अच्छी बल्लेबाजी करी है, उसी इसी पिच के ऊपर अगर खेल रहे हैं तो उनको आप टीम रख सकते हैं। बस प्लेइंग इलेवन का इंतजार कर रहे हैं, जैसे प्लेइंग इलेवन आती है तुरंत जो है आपको बता देंगे। टीम तो बता दो भाई, टीम बता दिया भाई, जाफना किंग्स को सपोर्ट कर रहे हैं, उम्मीद कर रहे हैं जाफना किंग्स इस मुकाबले को जीते अब यहाँ पर। बाकी अब डिपेंड करता है प्लेइंग इलेवन किस तरीके से। डकोटा भाई जुड़ चुके हैं और यहाँ पर तो हूँ खबर <laughs> बिल्कुल भाई, बाउंड्री बड़ी है कि नहीं? नहीं बाउंड्री बड़ी नहीं है, छोटी बाउंड्री है, रन बन सकते हैं। कल देखा नहीं इसी बीच पे रेवन लॉ गुरबाज ने कल कितने रन मारे थे भाई, पैंतीस बॉलों में, मतलब पैंतीस बॉलों में पचहत्तर रन मार दिए थे इसी बीच पे। ग्राउंड बिल्कुल नॉर्मल है यार, रन बनने वाला ग्राउंड है, वो तो खेल अच्छा नहीं रहे कहीं ना कहीं, इसलिए रन इतने बन नहीं रहे। बाकी तो रन यहाँ पर बनते हुए नजर आ जाएंगे। आप, आपको सबको घबराना नहीं है, लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है चैनल को यार। और यहाँ बता दें आपको कि बस प्लेइंग इलेवन का इंतजार है।
यहाँ पर 180 190 वाली पिच है भाई, 180 190 वाली पिच है और शाम के समय हल्का फुल्का ड्यू पड़ता है। साढ़े सात बजे ये मुकाबला शुरू होगा, सोलह मिनट बचे हुए हैं। मेरे हिसाब से यार ड्यू पड़ने के बाद ये पिच काफी बढ़िया हो जाती है और बल्लेबाजी के लिए अनुकूल होती है। तेज गेंदबाजों को विकेट मिलेगा तो तीन तीन तेज गेंदबाज टीम के रखिएगा अपनी टीम के अंदर और दो स्पिनर जरूर रखिएगा यार, थोड़ा बहुत स्पिनर का भी काम रहता है इस पिच के ऊपर। मगर मैं ये कहूंगा कि बल्लेबाजी के लिए अनुकूल है, दिन में रन बने नहीं, नहीं तो दिन वाले मैच में भी कम से कम एक सौ सत्तर एक सौ अस्सी वाली पिच यहाँ पर नजर आ रही है। चलो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, स्ट्रीम को लाइक कर दीजिएगा, जुड़ जाइएगा हमारे साथ इस मुकाबले में। बस कुछ ही देर में भाई देखिए प्लेइंग इलेवन अभी नहीं आई है, नहीं दे दे भाई प्लेइंग इलेवन नहीं दे दे भाई, देते हैं ईशान भाई, भाई प्लेइंग इलेवन देते हैं मगर प्लेइंग इलेवन आने तो दीजिए। प्लेइंग इलेवन अभी आई नहीं है, इसकी वजह से परेशानी हो रही है, तो प्लेइंग इलेवन जैसे ही आती है तुरंत मैं आपको दिखा देता हूँ, क्योंकि यार प्लेइंग इलेवन बहुत लेट आती है। यहाँ पर लंका प्रीमियर लीग में प्लेइंग इलेवन बहुत लेट आती है। कल बिग बैश का मैच शुरू होगा, टॉस से दस मिनट पहले ही, मतलब टाइम से दस मिनट पहले ही आपको प्लेइंग इलेवन और टॉस जो है पता लग जाएगा, क्योंकि बिग बैश के अंदर टॉस के बाद प्लेइंग इलेवन जो है जल्दी आती है। ध्यान रखिएगा कल बिग बैश का मुकाबला है, दिन में होगा मुकाबला, जुड़ेंगे आप सबके साथ साढ़े बारह बजे से, तो जुड़ना मत भूलिएगा हमारे साथ। लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को, जुड़ रहिए हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live हिंदी के साथ। वेट कर रहे हैं बस प्लेइंग इलेवन का, जैसे ही प्लेइंग इलेवन आती है तुरंत जो है प्लेइंग इलेवन आप सबको दिखा देते हैं, बता देते हैं भैया कौन कौन खेल रहा है। इतने चेंजेस कर दिए हैं टीम के अंदर, क्योंकि भाई याद नहीं होते भाई, यहाँ पर इतने चेंजेस करें आज, इतने चेंजेस करें कोई हद ही नहीं है। तीन चेंजेस किए हैं यहाँ पर तिसारा परेरा अपनी टीम के अंदर, और यहाँ पर जो है एंजेलो मैथ्यूज ने चार चेंजेस किए हैं आज के। एक नंबर जब पता नहीं भाई क्या कह रहे हैं भाई, जब एक नंबर तक पहुंचेगी भाई, जी हाँ एक नंबर तक पहुंचेगी और उम्मीद करेंगे। यहाँ पर पिच पिच रिपोर्ट जो है रसल ने दिया है, lot of scratching is occurring through the nothing is loose. बिल्कुल भाई सही बात कह रहे हैं यार, कोई इफेक्ट स्लो डाउन थोड़ा बहुत स्लो पिच हो सकती है, मगर रन बनेंगे भाई, रन बनेंगे। ड्यू आनी शुरू हो गए, dew will dew will start to work as time, बिल्कुल सही बात है, ड्यू आनी शुरू हो चुकी है ग्राउंड के अंदर, हल्की फुल्की ड्यू पड़ रही है, तो भैया ताबड़तोड़ रन बनेंगे। मुझे लगता है कि यहाँ पर जाफना किंग्स एक बड़ा स्कोर खड़ा कर सकती है। कोलंबो को गेंदबाजी करनी होगी भाई, कोलंबो को अच्छी गेंदबाजी करनी होगी तभी इस मुकाबले में जो है वो आगे बढ़ पाएंगे, नहीं तो अदरवाइज मान के चलिए जाफनाई के हाथ में गेम रहेगा। और जिस तरह का रिकॉर्ड चल रहा है जाफनाई का, जाफनाई जो है यहाँ पर जो है काफ़ी बढ़िया यहाँ पर जो है खेल रही है। बाकी कोलंबो की टीम यार दो बार तो चेज करने गए हैं और दोनों बार हारी है, फिर मैथ्यूज ने यहाँ पर चेज ले लिया है। थोड़ा सा ये सोच की सोच की बात है थोड़ा सा कि यार पहली बल्लेबाजी करके आप जीते हो, डिफेंड आपने किया है, और इस पिच पे अगर आप अगर आप पहले बल्लेबाजी करके एक बड़ा स्कोर खड़ा कर दें तो काफी अच्छा स्कोर रहेगा यहाँ पर। आपका टीम बता दो भाई, बता दिया भाई मेरी टीम जाफनाई किंग्स, मैं जाफनाई किंग्स को सपोर्ट करूंगा भाई। जाफनाई किंग्स की यहाँ पर बल्लेबाजी है और जाफनाई किंग्स को सपोर्ट करेंगे। अगर जाफनाई की बल्लेबाजी की बात की जाए तो रहमानुल्लाह गुरबाज ओपन करते हैं उनके साथ। अब देखना होगा आज कौन आए, क्योंकि चेंजेस बहुत करें आज यार, चेंजेस काफ़ी करे हैं यहाँ पर जो है यहाँ पर जो है जाफना किंग्स ने तीन चेंजेस किए हुए हैं। बस प्लेयर प्लेइंग इलेवन का यही दिक्कत है कि प्लेइंग इलेवन यहाँ पर लेट आती है और प्लेइंग इलेवन का ही इंतजार कर रहे हैं। जैसे ही प्लेइंग इलेवन आती है तुरंत मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर प्लेइंग इलेवन प्लेइंग इलेवन अभी तक आई नहीं है, इसीलिए आपको थोड़ी सी मुसीबत का सामना करना पड़ रहा है। हमें भी पता नहीं लग रहा भाई कौन कौन सा खिलाड़ी कौन सा खिलाड़ी खेल रहा है और कौन सा खिलाड़ी नहीं खेल रहा है। कल के मुकाबले में अगर बात करें जाफना किंग्स, तो जाफना किंग्स से रहमानुल्लाह गुरबाज और यहाँ पर आविष्का फर्नांडो ने ओपन किया था। तीन नंबर पर धनंजय डिसिल्वा थे, चार नंबर पे समरा विक्रमा थे, पांच पर शोएब मलिक थे। शोएब मलिक ने भी कल पंद्रह गेंदों बत्तीस रन बनाए हैं भाई। आज अगर टीम में खेल रहे हैं तो बढ़िया है। कल ज़्यादा तेजी तेज ही बल्लेबाजी कर दी थी यहाँ पर शोएब मलिक ने। तो यहाँ पर अभी तक अभी तक प्लेइंग इलेवन नहीं आई है तो पूछिएगा नहीं भाई, पूछिएगा नहीं, क्योंकि प्लेइंग इलेवन इस इस, इस टूर्नामेंट के अंदर नहीं, बहुत सारे ऐसे टूर्नामेंट है जहाँ पर प्लेइंग इलेवन जो है वो काफ़ी लेट आती है। अब डिपेंड करता है कितनी देर में प्लेइंग इलेवन आती है। तुरंत मैं आपके स्क्रीन के सामने रख दूंगा प्लेइंग इलेवन, बता दूंगा भाई कौन कौन से खिलाड़ी खेल रहे हैं। और यहाँ पर यहाँ पर बोल रहे हैं, जहाँ पर जो पिच रिपोर्ट दी गई है रसल आनंद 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 के द्वारा, उन्होंने बताया है कि यहाँ पर रन बनेंगे, इस पिच पर रन बनेंगे। तो भाई क्रिएटर की बात, मतलब वहाँ पर एनालिसिस की बात मान लेते हैं कि भाई रन बनने चाहिए, और हमें भी लगता है इस पिच पर रन बनेंगे यार। और चेज भी करना आसान होगा क्योंकि शाम को ड्यू पड़ती है, और ड्यू में आपको पता ही है कि जब ड्यू पड़ती है तो गेंदबाजी करना आसान नहीं होता है इस पिच के ऊपर। थोड़ा बहुत स्क्रैच है, थोड़ा सा स्लो डाउन हो सकती है पिच, मगर और ड्यू फैक्टर जब पड़ेगा तो चेज करना आसान होगा। शायद इसी सोच के इसी सोच से कोलंबो ने जो है यहाँ पर चेज के लिए गए हैं। मगर ध्यान रखिएगा, अगर आपको रोकना है तो कम से कम सौ साठ एक सौ सत्तर के करीब से पहले पहले रोकना होगा जाफना किंग्स को, तभी आप चेज कर सकते हैं यहाँ पर। सर जी आज ट्रम्प प्लेयर कौन हो सकता है भाई? मोहम्मद हीरा अली भाई। देखिए ट्रम्प प्लेयर तो बल्लेबाज ही रहेंगे यहाँ पर। अगर कोलंबो की बात की जाए तो कोलंबो में बल्लेबाज ही रह सकते हैं। अगर कोलंबो को इस मैच को जीतना है तो इनके बल्लेबाज ही ट्रम्प कार्ड रहेंगे, बाकी तो गेंदबाजों के लिए समझ लीजिए कि मजदूरी है यहाँ पर, जैसे समझ लीजिए भाई, क्योंकि यहाँ पर कल भी देखिएगा दो सौ चालीस रन बने थे, उसको चेज करने जब टीमें गई थी तब भी एक सौ सत्तर एक सौ अस्सी रन बनाए थे। तो कम से कम अगर एक दिन के अंदर चार सौ रन अगर बन रहे हैं इस पिच के ऊपर, तो आप समझ जाइए पिच किस तरीके की है एक मैच के अंदर। तो आ, प्रियंका गुरुनतना जी बोल रही हैं hi sir, hi hi Priyanka ji, कैसी हैं आप? पूनम जी कह रहे हैं आ गई भाई, बिल्कुल बिल्कुल आ जाइए, बिल्कुल जुड़े रहिए हमारे साथ इस मुकाबले में। प्लेइंग इलेवन का इंतजार है, बस आ रही है। जी हाँ, प्लेइंग इलेवन आ चुकी है, लीजिए प्लेइंग इलेवन आ चुकी है। बस आप सबको प्लेइंग इलेवन दिखा देते हैं यार फटाफट, क्योंकि टाइम बचा नहीं है, बारह मिनट बचे हैं मुकाबला शुरू होने में। तो वही प्लेइंग इलेवन घिसी पिटी आ, चलिए प्लेइंग इलेवन आ चुकी है। चलिए यहाँ पर प्लेइंग इलेवन आ चुकी है, आपको दिखा देते हैं प्लेइंग इलेवन। दाईं तरफ आपके दाईं तरफ है जाफना किंग्स की टीम, बाईं तरफ है आपके कोलंबो स्टार की टीम। तो यहाँ पर प्लेइंग इलेवन आ चुकी है। प्लेइंग इलेवन जो है वो आपको दिखा रहे हैं आपके स्क्रीन के सामने। आ, देखते हैं क्या होता है इस मुकाबले में। जुड़ रही है हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live हिंदी के साथ आपकी स्क्रीन के बिल्कुल सामने यहाँ पर जो है देखने को मिल जाएगी जाफना किंग्स की टीम। आपके बाईं तरफ, दाईं तरफ जाफना किंग्स है और यहाँ पर जो है बाईं तरफ आपके कोलंबो स्टार्स की टीम है भाई।
टीमें आ चुकी हैं। चलिए यहाँ बात करते हैं कोलंबो स्टार की, नहीं पहले बात करें जाफना किंग्स की। अविष्का फर्नांडो, रहमानुल्लाह गुरबाज, तो यही दोनों ओपन करेंगे, ध्यान रखिएगा। कल भी इन्होंने ओपन किया था और आज भी ये यही ओपन करेंगे भाई। तो ओपनिंग में कोई मुझे लगता नहीं कि बदलाव करेगी जाफना किंग्स की टीम। बाकी ओपन ओपनिंग जो है वो बिल्कुल सेम रहेगी यहाँ पर जाफना किंग्स की। रहमानुल्लाह गुरबाज और अविष्का फर्नांडो जो है वो ओपन करेंगे। आ, साथ में सधीरा समर विक्रमा इस टीम के अंदर हैं, आशान राधिका इस टीम के अंदर हैं, शोएब मलिक इस टीम के अंदर हैं, तिसारा परेरा इस टीम के अंदर हैं, जेम्स फुलर इस टीम के अंदर हैं, दुनित वलेज इस टीम के अंदर है, महेश टिक्सेना है, आसिता फर्नांडो है और विजयकांत व्यासकांत इस टीम के अंदर है। तो यह पूरी प्लेइंग इलेवन यहाँ पर जाफना किंग्स की, ध्यान से सुन लीजिएगा आप सब लोग। अविष्का फर्नांडो, रहमानुल्लाह गुरबाज, सधीरा सारा विक्रमा, आशान राधिका इस टीम के अंदर है, साथ में है शोएब मलिक, तिसारा परेरा कप्तान है, जेम्स फुलर इस टीम के अंदर है, दुनित वलेज इस टीम के अंदर है, महेश टिकासेना है, टिक्सेना इस टीम के अंदर है, असिता असिता फर्नांडो और विजयकांत व्यासकांत इस टीम के अंदर है। कोलंबो टीम आपके बाई तरफ है, तो बता देते हैं कोलंबो टीम में निशान डिकवेला इस टीम के अंदर है, एंजेलो मैथ्यूज इस टीम के अंदर है, दिनेश चंडीमल इस टीम के अंदर है, नवोद प्रणविथाना इस टीम के अंदर है, निशान मधुशंका इस टीम के अंदर है, चरिता असलंका है, बेनी होवल को आज जगह मिली हुई है, सेकुगा प्रसन्ना इस टीम के अंदर है, डोमिनिक डार्केस, नवीन उलक, कसुन रजिता इस टीम के अंदर है। कोलंबो टीम फिर से सुन लीजिएगा, निशान डिकवेला इस टीम के अंदर विकेट कीपिंग करेंगे, एंजेलो मैथ्यूज ओपन करते हैं। हो सकता है आज दिनेश चंडीमल तीन पे खेल जाए। यहाँ पर नवोद प्रविथाना इस टीम के अंदर है, निशान मधुशंका है, चरिता असलंका है, बेनी होवल है, सेकुगा प्रसन्ना है, डोमिनिक डार्कस है, नवीन उलक है और कासुन रजीता इस टीम के अंदर है। तो दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन आप सबको बता दी है। कोलंबो स्टार ने टॉस जीता है, पहले यहां पर गेंदबाजी करने का निर्णय लिया है। क्या निर्णय सही रहेगा, क्या ये निर्णय सही रहेगा, वो देखने वाली बात होगी। टीम हमारी रहेगी जाफना किंग्स, उम्मीद करेंगे जाफना किंग्स इस मुकाबले को जीते। आपकी स्क्रीन के सामने दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर अगर बात करें फिर से एक बार फिर से प्लेइंग इलेवन बता देंगे तो प्लेइंग इलेवन बता देते हैं आप सबको यार, घबराइए नहीं। सबसे पहले यहाँ पर जाफना किंग्स की प्लेइंग इलेवन बताएंगे आपको। जाफना किंग्स की प्लेइंग इलेवन आपको सबके स्क्रीन के सामने है, आ, देख लीजिएगा। यहाँ पर इस टीम के अंदर यहाँ पर जो है आ, इस टीम के अंदर अविष्का फर्नांडो है और रहमानुल्लाह गुरबाज जो है वो ओपन करेंगे यहाँ पर। साथ में सधीरा समर विक्रम विक्रमा यहाँ पर विकेट कीपर होंगे, आशान राधिका यहाँ पर टीम के अंदर होंगे। साथ में शोएब मलिक हैं, तिसारा परेरा हैं, जेम्स फुलर हैं, दुनित वलेज इस टीम के अंदर हैं। साथ में है महेश टीकासेना, अविष्का फर्नांडो और विजयकांत और व्यासकांत इस टीम के अंदर, अविष्का फर्नांडो माफ करिए, असिता फर्नांडो, असिता फर्नांडो इस टीम के अंदर। तो ये पूरी प्लेइंग इलेवन यहाँ पर कोलंबो स्टार की। अब से कुछ ही मिनट बाद, सात मिनट के बाद ये मुकाबला शुरू होगा। आपकी स्क्रीन के सामने हमने रखी है जाफना किंग्स की टीम। अब बात करते हैं यहाँ पर, अब बात करते हैं यहाँ पर जो दूसरी टीम की। दूसरी टीम कौन सी है जी? कोलंबो स्टार की। टॉस जीता है उन्होंने, चेज करने का निर्णय लिया है। अब देखो चेज कर पाएगी कि नहीं। हमारी टीम तो जाफना है, जाफना के साथ रहेंगे, उम्मीद करेंगे। चलिए जाफना की यहाँ पर कोलंबो स्टार की टीम बता देते हैं आपको। इस टीम के अंदर आपको निशान डिकवेला देखने को मिल जाएंगे, एंजिलो मैथ्यूज आपको देखने को मिल जाएंगे, दिनेश चंडीमल इस टीम के अंदर हैं यहाँ पर, और साथ में इस टीम के अंदर हैं नवोद पृथ्वीताना इस टीम के अंदर हैं, और साथ में है यहाँ पर निशान मधुशंका, चरिता असलंका इस टीम के अंदर है। साथ में अगर बात की जाए यहाँ पर बैनी होवल को टीम में रखा है, सेगुगा प्रसन्ना इस टीम के अंदर है, डोमिनिक ड्रेक्स डोमिनिक ड्रेक्स इस टीम के अंदर है, साथ में है नवीन उलक और कसुन रजीता इस टीम के, कसुन रजीता को आज टीम में मौका मिला हुआ है। तो ये पूरी प्लेइंग इलेवन यहाँ पर आप सबकी स्क्रीन के सामने है। चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए, स्ट्रीम को लाइक करते रहिए, जुड़ रहिए हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live हिंदी के साथ। मुकाबला काफी बढ़िया रहने की उम्मीद है। बस कुछ ही देर में यहाँ पर दोनों टीमें जो है मैदान में उतरेगी इस खेल को खेलने के लिए। बीस बीस ओवर का ये मुकाबला है। अगर कोलंबो स्टार को कुछ चमत्कार करना है, कुछ यहाँ पर इस मुकाबले में बने रहना है, अगर इस मैच को जीतना है तो बहुत ज़्यादा ही अच्छी गेंदबाजी करनी होगी जी, बिल्कुल बहुत ज़्यादा ही अच्छी गेंदबाजी करनी होगी। प्लेइंग इलेवन सबके सबके स्क्रीन के सामने है और मैंने छेड़ी भी नहीं है बिकॉज क्योंकि आप देख सकेंगे कौन कौन खेल रहा है। बैनी होवल को आज जगह दे दी गई है। बैनी होवल यार मुझे तो दिक्कत ये कोलंबो स्टार की बैटिंग ऑर्डर से प्रॉब्लम है। बैटिंग ऑर्डर में दिनेश चंडीमल नंबर सात पे खेल रहे हैं, जो टॉप ऑर्डर का बल्लेबाज है उसको अगर नीचे खिलाएंगे तो टीम की हालत तो खराब होगी। निशान डिकवेला जिले मैथ्यूज ओपन करें, तीन पे दिनेश चंडीमल खेलें, चार पे आप चरिता असलंका को खिला सकते हैं और पांच पे आप फिर डाल सकते हैं प्लेयरों को, क्योंकि यहाँ पर आपके साथ डोमिनिक डार्कस है, बैनी होवल है नंबर पांच, बैनी होल को भेज दीजिए, ऑलराउंडर की भूमिका निभाते हैं तो वो भी अच्छी बल्लेबाजी करते हैं, मगर अब तक मौका दिया नहीं है यहाँ पर। तो पांच मिनट बचे हैं मुकाबला शुरू होने में। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, स्ट्रीम को लाइक कर दीजिएगा। कोलंबो ब्यूटीफुल इसलिए चलिए बात है मोहम्मद सिमोन भाई कह रहे हैं जेके विन हंड्रेड परसेंट रिपोर्ट भाई बिल्कुल। हेलो गुड इवनिंग मिश्रा भाई, कैसे हो भाई? बढ़िया प्रदीप भाई, आप बताइए आप कैसे हैं? भरत भाई कह रहे हैं लाइनअप तो आई नहीं भाई, लाइनअप आ चुकी है भरत भाई, भरत भूषण भाई लाइनअप तो बता, बता रहे थे देर से आपको, क्या यार अभी तो प्लेइंग इलेवन बता रहे थे बैठ के आपको सामने सामने, आप घबराइए नहीं, हमारे साथ रहेंगे तो लाइनअप के साथ साथ कल बिग बैश शुरू हो जाएगा, लाइनअप आपको टॉस से पहले दिखा देंगे यहाँ पर बिग बैश के अंदर, टेंशन मत लीजिएगा आप सब लोग। यासिर भाई कह रहे हैं लंबी एक सौ सत्तर या सौ नौ, यासिर भाई पहले दो ओवर देख लीजिए, दो ओवर देख लीजिए, मुझे लगता है कि शुरुआत में हो सकता है आज विकेट जाए जाफना की शुरुआत में, हो सकता है मुझे लगता है कि विकेट जाएगी, क्योंकि यार हर डेली ओपनिंग नहीं चलेगी, डेली आपकी ओपनिंग नहीं चलेगी, क्योंकि यहाँ पर कल रन मार दिए रहमानुल्लाह गुरबाज ने और मुझे लग रहा है कि आज पहला विकेट जो है वो जल्दी आ सकता है, इसीलिए इसीलिए जो है एक मौका मिल जाएगा हमें एंट्री लेने का। जाफना किंग्स को सपोर्ट करेंगे, जाफना किंग्स के साथ रहेंगे, उम्मीद करेंगे जाफना जो है इस मुकाबले को जीते। चल, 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 चलते हैं जरा अपने नेक्स्ट स्ट्रीम पे और वहां बताते हैं क्या करना चाहिए। हाँ चलिए यहाँ पर चलते हैं जरा मेन स्क्रीन पे, जहां पर कमेंट्री करते नजर आएंगे इस मुकाबले की। जुड़ रही है, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, स्ट्रीम को लाइक करिएगा। Colombo Stars versus Jaffna Kings का लंका प्रीमियर लीग का ये दसवां मुकाबला है। कौन किस पे भारी पड़ेगा वो तो समय बताएगा, मगर कहीं ना कहीं कोलंबो ने दो मुकाबले इस टूर्नामेंट के अंदर चेज किए हैं और वो चेज हुए नहीं है, वो चेज हुए नहीं है। आज भी यहाँ पर एंजेलो मैथ्यूज ने चेज करने का मन बनाया है, निर्णय लिया है क्या टीम खरी उतर पाएगी, क्योंकि इसलिए सोच रहे हैं कि कल के मुकाबले में दो सौ चालीस रन बने थे मगर एक सौ सत्तर रन दूसरी टीम ने ही बनाए थे यहाँ पर। तो यहाँ पर रात को ड्यू फैक्टर रहेगा और थोड़ा सा आगे देखिएगा आप, ठंड को ठंड का मौसम है तो नॉर्थ इंडिया में कह रहा हूँ ठंड का मौसम है, बाकी साउथ में थोड़ा बहुत तो यहाँ पर ओस रह सकती है, ह्यूमिडिटी रह रही है, इसलिए ओस भी रह सकती है। तो हो सकता है शाम को बल्लेबाजी करना, जो थोड़ा थोड़ा देर रात में बल्लेबाजी करना वो काफ़ी आसान रहे और यहाँ पर रन बनते नजर आए। बाकी अब जाफना किंग्स पर डिपेंड करता है कितना टारगेट वो देते हैं यहाँ पर। चलिए चलते हैं जरा मुकाबले की तरफ, बस कुछ ही देर में मुकाबला शुरू होने वाला है, तो जुड़ जाइए, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, स्ट्रीम को लाइक करिएगा। बस प्लेयर कुछ ही देर में अंदर आ रहे हैं यहाँ पर, लाइक करते रहिए, सब्सक्राइब करते रहिए चैनल को। Colombo have won the toss, decided to bowl first. यहाँ पर बल्लेबाजी करेगी जाफना किंग्स की टीम, तो जुड़ रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, स्ट्रीम को लाइक करिएगा। मुकाबला यहाँ से शुरू हो रहा है, देखते हैं क्या होता है इस मुकाबले का सूरत हाल। यहां से थोड़ा सा कल जो है जुड़ना मत भूलिएगा, बिग बैश मुकाबला कल शुरू हो रहा है। बिग बैश मुकाबला जो है यहाँ पर कल शुरू हो रहा है, तो उसके लिए भी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आपको कमेंट्री जो है इस चैनल पे आ, मिलते हुए नजर आएगी। तो यहाँ से बस कुछ ही देर में मुकाबला शुरू हुआ, दोनों कप्तान जो है वो ग्राउंड के अंदर आ रहे हैं। यहाँ पर अब प्लेयर जो है बिल्कुल बाउंड्री लाइन पे खड़े हुए हैं एंटर करने के लिए। पहले अंपायर एंटर करते हैं, उसके बाद फील्डिंग टीम, उसके बाद बल्लेबाजी वाली टीम एंटर करती है ग्राउंड के अंदर। तो यहां से तैयारी कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, स्ट्रीम को लाइक कर दीजिएगा। जुड़ रही है हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में, cricket live हिंदी के साथ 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 में Deltin 7 ऐप पर रजिस्टर कर लीजिएगा यार, आईडी क्रिएट कर लीजिए और लिंक है डिस्क्रिप्शन में, लाइव में पिन कर दिया है, उस लिंक को क्लिक करके आईडी क्रिएट करिए। आईडी क्रिएट करना बहुत ही आसान है, रेफरल कोड डालने की जरूरत नहीं है, यूजर नेम बनाइए, पासवर्ड बनाइए, अब मोबाइल नंबर डालिए, आपकी आईडी जो है वो क्रिएट हो जाएगी Deltin 7 ऐप पे। यहाँ पर मिनिमम बैट सिर्फ जो है दस रुपए की है, मिनिमम डिपॉजिट जो है सिर्फ सौ रुपए का है यहाँ पर। तो साथ साथ में आप यहाँ पर देखिए टोटली एक्सचेंज है, ट्रेड कर सकते हैं, लॉस कार्ड बुक सेट कर सकते हैं। तो जाइए खेलिए और जीतिए। Deltin 7 ऐप पे लिंक है डिस्क्रिप्शन में, लास्ट में पिन कर दिया, उस लिंक को क्लिक करके आईडी क्रिएट करिए, खेलिए और जीतिए। मुकाबला काफी बढ़िया होने की उम्मीद है। Jaffna Kings versus यहाँ पर कोलंबो स्टार्स का मुकाबला है। यहाँ पर तिसारा परेरा की टीम के सामने किस तरीके से परफॉर्मेंस रहेगा एंजेलो मैथ्यूज की टीम का, वो देखने वाली बात होगी। तो यहाँ से बस कुछ ही देर में मुकाबला शुरू हो रहा है, तो जुड़े रहिए, सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, एंजॉय करिए इस मुकाबले को। देखते हैं यहाँ से किस तरीके से खेला होवे। अजय भाई जुड़ चुके हैं हमारे साथ। अजय भाई करें हेलो सर, हेलो अजय भाई, क्या हाल है, कैसे हैं, बढ़िया है कि नहीं? यहाँ पर कोलंबो स्टार का मुकाबला हो रहा है शुरू का। चलिए कप्तान तैयार है, गेंदबाज तैयार है, अब ग्राउंड के अंदर अंपायर भी तैयार हो रहे हैं, तो प्लेयर ग्राउंड के अंदर एंटर करना शुरू कर चुके हैं। यहाँ पर प्लेयर भी आ चुके हैं, थोड़ा सा पीछे चल रहे हैं यार, आ, माफी चाहेंगे इस चीज के लिए। चलिए रहमानुल्लाह गुरबाज और अविष्का फर्नांडो ओपन करने आए हैं। कसुन रजीता के हाथ में गेंद थमाई गई है। जी हाँ, कसुन रजीता के हाथ में गेंद थमाई गई है। आज खिलाया गया है, आज खिलाया गया है कसुन रजीता को यहां पर इस टीम के अंदर। क्या शुरुआत में अपनी टीम को सफलता दे दिला पाएंगे, क्या विकेट चटका पाएंगे, वो देखने वाली बात होगी। रहमानुल्लाह गुरबाज कल के दिन जबरदस्त बल्लेबाजी की थी, पैंतीस गेंदों में तिहत्तर रन बनाए थे, तो क्या आज भी वो फॉर्म बरकरार रहेगा? जाफना किंग्स बल्लेबाजी के लिए तैयार है और कसुन रजीता गेंद लेकर तैयार है। यहां पर कोलंबो स्टार ने टॉस जीता है, पहले गेंदबाजी करना निर्णय लिया है और वो निर्णय क्या सही साबित होता वो बताएंगे कसुन रजीता। पहला ओवर करके यहां पर विकेट चाहिए होगा यहां पर कोलंबो स्टार्स को शुरुआत में ही, खासकर रहमानुल्लाह गुरबाज का। रहमानुल्लाह गुरबाज जो है वो कल ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करी, अगर आज भी बल्ला चल गया तो दो सौ के पार समझ लीजिए स्कोर। कसुन रजीता के ओवर की पहली गेंद सामने मौजूद है और रहमानुल्लाह गुरबाज देखते हैं पहली गेंद को किस तरीके से खेलते हैं। यहाँ पर कसुन रजीता के ओवर की, रजीता के ओवर की पहली गेंद सामने मौजूद रहमानुल्लाह गुरबाज, क्या यहां से बड़ा शॉट लगाते नजर आएंगे? जी हां, पहली गेंद, कोई मौका नहीं रन बनाने का। जी हां, अच्छी सटीक लाइन पे ये गेंद थी। यहाँ पर रहमानुल्लाह गुरबाज को आ, कसुन रजीता की, रजीता को आज मौका दिया है एंजेलो मैथ्यूज ने अपनी टीम के अंदर। तो क्या यहाँ से एक बढ़िया निर्णय रहा रहेगा या फिर खराब निर्णय रहेगा, वो तो समय बताएगा। चलिए यहाँ से मुकाबला शुरू हो चुका है, जुड़ जाइए हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live हिंदी के साथ। कोलंबो स्टार्स वर्सेस यहाँ पर Colombo Stars versus Jaffna Kings का ये मुकाबला है। अगली गेंद, दूसरी गेंद इस बार सामने मौजूद है। यहाँ पर रहमानुल्लाह गुरबाज एक बार फिर से अच्छी गेंद, बढ़िया गेंद, यहाँ पर कोई भी मौका नहीं रहमानुल्लाह गुरबाज के पास रन बनाने का। तो एक और डॉट गेंद, तो दो लगातार डॉट गेंदें यहां पर हो चुकी हैं। थोड़ा सा फील्ड में तब्दीली कर रहे हैं कसुन रजीता अपनी गेंदबाजी के लिए, क्योंकि लगातार दो गेंदें ऑप्शन के बाहर रखी हैं और रहमानुल्लाह गुरबाज से सवाल पूछ रहे हैं। कल बहुत जबरदस्त, कल यार जिस तरीके से उन्होंने बल्लेबाजी की थी, लगा था कि बस आज आ, कहीं ना कहीं आतंक मचाएंगे और आतंक मचाया भी था और उस मुकाबले के अंदर। तो जुड़ रही है यार, एक जरा स्पैमर्स आ चुके हैं हमारे मॉडरेटर साहब, का क्या कर रहे हैं, बिजी है लगता है मॉडरेटर साहब आजकल यहाँ पर। चलिए यहाँ पर स्पैमर्स को जो है वो हाइट चैट कर दीजिए। हमारे साथ जितने भी हमारे मॉनिटर एक बार फिर से पटकी हुई गेंद थी, अंदर की तरफ आई जरूर थी, कलाइयों के सारे मिड विकेट की दिशा में खेलकर एक रन बटोर लिया इस गेंद पर जो है रहमानुल्लाह गुरबाज ने, और गुरबाज ने खाता खोला है अपना भी और अपनी टीम का, जाफना किंग्स का।
तीन गेंदें हो चुकी है यहाँ पर, एक रन बिना किसी नुकसान के जाफना किंग्स का स्कोर है। स्ट्राइक पे होंगे अविष्का फर्नांडो। देखिए रहमानुल्लाह गुरबाज की बात कर रहे हैं, मगर अविष्का फर्नांडो ने भी पचास रन ठोके थे कल के मुकाबले में। शुरुआत बहुत अच्छी की थी, ओपनिंग साझेदारी जो है वो काफी बढ़िया रही थी, तो क्या आज भी वही शुरुआत होगी? कसुन रजीता का ओवर काफी अच्छा जा रहा है, अभी तक सिर्फ तीन गेंदें करी है, एक रन दिया है। शुरुआती ओवर है, नई गेंद का फायदा जरूर उठाना चाहेंगे। सामने है अविष्का फर्नांडो, कसुन रजीता के ओवर की अगली गेंद, इस बार चौथी गेंद है इस ओवर की। सामने है अविष्का फर्नांडो की, देखते हैं किस तरीके से खेलेंगे। ऑन ऑफ साइड की तरफ जो है वो चार फील्डर सर्कल के अंदर है। एक बार फिर से कसुन रजीता की ये गेंद एक बार फिर से पड़ने के बाद गेंद अंदर की तरफ आई है, डिफेंस कर लिया इस गेंद को, मगर मगर बल्ले का बाहरी किनारा लगा, गेंद गई सीधा पॉइंट फील्डर के पास, कोई मौका नहीं मिलेगा इस गेंद पर। चार गेंदें हो गई है इस ओवर की। अच्छी लाइन पे गेंदबाजी जो है वो करते नजर आ रहे हैं कसुन रजीता। अगर इसी तरीके से गेंदबाजी करेंगे तो अपनी टीम का टीम के लिए सफलतादायक गेंदबाजी हो पाएगी यहां पर। तो जुड़ जाइए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, एंजॉय करिए इस मुकाबले को। मुकाबला चल रहा है यहां पर, मुकाबला चल रहा है यहां पर Jaffna Kings versus Colombo Stars का। यहां पर हमारे साथ काफी भाई जुड़ चुके हैं। सितेश सितेश भाई कह रहे राम राम भाई, राम राम सितेश भाई। एक बार फिर से खराब गेंद, ये खराब गेंद थी, चौका बटोर लिया जी। यहां पर अविष्का फर्नांडो देखा कि गेंद थोड़ी सी लेग स्टंप की तरफ है, उसको खेल दिया मिड विकेट दिशा में बाउंड्री के बाहर चार रन के लिए इस चौके के साथ अविष्का फर्नांडो को खाता खुलता हुआ और यहां पर जाफना किंग्स का स्कोर जो है वो पहुंचता हुआ पांच रन बिना किसी नुकसान के पांच गेंदों के बाद। लाइक करिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को, जुड़ रही है हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live हिंदी के साथ। मुकाबला काफी बढ़िया रहेगा, देखते हैं किस तरीके से गेम जो है वो आगे की तरफ चलता है। यहाँ पर अगली गेंद कसुन रजीता के इस ओवर की, सामने है मौजूद अविष्का फर्नांडो। आखिरी गेंद होगी इस ओवर की, इस गेंद पर सिंगल लेके स्ट्राइक जो है अपने पास रखेंगे यहाँ पर अविष्का फर्नांडो। तो एक ओवर की समाप्ति हो चुकी है, छह रन बिना किसी नुकसान के। जाफना किंग्स का स्कोर है, स्ट्राइक पे होंगे अविष्का फर्नांडो। देखते हैं गेंदबाजी जो है वो कौन करता है यहाँ पर दूसरे ओवर की। क्या नवीन उलक के हाथ में नई गेंद हो सकती है? जी हाँ, क्योंकि नवीन उलक जो है नई गेंद के साथ अच्छी गेंदबाजी करते हैं। क्या वो उनके साथ उनके उनको जो है गेंदबाजी के लिए लाया जा सकता है, वो देखना होगा यहाँ पर। आकाश भाई कह रहे हैं राम राम जी, राम राम भाई। आकाश भाई कैसे हैं? आपकी टीम कौन सी है भाई? जाफना किंग्स को सपोर्ट कर रहे हैं भाई। जाफना किंग्स हमारी टीम होगी, उम्मीद करेंगे जाफना किंग्स इस मुकाबले में जीत दर्ज करे और पॉइंट्स टेबल में जो है टॉप करे। यहां पर अब देखना होगा। जाफना किंग भाई अपनी टीम, बिल्कुल चेतन भाई अपनी टीम जाफना किंग। अगर एंट्री अच्छी मिली, अगर एंट्री अच्छी मिली तो अपनी टीम के अपोजिट भी जा सकते हैं, तो वो देखेंगे मैच सिचुएशन के हिसाब से देखेंगे भाई किस तरीके से मैच चल रहा है, उस हिसाब से अगर एंट्री मिली तो एंट्री जरूर दूंगा आपको, आपको घबराना नहीं है, आपको घबराना नहीं है। चैनल को सब्सक्राइब करना है, स्ट्रीम को लाइक करना है। राहुल पठानिया भाई कह रहे हैं कौन जीतेगा, एनी गेसेस गेस करना तो भाई जाफना किंग, किंग्स हमने गेस कर रखी है। गेसिंग गेम्स खेलना है तो जाफना किंग्स को हमने गेस कर रखा है यहाँ पर। बाकी आप देखते हैं क्या होता है यहाँ पर। शॉर्ट्स फैक्ट मीडिया भाई कह रहे हैं हाय सर, अरे भाई क्या नाम रखा है शॉर्ट्स फैक्ट मीडिया, ये तो तीनों चीज आपने कवर कर ली यहाँ पर, शॉर्ट भी है, फैक्ट भी है और मीडिया भी है। वाह क्या नाम है आपका। चलिए यहाँ पर गेंदबाजी करने के लिए दूसरे ओवर में आ चुके हैं नवोद, नवोद पर्णविथाना जो है वो आ चुके हैं गेंदबाजी करने के लिए।
स्पिनर गेंदबाज हैं और अविष्का फर्नांडो दाएं हाथ के बल्लेबाज हैं, उनके सामने स्पिनर गेंदबाज दूसरे ही ओवर में लेके आए, क्योंकि अगर यहां से अगर लेट लेके आएंगे तो थोड़ा बहुत ड्यू पड़ जाएगी और गेंद गीली हो जाएगी, तो फिर गेंदबाजी करना थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है। यहां पर शायद स्पिनर स्पिनर गेंदबाज देख के अविष्का फर्नांडो और रहमानुल्लाह गुरबाज जो है वो बड़े शॉट लगाने चाहे और अपना विकेट जो है यहाँ पर खो सकते हैं। तो देखते हैं अभी क्या होता है। चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, स्ट्रीम को लाइक करिएगा। यहाँ पर नवोद परनोविताना जो है वो गेंदबाजी करने के लिए आए हैं। देखते हैं पहली गेंद इस बार सामने मौजूद है अविष्का फर्नांडो, इस गेंद को खेलेंगे। यहाँ पर अविष्का फर्नांडो बाएं हाथ से ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाजी है, पड़ने के बाद गेंद अंदर की तरफ आई थी, ड्राइव लगाया था इस गेंद पर, मगर बल्ले के अंदरूनी हिस्से पे गेंद लगी, गेंद गई सीधा लॉन्ग ऑफ की दिशा में, एक के साथ दो रन ले लिया। जी हाँ, यहाँ पर खराब फील्डिंग, फील्डर ने गेंद को अपनी तरफ आने दिया, अगर गेंद की तरफ जाते तो शायद यहाँ पर एक रन होता, मगर यहाँ पर फील्डर ने गेंद को अपनी तरफ आने दिया, तभी यहाँ पर लेट हो गया और वो रन जो है एक की जगह यहां पर दो हो गए हैं। तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। यहां पर अच्छी रनिंग बिटवीन यहां पर नवोद के ओवर की अगली गेंद एक बार फिर से अंदर की तरफ आइए, कलाई को सारे खेले जरूर है, मिड विकेट दिशा में फील्डर मौजूद है, सर्कल के अंदर कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद पर। तो लगातार दो गेंदें हो गई हैं इस ओवर की। यहां से मुकाबले में काफी बढ़िया रहेगा। अरे रा, राकेश चिकेश भाई जुड़ चुके हैं, Jaffna king win today match. भाई पूरी दुनिया जाफना में है, मुझे लगता है फिर कुछ कहानी होगी आज, लेकिन मैंने जाफनाएं पकड़ी है, काफी लोग जाफनाएं कर रहे हैं, फिर फिर आज कुछ लफड़ा होगा, फिर आज कुछ लफड़ा होगा। एंट्री बदलेंगे भाई, एंट्री जरूर बदलेंगे। अभी बता, अभी आने दीजिए, हमारे हमारे टाइम आने दीजिए। टेडी ट्रेंडी भाई कह रहे हैं, ट्रेंडी एनी भाई कह रहे हैं यहाँ पर कोलंबो स्टार जीतेगी, बिल्कुल सही बात कह रहे हैं। सदाम भाई कह रहे हैं hello sir, I love you, love you Saddam भाई, कैसे हैं आप? चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, स्ट्रीम को लाइक कर दीजिएगा, जुड़ जाइएगा हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में, cricket live हिंदी के साथ। यहां पर यहां पर संत कुमार यादव भाई कह रहे हैं यहाँ पर राम राम भाई, राम राम भाई कैसे हैं? अविष्का भाई कह रहे हैं यहाँ पर तीन ओवर में आउट होगा, ये माय प्रेडिक्शन है भाई। शॉर्ट फैक्ट मीडिया भाई प्रेडिक्शन भी कर रहे हैं। सोनू कुमार कह रहे हैं very nice, fantastic, excellent commentary sir, thank you for thank you for supporting us भाई, ऐसे ही जुड़े रहिए भाई। वीडियो वाला दिखाइए ना भाई, वीडियो वाला नहीं दिखा सकते भाई, ये कॉपीराइट इशू होता है। चलिए अगली गेंद एक बार फिर से पटकी भी गेंद थी, सीधे बल्ले से खेला जरूर है, बल्ले के निचले हिस्से पे गेंद लगी, गेंदबाज यहां पर प्रमो, यहां पर गेंदबाज ने गेंद को फील्ड किया नवोद ने, और चार गेंदें हो गई इस ओवर की। अच्छा ओवर जा रहा है। अगली गेंद रहमानुल्लाह गुरबाज को इस बार इस बार थोड़ा पटकी हुई गेंद, गेंद को पुल कर दिया, गेंद जा रही है स्क्वायर लेग बाउंड्री के बाहर। यहां पर छह रन के लिए फील्डर थे जरूर, कोशिश जरूर की उछल कर गेंद को पकड़ने की, मगर गेंद को पकड़ नहीं पाए और गेंद निकल गई बाउंड्री के बाहर छह रन के लिए। तो पहला छक्का इस पारी का आता हुआ रहमानुल्लाह गुरबाज के बल्ले से पांच गेंदों में सात रन बनाकर खेल रहे हैं, छक्का लगाया है यहां पर। स्कोर पहुंचता हुआ जाफना किंग्स का पंद्रह रन बिना किसी नुकसान के एक दशमलव पांच गेंदों के बाद। लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, स्ट्रीम को लाइक करते रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए, जुड़ रहिए हमारे साथ इस मुकाबले में। मुकाबला काफी इंटरेस्टिंग रहेगा, काफी लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं, thank you for supporting us. एक बार फिर से आखिरी गेंद, नवोद की इस बार गेंद को अंदर की तरफ लेके आए, इस गेंद को सीधे बल्ले से खेला जरूर। यहाँ पर नवोद ने गेंद को फील्ड कर लिया, कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद पर। यहां से मुकाबला काफी बढ़िया चल रहा है और देखते हैं क्या होता है यहाँ पर, किस तरीके से बढ़िया चलता है। यहाँ पर शोएब मलिक भाई कह रहे हैं भाई भाभी का हाल चाल कैसा है भाई? पता नहीं भाई शोएब शोएब मलिक भाई, आ, सानिया मिर्जा कैसी है हमें भी नहीं पता भाई, भाभी का क्या बताएं आपको। शोएब भाई आप अपनी भाभी को बताइएगा, हमारे तो भाभी भी नहीं है यार, दिक्कत यही तो है। लाइक कर दीजिएगा, आप सब सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को, जुड़ रही है हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live हिंदी के साथ। मुकाबला काफी इंटरेस्टिंग रहेगा। यहाँ पर शुरुआत अच्छी हुई है, संभली हुई शुरुआत हुई है यहाँ पर। यासिर भाई कह रहे कल से अपनी फेवरेट लीग स्टार्ट हो रही है, आ, गया, हो रही है गाइस, सब सब्सक्राइब करके रखो cricket live हिंदी को भाई। बिल्कुल सही यासिर भाई, अपनी फेवरेट लीग चल रही है और उम्मीद यही है कि मजा आएगा खेल को देखने के लिए। मुजफ्फर फ्रॉम मगम कश्मीर से, अच्छा भाई, और वाह कश्मीर से जुड़े हमारे साथ भाई एक मुजफ्फर भाई। मुजफ्फर भाई उम्मीद करेंगे एक बढ़िया मुकाबला चले और आप एंटरटेन हो। दो ओवर समाप्त हो चुके हैं, अगर बात की जाए दो ओवर समाप्त हो चुके हैं, पंद्रह रन बिना किसी नुकसान के जाफना किंग्स का स्कोर है। सेकू का प्रसन्ना, सेकू का प्रसन्ना को बुलाया गया है गेंदबाजी करने के लिए, स्पिनर गेंदबाज है। पहली गेंद और सटीक लाइन पे गेंद है, ऑस्टम की तरफ गेंद थी, सीधे बल्ले से डिफेंस कर लिया इस गेंद को अविष्का फर्नांडो ने, कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद पर। और सेकू का प्रसन्ना की हिस्ट्री बहुत जबरदस्त है, बढ़िया खिलाड़ी है, विकेटें चटकाते हैं, तो मुझे लगता है कि आज भी सेकू का जो है क्या था विकेट चटकाते नजर आएंगे। यहाँ पर चलते हैं जरा अगली गेंद की तरफ और यहाँ पर यहाँ पर जो है मुकाबला काफी बढ़िया रहने की उम्मीद है, चाहेंगे कि एक जबरदस्त खेल जो है वो देखने को मिल जाए। अगली गेंद, अगली गेंद यहाँ पर सामने मौजूद है बल्लेबाज अविष्का फर्नांडो। दो लगातार डॉट गेंद, दो लगातार डॉट गेंद। पंकज शर्मा भाई कई बार इज्जत से बात की जाए समझ में नहीं आती, कहीं ना कहीं चीटिंग, दोस्ती यारी में चीटिंग कर ही देते हैं पंकज भाई। चलिए कोई बात नहीं, यहाँ पर दो पंद्रह रन बन चुके हैं बिना किसी नुकसान के, दो दशमलव दो गेंदें हो चुकी है। अगली गेंद, तीसरी गेंद एक बार फिर से ऑस्टन की तरफ गेंद थी, ड्राइव लगा है, गेंद हवा में जरूर है, फील्डर से तो बहुत दूर है, वन बाउंस बाउंड्री के बाहर चार रन के लिए। यहाँ पर चौका मिलता हुआ इस गेंद पर अविष्का फर्नांडो को थोड़ा थोड़ा सा ऑस्टम की तरफ फ्लाइटी डिलीवरी थी, उस गेंद पर ड्राइव लगाया और शॉट को हवा में खेला था वहां पर। और जानते थे कि यहाँ पर कवर के फील्डर जो है वो सर्कल के अंदर उनको उनके ऊपर से गेंद को निकाला और चौका बचोड़ा इस गेंद पर। मोहम्मद रियाज भाई जुड़ चुके हैं कश्मीर से हमारे साथ, thank you. GT vlogs भाई कह रहे हैं I am from USA, thank you GT vlogs भाई, यूएसए से हमारे साथ जुड़े हुए हैं, ऐसे जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, स्ट्रीम को लाइक करिएगा। डैशिंग भाई कह रहे हैं भाई ये मैच कौन सी लीग का है? ये श्रीलंका प्रीमियर लीग है भाई, lanka premier league है, मगर इस, इस, इस बीच एक और चौका मिलता हुआ यहाँ पर अविष्का फर्नांडो को इस बार गैप ढूंढ निकाला है। गेंद देखा कि मिडिल स्टंप की तरफ है, कलाइयों के सहारे सीधे बल्ले से खेला, वहां पर मिड ऑन के फील्डर के दाईं तरफ से गेंद को निकाल दिया, डाई जरूर लगाया था फील्डर ने वहां पर, मगर गेंद निकल गई लॉन्ग ऑन की दिशा में। चार रन के लिए एक चौका और जुड़ता हुआ यहां पर अविष्का फर्नांडो के बल्ले से स्कोर पहुंचता हुआ तेईस रन बिना किसी नुकसान के। दो दशमलव चार गेंदें हो चुकी है यहाँ पर, चार गेंदें हो गई हैं इस ओवर की और यहाँ से यहाँ से थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है ओवर, यहाँ से थोड़ा सा महंगा हो रहा है। यहाँ पर यहाँ पर सेगुका का ओवर, सेगुका के ओवर की अगली गेंद इस बार पांचवी गेंद सामने मौजूद है अविष्का। अविष्का के इस बार लेग स्टंप पे ये गेंद करी है, सेगुका ने इस गेंद को कलाइयों के सहारे खेल दिया स्क्वायर लेग की दिशा में, एक रन तो मिल जाएगा। क्या दूसरा रन लेंगे? जी नहीं, दूसरा रन लेने के लिए मना कर दिया यहाँ पर और स्कोर जो है वो एक ही रन मिलेगा। यहाँ पर स्कोर पहुंचता हुआ 24 रन बिना किसी नुकसान के 2.5 गेंदें हो चुकी हैं। रहमानुल्लाह गुरबाज जो है वो स्ट्राइक पे है, छक्का लगाया था पिछले ओवर में और यहाँ पर भी आखिरी गेंद खेलने के लिए है, क्रीज पे मौजूद है। सेगुका प्रसन्ना का ओवर थोड़ा सा महंगा हो गया है, नौ रन आ चुके हैं इस ओवर में। अभी जान सकते हैं पावर प्ले का ओवर है, फील्ड रिस्ट्रिक्शन लगी हुई है, दो ही फील्डर बाउंड्री पर रख सकते हैं, मगर थोड़ा सा लाइन जो है वो ऑस्टम ऑस्टम के पास रखें, प्लेयर को कोशिश करें कि गेंद को गुगली करें या फिर गेंद को थोड़ा टर्न करने की कोशिश करें। जान सकते हैं शाम का समय है तो टर्न करना मुश्किल हो रहा है गेंदबाज के लिए। सेगुका के ओवर की अगली गेंद सामने मौजूद है रहमानुल्लाह गुरबाज। गुरबाज को ये अगली गेंद एक बार फिर से सेगुका प्रसन्ना की इस गेंद को थोड़ा सा ऑस्टम की तरफ गेंद थी, टर्न हुई थी ये गेंद, को कलाइयों के सहारे खेला था, फाइन खेला है थर्ड मैन की दिशा में। यहां पर एक के साथ दो नहीं तीन रन मिल जाएंगे क्योंकि बाउंड्री के जस्ट क्लोज फील्डर ने गेंद को फील्ड किया है। एक रन बचाया अपनी टीम के लिए मगर तीन रन दौड़ लिए यहां पर रहमानुल्लाह गुरबाज ने और तीन ओवर की समाप्ति हो चुकी है 27 रन बिना किसी नुकसान के। जाफना किंग्स का स्कोर है, स्ट्राइक पे होंगे रहमानुल्लाह गुरबाज। सात गेंदें खेली हैं, दस रन बनाए हैं यहाँ पर और सेकुका का ओवर जो है वो काफी महंगा हो गया है, बारह रन आए इस ओवर से और यहाँ पर शुरुआत काफी अच्छी हुई है। अगर करंट रन रेट पर नजर रखें तो नौ रन प्रति ओवर के हिसाब से रन बन रहे हैं और पावर प्ले में अगर नौ रन प्रति ओवर के हिसाब से रन बना रहे हैं तो अच्छी शुरुआत है, इसको अच्छी शुरुआत मान सकते हैं आप सब लोग। चलिए लाइक करते रहिए, सब्सक्राइब करते रहिए, चैनल को जुड़ रहिए हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live हिंदी के साथ। यहाँ पर sir sir who win Big Bash this year? भाई अपनी टीम तो आशीष कुमार भाई एडिलेड रहेगी, एडिलेड रहेगी और एडिलेड को ही सपोर्ट करेंगे, उम्मीद करेंगे एडिलेड जो है वो जाए। पिछली बार भी देखिए सेकंड क्वालिफायर तक पहुंच गए थे, नीचे लग के जो है सेकंड क्वालिफायर तक पहुंच गए थे, इस बार चाहेंगे कि जीते यार। Great commentary sir, sir your prediction who will win this match? भाई जाफना किंग्स को सपोर्ट कर रहे हैं भाई, उम्मीद कर रहे हैं जाफना किंग्स जो है वो इस मुकाबले को जीते, हमारी टीम जाफना किंग्स रहेगी और कोशिश यही है, कोशिश यही है जाफना किंग्स इस मुकाबले को जीते। चलिए अगली गेंद, यहां पर गेंदबाज को बुलाया गया है बेनी होवल। बेनी होवल गेंद को छुपाकर गेंदबाजी करते हैं, एक बार फिर से पटकी हुई गेंद थी, सीधे बल्ले से खेल दिया इस गेंद को रहमानुल्लाह गुरबाज ने और गेंद गई है लॉन्ग ऑन की दिशा में, एक रन मिल जाएगा। यहां पर थोड़ी सी डिफेंसिव अप्रोच बेनी होवल की, क्योंकि लॉन्ग ऑन का फील्डर जो है वो बाउंड्री पे ले लिया है। अमूमन हम देखते हैं मिड ऑन पे फील्डर खड़े करते हैं, मगर इस बार लॉन्ग ऑन पे ले लिया है, तो यहां से सिर्फ एक ही रन मिलेगा इस गेंद पर। अपना भाई एडिलेड है भाई, बिल्कुल यासिर भाई राशिद खान उसी में खेलते हैं, इसलिए राशिद खान पसंद भी है, इसीलिए हमने एडिलेड जो है पिछले साल भी ली थी, बस अनफॉर्चुनेटली यार सेमीफाइनल में जाके, मगर वो मैच अच्छा हुआ था। यासिर भाई याद होगा आपको, वो मैच जबरदस्त हुआ था, एडिलेड ने टफ फाइट जरूर दी थी, मगर अंत में जाके हार गए थे, मगर इस बार चाहेंगे कि जीतेगी एडिलेड इस सीजन में जाके। चलिए अगली गेंद बाद फिर से शॉर्ट पिच गेंद, अविष्का फर्नांडो को पुल कर दिया गेंद को, स्क्वायर लेग पर बाउंड्री पर फील्डर मौजूद है, थोड़ी सी गेंद जो है वो हाथ से लेकर छटक गई थी, मगर एक ही रन लेने में कामयाब हुए यहाँ पर अविष्का फर्नांडो इस सिंगल के साथ स्कोर पहुंचता हुआ जाफना किंग्स का उनतीस रन बिना किसी नुकसान के तीन दशमलव दो गेंदें हो चुकी हैं। रहमानुल्लाह गुरबाज अच्छी बल्लेबाजी करते हैं यहाँ पर और इस सीजन के अंदर अभी रिसेंटली फॉर्म में आए हैं, पिछले मैच में ताबड़तोड़ बल्लेबाजी की थी। चलिए अगली गेंद एक बार फिर से बैनी होवल की, काफी दिन से बेंच स्ट्रेंथ में थे, पहला मैच खेलता उसके बाद टीम से बाहर गए थे, मगर अब फिर से टीम से टीम में वापसी हो चुकी है बैनी होवल की। तो बैनी होवल के ओवर की अगली गेंद, इस बार तीसरी गेंद इस ओवर के सामने मौजूद गुरबाज, एक बार ऑफ स्टंप के बाहर ये गेंद थी, सीधे बल्ले से खेला जरूर वहां पर गेंद को और गेंद गई सीधा मिड ऑफ के फील्डर के हाथ में, कोई रन नहीं मिलेगा जी, कोई भी रन नहीं मिलेगा। तो जुड़ रहिए हमारे साथ, लाइक करिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को, जुड़ रहिए हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live हिंदी के साथ। मुकाबला काफी इंटरेस्टिंग रहने की उम्मीद है, यहां से कोशिश यही है, कोशिश यही है जबरदस्त खेल जो है वो देखने को मिल जाए। चलिए अगली गेंद इस बार सामने मौजूद गुरबाज, गुरबाज को ये गेंद बैनी होवल की ऑफ स्टंप के बाहर ये गेंद थी, इस बार पुल कर दिया गेंद को, गेंद जा रही है डीप मिड विकेट बाउंड्री के बाहर छह रन के लिए। ये तो जबरदस्त शॉट था, ताकत इतनी थी शॉट के अंदर तो गेंद लगते ही लग गया था कि छक्का ही होगा और छक्का बचोड़ लिया है इस गेंद पर। गुरबाज के बल्ले से निकलता हुआ दूसरा छक्का यहां पर और प्रेशर आ गया है, थोड़ा सा उंगलियां फेरी थी गेंद पर और भांप लिया था वहां पर बैनी होवल ने, थोड़ी सी छोटी रखी थी गेंद को, ज्यादा बाउंसर गेंद नहीं थी है, और बिल्कुल कमर की हाइट से गेंद को पुल कर दिया और चौका छक्का बटोर छक्का बटोर लिया इस गेंद पर। बढ़िया बल्लेबाजी है यहाँ पर, कोशिश यही है अच्छा खेल जो है वो देखने को मिल जाए। लाइक करते रहिए आप सब लोग, सब्सक्राइब करते रहिए चैनल को। यहाँ पर इस ओवर में प्रेशर डाल दिया है बैनी होवल के ऊपर। अगली गेंद बैनी होवल के ओवर की, एक बार फिर से स्लो वन गेंद, तीस बार सीधे बल्ले से खेलने गए, बल्ले का ऊपरी हिस्सा लगा है, गेंद हवा में जा रही है, विकेट कीपर ने पकड़ लिया है कैच। बढ़िया ये कैच था, पॉइंट की दिशा में दौड़कर विकेट कीपर ने गेंद को पकड़ लिया और बैनी होवल ने अपने कप्तान के विश्वास पर खरे उतरे हैं और कैच पकड़ा है और विकेट निकाला है। यहां पर बहुत बड़ा विकेट है ये। यहां पर रहमानुल्लाह गुरबाज जो है वो आउट हो गए हैं, ग्यारह गेंदों बनाए सत्रह रन, दो छक्के लगाए थे। इस बार भी स्लो रन गेंद थी, मगर गेंद को इस बार आगे रखा था अब बैनी होवल ने, सीधा शॉट खेलने गए थे, बल्ले का ऊपरी हिस्सा लगा और गेंद हवा में गई। वहां पर फील्डर, वहां पर विकेट कीपर ने बिल्कुल पॉइंट की दिशा में आकर वहां पर कैच पकड़ा और सबको मना कर दिया था, सबको मना कर दिया था कि कैच मैं ही पकड़ूंगा और बेहतरीन कैच है ये, बहुत ही अच्छा कैच है। पहला झटका लगता हुआ यहाँ पर जो है जाफना किंग्स की टीम को तो पैंतीस रन एक विकेट नुकसान पर तीन दशमलव पांच गेंदें हो चुकी हैं। करंट रन रेट यहां पर नौ दशमलव एक तीन का है और स्ट्राइक पे होंगे अब नए बल्लेबाज रहमानुल्लाह गुरबाज का आज दिन जो है वो सही नहीं था, नहीं तो कल जहां भी शॉट मार रहे थे वहां गेंद बाउंड्री के बाहर जा रही थी, मगर हर दिन अलग होता है और हर दिन अलग अलग तरीके से बल्लेबाजी करनी होती है। नए बल्लेबाज आ रहे हैं ग्राउंड के अंदर, बिल्कुल नाम जरूर बताएंगे उन, उस बल्लेबाज का आपको। तब तक आप सब लोग स्ट्रीम को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आपको सबसे पहले घबराना नहीं है, लाइक करते रहिए, सब्सक्राइब करते रहिए चैनल को और जुड़ रहिए हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live हिंदी के साथ।
मुकाबला काफी बढ़िया चलेगा यहाँ पर। हाँ भाई बहुत जबरदस्त मैच था भाई, मजा आ गया था भाई बिल्कुल। वो कमेंट्री अभी भी है, स्ट्रीम पे है भाई, cricket live हिंदी पे है यहाँ पर। देखते हैं क्या होता है इस मुकाबले में। जुड़ रही है, लाइक करते रहिए, सब्सक्राइब करते रहिए। नए बल्लेबाज आ रहे हैं यहाँ पर बल्लेबाजी करने के लिए। थोड़ी सी पार्टनरशिप बिल्ड करनी होगी यहाँ पर अविष्का फर्नांडो के साथ, अविष्का फर्नांडो के साथ पार्टनरशिप बिल्ड करनी होगी। जी हाँ, आशान राधिका, आशान राधिका जो है वो बल्लेबाजी करने आए हैं। थोड़ा सा मुश्किल नाम है, लेने में थोड़ी दिक्कत हो सकती है, माफ़ी चाहेंगे उससे पहले ही। छियालीस मुकाबले खेले हैं, एक हज़ार अट्ठाईस रन बनाए हैं, स्ट्राइक रेट जो है एक सौ अड़तालीस का रहता है, बेस्ट एक सौ सत्रह का है। तो क्या आज यहाँ पर अच्छी बल्लेबाजी कर पाएंगे आशान? आशान को ओवर की अगली, बेनी के ओवर की अगली गेंद फुल टॉस गेंद थी, ड्राइव जरूर लगाया, गेंद गई है कवर फील्डर के पास यहाँ पर, और एक भी रन नहीं मिलेगा, कोई भी रन नहीं मिलेगा। यहाँ पर अविष्का, सॉरी आशान बोल रहा हूँ, अविष्का फर्नांडो तो है, साथ में आशान, आशान भी हैं इस टीम के अंदर। तो देखिएगा चार ओवर समाप्त हो चुके हैं, पैंतीस रन एक विकेट नुकसान पर। जाफना किंग्स का स्कोर है, करंट रन रेट आठ दशमलव सात पांच का है और दो ओवर बचे हैं, दो ओवर बचे हैं पावर प्ले के। और देखते हैं दो ओवर में कितने रन और जोड़ते हुए नजर आएंगे। और कल होगा बिग बैश, कल से शुरू होगा बिग बैश मुकाबला। जुड़िएगा हम हमारे साथ, उसमें कमेंट्री जो है हम करते हुए नजर आएंगे। तब तक आप सब लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिएगा। यहाँ से मुकाबला अच्छा होने की उम्मीद है। आज मैच ट्विस्ट होगा भाई, बिल्कुल चेतन भाई उम्मीद तो यही है ट्विस्ट हो, ट्विस्ट एंड टर्न वाला मैच हो तो मजा भी आता है। देखिए कोई भी टीम फिर जीते, कोई भी टीम हारे, हम जो है वो इंजॉय करते हैं। कल इंडिया का मैच कितना टर्न एंड ट्विस्ट हुआ था, वुमेन्स का मैच, काफ़ी लोगों का हौसला जो है वो टूट गया था रन देखकर, मगर मैंने कहा था बल्लेबाजी के लिए पिच अनुकूल है और रन बने थे, और वहां पर जो है काफ़ी बढ़िया रन बनते नजर आए थे। बिग बैश लीग कब शुरू होगा भाई सर? आ, सर अहमद भाई कल से शुरू हो रहा है, कल से शुरू हो जाएगा। साढ़े बारह बजे चैनल पे आ जाइएगा, जुड़ जाइएगा। साढ़े बारह बजे से कमेंट्री हमारी शुरू हो जाएगी। बताइए टीम के स्क्वाड्स किस तरीके से हैं, प्लेयर कंडीशन क्या है, पिच कैसी है, सारी रिपोर्ट आपको यहीं मिलेगी cricket live हिंदी पर। तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, स्ट्रीम को लाइक करिएगा। यहाँ पर नवीन उलक को बुलाया गया है गेंदबाजी करने के लिए। थोड़ा सा ऑफ स्टंप के बाहर पटकी हुई गेंद थी, उसको कलाइयों के सहारे खेल दिया डी पॉइंट की दिशा में, एक रन तो मिल जाएगा इस गेंद पर। अविष्का फर्नांडो को स्ट्राइक पे आ जाएंगे आशान, आशान आएंगे, आशान आ जाएंगे यहाँ पे बल्लेबाजी करने के लिए। आशान की बल्लेबाजी आज देखते हैं किस तरीके से करेंगे, क्योंकि रहमानुल्लाह गुरबाज जो हैं वो आज ज़्यादा रन बना के गई नहीं है, थोड़ा सा प्रेशर जरूर है, मगर देखिए रनगति अच्छी है, रनगति जो है वो काफ़ी अच्छी है, आठ दशमलव छः चार का हो चुका है। लंका प्रीमियर लीग में अगर इस, इस रनगति से रन बन रहे हैं तो आप डेढ़ सौ साठ रन समझ सकते हैं, अच्छा स्कोर रहेगा, मगर ड्यू फैक्टर रहेगा यहाँ पर। लाइक सब्सक्राइब करो भाई, बिल्कुल सही। कुछ तो घबरा रहे हैं भाई, घबराना नहीं भाई, कह तो रहा हूँ यार मैच क्रिकेट भाई, आपने सबसे पहले घबराना नहीं है, लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है, चैनल को जुड़े रहना हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live हिंदी के साथ। यहाँ पर सामने मौजूद बल्लेबाज हैं अब आशान, आशान को गेंदबाजी कर रहे हैं।
नवीन उल हक। आशान जो है वो बाएं हाथ के बल्लेबाज हैं। यहाँ पर ओवर द विकेट नवीन उल हक की अगली गेंद बाहर, गेंद पड़ने के बाद बाहर की तरफ निकली थी, बल्ले को चलाने की कोशिश जरूर की थी मगर वो कोशिश नाकामयाब थी क्योंकि गेंद गई है सीधा विकेट कीपर के पास, कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद पर। मुझे जी हूँ चैनल पे बिल्कुल जुड़े हैं, बिल्कुल सही जुड़े हैं भाई आप आदिल भाई, बिल्कुल जुड़े रहिएगा, मुकाबला काफ़ी बढ़िया है। इतना भी ट्विस्ट मत करवाना था का भाई कि तू कि टाई हो जाए है? अरे भाई बिल्कुल सही कह रहे हैं, टाई तो टाई नुकसान कर गया, बाकी तो सब कुछ बढ़िया था कल के मुकाबले में। वुमेन्स मैच में काफ़ी लोग जुड़ चुके हैं यार, ये हुई ना बात, लाइक जरा लाइक की स्पीड बढ़ाइए, मज़ा आएगा इस मुकाबले में। लंबी बताओ भाई, लंबी लंबा करेंगे आज ये, रुक जाओ वेट करो भाई, अभी कुछ समझ में नहीं आ रहा, रन हिसाब से मार रहे हैं, मज़ा नहीं आ रहा है। हाँ यहाँ पर सिंगल ले लिया है आशान ने इस गेंद पर, नवीन उल हक की ये गेंद थी, तीसरी ये गेंद थी इस ओवर की, सिंगल ले लिया है। यहाँ पर स्ट्राइक पे आ गए हैं अविष्का फर्नांडो। यार जाफना किंग के सामने मुझे डर लगता है कि जो वो बोलूंगा प्रेडिक्शन कहीं उल्टा ना कर दे उसका। नवीन विकेट लेगा तीन, ओके भाई ओके, तीन विकेट लेगा नवीन। कैसे पता आपको, क्या भविष्यवाणी करी आपने, आप कहीं ना कहीं न्यूज़ निकाल के ला रहे हैं भाई। आशिम लाइनअप में कोई क्लियर नहीं था है? आशिम भाई क्यों नहीं था यहाँ पर? आशिम राधिका बताया तो था आपको मैंने। यहाँ पर जो है अब स्ट्राइक में है अविष्का फर्नांडो, ओवर की तीन गेंदें हो चुकी हैं, अगली गेंद एक बार फिर से चौथी गेंद है इस ओवर की। आशान, अच्छा आशान, हाँ आशान थे यार, स्ट्राइक लाइन में थे तो यार मैंने बताया तो ना हम आपको। चलिए अगली गेंद इस बार अपील हुई है, जोरदार अपील, क्या आउट देंगे? जी नहीं, गेंद पड़ने के बाद अंदर की तरफ आई थी, यहाँ पर पैड पे लगी है, जरूर अपील जरूर कर रहे हैं यहाँ पर, क्या रिव्यू की मांग करेंगे? जी हाँ मांग करी है, मांग करी है। नवीन उल हक ने इशारा जरूर किया है एंजेलो मैथ्यूज को कि रिव्यू लीजिए और ले लिया है एंजेलो मैथ्यूज ने, मगर मुझे लग रहा है कि पड़ने के बाद गेंद कहीं लेग स्टंप को तो मिस नहीं कर रही है, क्योंकि लेग स्टंप पे ही खड़े थे और गेंद पड़ने के बाद अंदर की तरफ आई है आपके और गेंद जाके पैड से टकराई है। अंपायर ने तो ऑनफील्ड अंपायर ने तो नॉट आउट दिया है, अगर अंपायर्स कॉल हुआ तो नॉट आउट ही रहेंगे यहाँ पर। अविष्का फर्नांडो क्या ये आउट होगा, देखना होगा। जी हाँ नो बॉल तो नहीं है यहाँ पर। और स्कोर की अगर बात की जाए तो स्कोर अभी भी सैंतीस रन एक विकेट नुकसान पर नवीन उल हक कर रहे हैं गेंदबाजी। यहाँ पर ओवर की है चौथी गेंद पर अपील कर लिया था भाई, लग तो रहा है कि थोड़ा सा फ्रंट फुट निकाला ही नहीं था और बिल्कुल खड़े खड़े शॉट खेलने गए थे, बल्ला लगा नहीं है, बल्ला तो बिल्कुल भी नहीं लगा है, गेंद जाके पैड से टकराई है। अब देखते हैं पिचिंग इन लाइन है, इंपैक्ट भी इन लाइन है, विकेट हिटिंग है या मिसिंग है वो देखना होगा, क्योंकि दो आंकड़े तो बिल्कुल क्लियर दिख रहे हैं यहाँ पर। चलिए अब जो है हॉकाई जो है वो बनाया जा रहा है, बताया जा रहा है कि क्या रहेगा इस मुकाबले का सूरत हाल। चलते हैं जरा अगले गेंद के यहाँ पर जो है थर्ड अंपायर की तरफ, थर्ड अंपायर क्या डिसीजन देते हैं यहाँ पर, क्या डिसीजन रहेगा यहाँ पर। मेरे हिसाब से देखिए ऑनफील्ड अंपायर ने नॉट आउट दिया है तो क्या गेंद जाके स्टंप को टकरा रही है, क्योंकि यहाँ पर लेग स्टंप की तरफ थोड़ा सा गेंद भाग रही थी जब पैड से टकराई है। और इंपैक्ट देखिए, इंपैक्ट इन लाइन रहेगा और पिचिंग इन लाइन है, बिल्कुल लाइन में पिच करी गेंद उन्होंने ऑफ स्टंप की तरफ। और जी हाँ चलिए यहाँ पर विकेट को मिस कर गई है। जी हाँ, जैसे मैंने कहा ना कि लेग स्टंप पे खड़े हुए थे और गेंद जाके टकराई है लेग स्टंप पे, तो टकराने के बाद गेंद जो है वो स्टंप को मिस कर जाती है और जी हाँ मिस कर गई है ये गेंद, तो यहाँ पर विकेट नहीं मिलेगा, विकेट नहीं मिलेगा। यहाँ पर नवीन उल हक को एक रिव्यू जो है वो गंवाना पड़ेगा यहाँ पर जो है कोलंबो स्टार्स की टीम को। और अविष्का फर्नांडो तैयार होंगे अगली गेंद खेलने के लिए। पांचवी गेंद है इस ओवर की, सामने मौजूद हैं नवीन उल हक। थोड़ा सा एक्साइटेड नजर आए थे रिव्यू लेने के लिए, बड़ा ही खुश नजर आए थे कि छूटते ही उन्होंने अंपायर ने जैसे नकारा था, उसके बाद तुरंत रिव्यू की मांग करी, इशारा किया और एंजेलो मैथ्यूज ने, एंजेलो मैथ्यूज ने कुछ पूछा नहीं और डायरेक्ट जो है अपने गेंदबाज के साथ गए, मगर उसका खामियाजा भुगतना पड़ गया, एक रिव्यू गंवा दिया है। चलिए अगले गेंद, इस बार पांचवी गेंद नवीन उल हक के इस ओवर की, सामने अविष्का फर्नांडो दाएं हाथ के बल्लेबाज, स्लोअर वन गेंद थी, इसको हल्का तो से ढकेला है मिड ऑन की तरफ, एक रन मिल जाएगा इस गेंद पर। स्ट्राइक पर आ गए हैं आशान, आशान आ चुके हैं बल्लेबाजी करने के लिए। स्कोर हो चुका है अड़तीस रन एक विकेट नुकसान पर, चार दशमलव पांच गेंदों का खेल हो चुका समाप्त। यहां से सात गेंदें बची हैं पावर प्ले की। अब देखते हैं बची सात गेंदों में कितने रन और जोड़ते नजर आते हैं यहां पर। आप सब लोग जो है Deltin 7 ऐप पे जुड़ जाइए यार, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, लाइव में पिन कर दिया है, उस लिंक पे क्लिक करके आईडी क्रिएट करिए, खेलिए और जीतिए। मिनिमम बेट सिर्फ दस रुपए है, मिनिमम डिपॉजिट जो है सिर्फ सौ रुपए का है। यहाँ पर विड्रॉल जो है पंद्रह मिनट के अंदर मिल जाता है। डिपॉजिट करना बहुत ही आसान है, गूगल पे, फोन पे, पेटीएम से आप डिपॉजिट कर सकते हैं। और साथ ही साथ टोटली एक्सचेंज है, खाई लगाई टू साइड बेट अवेलेबल है। अब जाइए, खेलिए और जीतिए। लॉस कट बुक सेट करिए, टोटली ट्रेड करिए। अगर ट्रेड करना है तो Deltin 7 के साथ जुड़ जाइएगा। आईडी क्रिएट करना बहुत ही आसान है, रेफरल कोड डालने जरूरत नहीं है, यूजर नेम बनाइए, पासवर्ड बनाइए, मोबाइल नंबर डालिए, आपकी आईडी जो है वो क्रिएट हो जाएगी। लिंक है डिस्क्रिप्शन में, लाइव में पिन कर दिया, उस लिंक को क्लिक करके आईडी क्रिएट करिएगा यहाँ पर। और साथ में और साथ में अगर बात की जाए तो यहाँ पर टोटली ट्रेड कर सकते हैं। ट्रेड करना सीख जाएंगे तो भाई जिंदगी में नुकसान नहीं होगा। जाइए खेलिए और जीते Deltin 7 ऐप पे, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, लाइव मैंने पिन कर दिया है। पहले जाइए, फिर आईडी बनाइए, आईडी बनाने के बाद डिपॉजिट करिए, डिपॉजिट करने के बाद AE CRICKET पे जाइए, वहां पर फिर देख लीजिएगा सारे मैचेस आपको live देखने live देखने को मिल जाएंगे। साथ साथ में आपको यहाँ पर जो है खेलने के लिए भी मिल जाएंगे। तो जाइए खेलिए और जीतिए Deltin 7 ऐप पे। नवीन उल हक की आखिरी गेंद जो थी वो डॉट गेंद थी, कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद पर। अगर बात करें स्कोर की तो अड़तीस रन बन चुके हैं, एक विकेट नुकसान पर पांच ओवर समाप्त हो चुके हैं। अविष्का फर्नांडो होंगे स्ट्राइक पर, पंद्रह गेंदें खेली हैं, बीस रन बनाए हैं, तीन चौके जरूर लगाए हैं और स्ट्राइक रेट जो है एक सौ चौंतीस का रहा है। तो थोड़ा सा यहाँ पर संभली हुई शुरुआत हुई आज जाफना किंग्स की। यहाँ पर देखते हैं अब पावर प्ले का आखिरी ओवर लेके कौन आता है गेंदबाजी करने के लिए। यहाँ पर यहाँ पर जी हाँ बैनी होवल को बुलाया गया है गेंदबाजी करने के लिए। ऑफ स्टंप के बाहर ये गेंद थी, पुल करना चाहते थे, घसीट के उसको लेग स्टंप की तरफ खेलना चाहते थे। अविष्का फर्नांडो मिस कर गए यहाँ पर, क्या इनसाइड, जी हाँ मिस कर गए थे इस गेंद को, विकेट कीपर भी गेंद को पकड़ नहीं पाए और बाइज का एक सिंगल अतिरिक्त रन मिलता हुआ बाइज का यहाँ पर एक और रन जुड़ता हुआ खाते में जाफनाए के उनतालीस रन एक विकेट, चालीस रन एक विकेट नुकसान पर पांच दशमलव दो यहाँ पर दो गेंदें हो गई हैं इस ओवर की, एक हुई है, कंफ्यूजन है, एक मिनट रुक जाइए, लाइव देख के ही बता पाएंगे क्योंकि थोड़ा सा कंफ्यूजन है मुझे यहाँ से। और स्कोर की अगर बात की जाए तो 40 रन बने हुए हैं यहाँ पर बता रहे हैं, देखते हैं अभी क्या होता है। बैनी होवल गेंदबाजी करने आए। जी हाँ, बैनी होवल की पहली गेंद, जी हाँ पहली गेंद जो है वो 22 का था तो आपको गलत दिखाया जा रहा है। पहली गेंद पर जो है सिंगल आया और दूसरी गेंद एक बार फिर से फुलन की गेंद थी, ड्राइव करा इस गेंद पर, आउटसाइड एज लगा, गेंद निकल गई। यहाँ पर डी पॉइंट की दिशा में 4 रन के लिए चौका मिलता हुआ यहाँ पर दूसरी गेंद पर, दूसरी गेंद पर आया है चौका और स्कोर पहुंचता हुआ 43 रन एक विकेट नुकसान पर 5.2 गेंदों के बाद। स्कोर कार्ड थोड़ा सा गलत दिखा रहा है, अभी वो ठीक हो जाएगा अपने आप, घबराइए नहीं। कमेंट्री पे ध्यान दीजिएगा। 43 रन बने हुए हैं एक विकेट नुकसान पर, 5.2 ओवर की समाप्ति हो चुकी है। तो लाइक करिएगा आप सब लोग, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को, जुड़ रही है हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live हिंदी के साथ। मुकाबला काफी बढ़िया है यहाँ पर। चलिए चलते हैं जरा अगली गेंद की तरफ, देखते हैं किस तरीके से खेलेंगे यहाँ पर। और यहाँ पर चलिए चलते हैं जरा मुकाबले की तरफ एक बार फिर से। बैनी होवल की अगली गेंद एक बार फिर से स्लो वन गेंद थी, कलाइयों के सहारे खेल दिया इस गेंद को आशान ने, मिड विकेट दिशा में फील्डर मौजूद, एक रन मिल जाएगा। वहां पर गेंदबाज बैनी होवल खुद ही दौड़ के गेंद को फील्ड कर लिया और एक रन और मिलता हुआ। तीन गेंदें हो गई हैं इस ओवर की, तीन गेंदें हो गई हैं इस ओवर की। स्कोर हो चुका है यहाँ पर 44 रन एक विकेट नुकसान पर 5.3 ओवर का समाप्ति हो चुकी है। Deltin 7 आपके साथ जुड़ जाइएगा, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, लाइव में पिन कर दिया है, उस लिंक को क्लिक करके आईडी क्रिएट करिए, खेलिए और जीतिए, मुकाबले में एंजॉय करिए भाई। टूर्नामेंट्स काफ़ी आने वाले हैं यहाँ पर, तो जुड़े रहिए हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live हिंदी के साथ। क्या यहाँ से एक और विकेट छटका सकते हैं बैनी होवल? पहला ओवर काफ़ी अच्छा गया था, इस ओवर की अगली गेंद, चौथी गेंद सामने है आविष्का फर्नांडो, एक ऑस्टन के बाहर ये गेंद थी, स्लो वन गेंद थी, ड्राइव करने गए और बीट हो गए इस गेंद को, गेंद पर आविष्का फर्नांडो। बढ़िया गेंदबाजी, बढ़िया गेंदबाजी यहाँ पर बैनी होवल की। अगर इसी तरीके से गेंदबाजी करेंगे तो बढ़िया यहाँ पर मदद मिल रही है इस पिच के ऊपर से। थोड़ा सा गेंद को धीमा भी रख रहे हैं और बल्लेबाज से थोड़ा सा दूर भी रख रहे हैं, तभी जो है इनके ऊपर जो है रन बनाना थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है। और यहाँ से अब देखते हैं क्या करते हैं। अच्छी गेंदबाजी और पड़ने के बाद गेंद थोड़ा सा स्लो भी आ रहा है, ये भी थोड़ा सा बताया था मैंने आपको पिच रिपोर्ट में कि थोड़ा पड़ने के बाद गेंद थोड़ा सा स्लो भी आ रहा है। अगली गेंद एक बार फिर से फिर से एक बार स्लो रन गेंद थी, इस बार ड्राइव लगाया है गेंद का ये कवर फील्डर के पास, एक रन और जुड़ता हुआ, एक रन और जुड़ता हुआ यहाँ पर और सामने सामने मौजूद हो जाएंगे बल्लेबाज आशान। आशान जो है वो बाएं हाथ के बल्लेबाज हैं। अगर बात की जाए स्कोर की तो 45 रन बन चुका है एक विकेट नुकसान पर। बैनी होवल का ये ओवर अच्छा जा रहा है, पावर प्ले का ये आखिरी ओवर है, ध्यान रखिएगा। काफी बढ़िया जा रहा है। अब आगे देखते हैं किस तरीके से खेल चलता है। कल फुल मजा आएगा भाई चेतन ब्रो, बिल्कुल अंकुश भाई कल बड़ा मजा आएगा। अगली गेंद पर फुल टॉस गेंद थी, आशान को सीधे बल्ले से खेल दिया, गेंद को लॉन्ग ऑफ के सर के ऊपर से 6 रन के लिए। देखना होगा एक बाउंड्री को भी चेक करेंगे कि जी हाँ छक्का मिलेगा इस गेंद पर। जी हाँ छक्का बटोर लिया है, बिल्कुल बाउंड्री रोप के जस्ट आगे ये गेंद गिरी और 6 रन मिल गए हैं इस गेंद पर। स्कोर पहुंचता हुआ जाफना किंग्स का 6 ओवर की समाप्ति के बाद 51 रन एक विकेट नुकसान पर।
Jaffna Kings का स्कोर है, स्ट्राइक पे होंगे अविष्का फर्नांडो और अब यहाँ पर आशान राधिका ने अपना जो है खाता खोल लिया है, बड़े बड़े शॉट लगाना पसंद कर रहे हैं। सात गेंदों में बारह रन बनाकर खेल रहे हैं आशान। स्ट्राइक पे होंगे अविष्का फर्नांडो। देखते हैं सातवां ओवर लेके यहाँ पर कौन गेंदबाजी करेगा, क्योंकि यहाँ से मजबूत शुरुआत हुई है। करंट रन रेट पर नजर रखिएगा, आठ दशमलव पाँच शून्य का हो चुका है। रन गति जो है वो सही है, आपने सिर्फ एक ही विकेट खोया है। अब एक बल्लेबाज यहाँ से रिस्क ले सकता है बड़े शॉट खेलने के लिए, तो हो सकता है आशान जो है वो बड़े शॉट खेलेंगे और साथ साथ में आविष्का आविष्का फर्नांडो जो है वो संभली बल्लेबाजी करेंगे। तो यहाँ से सेकुगा प्रसन्ना को एक, एक और ओवर दिया है। पावर प्ले में गेंदबाजी की थी तो बारह रन दिए थे और पावर प्ले अब यहाँ से खत्म भी हो चुका है। तो देखना होगा यहाँ से गेम किस तरीके से आगे बढ़ता है। लाइक करते रहिए आप सब लोग, सब्सक्राइब करते रहिए चैनल को, जुड़ रहिए हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live हिंदी के साथ। यहाँ पर देखते हैं ब्रो, आप आईपीएल कमेंट्री करते हैं? बिल्कुल करते हैं श्री जयलाल भाई, बिल्कुल करते हैं। बिल्कुल आईपीएल कमेंट्री इस, इस बार करी भी थी। सभी को पसंद है कि ये गेंद थी, पहली गेंद थी, सीधे बल्ले से खेलने गए थे इस गेंद को और गेंदबाज ने गेंद को फील्ड कर लिया, कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद पर। अगर बात की जाए स्कोर की तो स्कोर अभी भी इक्यावन रन एक विकेट नुकसान पर। सेकुगा की अगली गेंद एक बार फिर से ऑफ स्टंप की तरफ गेंद थी, सीधे बल्ले से खेल दिया इसको लॉन्ग ऑफ की दिशा में, एक रन मिलेगा इस गेंद पर। अविष्का फर्नांडो को स्ट्राइक पे आ गए हैं आशान, आशान आ चुके हैं यहाँ पर और यहाँ पर बिल्कुल बिल्कुल जबरदस्त खेल होने वाला है। आने वाले बल्लेबाज जबरदस्त बल्लेबाज है, शोएब मलिक है, तिसारा परेरा है यहाँ पर। और शोएब मलिक ने तो कल भाई साहब बड़ी जबरदस्त बल्लेबाजी की थी, पंद्रह गेंदों में इकतीस रन बनाए थे। जब लगता है जब हम कमेंट्री नहीं करते तो तब शोएब मलिक का बल्ला बोलता है, जब हम कमेंट्री करते हैं तब शोएब मलिक का बल्ला जो है वो खामोश हो जाता है, पता नहीं क्यों ऐसा क्यों है, वो तो आप समय बताएगा। बाकी आप सब लोग देखिए स्ट्रीम को लाइक करिएगा, मैं देख रहा हूँ यार काफ़ी लोग जुड़े हैं, स्ट्रीम को लाइक नहीं कर रहे हैं। चैनल को सब्सक्राइब करिए, स्ट्रीम को लाइक करिए, जुड़ रही है हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live हिंदी के साथ। सामने मौजूद है बल्लेबाज, सामने मौजूद है बल्लेबाज यहाँ पर आशान गेंद गेंदबाजी कर रहे हैं सेकू, सेकू का प्रसन्ना, सेकू प्रसन्ना के ओवर की अगली गेंद, तीसरी गेंद एक बार फिर से गुगली ये गेंद थी, बाएं हाथ के बल्लेबाज से दूर जाती हुई गेंद थी, सीधे बल्ले से खेल दिया गेंद को लॉन्ग ऑफ की दिशा में, थोड़ा सा फाइन खेला था यहाँ पर और तेजी से एक नहीं दो रन ले लिए। रनिंग बिटवीन काफी अच्छी यहाँ पर दोनों बल्लेबाजों के बीच, दो रन और जोड़ते हुए, दो रन और जोड़ते हुए यहाँ पर अपनी टीम के खाते में और टीम का स्कोर धीरे धीरे आगे बढ़ता हुआ तिरपन रन का स्कोर पहुंच चुका है, एक विकेट नुकसान पर। छह दशमलव तीन गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त। यहाँ पर अविष्का फर्नांडो बीस गेंदों में बाईस रन बनाकर खेल रहे हैं। अच्छी शुरुआत दी थी वहां पर, मगर रहमानुल्लाह गुरबाज के आउट होने के बाद शायद थोड़ा सा स्लो हो गए हैं यहाँ पर। चलिए स्ट्राइक पे थे अब यहाँ पर, माफ करिए स्ट्राइक पे थे आशान और आशान ने इस चौथी गेंद पर सिंगल ले लिया है। यहाँ पर स्ट्राइक पे होंगे अविष्का फर्नांडो। देखिए तीसरी गेंद पर दो रन आए थे, यहाँ पर आपको एक रन शो रहा है, तीसरी गेंद पर दो रन आए थे और यहाँ पर आ चुके हैं अविष्का अविष्का आ गए हैं गेंद बल्लेबाजी करने के लिए और सामने मौजूद है बल्लेबाज। अब अविष्का गेंदबाजी कर रहे हैं सेगुका प्रसन्ना। तो इस ओवर की अगर बात की जाए तो चार गेंद में चार रन आ चुके हैं। पहली गेंद डॉट थी, दूसरी पर सिंगल, दूसरी तीसरी गेंद पर दो रन आए थे और चौथी गेंद पर सिंगल। पांचवी गेंद एक बार फिर से इस बार गेंद टर्न होने के बाद सीधे बल्ले की तरफ आई है। डिफेंस कर लेंगे उस गेंद को अविष्का फर्नांडो, कोई रन नहीं मिलेगा इस पांचवी गेंद पर। स्कोर अभी भी पचपन रन, एक विकेट नुकसान पर छह दशमलव चार गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त। सेगुका प्रसन्ना की गेंद पड़ने के बाद टर्न जरूर कर रही है, मगर ये कुछ ही गेंदें हैं। ओवर में अगर एक दो गेंद टर्न कर रहे हैं तो आसान हो जाता है बल्लेबाज के लिए कि उस गेंद को रोक लिया जाए और आखिरी जो बची हुई गेंद है इन पर शॉट खेले जाए। अगली गेंद सेगुका प्रसन्ना के इस ओवर की ऑस्टम की तरफ गेंद थी, सीधे बल्ले से ड्राइव कर दिया इस गेंद को। गेंद जा रही है कवर फील्डर के पास, एक रन मिल जाएगा यहाँ पर इस गेंद पर अविष्का फर्नांडो को, तो और ओवर की हो जाएगी समाप्ति। सात ओवर समाप्त हो चुके हैं, छप्पन रन एक विकेट नुकसान पर जाफना किंग्स का स्कोर है। आशान यहाँ पर माफ करिए आविष्का फर्नांडो होंगे स्ट्राइक पर। देखते हैं गेंदबाजी कौन करेगा अब आठवें ओवर की। यहाँ से थोड़ा सा संभली हुई बल्लेबाजी कर रहे हैं दोनों बल्लेबाज। जब मौका मिले तो शायद शॉट लगाने भी चाहिए, क्योंकि यार आप चाहेंगे कि बड़ा स्कोर खड़ा हो, एक सौ सत्तर एक सौ अस्सी रन बनाए अपने इस बोर्ड पे, यहाँ पर बोर्ड पे लगाएं, क्योंकि कल भी कल भी यहाँ पर जब वो डिफेंड करने गए थे टोटल को तो दूसरी टीम ने एक सौ सत्तर रन मारे थे। तो कहीं ना कहीं ड्यू फैक्टर जो है वो गेंदबाजों को परेशान करता है, इसीलिए इसीलिए थोड़ा सा यहाँ से रन की गति बढ़ानी होगी और रन बटोरने होंगे। यहाँ पर जो लोग पूछ रहे हैं सपोर्ट किसको कर रहे हैं, भाई सपोर्ट कर रहे हैं यहाँ पर जो है जाफना किंग्स को। उम्मीद कर रहे हैं जाफना किंग्स जो है इस मुकाबले को जीते। अब देखते हैं जाफना किंग्स क्या इस मुकाबले को जीत पाएगी, वो देखने वाली बात होगी। चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, स्ट्रीम को लाइक करिएगा और जुड़ रहिए हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live हिंदी के साथ। यहाँ पर एक विकेट चटकाने में कामयाब रही है ये टीम। अब देखते हैं कौन यहाँ पर विकेट गिराएगा। चलिए चलते हैं जरा अगली गेंद की तरफ। आ, सामने मौजूद है यहाँ पर अविष्का फर्नांडो, बाएं हाथ के गेंदबाज डोमिनिक ड्रेक्स जो है वो गेंदबाजी करने आए। पहली गेंद फटकी हुई गेंद थी, बिल्कुल शरीर के पास से निकली है ये गेंद। अच्छा हुआ बल्ला लगाया नहीं, नहीं तो आउट साइड लग जाता। यहाँ पर अच्छी गेंदबाजी शुरुआत के साथ ही बॉडी पे अटैक किया यहाँ पर डोमिनिक ड्रेक्स ने और पहली गेंद ही लेग स्टंप पर पिच करने के बाद गेंद पड़ने के बाद उछाल मिला थोड़ा सा उनको और गेंद गई विकेट कीपर के दस्ताने में। कोई मौका नहीं बल्लेबाज अविष्का फर्नांडो के पास इस गेंद पर रन बनाने का। तो ये पहली गेंद जो है वो डॉट गेंद हो चुकी है, पहली गेंद जो है वो डॉट गेंद हो चुकी है यहाँ पर और देखना होगा छप्पन रन एक विकेट नुकसान पर स्कोर हो चुका है यहाँ पर जो है जाफना किंग्स का। अविष्का फर्नांडो को अगली गेंद ड्रेक्स की, ड्रेक्स के ओवर की अगली गेंद, दूसरी गेंद लेग स्टंप के बाहर ये गेंद है, इस गेंद को बिल्कुल पुल कर दिया, मतलब लेग स्टंप पे गेंद थी, कलाई के सारे फ्लिक कर दिया इस गेंद को फाइनल के सर के ऊपर से छह चार रन के लिए चौ, चौका मिल जाएगा इस गेंद पर। यहाँ पर अविष्का फर्नांडो को ये तो न्योता दिया था भाई, ये तो न्योता सा दिया था कि लेग स्टंप की इतनी बाहर गेंद थी कि इतना टाइम मिला शॉट खेलने के लिए कि उन्होंने जगह और, और टाइमिंग बिल्कुल चुन के लगाया और चौका बटोर लिया इस गेंद पर। दो गेंदें हो गई इस ओवर की, पहली गेंद काफी अच्छी थी और दूसरी गेंद उससे ज्यादा खराब और चौका मिला उस गेंद पर। स्कोर पहुंचता हुआ साठ रन, एक विकेट नुकसान पर सात दशमलव दो गेंदें हो चुकी हैं। डोमिनिक ड्रेक्स डोमिनिक ड्रेक्स जो है वो गेंदबाजी करने आई है। डोमिनिक ड्रेक्स के ओवर की अगले गेंद इस बार सामने मौजूद अविष्का फर्नांडो, तीसरी गेंद है, क्या तीसरी गेंद सटीक लाइन पे होगी? एक बार फिर से तीसरी गेंद, फिर से स्लोअर वन गेंद, रूम बनाया जरूर था, गेंदबाज ने फॉलो किया बल्लेबाज को, उसको हल्का तो खेला पॉइंट की दिशा में, एक रन मिल जाएगा इस गेंद पर। यहाँ पर अविष्का फर्नांडो को स्ट्राइक पे आ जाएंगे बल्लेबाज यहाँ पर जो है आशान, तो आशान आ जाएंगे बल्लेबाजी करने के लिए। अब देखते हैं किस तरीके से खेल चलता है। अभी भी इकसठ रन बन चुके हैं एक विकेट नुकसान पर। यहाँ पर यहाँ पर मुकाबला जो है वो काफ़ी अच्छा चल रहा है। डोमिनिक ड्रेक्स डोमिनिक ड्रेक्स जो है वो कर रहे हैं गेंदबाजी। इस ओवर की अगर बात की जाए तो तीन गेंदें कर चुके हैं, पांच रन दे चुके हैं। शुरुआत की गेंद अच्छी थी, उसके बाद लगातार दो गेंदें बचने वाली गेंदबाजी थोड़ी सी नजर आई है। और यहाँ पर अब देखना होगा किस तरीके से खेल जो है वो आगे की तरफ बढ़ता है। अगले गेंद डोमिनिक ड्रेक्स की सामने मौजूद है बल्लेबाज यहाँ पर जो है आशान, आशान को ये शॉर्ट पिच गेंद इस बार पुल कर दिया गेंद को, गेंद जा रही है डीप मिड विकेट दिशा में चार रन के लिए। यहाँ पर चौका मिलता हुआ इस गेंद पर, इस ओवर को महंगा बढ़ाते हुए यहाँ पर आशान, इस ओवर में दो चौके आ चुके हैं, गेंदें हो गई हैं चार, रन मिले हैं यहाँ पर नौ। और यहाँ पर डोमिनिक ड्रेक्स का ये ओवर थोड़ा सा महंगा हो चुका है। स्कोर की अगर बात की जाए तो स्कोर धीरे धीरे आगे की तरफ बढ़ रहा है और प्रेशर सिचुएशन जो है वो बनी हुई है यहाँ पर गेंदबाजों के लिए। यहाँ पर आशान ने भी अपने बाजुएं खोली है और ऐसी गेंद देंगे तो शायद बल्लेबाज के लिए काफ़ी आसान हो जाएगा बल्लेबाजी करने के लिए। देखिए थोड़ा बहुत ड्यू फैक्टर है और यहाँ पर बाउंस को आप जज कर सकते हैं कि ज़्यादा ज़्यादा तेज़ बाउंस नहीं हो रहा है, बल्ले पे गेंद सही तरीके से आ रही है, रन बनाना काफ़ी आसान है। और यहाँ पर डोमिनिक ड्रेक्स के ओवर की अगली गेंद पांचवी गेंद पर फिर से शॉर्ट पिच गेंद बार पुल कर दिया स्क्वायर लेग बाउंड्री के बाहर छह रन के लिए। यहां पर बिल्कुल पूरा फायदा उठाया इस गेंद का आ, आशान ने। यहां पर थोड़ी सी छोटी गेंद थी, वहां पर कलाइयों के सहारे बिल्कुल बिल्कुल नटराजन शॉट खेला है यहां पर और उस गेंद को भेजा है स्क्वायर लेग बाउंड्री के लिए छह रन के लिए। तो भैया ओवर बहुत महंगा हो चुका है। यहां से डोमिनिक ड्रेक्स जो है वो काफी महंगे साबित हो चुके हैं। इस ओवर में दो चौके एक छक्का लग चुका है, प्रेशर आ चुका है, प्रेशर आ चुका है यहाँ पर जो है। आप डोमिनिक ड्रेक्स डोमिनिक ड्रेक्स के ऊपर देखते हैं अब आगे किस तरीके से कमबैक करेंगे। आखिरी गेंद बची है इस ओवर की। करंट रन रेट की अगर बात की जाए तो नौ दशमलव दो छह की हो चुकी है, इकहत्तर रन एक विकेट नुकसान पर जाफना किंग्स का स्कोर है। और अब दोनों बल्लेबाज यहां से आक्रामक शैली की बल्लेबाजी कर रहे हैं, चाहे वो आशान हो या फिर अविष्का फर्नांडो हो। चलिए डोमिनिक ड्रेक्स के ओवर, डोमिनिक ड्रेक्स की और ड्रेक्स के ओवर की आखिरी गेंद है इस बार। सामने मौजूद है बल्लेबाज आशान। आशान को यहां पर अगली गेंद डोमिनिक ड्रेक्स की सामने है यहाँ पर आशान, एक बार फिर से फुलन की गेंद, इस बार कलाइयों के सहारे खेल दिया उसको। यहाँ पर मिड विकेट दिशा में एक रन मिल जाएगा इस गेंद पर आशान को। स्ट्राइक रखेंगे अपने पास। ओवर की हो गई है समाप्ति यहाँ पर। बात करें ओवर की तो यहाँ तो आठ ओवर समाप्त हो चुके हैं, बहत्तर रन एक विकेट नुकसान पर स्कोर हो चुका है जाफना किंग्स का। करंट रन रेट नौ रन प्रति ओवर, नौ रन प्रति ओवर के हिसाब से यहाँ पर रन बन रहा है। आसान हो रहा है जी, बिल्कुल आसान हो रहा है यहाँ पर बल्लेबाजों के लिए रन बनाना। और हमने शुरू में बताया था कि यहाँ पर रन बनते हुए नजर आएंगे। थोड़ा सा स्लो जरूर खेला है यहाँ पर जाफना किंग्स ने, मगर जिस तरीके का रन गति मेंटेन रखी है, अगर नौ रन प्रति ओवर के हिसाब से रन, रन बनाते रहेंगे तो यहाँ पर 180 रन तक का स्कोर बना सकते हैं। बाकी प्लान तो दोनों बल्लेबाजों का यही है कि पंद्रह ओवर तक पंद्रह ओवर तक रन रेट को मेंटेन रखा जाए, उसके बाद आखिरी के पाँच या छः ओवर में आक्रामक बल्लेबाजी जो है वो की की जाए यहाँ पर। अब देखते हैं किस तरीके से बल्लेबाजी जो है वो आगे की तरफ बढ़ती है। आप सब लोग जुड़ रही है, चैनल को चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए, स्ट्रीम को लाइक करते रहिए। देखिए स्ट्रीम को लाइक करना बहुत ज़रूरी है। काफ़ी लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं, स्ट्रीम को लाइक नहीं कर रहे, प्लीज़ लाइक करिए चैनल को, स्ट्रीम को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और जुड़ रहिएगा हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live हिंदी के साथ। यहाँ पर आप देखते हैं अगला ओवर लेके कौन आएगा। अभी स्ट्रेटेजिक स्ट्रेटेजिक टाइम आउट जो है वो लिया नहीं गया है। यहाँ पर लग रहा है कि नवीन उल हक के हाथ में गेंद थमाएंगे। नवीन उल हक की नवीन उल नवीन उल हक के हाथ में गेंद थमाई है शायद यहाँ पर। और मेरे हिसाब से पहला ओवर काफ़ी अच्छा गया था, तीन रन दिए थे और इसके बाद जो है इस ओवर का शायद स्ट्रेटेजिक टाइम आउट भी होगा यहाँ पर। देखते हैं नवीन उल हक किस तरीके से गेंदबाजी करेंगे। स्कोर अभी भी बहत्तर रन एक विकेट नुकसान पर, आठ ओवर समाप्त हो चुके हैं यहाँ पर। और सामने है अब आशान, नवीन उल हक के ओवर की पहली गेंद सामने है आशान यहाँ पर। इस गेंद को देखना होगा किस तरीके से खेलेंगे। नवीन उल हक की ये गेंद इस बार थोड़ा सा लेग स्टंप पे ये गेंद थी, इसको सीधे बल्ले से, बिल्कुल सीधे बल्ले से खेला है लॉन्ग ऑफ लॉन्ग ऑन की दिशा में। एक रन मिल जाएगा इस गेंद पर। यहाँ पर आशान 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 को स्ट्राइक पे आ जाएंगे अविष्का फर्नांडो। स्कोर हो चुका है तिहत्तर रन एक विकेट नुकसान पर, आठ दशमलव एक गेंद का खेल हो चुका है समाप्त। तो यहाँ पर इस मुकाबले में अभी तो देखिए पलड़ा भारी लग रहा है जाफना किंग्स का, तो क्या जाफना किंग्स यहाँ से वापसी कर पाएगी वो देखने वाली बात होगी। जुड़ रही है हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live हिंदी के साथ। मुकाबला काफी बढ़िया रहेगा यहाँ पर। देखते हैं किस तरीके से अगली गेंद करते हैं नवीन उल हक। इस बार अविष्का फर्नांडो को गेंद लेकर तैयार है, गेंद लेकर चलने वाले हैं यहाँ पर। जी हाँ, चल निकले हैं यहाँ पर नवीन उल हक अगली गेंद करने के लिए। सामने मौजूद अविष्का फर्नांडो क्या यहाँ से बड़ा शॉट खेलेंगे देखना होगा। नवीन उल हक की ये गेंद एक बार फिर से, इस बार थोड़ी सी स्लो वन गेंद है, पड़ने के बाद गेंद अंदर की तरफ आई थी, इस गेंद को हल्का तो से कवर की दिशा में खेलकर एक सिंगल बटोर लिया अविष्का फर्नांडो ने। स्ट्राइक पे आगे हैं आशान। आशान यहाँ पर बल्लेबाजी करने के लिए अब आ चुके हैं। दो गेंदें लगातार, दो अच्छी गेंदें यहाँ पर नवीन उल हक ने इस ओवर में करी है। सिर्फ सिंगल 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 के सहारे स्कोर को आगे लेके जा रहे हैं यहाँ पर। अब देखना होगा कितने स्कोर तक अपनी टीम का स्कोर पहुंचा पाएंगे दोनों बल्लेबाज। एक बल्लेबाज यहाँ से कोशिश ये करेगा कि बड़े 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 शॉट लगाए जाएं और गेम को आगे लेके जाया जाए। अब देखते हैं क्या होता है। अभी अच्छा, अब अब अच्छा है, हाई स्कोरिंग मैच होने वाले हैं भाई। बिल्कुल भाई स्वप्निल भाई, हाई स्कोरिंग मैच हो रहा है क्योंकि पहले वाली पिच बेकार थी यार, पिच काफ़ी डिफिकल्ट थी बल्लेबाजी के लिए, मगर जब जो है अभी पीछे हैं वो काफ़ी अच्छी हैं। अगली गेंद इस बार थोड़ा पटकी हुई गेंद थी, पुल करा है, गेंद हवा में है, फील्डर नीचे आते हुए, जी हाँ एक और विकेट मिल जाएगा। जी हाँ एक और विकेट गिरता हुआ यहाँ पर जो है अब जाफना किंग्स का आशान को यहाँ पर स्लो बाउंसर ये गेंद थी, पुल किया और सीधा मिड विकेट फील्डर के हाथ में मार बैठे आशान और विकेट गिरता हुआ यहाँ पर जाफना किंग्स का। जाफना किंग्स का स्कोर है चौहत्तर रन दो विकेट नुकसान पर, चौहत्तर रन दो विकेट नुकसान पर आठ दशमलव तीन गेंदें हो चुकी हैं। आशियान ने बनाए हैं चौदह गेंदों में सत्ताईस रन, दो चौके दो छक्के लगाए थे। अच्छी बल्लेबाजी कर रहे थे, मगर यहाँ पर नवीन उल हक ने अपनी चतुराई भरी गेंदबाजी के सामने फंसाया आशान को, यहाँ पर पवेलियन भेजा है। देखते हैं नए बल्लेबाज कौन होंगे। इस ओवर की तीन गेंदें हो चुकी हैं, दो रन आए और एक विकेट झटका है नवीन उल हक ने। नवीन नवीन उल हक का पहला ओवर भी काफ़ी अच्छा था और उसके बाद दूसरे ओवर में भी कम बैक किया, मगर यहाँ पर टाइम आउट हो चुका है, स्ट्रेटेजिक टाइम आउट ले लिया गया है। तो आप सब लोग जो है अब सिर्फ दो मिनट का यहाँ पर ब्रेक होगा, तो आप सब लोग जो है जुड़ रही है हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live हिंदी के साथ। Deltin7 आपके साथ ज्वाइन कर लीजिएगा यार, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, लाइव में पिन कर दिया है, उस लिंक को क्लिक करके आईडी क्रिएट करिएगा। आईडी क्रिएट करना बहुत ही आसान है, रेफरल कोड डालने की जरूरत नहीं है। यूजर नेम बनाइए, अपना पासवर्ड बनाइए, मोबाइल नंबर डालिए, आपकी आईडी क्रिएट हो जाएगी Deltin7 ऐप पे। टोटली एक्सचेंज है, खाई लगाई कर सकते हैं आप, लॉस कट बुक सेट कर सकते हैं, ट्रेड कर सकते हैं आप। यहाँ पर कोई भी टीम जीते कोई भी टीम हारे, आप जरूर जीतेंगे Deltin7 ऐप पे। मिनिमम बेट सिर्फ दस रुपये है, मिनिमम डिपॉजिट जो है सिर्फ सौ रुपये का है। यहाँ पर पंद्रह मिनट के अंदर बैंक अकाउंट के अंदर विड्रॉल मिल जाता है। जी हाँ, पंद्रह मिनट के अंदर बैंक अकाउंट के अंदर विड्रॉल मिल जाता है आपको। डिपॉजिट करना बहुत आसान है, गूगल पे, फोन पे, पेटीएम पे आप डिपॉजिट कर सकते हैं, खेल सकते हैं, जीत सकते हैं। तो खेलिए और जीतिए Deltin7 ऐप के साथ। लिंक है डिस्क्रिप्शन में, लाइव में पिन कर दिया है, उस लिंक को क्लिक करके आईडी क्रिएट करिए, खेलिए और जीतिए। देखिए टोटली एक्सचेंज है। सबसे पहले आपको डिपॉजिट करना है, आईडी के आईडी के करना डिपॉजिट करना है आपको। उसके बाद जाना है AE cricket पे, वहाँ पर ऑप्शन है AE cricket का, वहाँ पर उसको क्लिक करिए और वहाँ पर आपको सारे मुकाबले लाइव भी देखने को मिल जाएंगे, प्लस आप लाइव देखते देखते जो है वो खेल सकते हैं, सारी प्रेडिक्शन कर सकते हैं, कौन कितने रन बनाएगा, कौन जो है जीतेगा मुकाबले को, तो सारी प्रेडिक्शन आप यहाँ से कर सकते हैं। बस कुछ ही देर में जो है शशांक भाई आप सबके साथ जुड़ने वाले हैं। शशांक भाई यहाँ पर आप सबके साथ जुड़ेंगे, सुनाएंगे आगे का मैच का सूरत हाल। तब तक तब तक चैनल को सब्सक्राइब करिए, स्ट्रीम को लाइक करते रहिए। हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live हिंदी के साथ यहाँ पर मुकाबला जो है वो काफ़ी बढ़िया रहेगा। यहाँ पर शशांक भाई बस जुड़ने वाले हैं यहाँ पर, और शशांक भाई जुड़ेंगे आप सबके साथ। शशांक भाई बिल्कुल जुड़ेंगे आप सबके साथ। मगर बता दें यहाँ पर जाफना जाफना किंग्स का स्कोर जो है वो चौहत्तर रन दो विकेट नुकसान पर आठ दशमलव तीन गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त। स्ट्रेटेजिक टाइम आउट जो है टाइम टाइम आउट जो है वो खत्म होने आया है यहाँ पर। स्ट्रेटेजिक टाइम आउट जो है वो खत्म होने को आया है यहाँ पर। अब प्लेयर जो है दोबारा यहाँ पर आएंगे ग्राउंड के अंदर। अब चलते हैं ज़रा मुकाबले की तरफ। जुड़ रही है, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, एंजॉय करिए इस मुकाबले को। मुकाबला काफ़ी बढ़िया। देखिए स्ट्रीम को लाइक करते रहिए।
आप खुद का चैनल है भाई, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए जरूर। यहाँ पर लोगों से सब्सक्राइब करवाइए भी, बोलिए चैट में भाई, लाइक और सब्सक्राइब करते रहिएगा, जुड़े रहिएगा हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में। कमेंट्री आपको हर मुकाबले में मिलती रहेगी। कल भी, कल भी आपको याद होगा बिग बैश का मुकाबला है, वहाँ कमेंट्री करेंगे। मगर अभी, अभी हमारे साथ कमेंट्री बॉक्स में होंगे शशांक भाई। शशांक भाई, क्या लगता है कितना स्कोर आपको यहाँ से दिख रहा है जाफना किंग्स का?
तो जी हाँ भाई, चलिए सभी व्यूअर्स को एक बार फिर से नमस्कार। Colombo stars versus Jaffna Kings के बीच में ये बेहतरीन मुकाबला आज का चलता हुआ। तो शुरुआत यहाँ पर काफ़ी अच्छी हुई है जाफना किंग्स की, लेकिन लंका प्रीमियर लीग के इतने सारे मैचेस देखें, फ़र्क नहीं पड़ता कि आपकी शुरुआत कैसी है, फ़र्क इस बात से पड़ता है कि आप ख़त्म कहाँ पर करते हैं। तो चलिए, जो शुरुआत यहाँ से जाफना किंग्स की टीम को मिली है, क्या इसको एक अच्छे अंत में भी तब्दील कर पाएगी ये टीम, ये देखना दिलचस्प होगा। चलिए जी हाँ, टाइम आउट का जो वक्त था वो हो चुका है समाप्त और यहाँ से अगला ओवर शुरू हो चुका है। चलिए पहली गेंद यहाँ पर समर विक्रमा के लिए, इस गेंद को हल्के हाथों से खेला, गेंद जाती हुई यहाँ पर लोंगोन की दिशा में, पीछे फील्डर मौजूद है, एक रन लिया, दो रन यहाँ पर दौड़कर प्राप्त कर लिए। तो बढ़िया रनिंग बिटवीन द विकेट यहाँ पर होते हुए। जी हाँ, टीम का स्कोर हो चुका है छिहत्तर रन, दो विकेट के नुकसान पर। ओवर्स हो चुके हैं आठ दशमलव चार यहाँ से। तो चलिए, विकेट हालांकि गिरे जरूर है, लेकिन जो रन गति है उसको यहाँ पर मेंटेन किया हुआ है टीम ने। जाफना की टीम ने रन गति को मेंटेन किया हुआ है। अगर बात की जाए करंट रन रेट की तो आठ दशमलव सात सात रन प्रति ओवर के हिसाब से चलता हुआ। चलिए इसी के साथ समर विक्रमा तैयार होते हुए गेंदबाज ने दौड़ना शुरू कर दिया है। इसी के साथ अगली गेंद बढ़िया गेंद थी, तीन स्टंप्स के बीच में यॉर्कर लेंथ पर यह गेंद थी। जी हाँ, गेंद को हल्के हाथों से टच कर कर तेजी से दौड़कर एक सिंगल लेना चाहते थे यहाँ से, लेकिन मना किया। जी हाँ, समझदारी भरा काम ये करते हुए यहाँ से, क्योंकि अगर सिंगल लेते तो मुसीबत में फंस सकते थे दोनों के दोनों बल्लेबाज, लेकिन गेंद काफ़ी बढ़िया थी। जी हाँ, यॉर्कर गेंदबाजी यहाँ पर होते हुए। नवीन उल हक वैसे भी काफ़ी एक्सपीरियंस्ड गेंदबाज हैं, अगर देखा जाए तो जानते हैं किस समय पर किस तरह की गेंदबाजी चाहिए। चलिए यहाँ से देखना होगा समर विक्रमा की अगर बात की जाए तो अब तक छः मुकाबले खेले हैं, 119 रन बनाए हैं, स्ट्राइक रेट थोड़ा सा यहाँ पर कम है 130 का। उम्मीद होगी कि आज यहाँ से इस स्ट्राइक रेट को भी बढ़ाते हुए नजर आएंगे। चलिए नवीन उल हक किसी के साथ अगली गेंद ऑफ स्टंप के बाहर ये गेंद थी, गेंद को कट किया, पॉइंट के फील्डर के बगल से इस गेंद को निकाला, पीछे फील्डर मौजूद हैं, एक रन यहां पर तेजी से दौड़कर पूरा किया, दूसरे रन के लिए जाना चाहते थे लेकिन एक बार फिर से साथी खिलाड़ी अविष्का फर्नांडो ने किया मना। तो चलिए एक रन यहां पर आते हुए टीम का स्कोर हो चुका है सतहत्तर रन, दो विकेट के नुकसान पर। ओवर हो चुके हैं यहां से नौ। करंट रन रेट इस समय तो काफ़ी बढ़िया लग रहा है आठ दशमलव पाँच छः। अगर यहां से और विकेट नहीं गंवाती है ये टीम तो मेरे ख्याल से एक बड़े स्कोर की तरफ यहां से बढ़ रही है। तो चलिए टीम का स्कोर है सतहत्तर रन। गेंदबाजों की अगर यहाँ से बात की जाए तो यहाँ पर होवेल के अभी दो ओवर बचे हुए हैं, नवीन उल हक के इसके बाद भी दो ओवर बचे हुए हैं, प्रसन्ना के दो ओवर बचे हुए हैं। उसके बाद अगर बात की जाए परवन निथाना की तो उनके अब तक तीन ओवर बचे हुए हैं। तो गेंदबाजी के यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन है कोलंबो स्टार्स के पास। अब देखना होगा किस समय पर किस गेंदबाज को यहाँ पर गेंदबाजी के लिए प्रयोग में लाया जाता है। तो चलिए धीरे धीरे यहाँ पर मुकाबला लगभग आधे मुकाबले की आधी पारी यहाँ से समाप्त हो चुकी है जाफना की तरफ से और जाफना की बल्लेबाजी शायद इस पूरे टूर्नामेंट के अंदर सबसे बेहतरीन रही है, कंसिस्टेंट बल्लेबाजी रही है। तो आज देखना होगा किस तरह से कोलंबो की टीम यहाँ से रोक पाती है। वैसे भी कोलंबो की टीम काफ़ी पीछे चल रही है, अगर देखा जाए टेबल के अंदर तो आज का मुकाबला जीतना बेहद ज़रूरी है अगर कोलंबो की टीम इस टूर्नामेंट के अगले चरण में पहुँचना चाहती है तो। चलिए इसी के साथ प्रसन्ना आए हैं गेंदबाजी करने के लिए। अब तक दो ओवर डाले हैं, सत्रह रन दे चुके हैं। इसी के साथ तीसरे ओवर की पहली गेंद, तीस गेंद को हल्के हाथों से पुश किया, गेंद जाती हुई लॉन्ग ऑन की दिशा में एक रन यहां से मिल जाएगा। तो चलिए सिंगल यहां से ले चुके हैं, स्ट्राइक आ चुकी है जमे हुए बल्लेबाज अविष्का फर्नांडो के पास। अविष्का यहां से एक महत्वपूर्ण प्लेयर साबित होने वाले हैं इस टीम के लिए। छब्बीस गेंदों में उनतीस रन बनाकर खेल रहे हैं और उम्मीद करेंगे यहाँ से जाफना की टीम के खिलाड़ी और जितने भी फैंस हैं कि यहाँ से थोड़ा रन गति को बढ़ाए। चलिए इसी के साथ एक बार फिर से फील्ड तैयार होती हुई प्रसन्ना की ये गेंद, कदमों का इस्तेमाल, थोड़ा सा आगे आकर गेंद पर बड़ा शॉट लगाने का प्रयास किया था, लेकिन अंतिम समय पर अपने शॉट को यहाँ से चेक जरूर किया। जी हाँ, कोई रन नहीं मिलेगा, कोई भी रन यहाँ से मिलेगा नहीं। तो चलिए देखते हैं किस तरीके से बाकी का मुकाबला चलता है। चलिए इसी के साथ अगली गेंद तीन स्टंप्स के बीच में गेंद थी, गेंद को स्वीप कर दिया है, पीछे डीप स्क्वायर लेग पर फील्डर मौजूद हैं। जी हाँ, सीधा गेंद जाएगी फील्डर के हाथों में, एक रन यहां से भी प्राप्त हो जाएगा। तो प्रसन्ना यहां पर बेहद बढ़िया गेंदबाजी करते हुए अविष्का फर्नांडो ने दो गेंदों पर कोशिश की थी लगातार बड़ा शॉट लगाने की, लेकिन जो गेंद की लाइन और लेंथ है प्रसन्ना ने उसको इस तरह से इंट्रोड्यूस किया है कि बड़ा शॉट लगाने में काफ़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है अविष्का को। चलिए समर विक्रमा नए बल्लेबाज हैं, देखना होगा किस तरह से सामना करते हैं प्रसन्ना की गेंदों का। चलिए प्रसन्ना एक बार फिर से, जी हाँ अच्छी गेंद थी यहाँ पर, तो एक कदम आगे बढ़ाकर गेंद की टर्न को यहाँ पर रोकने का प्रयास किया और गेंद जाती हुई यहाँ पर पॉइंट के फील्डर के पास, एक रन यहाँ से भी मिल जाएगा। टीम का स्कोर हो चुका है अस्सी रन दो विकेट के नुकसान पर। ओवर्स हो चुके हैं यहाँ से नौ दशमलव चार और बात अगर की जाए करंट रन रेट की तो आठ दशमलव दो आठ की रफ्तार से यहाँ पर बढ़ता हुआ। चलिए इसी के साथ अविष्का फर्नांडो यहाँ पर तैयार होते हुए प्रसन्ना करेंगे अपने इस ओवर की पांचवी गेंद। देखना होगा फील्ड यहाँ पर पूरी तरह से सेट है। चलिए इस बार थोड़ा सा पैरों को टारगेट किया था प्रसन्ना ने, अविष्का के इस गेंद को खेला फाइन लेग की दिशा में, पीछे फील्डर मौजूद हैं, यहाँ से भी मात्र एक रन की प्राप्ति हो पाएगी। तो इस एक रन के साथ जाफना का स्कोर हो चुका है इक्यासी रन दो विकेट के नुकसान पर। जी हाँ, कोलंबो की टीम, कोलंबो के कप्तान भी जानते हैं कि यहाँ से अगर विकेट नहीं मिला तो जाफना की टीम एक बड़े स्कोर की तरफ बढ़ रही है, लेकिन अगर यहाँ से एक या दो विकेट ये टीम चटका लेती है तो जो एक सौ सत्तर, एक सौ अस्सी, एक सौ पिचासी तक का जो सपना देख रही है जाफना की टीम पहुंचने का, शायद उसको जरूर चकनाचूर किया जा सकता है। चलिए इसी के साथ अगली गेंद, जी हाँ, यहाँ पर कट लगाते हुए काफ़ी बेहतरीन ये कट था, लेकिन गेंद सीधा जाते हुए पॉइंट के फील्डर के हाथों में। तो चलिए कोई रन नहीं मिलेगा। आखिरी गेंद डॉट गेंद के साथ समाप्ति करते हुए प्रसन्ना ने इस ओवर में दिए हैं चार रन। तो चलिए काफ़ी बड़ी बात है। जी हाँ, चलिए टीम के स्कोर की अगर यहाँ से बात की जाए तो उससे पहले बात करते हैं जाफना किंग्स की बल्लेबाजी की। जिस तरह की आज शुरुआत हुई थी, शुरुआत काफ़ी ताबड़तोड़, काफ़ी बेहतरीन की थी पॉजिटिव माइंडसेट के साथ। जैसे जैसे लंका प्रीमियर लीग अपने दूसरे चरण में बढ़ता जा रहा है, ऐसा लग रहा है कि जो पिचे हैं वो भी बैटिंग फ्रेंडली हो गई है। शुरुआत में थोड़ा सा ऐसा लगा ज़रूर था शुरुआती दो या तीन मैच देख कर कि शायद यहाँ पर आपको ज़्यादातर लो स्कोरिंग मुकाबले देखने के लिए मिलेंगे। चलिए दसवां ये मैच है, काफ़ी महत्वपूर्ण ये मैच है। इस मैच से शायद डिसाइड हो जाए कि एक टीम तो पक्की हो जाएगी। जी हाँ, जाफना किंग्स अगर ये मुकाबला जीतती है तो डेफिनेटली अगले चरण में जाने के लिए यहाँ से पूरी तरह से तैयार हो जाएगी। और अगर कोलंबो की टीम यहाँ से मुकाबला हार जाती है तो फिर धीरे धीरे जो उसके रास्ते हैं आगे दूसरे चरण में जाने के, शायद सभी रास्ते धीरे धीरे बंद हो जाएंगे। चलिए इसी के साथ तैयार होते हुए यहाँ पर जी हाँ, गेंदबाजी यहाँ पर चलिए देखते हैं यहाँ पर कौन से गेंदबाज को यहाँ पर दी गई है गेंदबाजी। टीम का स्कोर है इक्यासी रन। बैनी होवेल को गेंदबाजी दी गई है। जी हाँ, बैनी होवेल के पास यहाँ पर गेंद है और पहली गेंद पर अविष्का ने आसानी के साथ एक सिंगल लिया है, स्ट्राइक दे दिया समर विक्रमा को। आने वाले बल्लेबाजों की बात की जाए तो जी हाँ, अभी शोएब मलिक भी आने बाकी हैं, अभी शोएब मलिक भी आने बाकी हैं। तो बल्लेबाजी के अंदर गहराई है, डेप्थ है इस टीम के अंदर, तो शायद इन दोनों बल्लेबाजों को यहाँ से बिना डरे ही बल्लेबाजी करनी चाहिए क्योंकि दबाव नहीं है, दबाव नहीं है इस समय, अच्छी स्थिति में है यहाँ पर जाफना की टीम। चलिए बैनी होवल एक बार फिर से समर विक्रमा को इस बार स्लोअर गेंद का इस्तेमाल किया था। तीन का, तीन स्टंप्स के बीच में ये गेंद थी, थोड़ी सी स्लोअर गेंद थी। समर विक्रमा तैयार थे, हल्का सा बैकफुट पर जाते हुए इस गेंद को रोका, बढ़िया पावर डिफेंस का इस्तेमाल करते हुए। टीम का स्कोर अभी भी बयासी रन, दो विकेट के नुकसान पर यह डॉट गेंद आते हुए। चलिए इस समय करंट रन रेट यहाँ पर पहली बार आठ रन प्रति ओवर से नीचे आता हुआ। तैयार होते हुए यहाँ पर समर विक्रमा पाँच रन बनाए हैं, सात गेंदों का किया है सामना। बैनी होवेल एक बार फिर से दौड़ते हुए सामने होंगे समर विक्रमा। ऑफ स्टंप के बाहर ये गेंद थी, टप्पा खाने के बाद ऐसा लगा एंगल के साथ थोड़ा सा बाहर की तरफ जरूर निकली थी। गेंद को यहाँ पर खेल दिया, गेंद जाती हुई पॉइंट और कवर के बीच में से, लेकिन पीछे फील्डर मौजूद हैं। यहाँ से भी दो रन की प्राप्ति हो जाएगी। चलिए दो रन की प्राप्ति यहाँ से हो जाएगी। तो बढ़िया रनिंग बिटवीन द विकेट, बड़े शॉट्स हालांकि अभी आ नहीं रहे हैं, लेकिन बीच बीच में रनिंग बिटवीन द विकेट काफ़ी अच्छी है, तो बीच बीच में हर ओवर में आपको एक दुक्का तो देखने के लिए मिल ही जाता है। तो चलिए काफ़ी बढ़िया यहाँ से मुकाबला चलता हुआ। बैनी होवेल एक बार फिर से तैयार होते हुए स्ट्राइक पर होंगे इस समय समर विक्रमा। जी हाँ, बल्लेबाज काफ़ी बढ़िया है, लेकिन स्ट्राइक रेट के मामले में थोड़ा सा पीछे रह जाते हैं। चलिए पैरों पर ये गेंद थी, इस गेंद को फ्लिक कर दिया, गेंद जाती हुई स्क्वायर लेग की दिशा में। जी हाँ, पीछे फील्डर मौजूद है डीप स्क्वायर लेग पर, एक रन यहाँ से भी मिल जाएगा। स्ट्राइक आ चुकी है जमे हुए बल्लेबाज अविष्का फर्नांडो के पास।
तो शायद यहाँ से प्लान होगा मेरे ख्याल से दोनों में से एक बल्लेबाज को तो बड़े शॉट्स के लिए जाना पड़ेगा। तो शायद मेरे ख्याल से अविष्का वो बल्लेबाज हो सकते हैं, क्योंकि निगाहें क्रीज के ऊपर जम चुकी है, काफ़ी समय से बल्लेबाजी कर रहे हैं, पिच की उछाल को जानते हैं कि गेंद टप्पा खाकर कहाँ तक पहुँच सकती है, तो शायद अविष्का फर्नांडो आपको बड़े शॉट लगाते हुए यहाँ से दिख सकते हैं। चलिए बैनी होवेल एक बार फिर से तैयार होते हुए सामने होंगे अविष्का फर्नांडो। बत्तीस रन बनाकर खेल रहे हैं, तीस गेंदों का किया है सामना। चलिए यहाँ से इस गेंद को उठाकर खेला था, तीन स्टंप्स के बीच में ये गेंद थी, सीधा गेंद जाते हुए फील्डर के हाथ में, लॉन्ग ऑन के ऊपर खड़े हुए फील्डर के हाथ में ये गेंद जाते हुए एक और झटका यहाँ पर टीम को लगते हुए अविष्का फर्नांडो जमे हुए बल्लेबाज थे, काफ़ी बड़ा विकेट यहाँ से आता हुआ जाफना की टीम का। चलिए बैनी होवेल ने आते ही अपने तीसरे ओवर में यहाँ पर यह विकेट दिलवाई है, तो मेरे ख्याल से अब यहाँ से मुकाबला पूरी तरह से बराबरी का तो नहीं, लेकिन हाँ बिल्कुल कोलंबो की टीम ऊपर जरूर आई है, कोलंबो की टीम ऊपर जरूर आई है इस मुकाबले में इस विकेट के साथ। अब देखना होगा फाइनल स्कोर यहाँ से क्या होगा। जी हाँ, बीस ओवर का स्कोर यहाँ से क्या होने वाला है, ये बेहतरीन बात होगी देखने वाली। अविष्का फर्नांडो इकतीस गेंदों में बत्तीस रन बनाकर आउट होकर वापस पवेलियन गए हैं। स्ट्राइक रेट अगर आप देखेंगे तो मात्र एक सौ तीन दशमलव दो का है। अब क्या कहा जाए, क्या ये बत्तीस रन टीम का फ़ायदा करेंगे या नुकसान करेंगे, ये तो देखिए बीस ओवर की पारी समाप्त होने के बाद ही पता चलेगा। कई बार बल्लेबाज रन भी बनाकर जाता है, लेकिन उसके बनाए हुए रन कई बार टीम को हानि भी पहुंचा देते हैं। चलिए इसी के साथ अगले बल्लेबाज की एंट्री होती हुई, जी हाँ शायद शोएब मलिक आपको दिखाई देंगे इस समय, शोएब मलिक आपको आते हुए दिखाई देंगे। जी हाँ, शोएब मलिक आ चुके हैं, पाकिस्तान के पूर्व ऑलराउंडर कहा जाए। जी हाँ, काफ़ी एक्सपीरियंस्ड है, मुकाबले को जानते हैं, चलाना जानते हैं, बड़े शॉट्स लगाना जानते हैं, लेकिन इनकी भी सिर्फ एक ही दिक्कत रही है, जी हाँ थोड़ा सा स्ट्राइक रेट, स्ट्राइक रेट थोड़ा सा ये भी कम लेकर चलते हैं। हालांकि आज उम्मीद करेंगे कि आज थोड़ा सा अपना शोएब मलिक वाला पुराने वाला अंदाज आज आपको दिखाते हुए मिले इस मुकाबले के अंदर। तो चलिए अपनी क्रीज पर सेट होने का इस समय प्रयास करते हुए शोएब मलिक। बात की जाए इनके LPL Lanka premier league के करियर की तो पच्चीस मैचों में अब तक चार सौ सत्तावन रन बनाए हैं, स्ट्राइक रेट है एक सौ तैंतीस का, हाईएस्ट स्कोर आज तक बनाया है उनसठ का। तो चलिए देखना होगा आते ही बड़े शॉट्स लगाते हुए दिख जाएंगे या फिर यहाँ से थोड़ा वक्त लेंगे। जी हाँ, अक्सर वक्त लेते हैं शोएब मलिक, बड़े शॉट्स लगाने से पहले पाँच दस गेंदें लगती ज़रूर हैं उनको सेट होने के लिए। चलिए इसी के साथ दौड़ते हुए यहाँ पर एक बार फिर से बैनी होवेल एक विकेट ले चुके हैं, एक विकेट यहाँ पर ले चुके हैं। चलिए आखिरी गेंद पर कोई रन नहीं, डॉट गेंद यहाँ पर आते हुए, डॉट गेंद यहाँ पर आते हुए। चलिए यहाँ से ओवर की हो चुकी है समाप्ति। बैनी होवेल ने अपनी तीन ओवर अब तक डाले हैं, चौबीस रन देकर दो विकेट हासिल किए हैं। तो कमाल की गेंदबाजी यहाँ पर बैनी होवेल की। जाफना जैसी मजबूत बल्लेबाजी क्रम के सामने आठ रन प्रति ओवर के हिसाब से रन देकर अगर आपने दो विकेट ले लिए हैं तो मेरे ख्याल से काफ़ी अच्छा काम किया है। तो चलिए टीम का स्कोर हो चुका है पिचासी रन, विकेट जा चुके हैं तीन। तो मेरे ख्याल से लेकिन दबाव वाली बात नहीं है क्योंकि बल्लेबाज अभी भी काफ़ी आने बाकी हैं।
नौ ओवर अभी बचे हुए हैं, चौवन गेंदें बची हुई हैं। चौवन गेंदों में अगर ये टीम यहाँ से अस्सी रन भी बनाती है, चौवन गेंदों में अगर 80 रन भी ये टीम यहाँ से बनाती है तो टीम का स्कोर शायद 165, 170 तक पहुँच जाएगा। और जिस तरह से हमने इस पिच को देखा है पिछले दो दिनों में 170 का स्कोर यहाँ पर चेजेबल है, आसानी के साथ चेजेबल है। चलिए इसी के साथ अगली गेंद इस बार पैर बाहर निकाल के गेंद को खेला सीधा गेंदबाज की दिशा में, कोई रन नहीं, कोई नुकसान नहीं। चलिए समर विक्रमा, अब बड़े शॉट्स लगाने की जिम्मेदारी आ गई है सीनियर प्लेयर इस समय इस जोड़ी में समर विक्रमा के पास। चलिए एक बार फिर से एक बार फिर से अच्छी गेंद यहाँ पर। जी हाँ, दो लगातार डॉट गेंदें आते हुए मुकाबले के इस समय में ये डॉट गेंदें शायद नुकसान पहुँचा सकती है जाफना की टीम को, क्योंकि शुरुआत काफ़ी अच्छी हुई थी और अगर बीच में आप इस तरह से डॉट गेंदें खेलेंगे लगातार तो टीम का उससे कोई फ़ायदा नहीं होगा। चलिए इस बार गेंद को खेला जरूर था, धकेला था, खेला नहीं था, लगभग धकेला था इस गेंद को कवर्स की दिशा में, पीछे फील्डर मौजूद हैं, एक रन यहाँ से भी मिल जाएगा। टीम का स्कोर बढ़ता हुआ छियासी रन तीन विकेट के नुकसान पर। चलिए परवण विताना आए हैं यहाँ पर गेंदबाजी करने के लिए, एक दशमलव तीन ओवर डाल चुके हैं, दस रन अब तक दे चुके हैं, विकेट अब तक एक मिला नहीं है, तो विकेट की तलाश है कोलंबो की टीम को अभी भी यहाँ से विकेट्स की तलाश जरूर है। अब देखना होगा वो तलाश कितनी देर में पूरी हो पाती है कोलंबो की तरफ से। चलिए जी हाँ, लास्ट की तीस बॉलों में अगर देखा जाए, आखिरी तीस गेंदों में मात्र बत्तीस रन बनाए हैं जाफना की टीम ने और दो विकेट गंवा चुकी है। जी हाँ, इतनी बढ़िया शुरुआत के बावजूद भी समझ नहीं आता कि किस चीज़ का प्रेशर लेकर जाफना की टीम के खिलाड़ी बल्लेबाजी कर रहे हैं। चलिए टीम का स्कोर हो चुका है सतासी रन इसी के साथ। एक बार फिर से अगली गेंद थी, बढ़िया गेंद थी इस बार। इस बार शोएब मलिक ने गेंद को गेंदबाज की दिशा में खेलकर तेजी से एक रन दौड़ा। चलिए खाता खुल चुका है, शोएब मलिक का खाता खुल चुका है। स्ट्राइक एक बार फिर से समर विक्रमा के हाथों में। चलिए समर विक्रमा ने इस गेंद पर बढ़िया ये गेंद थी, आगे बढ़कर कदमों का इस्तेमाल करके बड़ा शॉट लगाना चाहते थे, लेकिन पूरी तरह से गेंद बल्ले पर आई नहीं। अंदरूनी किनारा लेकर गेंद जाती हुई स्क्वायर लेग की दिशा में, एक रन यहाँ से भी मिल जाएगा। तो चलिए एक एक रनों के सहारे यहाँ पर जाफना की गाड़ी आगे बढ़ती हुई, देखना होगा कब कहाँ तक पहुँचती है एक एक रनों के सहारे जाफना की ये गाड़ी। चलिए समर विक्रमा पहुंच चुके हैं दस रन पर। शोएब मलिक सामना करेंगे इस समय एक रन बनाकर गेंदबाज परवण विताना का। जी हाँ, अच्छी गेंदबाजी की है इस ओवर में, अब तक पाँच गेंदों में तीन रन दिए हैं। चलिए इस बार जगह बनाकर इनसाइड आउट ये शॉट खेलते हुए, लेकिन शॉट काफ़ी ज़बरदस्त था, लेकिन शॉट के अंदर ताकत बिल्कुल भी नहीं थी। गेंद मुश्किल से पहुँची है कवर के फील्डर के पास, लेकिन एक रन यहाँ से मिल जाएगा। टीम का स्कोर हो चुका है नवासी रन, तीन विकेट के नुकसान पर। बारह ओवर की हो चुकी है यहाँ से समाप्ति। तो चलिए अड़तालीस गेंदें बची हुई हैं, अड़तालीस गेंदें बची हुई हैं। आने वाले बल्लेबाज अगर बात की जाए तो जेम्स फुलर भी अभी आने बाकी हैं, तो तिसारा परेरा भी अभी आने बाकी हैं, तो बड़े बड़े बल्लेबाज अभी बाकी हैं। जी हाँ, ऐसे बल्लेबाज जो कि आखिरी के कुछ ओवर्स के अंदर रन गति को बढ़ा सकते हैं। जी हाँ, अच्छे तरीके से बड़े शॉट्स लगा सकते हैं। तो चलिए देखना दिलचस्प होगा। जी हाँ, फाइनल स्कोर यहाँ से क्या होगा।
सवाल यही है। हालांकि इस समय जो मुकाबला है वो पूरी तरह से बराबरी पर आ चुका है और इसमें कोलंबो स्टार्स के गेंदबाजों का काफ़ी बड़ा योगदान रहा है और उसके साथ साथ गेंदबाजों के साथ साथ आज एक नई चीज़ और देखी है, कोलंबो की टीम ने आज फील्डिंग बड़ी ज़बरदस्त की है। अक्सर लंका प्रीमियर लीग के मुकाबलों में देखा है हमने टीमें थोड़ा सा फील्डिंग के अंदर चूक जाती थी, लेकिन आज ऐसा लगा कि फील्डिंग के अंदर थोड़ा सा ज़्यादा चुस्त दुरुस्त दिखे हैं यहाँ पर कोलंबो के फील्डर्स। चलिए इसी के साथ अगली गेंद, इस गेंद को यहाँ पर हल्के हाथों से धकेला कवर्स की दिशा में, पीछे फील्डर मौजूद हैं, एक रन यहाँ से मिल जाएगा। इस एक रन के साथ स्ट्राइक एक बार फिर से आ गई है समर विक्रमा के हाथों में। इस ओवर में क्या समर विक्रमा बड़े शॉट लगाते हुए दिखाई देंगे? क्या इस ओवर में समर विक्रमा का विकेट आने वाला है? चलिए गेंद गीली होती हुई, जी हाँ यहाँ से हम नज़ारा देख सकते हैं कि गेंद लगातार गीली हो रही है, गेंदबाज लगातार प्रसन्ना टॉवल से गेंद को पहुँच रहे हैं, तो इसका मतलब ड्यू आ चुकी है, ड्यू फैक्टर इंट्रोड्यूस हो चुका है इस मुकाबले में और जाफना की टीम के लिए यहाँ से गेंदबाजी करना आसान नहीं होगा। चलिए इसी के साथ अगली गेंद, इस बार कदमों का इस्तेमाल, करारा प्रहार यहाँ पर गेंद पर कवर की दिशा में, लेकिन फील्डर ने शॉर्ट कवर पर खड़े फील्डर ने गेंद को डाइव लगाकर रोका और ऐसा लगा कि ये कैच हो सकता था। जी हाँ, क्या ये कैच हो सकता था, लेकिन प्रयास काफ़ी बेहतरीन था। जी हाँ, कप्तान खुद खड़े हुए थे, कप्तान खुद खड़े हुए थे शॉर्ट कवर पर, जबकि हाँ कैच जरूर छूटा है यहाँ से, लेकिन प्रयास काफ़ी बेहतरीन था अपनी टीम के लिए। यहाँ पर डेफिनेटली कुछ रन तो बचाए हैं। चलिए धीरे धीरे मुकाबला आगे चलता हुआ, टीम का स्कोर है नब्बे रन। इसी के साथ अगली गेंद यहाँ पर प्रसन्ना की स्लोअर गेंद शोएब मलिक के लिए, बैकफुट पर जाते हुए गेंद को बल्ला अपना सही समय पर नीचे लेकर आ गए, वरना गेंद को स्टंप्स में घुसने में यहाँ पर वक्त नहीं लगता। चलिए बढ़िया गेंदबाजी बीट करते हुए यहाँ पर शोएब मलिक जैसे एक्सपीरियंस्ड बल्लेबाज को यहाँ पर बीट करते हुए अब सिर्फ इंतजार है कि कब बड़े शॉट्स लगाना शुरू करेंगे। चलिए इसी के साथ अगली गेंद, इस बार काफ़ी आगे आ गए थे, काफ़ी आगे आ गए थे, समझ गए थे गेंदबाज यहाँ पर प्रसन्ना, गेंद की लेंथ को छोटा किया यहाँ पर जाकर सीधा पैर से टकराते हुए शोएब मलिक आधी पिच में आ चुके थे इस गेंद को खेलने के लिए, तो थोड़ा सा मेंटल गेम्स खेलने का प्रयास हो रहा है गेंदबाजों के साथ, लेकिन गेंदबाज प्रसन्ना है कि पहले से ही इंटीमिडेटिंग बॉलिंग करते हुए। चलिए प्रसन्ना एक बार फिर से तैयार होते हुए जानते हैं कि बड़े शॉट्स अब आने वाले हैं, चाहे दोनों बल्लेबाज इस समय ऐसा लग रहा है कि आगे बढ़कर कदमों का इस्तेमाल करना चाहते हैं, दबाव में डालना चाहते हैं गेंदबाज को, लेकिन कितना सफल हो पाएंगे। चलिए विकेट कीपर को थोड़ा सा और ऊपर बुलाया गया, एक बार फिर से कदमों का इस्तेमाल यहाँ पर, गेंद की टर्न को दबाने का प्रयास था। शोएब मलिक कुछ अजीब सा गेम यहाँ पर खेल रहे हैं, आगे आते हैं, आधी पिच पर आते हैं, गेंद को डिफेंस कर देते हैं, रन भी यहाँ से कुछ लेते नहीं हैं। तो शायद ऐसा लग रहा है कि नेट प्रैक्टिस चल रही है शोएब मलिक के लिए, नेट प्रैक्टिस तो नहीं चल रही है। ये जाफना की टीम का स्कोर हो चुका है इक्यानवे रन, तीन विकेट का नुकसान पर। शोएब मलिक के पास है स्ट्राइक, सात गेंदों में अभी तक तीन रन बनाकर खेल रहे हैं। चलिए प्रसन्ना एक बार फिर से आगे आ गए, काफ़ी आगे, कम से कम दो या तीन कदम पिच से बाहर निकल कर आए और गेंद को हल्के हाथों से पुश कर दिया। गेंद जाती हुई मिड विकेट की दिशा में, एक रन यहाँ पर भी मिल जाएगा।
तो चलिए एक रन मिल जाएगा आखिरी गेंद पर। स्ट्राइक यहाँ पर रखेंगे शोएब मलिक अपने अगले ओवर में। टीम का स्कोर हो चुका है बानवे रन, तीन विकेट के नुकसान पर तेरह ओवर की समाप्ति के बाद। प्रसन्ना का कोटा आज का खत्म हो चुका है। बहुत बेहतरीन गेंदबाजी करके दिखाई है प्रसन्ना ने। चार ओवर में मात्र चौबीस रन दिए हैं और जो बल्लेबाजों को बीट किया है वो अलग। चलिए यहाँ से अगर बात की जाए लंका प्रीमियर लीग 2022 की, तो शुरुआत काफ़ी बढ़िया, मुकाबले काफ़ी अच्छे जाते हुए दर्शकों के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो मेरे ख्याल से आज का मुकाबला भी काफ़ी बेहतरीन यहाँ पर होने वाला है। एक समय ऐसा लग रहा था कि क्या जाफना की टीम यहाँ से 200 तक का आंकड़ा पार कर पाएगी, क्योंकि जो पिच है बल्लेबाजी के लिए अनुकूल है। शुरुआत में ऐसा लगा कि स्पिन गेंदबाजों को यहाँ पर मदद मिल सकती है, लेकिन अब वो शंकाओं के बादल भी यहाँ से छट चुके हैं, क्योंकि गेंदबाजों के लिए शायद ही यहाँ पर कोई मदद मौजूद है। अगर थोड़ी बहुत मदद मौजूद होती भी है तो ड्यू आकर, ड्यू फैक्टर आकर सारा का सारा जो काम है वो ख़राब कर देता है। चलिए कृत्रिम रोशनी के बीच में ये मैच होता हुआ बैनी होवेल आए हैं एक बार फिर से अपना आखिरी ओवर लेकर सामने होंगे। स्ट्राइक पर शोएब मलिक सीधा गेंदबाज की दिशा में इस शॉट को खेलते हुए बैनी होवेल ने इस गेंद को फील्ड किया। अपने ही फॉलो थ्रू में कोई रन बनाने का यहाँ से मौका था नहीं, तो शोएब मलिक ऐसा लग रहा है कि एक एक रन के लिए यहाँ पर स्ट्रगल करते हुए, संघर्ष यहाँ से करते हुए एक एक रन के लिए बड़ा शॉट कब लगाएंगे। धीरे धीरे मुकाबला समाप्ति की तरफ यहाँ पर बढ़ रहा है। जी हाँ, ये पारी जाफना की टीम की समाप्ति की तरफ बढ़ रही है, तो थोड़ा सा देखना होगा। चलिए इसी के साथ अगली गेंद शोएब मलिक को यहाँ पर बैनी होवेल की इस गेंद को हल्के हाथों से दिशा दिखाई, मिड विकेट की तरफ पीछे फील्डर मौजूद हैं। एक रन लिया, दो रन के लिए यहाँ पर दौड़े, तो चलिए कम से कम एक दुक्का तो यहाँ पर आता हुआ। चौके छक्के तो भूल ही जाइए, ऐसा लग रहा है कि चौके छक्के इस मुकाबले के अंदर बैन कर दिए गए हैं, क्योंकि लगाने की भी कोशिश नहीं हो रही है दोनों ही बल्लेबाजों के द्वारा। चलिए लेकिन यहाँ पर एक दुक्का आते हुए तेरह दशमलव एक ओवर की समाप्ति के बाद टीम का स्कोर हो चुका है बानवे रन, तीन विकेट का नुकसान पर। चलिए अगली गेंद खेलने के लिए तैयार होते हुए experienced season campaigner Shoaib Malik. चलिए इस एक बार फिर से गेंद को यहाँ पर खेला है मिड विकेट की दिशा में, मिड विकेट की दिशा में शॉट को खेलते हुए, लेकिन इस बार एक रन ही यहाँ से मिल पाएगा। प्लेयर इस बार पूरी तरह से चौकन्ने थे, जानते थे कि दो रन लेना चाहते हैं हर गेंद पर, लेकिन इस बार प्लेयर ने थोड़ा सा फुर्ती दिखाई, गेंद पर झपटे, तेजी से पकड़कर गेंद को फेंका वापस विकेट कीपर की दिशा में, तो यहाँ से सिर्फ एक रन मिल पाएगा। चलिए टीम का स्कोर हो चुका है पचानवे रन, तीन विकेट के नुकसान पर, तेरह दशमलव तीन। चलिए इस बार समर विक्रमा को ये गेंद, छोटी गेंद थी थोड़ी सी, इस गेंद को यहाँ पर बोल कर दिया है, बोल कर दिया यहाँ पर इस गेंद को, और अंपायर ने यहाँ पर चौका। जी या नो बॉल की शायद डिमांड हो रही है, नो बॉल की फुल टॉस ये गेंद थी, लेकिन बढ़िया शॉट था, अच्छा शॉट था, यहाँ पर गेंद को खेल दिया है फाइन लेग की दिशा में। एक बार अंपायर जरूर चेक जरूर करेंगे। चलिए ऐसा लगा कि गेंद हाथ से छूट गई, गेंद हाथ से छूटी, गेंद जब गीली हो जाती है तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है तेज गेंदबाजों के साथ कि गेंद अक्सर हाथ से उनके छूट जाती है, और यही देखते हुए हम बैनी होवेल के इस ओवर में, तो चलिए यहाँ से लगातार डिमांड करते हुए कि इसको नो बॉल देना चाहिए, लेकिन ऐसा लग रहा है कि अंपायर ने यहाँ पर नो बॉल नहीं दिए, क्योंकि क्रीज से काफ़ी आगे खड़े हुए थे यहाँ पर समर विक्रमा। तो देखते हैं, लेकिन चौका यहाँ पर आता हुआ, चलिए चौका यहाँ पर आता हुआ समर विक्रमा पहुँच चुके हैं पंद्रह रन पर। अगली गेंद का सामना करेंगे समर विक्रमा। बैनी होवेल दौड़ते हुए इस ओवर की होगी पांचवी ये गेंद। जी हाँ, पटकी हुई गेंद थी, ऑफ स्टंप के बाहर ये गेंद थी, गेंद को निकाल दिया बढ़िया तरीके से, गेंद जाती हुई थर्ड मैन सीमा रेखा के बाहर चार रन के लिए। चौका यहाँ पर प्राप्त करते हुए इस बार बैनी होवेल की गति का फ़ायदा उठाया, गेंद को सिर्फ दिशा प्रदान की थी, बाकी का काम जो गेंद की गति है उसने खुद कर दिया। तो यहाँ पर चार रन बटोरते हुए समर विक्रमा। तो चलिए धीरे धीरे ऐसा लग रहा है कि बल्लेबाज फॉर्म में आ रहे हैं, बल्लेबाजों को याद आ चुका है कि ये टी ट्वेंटी मुकाबला है। चलिए आखिरकार टीम का स्कोर सौ के पार पहुंचता हुआ, सौ के पार पहुंच चुका है। जाफना का स्कोर 103 रन तीन विकेट के नुकसान पर। करंट रन रेट हालांकि अभी भी थोड़ा कम सात दशमलव चार पाँच का, लेकिन उम्मीद है बाकी के बचे हुए ओवर्स में आपको ये बढ़ते हुए ही दिखाई देगा। चलिए समर विक्रमा पहुंच चुके हैं उन्नीस रन पर। एक बार फील्ड सेटिंग देखते हुए चारों तरफ, क्या इस गेंद पर भी बड़ा शॉट लगाने का प्रयास होगा? इस ओवर की आखिरी गेंद होगी, सामने स्ट्राइक पर होंगे यहाँ पर समर विक्रमा। चलिए दौड़ते हुए यहाँ पर बैनी होवेल, फील्ड पूरी तरह से तैयार है, गेंद हल्का सा गीला जरूर है, बार बार गेंद को पहुँचते हुए दिख रहे हैं। चलिए ये गेंद इस बार अच्छी गेंद थी, स्लोअर गेंद थी, तीन स्टंप्स के बीच में इस गेंद को डाला था, गेंद को खेला मिड विकेट की दिशा में, एक रन दौड़ा, दूसरा रन तेजी के साथ दौड़ा। डायरेक्ट हिट यहाँ से लगी नहीं, डायरेक्ट हिट अगर यहाँ से लगती तो शोएब मलिक का संघर्ष यहीं पर समाप्त हो जाता इस मैच के अंदर, लेकिन डायरेक्ट हिट नहीं लगी। चलिए यहाँ पर अंपायर का इशारा टाइम आउट का, टाइम आउट का इशारा यहाँ पर अंपायर का। चौदह ओवर समाप्त हो चुके हैं, टीम का स्कोर है एक सौ पाँच रन तीन विकेट के नुकसान पर। तो चलिए देखते हैं बाकी के बचे हुए छः ओवर्स में ये टीम क्या कमाल करके दिखा पाती है, कहाँ तक अपनी इस टीम का स्कोर पहुंचा पाती है। बात अगर की जाए कोलंबो के पॉइंट ऑफ व्यू से, कोलंबो की टीम चाहेगी कि एक सौ साठ एक सौ पैंसठ रन का भी अगर उनको टारगेट मिल जाता है तो मेरे ख्याल से वो खुश ही होंगे, वो खुश होंगे यहाँ से एक सौ साठ पैंसठ तक के टारगेट पे। और बात की जाए अगर जाफना की, तो जाफना की टीम की यहाँ से हर संभव कोशिश रहेगी कि टारगेट किसी भी तरह एक सौ अस्सी के पार दिया जाए, क्योंकि वो जानते हैं इस पिच के ऊपर ऐसा कुछ है नहीं और ड्यू फैक्टर आ चुका है, तो गेंदबाजी करने में भी काफ़ी मशक्क़तों का सामना करना पड़ेगा यहाँ पर जाफना के गेंदबाजों को। चलिए बात अगर की जाए, गुरबाज आउट हो गए थे, जी हाँ सत्रह रन बनाकर, अविष्का फर्नांडो बत्तीस रन बनाकर आउट हुए थे, रानी का यहाँ पर सत्ताईस रन बनाकर आउट हुए थे। अभी इस समय समर विक्रमा और शोएब मलिक क्रीज के ऊपर हैं, बाकी आने वाले बल्लेबाज हैं तिशारा परेरा, जेम्स फुलर, तो ये दोनों भी बल्लेबाजी करना जानते हैं, अच्छी बल्लेबाजी कर लेते हैं, बड़े बड़े शॉट्स लगाने में माहिर हैं। तो यहाँ से मेरे ख्याल से बाकी के बचे हुए छः ओवर में कम से कम साठ रन, मिनिमम सिक्सटी रन्स यहाँ से देखने चाहिए जाफना की टीम को।
बाकी 60 के 70 भी हो सकते हैं, वो डिपेंड करेगा कि शोएब मलिक यहाँ पर किस तरीके से बल्लेबाजी करते हैं, क्योंकि अगर एक छोर से शोएब मलिक इसी तरह से लगातार डॉट गेंदें खेलते रहेंगे तो काफ़ी मुश्किल हो जाएगा इस टीम के लिए एक अच्छे स्कोर तक पहुँचना। हालांकि इस समय शोएब मलिक संघर्ष करते हुए ज़रूर दिखा दिख रहे हैं एक एक रन के लिए, लेकिन जी हाँ उम्मीद है बड़े प्लेयर्स हैं, बड़े प्लेयर्स हैं, सिर्फ एक बड़ा शॉट चाहिए शोएब मलिक को वापस फॉर्म में आने के लिए। अब देखना होगा वो बड़ा शॉट कब आता है। एक्स्ट्राज की अगर बात की जाए तो सिर्फ एक एक्स्ट्रा, चलिए ये अच्छी बात है। जी हाँ, गेंदबाजी के अंदर आप टीम की यहाँ पर कंसिस्टेंसी देखिएगा, सिर्फ एक्स्ट्राज का आज एक रन है। 14 ओवर की पारी समाप्त हो चुकी है और एक्स्ट्राज के नाम पर सिर्फ एक रन दिया है यहाँ पर टीम ने। इस समय जाफना किंग की टीम यहाँ पर फेवरेट है मुकाबले के अंदर। बाकी यार आप सभी लोग भी स्ट्रीम को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और Deltin 7 के ऊपर जाना भूलिएगा मत। जो भी टीम आपको पसंद है, जो भी टीम आपकी फेवरेट है, जाके सपोर्ट कीजिएगा Deltin 7 के ऊपर। अगर आपकी सपोर्ट की हुई टीम जीतती है तो बिल्कुल यार आप यहाँ से पैसा भी कमाएंगे, फाइनेंशियली भी आप यहाँ से पैसा कमाएंगे। तो जाइए अभी के अभी Deltin 7 के ऊपर अपनी फेवरेट टीम के को यहाँ से सपोर्ट कीजिएगा। तो चलिए जाफना किंग की अगर बात की जाए, 10वां ये मुकाबला है। हालांकि जाफना किंग की टीम इस समय टेबल टॉपर है। जी हाँ, टेबल के अंदर सबसे ऊपर की टीम है जाफना किंग्स की। तो देखिए उनको शायद ज़्यादा फर्क ना पड़े एक मुकाबला हारने के बाद भी, क्योंकि उनके पास अभी बहुत मौके मिलेंगे उनको आगे जाने के लिए। लेकिन शायद कोलंबो की टीम के लिए सभी रास्ते बंद हो जाएंगे, कोलंबो की टीम के लिए सभी रास्ते बंद हो जाएंगे आज के मुकाबले के बाद। तो इसलिए मस्ट विन होगा, मस्ट विन होगा। और कोलंबो जैसी टीम, जी हाँ, सितारों से सुसज्जित ये टीम है, काफ़ी बड़े बड़े खिलाड़ी इसके अंदर भी आपको देखने के लिए मिलते हैं, नहीं चाहेगी इस टूर्नामेंट से बाहर होना इतनी जल्दी। चलिए यहाँ पर मैथ्यूज़ के हाथ में टॉवल हम देख सकते हैं, गेंद को लगातार यहाँ पर पहुंचते हुए अंपायर से भी यहाँ पर कुछ बात कर रहे हैं, शायद गेंद को बदलने की भी बात हो रही है, लेकिन ऐसा लग रहा है कि अंपायर ने यहाँ पर मना कर दिया है गेंद की स्थिति को देखते हुए कि गेंद अभी नहीं बदल सकते हैं। लेकिन जी हाँ, ये बात ज़रूर है कि आज ड्यू फैक्टर काफ़ी तगड़ा यहाँ से देखने के लिए मिल रहा है और यहाँ पर जाफना की टीम के लिए भी आसान नहीं होगा गेंदबाजी करना। तो चलिए बेनी होवेल ने बहुत बढ़िया गेंदबाजी की है, उसके अलावा प्रसन्ना ने भी आज कमाल की गेंदबाजी करके दिखाई है। मैथ्यूज़ यहाँ पर एक बार फिर से, जी हाँ मुकाबला चालू हो चुका है, 2 मिनट का समय समाप्त हो चुका है। मैथ्यूज़ एक बार फिर से फील्ड को सेट करते हुए, जी हाँ फील्डर्स को यहाँ पर लगाया गया है, लेकिन हाथ में टॉवल ज़रूर है। गेंद को लगातार यहाँ से पहुँचते हुए स्ट्राइक हो गई यहाँ पर शोएब मलिक के पास, जो कि 7 रन बनाकर खेल रहे हैं 11 गेंदों का सामना करते हुए। चलिए देखते हैं किस तरीके से यहाँ पर होती है बल्लेबाजी। क्या शोएब मलिक बड़े शॉट्स लगाने में कामयाब होंगे?
रजीता के हाथ में गेंद होगी। जी हाँ, रजीता के हाथ में गेंद होगी। एक ओवर अब तक डाल चुके हैं, छः रन दिए थे एक ओवर में, अब बाकी के बचे हुए तीन ओवर जी हाँ किस प्रकार से करने वाले हैं यहाँ से रजीता, ये देखने वाली बात होगी। चलिए फील्ड यहाँ से सेट हो चुकी है, बल्लेबाज तैयार है यहाँ पर शोएब मलिक। टीम का स्कोर है 105 रन, तीन विकेट के नुकसान पर। ओवर्स हो चुकी हैं यहाँ से चौदह। करंट रन रेट की अगर बात की जाए तो वो है सात दशमलव पाँच शून्य का। तो चलिए यहाँ पर कृत्रिम रोशनी के अंदर ये मुकाबला होता हुआ, जब भी कृत्रिम रोशनी में मुकाबला होता है तो जो ड्यू फैक्टर है वो थोड़ा सा अधिक ही हो जाता है। तो चलिए थोड़ा सा वक्त लेते हुए शोएब मलिक, थोड़ा सा वक्त लेते हुए ग्लव्स यहाँ पर पहनते हुए, जी हाँ पूरी तरह से सज धज चुके हैं इस समय शोएब मलिक। चलिए तैयार होते हुए अब बल्लेबाजी करने के लिए रचिता के हाथों में यहाँ पर होगी गेंद। तो मुकाबले अगले दो या तीन ओवर काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाले हैं, क्योंकि उसमें आइडिया लग जाएगा कि कितना ज़्यादा आक्रामक शॉट्स खेलने की क्षमता रखते हैं ये दोनों बल्लेबाज, या फिर अभी भी थोड़ा रुक कर खेलेंगे। चलिए इस बार छोटी गेंद, जी हाँ खराब शुरुआत यहाँ पर जीता की, इस गेंद को बॉल कर दिया है। हालांकि गेंद बल्ले पर पूरी तरह से आई नहीं थी, लेकिन पार कर जाएगी सीमा रेखा को। चलिए चार रन यहाँ से प्राप्त करते हुए शोएब मलिक, शोएब मलिक के बल्ले से पहला चौका आते हुए, और ऐसा लग रहा है, ऐसा लग रहा है कि शोएब मलिक अब रुकेंगे नहीं, अब रुकेंगे नहीं। सिर्फ एक पहली बाउंड्री की यहाँ से तलाश थी। चलिए इसी के साथ अगली गेंद यहाँ पर, अगली गेंद होने की यहाँ पर तैयारी होते हुए रचिता यहाँ पर डालेंगे अगली गेंद। सामने होंगे स्ट्राइक पर शोएब मलिक। टीम का स्कोर हो चुका है 109 रन तीन विकेट के नुकसान पर। चलिए यार सभी लोग एक बार स्ट्रीम को लाइक जरूर कर दीजिएगा। इसी के साथ रजीता दौड़ते हुए सामने स्ट्राइक पर शोएब मलिक। जी हाँ इस गेंद को दिशा दिखाना चाहते थे थर्ड मैन की तरफ। जी हाँ खुश नहीं होंगे खुद से शोएब मलिक इस समय, क्योंकि जानते थे ये गेंद मारने वाली थी, इस गेंद पर शॉट लगाया जा सकता था, लेकिन चूक गए। गेंद सीधा जाते हुए विकेट कीपर के दस्तानों में। चलिए यहाँ से एक डॉट गेंद आते हुए, एक डॉट गेंद यहाँ पर आते हुए शोएब मलिक का स्कोर हो चुका है 11 रन 13 विकेट के नुकसान पर। रजीता एक बार फिर से दौड़ते हुए, एक बार फिर से दौड़ते हुए सामने स्ट्राइक पर होंगे शोएब मलिक। इस बार यहाँ पर थोड़ी सी स्लोअर गेंद थी, तीन स्टंप्स के बीच में, जी हाँ हल्का सा बैकफुट पर जाते हुए सीधा खेला गेंदबाज के सर के ऊपर से, तीर से भी सीधा ये शॉट था, गेंद जाती हुई सीमा रेखा के बाहर चार रन के लिए। चलिए चौका यहाँ पर प्राप्त करेंगे शोएब मलिक। पिछली तीन गेंदों में दो चौके आ चुके हैं, बस यही तो चाहिए था, यही चाहिए था शोएब मलिक से। ऐसा लग रहा है कि पुराने अवतार में अपने आ चुके हैं। तो देखिए मज़ा आएगा, बाकी के बचे हुए पाँच से छः ओवर में मज़ा आने वाला है इस मुकाबले में। चलिए यहाँ से शोएब मलिक पहुंच चुके हैं पंद्रह रन पर, टीम का स्कोर पहुंच चुका है 113 रन तीन विकेट के नुकसान पर। अभी भी रजीता की इसी के साथ अगली गेंद यहाँ पर, इस बार ऑफ स्टंप के बाहर छोटी गेंद कट कर दिया है, पॉइंट के बगल से इस गेंद को निकाला, गेंद जाती हुई सीमा रेखा के बाहर चार रन के लिए। चलिए यहाँ पर बैक टू बैक दो चौके आते हुए इस ओवर का तीसरा चौका आते हुए कमाल कर दिया है। शोएब मलिक यहाँ पर कमाल की बल्लेबाजी करते हुए, एक समय ऐसा लग रहा था अभी पिछले ओवर तक की रन बनाने मुश्किल हो रहे हैं, सिंगल सिंगल लेने के लिए संघर्ष करना पड़ रहा है, लेकिन इस ओवर में तो शोएब मलिक ने जज्बात बदल दिए इस मुकाबले के। जी हाँ, तीन चौके लगा चुके हैं। हालांकि रजीता की जो लाइन लेंथ है वो भी थोड़ा सा यहाँ पर सुधारनी पड़ेगी। जी हाँ, इस लाइन लेंथ पर अगर आप गेंदबाजी करेंगे तो शायद जो भी नया बल्लेबाज भी आएगा वो भी आपको यहाँ पर चौके लगाते हुए दिख जाएगा। चलिए जी हाँ, बात की जाए चौकों की तो यहाँ से ग्यारह चौके आ चुके हैं अब तक इस पारी में और चार छक्के यहाँ पर आए हैं इस पारी में। हालांकि शोएब मलिक गैप्स ढूंढने के लिए जाने जाते हैं, चौके यहाँ से ज़्यादा लगाते हैं, लेकिन बीच में क्या एक आधा यहाँ से छक्का भी देखने के लिए मिल सकता है इस ओवर में, देखना दिलचस्प होगा। चलिए अंपायर के हाथ में गेंद है, अंपायर के हाथ में गेंद है तो क्या गेंद बदली जाएगी? गेंद से लगातार यहाँ पर प्रॉब्लम्स होती हुई टीम को एक बार फिर से अंपायर के पास पहुंचे हैं यहाँ पर टीम के कप्तान गेंद को लेकर, शायद फिर से बदलने की यहाँ पर गुंजाइश अगर कोई होगी तो अंपायर बिल्कुल यहाँ से गेंद बदलेंगे। चलिए करंट रन रेट अब तेज़ी से यहाँ पर दौड़ता हुआ लगभग आठ रन प्रति ओवर। दोनों अंपायर आपस में डिस्कशन करते हुए, जी हाँ दोनों अंपायर आपस में आ चुके हैं मैदान के बीच में डिस्कशन करते हुए बॉल को लेकर। जी हाँ, लेग अंपायर के हाथ में इस समय गेंद है, चेक करते हुए क्या कि गेंद की जो कंडीशन है उसको देखते हुए क्या गेंद को बदला जा सकता है। तो चलिए देखते हैं किस तरह से यहाँ पर ये मुकाबला चलता है। गेंद बदलने से क्या फ़र्क पड़ेगा? जी हाँ, गेंद अगर बदली जाती है तो यहाँ से शायद बाकी के बचे हुए चार या पाँच ओवर में आपको थोड़ी अच्छी गेंदबाजी होते हुए दिख जाए। एक आधा ओवर जो स्पिनर से डलवाएंगे वहाँ पर हल्का फुल्का टर्न देखने के लिए मिल जाए और तेज़ गेंदबाजों की जो गेंद है वो भी थोड़ा सा यहाँ पर बढ़िया निकलती हुई आपको दिखाई देगी। अब देखते हैं अंतिम फैसला यहाँ पर अंपायर्स का होगा कि अंपायर्स यहाँ पर गेंद बदलने की हामी भरते हैं या नहीं। तो चलिए मुकाबला यहाँ पर एक बार फिर से बीच में थोड़ा सा रुकता ज़रूर हुआ क्योंकि गेंद बदली जाएगी या फिर नहीं बदली जाएगी ये देखना दिलचस्प रहेगा। तब तक आप मौका यार आप सभी लोग यार स्ट्रीम को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और जाइएगा अभी के अभी Deltin 7 पर डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से भी जा सकते हैं, नहीं तो लाइव चैट के अंदर भी मैसेज पिन है, उस मैसेज के लिंक को क्लिक कीजिएगा, जाइएगा Deltin 7 के ऊपर और अभी के अभी जाकर रजिस्टर कीजिएगा और अपनी फेवरेट टीम को सपोर्ट कीजिएगा। चलिए ऐसा लग रहा है कि अंपायर ने एक बार फिर से मना किया है यहाँ पर गेंद बदलने के लिए, तो गेंद एक बार फिर से नहीं बदली जाएगी। तो रजीता यहाँ पर अपना आखिरी गेंद डालेंगे। जी हाँ, इस ओवर का आखिरी गेंद डालेंगे। स्ट्राइक होगी यहाँ पर समर विक्रमा के पास। समीर विक्रमा को यहाँ पर अभी तक स्ट्राइक पिछले दस गेंदों में ज़्यादा मिली नहीं है, ज़्यादातर गेंदें शोएब मलिक ने खेली है, लेकिन अब इस आखिरी गेंद पर देखना होगा क्या बड़ा शॉट आएगा।
चलिए इस गेंद को यहाँ पर स्वीप करने का प्रयास किया था, गेंद जाकर सीधा पैड से टकराते हुए अपील ज़रूर की थी यहाँ से, लेकिन ऐसा लगा कि बल्ला लगा है, बल्ला लगा है यहाँ पर। देखना होगा, दिलचस्प रहेगा। जी नहीं, कोई किसी प्रकार का यहाँ पर रिव्यू नहीं लिया जा रहा है। टीम का स्कोर है 119 रन 3 विकेट के नुकसान पर। 15 ओवर की यहाँ से समाप्ति हो चुकी है, 30 गेंदों का खेल बचा हुआ है। देखना होगा 30 गेंदों में कितने रन ये टीम बना पाती है। हालांकि जिस तरह की शुरुआत हुई थी उस तरह अपने गेम को कंटिन्यू नहीं रख पाई। जाफना किकिंग बीच में काफ़ी ज़्यादा स्लो हो गई थी बल्लेबाजी, बामुश्किल यहाँ से एक आधा चौका मिल रहा था, लेकिन इस ओवर में जिस तरीके से 3 चौके यहाँ पर लगाए हैं शोएब मलिक ने, तो क्या आने वाले 5 ओवर्स तक भी ऐसा ही कमाल दिखा सकते हैं शोएब मलिक? क्योंकि देखिए ऐसी ही बल्लेबाजी चाहिए। इस पिच को देखते हुए, इस पिच के मिजाज को देखते हुए 170 175 रन का यहाँ पर पार स्कोर होना चाहिए। और ड्यू का भी फैक्टर है यहाँ पर, जी हाँ, ड्यू का भी काफ़ी महत्वपूर्ण फैक्टर रहने वाला है। शुरुआती 1 या 2 ओवर के बाद ही गेंद गीली हो जाएगी और उसके बाद तो देखिए फिर विकेट लेना मुश्किल से धीरे धीरे नामुमकिन होता चला जाएगा। तो चलिए देखते हैं किस तरह से मुकाबला चलता है। जी हाँ, डोमिनिक ड्रेक्स के हाथ में यहाँ पर गेंद, दौड़ते हुए सामने होंगे यहाँ पर समीर विक्रमा। ये गेंद स्लोअर गेंद थी, ऑफ स्टंप के बाहर कवर्स की दिशा में खेला, पीछे फील्डर दौड़ रहे हैं। जी हाँ, पकड़ लेंगे, पकड़ लेंगे यहाँ पर, लेकिन 2 रन लेने से नहीं रोक पाएंगे बल्लेबाजों को। तो 2 रन यहाँ से आते हुए टीम का स्कोर हो चुका है 121 रन 3 विकेट के नुकसान पर 15.1 ओवर की समाप्ति के बाद। तो चलिए देखते हैं किस तरह से मुकाबला यहाँ से चलता है, किस तरह से यहाँ पर मुकाबला चलता है। तो मुकाबले में आएगा मज़ा। चलिए समीर विक्रमा होंगे यहाँ पर स्ट्राइक पर, 23 रन बनाकर खेल रहे हैं, 19 गेंदों का किया है सामना। इसी के साथ अगली गेंद यहाँ पर डोमिनिक ड्रेक्स को एक बार फिर से यहाँ पर कवर्स की दिशा में खेला। इस बार शॉर्ट कवर के फील्डर ने डाइव जरूर लगाई थी, लेकिन गेंद को रोकने में रहे नाकाम। लेकिन पीछे पीछे भी यहाँ पर फील्डर मौजूद है। तो चलिए एक बार फिर से 2 रन यहाँ पर मिल जाएंगे। तो दो पहली दो गेंदों पर 4 रन आ चुके हैं। टीम का स्कोर है 123 रन 3 विकेट के नुकसान पर। ओवर्स हो चुके हैं 15.2 और करंट रन रेट एक बार फिर से 8 रन प्रति ओवर के ऊपर आ चुका है। चलिए डोमिनिक ड्रेक्स यहाँ से तैयार होते हुए समीर विक्रमा यहाँ पर एक बार फिर से तैयार हैं। जी हाँ, इस बार फुल टॉस ये गेंद थी, ऑफ स्टंप के बाहर स्लोअर गेंद, गेंद को निकाला पॉइंट और कवर के बीच में से, और क्या खूबसूरत ये शॉट था। यहाँ पर गेंद जाती हुई सीमा रेखा के बाहर 4 रन के लिए। आखिरकार यहाँ पर समीर विक्रमा के बल्ले से भी चौका आते हुए, जी हाँ, खराब गेंदबाजी, ऑफ फुल टॉस ये गेंद थी। ऐसा लगा एक बार फिर से गेंद क्या हाथ से ये छूट गई थी। जी हाँ, देखना दिलचस्प होगा। गेंद क्या इतनी गीली हो रही है कि इतना गेंद हाथों से छूटेगी तो फिर जाफना वाले गेंदबाजी करेंगे कैसे यहाँ पर इस पिच के ऊपर। चलिए इसी के साथ चौका यहाँ पर आ चुका है। समीर विक्रमा पहुंच चुके हैं 29 रन पर। टीम का स्कोर पहुंच चुका है 127 रन 3 विकेट के नुकसान पर। ओवर्स हो चुके हैं 15.3।
जी हाँ, चलिए देखते हैं मुकाबला किस तरह से यहाँ पर चलता है बाकी का। अभी भी टीम का स्कोर 127 रन है, बाकी के बचे हुए कुछ ओवर्स कुछ गेंदें कहाँ तक ये टीम अपना स्कोर पहुंचा पाती है, क्या पार स्कोर 170 के पार लेके जा पाएंगे। चलिए एक बार फिर से फुल टॉस गेंद डोमिनिक ड्रेक्स की। इस बार क्या अंपायर यहाँ से वाइड देंगे? बिल्कुल अंपायर ने यहाँ पर बाजुएं खोली है और ये वाइड गेंद यहाँ पर, जी हाँ थोड़ा सा परेशान लग रहे हैं यहाँ पर डोमिनिक ड्रेक्स, लगातार दो गेंदें हाथ से छूट चुकी हैं और फुल टॉस गेंद गई है। जी हाँ, तो गेंद काफ़ी गीली है, स्लिपरी यहाँ पर मैदान है, तो खेलने के लिए देखिए कंडीशंस तो बिल्कुल भी अच्छी नहीं है मुकाबले को, लेकिन अब मुकाबला अगर करवाया है तो देखिए पूरा तो करना पड़ेगा। चलिए इसी के साथ अपनी वाइड गेंद की भरपाई करने के लिए एक बार फिर से दौड़ते हुए डोमिनिक ड्रेक्स, इस बार स्लोअर गेंद थी, तीन स्टंप्स के बीच में इस गेंद को यहाँ पर खेला जरूर। जी हाँ, गेंद जाते हुए मिड ऑफ की दिशा में एक रन यहाँ पर मिल जाएगा। स्ट्राइक अब आ गई है शोएब मलिक के पास। तो चलिए देखते हैं शोएब मलिक यहाँ पर किस तरीके से बल्लेबाजी करके दिखाते हैं। जी हाँ, पिछले ओवर में तीन बेहतरीन चौके यहाँ पर लगाए ज़रूर थे, क्या उसको कंटिन्यू कर पाएंगे यहाँ पर। चलिए तैयार होते हुए अपना स्टांस यहाँ पर लेते हुए शोएब मलिक सामने होंगे डोमिनिक ड्रेक्स। ओवर की होगी यहाँ पर ये पांचवी गेंद, दो गेंदें बची हैं शोएब मलिक के पास, क्या दो गेंदों में से एक चौका या फिर एक छक्का यहाँ से आ सकता है। चलिए स्टांस यहाँ पर ले चुके हैं, तैयारी करेंगे बल्लेबाजी की। थोड़ा सा वक्त ज़्यादा लेते हैं, थोड़ा सा वक्त शोएब मलिक ज़्यादा लेते हैं। हर गेंद के बाद लगभग 30 से 35 सेकंड लगते हैं शोएब मलिक को क्रीज पर जमने के लिए। चलिए जी हाँ, आखिरकार तैयार है डोमिनिक ड्रेक्स यहाँ से दौड़ते हुए एक बार फिर से। जी हाँ, इस बार छोटी गेंद पैरों की तरफ थी, इस गेंद को डिफ्लेक्ट कर दिया, गेंद जाती हुई फाइन लेग की दिशा में। शॉर्ट फाइन लेग का फील्डर हालांकि मौजूद जरूर था, लेकिन शॉट को थोड़ा सा फाइन खेला था। दो रन यहाँ से प्राप्त कर लेंगे, दो रन यहाँ से प्राप्त कर लेंगे शोएब मलिक। हालांकि काफ़ी अनुभवी बल्लेबाज हैं, काफ़ी समय से खेल रहे हैं, लेकिन अगर बात की जाए रनिंग बिटवीन द विकेट की तो समर विक्रमा को पूरी तरह से यहाँ पर चैलेंज देते हुए रनिंग बिटवीन द विकेट का। जी हाँ, सामने एक युवा बल्लेबाज है शोएब मलिक, थोड़े से अनुभवी बल्लेबाज हैं, लेकिन रनिंग बिटवीन द विकेट में यहाँ पर बिल्कुल भी पीछे नहीं है शोएब मलिक। चलिए टीम का स्कोर हो चुका है 131 रन, तीन विकेट का नुकसान पर। इस ओवर की होगी आखिरी गेंद, सामने स्ट्राइक पर होंगे शोएब मलिक। चलिए बड़ा शॉट लगाने का प्रयास था हाई बैक लिफ्ट के साथ, लेकिन गेंद बल्ले पर पूरी तरह से आई नहीं, गेंद जाती हुई लॉन्ग ऑन के फील्डर के पास, एक रन यहां से भी मिल जाएगा। चलिए इस एक रन की समाप्ति के साथ टीम का स्कोर हो चुका है 132 रन, ओवर्स हो चुके हैं यहाँ से 16। समीर विक्रमा पहुंच चुके हैं 30 रन पर, शोएब मलिक पहुंच चुके हैं 21 रन पर। तो बाकी की बची हुई 24 गेंदें कहाँ लेके जाएंगी इस मुकाबले को, किस मोड़ पर लेकर जाएंगी, तो देखना यहाँ से रहेगा काफ़ी दिलचस्प। जी हाँ, बात की जाए अगर यहाँ से एक्सपेक्टेड रनों की 20 ओवर में कितना बन सकता है, तो मेरे ख्याल से यहाँ पर कम से कम बाकी के बचे हुए चार ओवर में 42 से 43 रन यहाँ पर बनने चाहिए और ये टीम 170 के पार यहाँ से जानी चाहिए।
बाकी अगर खुद के पैरों पर कुल्हाड़ी मारी टीम ने तो देखिए फिर तो कोई नहीं बचा सकता, लेकिन जिस तरह से प्लेइंग कंडीशन है, जिस तरीके से बल्लेबाजी हो रही है और गेंदबाजों के लिए कुछ है नहीं, गेंद पूरी तरह से ड्यू के अंदर तरबतर हो चुकी है। चलिए गेंदबाजी में यहाँ पर बदलाव, गेंद आखिरकार अंपायर्स यहाँ पर मान चुके हैं। जी हाँ, काफ़ी समय से प्रयास कर रहे थे गेंद को बदलवाने का टीम के कप्तान और आखिरकार यहाँ पर अंपायर्स ने मान लिया है। गेंद इस समय बदली जा रही है, एक बार फिर से सूखी गेंद दिखेगी गेंदबाजों को यहाँ पर देखने के लिए देखना होगा। जी हाँ, गेंदबाजी यहाँ पर थोड़ी सी अच्छी होगी। अब बाकी के बचे हुए चार ओवर्स में थोड़ा सा बढ़िया गेंदबाजी अब आपको देखने के लिए मिल सकती है। यहाँ पर खुश होते हुए खुश होते हुए यहाँ पर कोलंबो की टीम के खिलाड़ी और कप्तान यहाँ पर, क्योंकि काफ़ी समय से पिछले लगभग तीन से चार ओवर से अंपायर से लगातार डिमांड कर रहे थे कि नई गेंद देने का। चलिए शोएब मलिक के पास होगी यहाँ पर स्ट्राइक। सत्रहवां ओवर यहाँ पर शुरू होने जा रहा है। पार्टनरशिप की अगर बात की जाए तो बत्तीस गेंदों में सैंतालीस रन की पार्टनरशिप यहाँ पर हो चुकी है। चलिए देखते हैं यहाँ से गेंदबाजी किसको दी जाती है और बाकी के बचे हुए चार ओवर्स में यहाँ पर क्या होता है। चलिए इसी के साथ पहली गेंद ऑफ स्टंप के बाहर ये गेंद थी, पटकी हुई गेंद थी, गेंद को यहाँ पर सहलाया शोएब मलिक ने, यहाँ पर सिर्फ सहलाया, पॉइंट के फील्डर के बगल से गेंद जाते हुए सीमा रेखा के बाहर चार रन के लिए। जी हाँ, ये नतीजा होता है जिस समय आपके पास, जब आपके पास cricket का इतना सारा एक्सपीरियंस हो तो आप जानते हैं कि जो फील्डिंग है, जो फील्ड है उसके साथ किस तरीके से छेड़खान छेड़खानी करनी है। जी हाँ, वही पूरी तरह से यहाँ पर फील्डर को बीट करते हुए ज़्यादा कोई तेज़ी से ताकत के साथ इस शॉट को लगाने का प्रयास नहीं किया था शोएब मलिक ने, सिर्फ हल्के हाथों से सहलाया। चलिए तैयार होते हुए यहाँ पर शोएब मलिक 25 रन पर पहुँच चुके हैं। यहाँ पर गेंदबाजी करने आए हैं नवीन उल हक। अब तक काफ़ी बढ़िया गेंदबाजी की है नवीन उल हक ने। चलिए इस ओवर की यहाँ पर दूसरी गेंद सामने होंगे शोएब मलिक। इस बार बढ़िया गेंद, यॉर्कर गेंद तीन स्टंप्स के बीच में, लेकिन बैकफुट पर जाते हुए इस गेंद को डिफ्लेक्ट कर दिया। गेंद जाती हुई फाइन लेग की दिशा में, एक रन यहाँ से भी मिल जाएगा। जी हाँ, नवीन उल हक का सबसे बड़ा हथियार है उनकी यॉर्कर गेंद, क्योंकि यॉर्कर गेंद पर हमेशा फंसा लेते हैं और अक्सर हमने देखा है एक ओवर में दो या तीन यॉर्कर गेंदें भी सही ठिकाने पर मार सकते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा कंसिस्टेंसी चाहिए एक ओवर में दो या तीन यॉर्कर गेंदें सही लाइन सही लेंथ पर एग्जीक्यूट करने के लिए। चलिए बात अगर की जाए करंट पार्टनरशिप की तो चौबीस चौंतीस गेंदों में बावन रन की ये पार्टनरशिप हो चुकी है। तो यहाँ से एक सौ सैंतीस रन, एक सौ सैंतीस रन बन चुके हैं। क्या एक सौ सत्तर का आंकड़ा, क्या एक सौ पिछहत्तर का आंकड़ा यहाँ से पार कर पाएगी जाफना की टीम, देखने वाली बात होगी। चलिए इसी के साथ अगली गेंद एक बार फिर से ऑफ स्टंप के बाहर ये गेंद थी। जी हाँ, काफ़ी बाहर थी, बल्ला लगाया यहाँ पर समीर विक्रमा ने, खुद से थोड़ा सा निराश क्योंकि गेंद बिल्कुल यहाँ पर चौके पर बाउंड्री के बाहर जाने वाली थी, लेकिन सिर्फ एक रन मिल पाया यहाँ से। चलिए स्ट्राइक आ चुकी है एक बार फिर से शोएब मलिक के पास। अब देखना होगा शोएब मलिक क्या कमाल दिखा पाते हैं बाकी के बचे हुए कुछ ओवर्स में। इस समय तो स्ट्राइक रेट ठीक ठाक है, बीस गेंदों में छब्बीस रन बनाकर खेल रहे हैं, लेकिन कुछ बड़े शॉट्स यहाँ से अगर आएंगे तो इनके भी स्ट्राइक रेट में सुधार होगा।
चलिए चौथी गेंद करने के लिए तैयार होते हुए यहाँ पर नवीन उल हक सामने तैयार हैं। शोएब मलिक एक बार फील्ड को निहारते हुए चारों तरफ। जी हाँ, देखना होगा क्या बड़ा शॉट आएगा या फिर एक बार फिर से गेंद को गैप से निकालने की होगी कोशिश। चलिए नवीन उल हक यहाँ से दौड़ते हुए, जी हाँ ये गेंद शोएब मलिक को इस बार अच्छी गेंद थी, ऑफ स्टंप के बाहर हल्का सा इस गेंद को कवर ड्राइव लगाते हुए, कवर ड्राइव यहाँ पर लगाते हुए इस गेंद पर। तो चलिए यहाँ पर चौका तो नहीं मिलेगा लेकिन यहाँ पर एक रन जरूर मिल जाएगा, एक रन यहाँ पर जरूर मिल जाएगा। टीम का स्कोर है एक सौ उनतालीस रन तीन विकेट के नुकसान पर। चलिए देखते हैं मुकाबला बाकी का किस तरह से यहाँ पर चलता है। जी हाँ, कप्तान लगातार अपनी गेंदबाजों से बात करते हुए स्ट्राइक पर आ चुके हैं। एक बार फिर से समर विक्रमा इस ओवर की होगी पांचवी गेंद नवीन उल हक की। जी हाँ, तीसरा ओवर कर रहे हैं, अभी एक ओवर और बचा हुआ है। नवीन उल हक का अब तक एक विकेट हासिल कर चुके हैं। चलिए नवीन उल हक यहाँ से दौड़ते हुए सामने स्ट्राइक पर होंगे समर विक्रमा। इस बार फुल टॉस गेंद, जी हाँ काफ़ी तेज़ तर्रार ये गेंद थी, काफ़ी तेज़ गति के साथ इस गेंद को डाला था और चूक गए यहाँ पर। गेंद की गति से बीट हुए, मात्र पॉइंट के फील्डर तक इस गेंद को पहुंचा सके और एक रन यहाँ से मिल जाएगा। तो बढ़िया तरीके से यहाँ पर वेरिएशन करते हुए नवीन उल हक अपनी गेंदबाजी में जिस तरीके से यॉर्कर गेंदों, जिस तरीके से फुल टॉस गेंदों और थोड़ा सा तेज गति की गेंदों को यहाँ पर सम्मिश्रण किया है नवीन उल हक ने, काबिल तारीफ है। चलिए यहाँ से देखना होगा बाकी की बची हुई गेंदें किस तरीके से यहाँ पर डालते हैं। अब तक तो ओवर काफ़ी बेहतरीन गया है। पहली गेंद पर चौका लगने के बाद अच्छी वापसी होती हुई नवीन उल हक की। चलिए एक बार फिर से यहाँ पर दौड़ते हुए इस ओवर की होगी आखिरी गेंद, सामने स्ट्राइक पर होंगे यहाँ पर शोएब मलिक। देखना होगा क्या होता है। चलिए इस बार अच्छी गेंद थी, तीन स्टंप्स के बीच में इस बार भी थोड़ा सा तेज गति से डाली हुई ये गेंद थी। गेंद को यहाँ पर खेला पॉइंट और कवर के बीच में से पीछे फील्डर मौजूद हैं। एक रन लिया, दूसरा रन यहाँ से लेना चाहते थे लेकिन इस बार बिल्कुल भी मौका नहीं था। तो चलिए एक रन के साथ यहाँ से संतुष्ट रहना पड़ेगा। सत्रह ओवर की समाप्ति के बाद टीम का स्कोर हो चुका है एक सौ इकतालीस रन, तीन विकेट के नुकसान पर। अट्ठारह गेंदों का खेल अभी भी बचा हुआ है। अट्ठारह गेंदों में कहां तक पहुंच पाएगी ये टीम? अगर इस प्रकार की बल्लेबाजी हो और आने वाले बल्लेबाज हैं जिस तरह के, जिस कैलिबर के, तो मेरे ख्याल से यहां से तो इस टीम को बीस ओवर में कम से कम एक सौ पिचासी की तरफ यहां से देखना चाहिए। एक सौ पचासी भी प्लस यहां से जा सकती है ये टीम, लेकिन जाएगी तभी जब इंटेंट होगा। जी हाँ, कोशिश जब तक नहीं करेंगे देखिए तब तक तो नहीं जाएंगे। बाकी देखना होगा क्या स्कोर यहाँ से सोच रही है जाफना किंग्स की टीम। हालांकि उनको कम से कम दस से बीस रन का कुशन लेके चलना पड़ेगा, क्योंकि उनको भी मालूम है कि गेंदबाजी करना आसान नहीं होगा। ड्यू काफ़ी ज़्यादा पड़ रही है, गेंद गीली हो जाएगी, गेंद शुरुआती दो या तीन ओवर के बाद गीली हो जाएगी, तो उसके बाद गेंदबाजी करना आसान नहीं होने वाला है इस मैदान के ऊपर। चलिए एक बार फिर से गेंदबाजी दी गई है यहाँ पर डोमिनिक ड्रेक्स को। अब तक दो ओवर में सत्ताईस रन, पिछला ओवर काफ़ी महंगा था, तीन चौके लगाए थे शोएब मलिक ने। देखते हैं इस बार भी स्ट्राइक पर होंगे शोएब मलिक।
अगर इसी रफ्तार से यहाँ से चलते रहे तो एक सौ छियासठ तक पहुँच जाएंगे। चलिए इसी के साथ शोएब मलिक को अगली गेंद, इस बार स्लोअर गेंद थी ऑफ स्टंप के बाहर। जी हाँ, इस गेंद को दिशा दिखाने का प्रयास जरूर किया था, लेकिन सिर्फ और सिर्फ गेंद को शॉर्ट कवर तक यहाँ पर पहुँचा सके। ड्राइव जरूर लगाया था लेकिन शॉट के अंदर ताकत नहीं थी। चलिए एक रन यहाँ से मिल जाएगा। स्ट्राइक आ चुकी है समीर विक्रमा के पास। समीर विक्रमा सामना करेंगे यहाँ पर 32 रन बनाकर खेल रहे हैं, 24 गेंदों का किया है सामना। जाफना का स्कोर है इस समय 142 रन, 3 विकेट के नुकसान पर। चलिए अठारह ओवर यहाँ से प्रगतिशील, एक गेंद हो चुकी है, 5 गेंदें अभी भी बची हुई है इस ओवर की। डोमिनिक ड्रेक्स ने यहाँ से दौड़ना शुरू किया, सामने स्ट्राइक पर होंगे समीर विक्रमा। चलिए छोटी गेंद यहाँ पर थोड़ा सा गेंद की लाइन को खींचा था अपनी तरफ और बोल्ड कर दिया यहाँ पर। जी हाँ, बड़ा शॉट लगाने का प्रयास था, हाई बैकलिफ्ट, काफ़ी ऊपर बैट उठाया था, लेकिन ना तो गेंद की लाइन में थे ना ही गेंद की लेंथ को समझ पाए थे और यहाँ पर सीधा बोल्ड कर दिया। चलिए समीर विक्रम आउट होकर वापस जाते हुए, लेकिन इस समय शायद इस विकेट की इतनी ज़्यादा अहमियत नहीं है क्योंकि आने वाले बल्लेबाज भी काफ़ी खतरनाक है। तो यहाँ से एक और झटका लगते हुए डोमिनिक ड्रेक्स ने ये विकेट लिया है समीर विक्रमा का। काफ़ी समय से बड़े शॉट लगाने का प्रयास कर रहे थे लेकिन इतनी सफलता मिली नहीं जितने की टीम को चाहिए थी। चलिए 25 गेंदों में 32 रन बनाकर आउट होकर वापस पवेलियन जाते हुए बीच का जो फेज था वहां डटे रहे अपनी टीम के लिए। जी हाँ, एक अच्छी पारी खेली, एक अच्छी पार्टनरशिप की यहां पर शोएब मलिक के लिए। अब देखते हैं बाकी के बचे हुए ओवर्स के अंदर क्या किस तरह की बल्लेबाजी होती है, कौन से नए बल्लेबाज आएंगे, क्या तिशारा परेरा यहाँ से आएंगे या फिर जेम्स फुलर को यहाँ से भेजा जाएगा। मेरे ख्याल से तिशारा परेरा एक बेहतर ऑप्शन यहाँ पर हो सकते हैं इस समय बल्लेबाजी करने के लिए, क्योंकि अक्सर ऐसे मौक़ों पर हमने देखा है तिशारा परेरा को बल्लेबाजी करते हुए काफ़ी बड़े बड़े शॉट्स लगाने के लिए जाने जाते हैं। तो चलिए देखते हैं किस बल्लेबाज की यहाँ पर एंट्री होती है। टीम के स्कोर की बात की जाए अभी भी 142 रन है, 4 विकेट के नुकसान पर। ओवर्स हो चुके हैं यहाँ से 17.2, करंट रन रेट है 8.19 का। तो जी हाँ, चलिए देखते हैं यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि तिशारा परेरा, जी हाँ तिशारा परेरा आए हैं बल्लेबाजी करने के लिए, काफ़ी आक्रामक बल्लेबाजी करने के लिए जाने जाते हैं। 26 मैचों में चार सौ सतासी रन है, स्ट्राइक रेट देखिएगा एक सौ अट्ठानवे दशमलव सात आठ का, हाईएस्ट स्कोर इनका भी सत्तानवे है। जी हाँ, अगर ये चल जाते हैं तो एक प्रॉपर बैट्समैन को भी मात दे सकते हैं, इतने बड़े बड़े शॉट्स और इतनी ताबड़तोड़ पारियां ये खेलते हैं। चलिए इसी के साथ पहली गेंद का सामना करेंगे तिशारा परेरा। काफ़ी ज़बरदस्त ये शॉट, अंपायर को भी नीचे झुककर बैठना पड़ा। जी हाँ, काफ़ी खतरनाक, अंपायर के लिए भी यहाँ पर मुश्किल हो गई थी। तो सीधा तीर से भी सीधा ये शॉट था, गेंद जाते हुए सीमा रेखा के बाहर 4 रन के लिए। चलिए डोमिनिक ड्रॉक्स ड्रेक्स की यहाँ पर स्लोअर गेंद थी, स्ट्रेटजी अब अपनी बदलनी पड़ेगी। अब गेंदबाजों को अपनी स्ट्रेटजी बदलनी पड़ेगी क्योंकि स्लोअर गेंद को बहुत बढ़िया तरीके से खेलना जानते हैं तिशारा परेरा। अक्सर बैकफुट पर यहाँ पर खेलने के लिए जाने जाते हैं, तो बैकफुट पर अगर आप खेलते हैं तो थोड़ा सा स्लोअर गेंदें शायद आपको इतना परेशान ना करें।
चलिए इसके साथ अगली गेंद यहाँ पर डोमिनिक ड्रेक्स की एक बार फिर से ऑफ स्टंप के बाहर ये गेंद थी। जी हाँ, इस बार गेंद को खींचने का प्रयास किया था लेकिन गेंद बल्ले पर पूरी तरह से आई नहीं और यहाँ पर शोएब मलिक रन दौड़ने के लिए, रन लेने के लिए दौड़ चुके थे, बहुत मुश्किल था वापस आना, लेकिन किसी तरह यहाँ से पहुँच गए। लेकिन एक रनआउट का चांस यहाँ पर ज़रूर मिस किया है डोमिनिक ड्रेक्स ने। चलिए देखते हैं बाकी की बची बल्लेबाजी यहाँ पर किस तरीके से होती है। बाकी की बची हुई कुछ गेंदें बची हैं, कहाँ तक इस टीम का स्कोर पहुँच पाता है। मुकाबला इस समय थोड़ा दिलचस्प होता हुआ। जी हाँ, आखिरी की कुछ गेंदों की आतिशबाजी यहाँ पर देखने के लिए भाई तैयार हो जाइएगा, क्योंकि तिशारा परेरा स्ट्राइक पर हैं और उनके साथ देने के लिए खड़े हैं सीजन कैंपेनर शोएब मलिक। चलिए तिशारा परेरा को यहाँ पर डोमिनिक ड्रेक्स की अगली गेंद है, इस बार ऑफ स्टंप के बाहर ये गेंद थी, बल्ला चला दिया और काफ़ी तेज घुमाया है यहाँ पर बल्ला, लेकिन गेंद इतनी अच्छी तरीके से बल्ले पर आई नहीं, लेकिन दो रन यहाँ से मिल जाएंगे। गेंद जाती हुई शॉर्ट थर्ड मैन के फील्डर के पास, दो रन यहाँ पर काफ़ी तेज़ी से दौड़कर ले लिए। चलिए तिशारा परेरा तीन गेंदों में छः रन पर पहुँच गए हैं। जाफना का स्कोर पहुँच चुका है एक सौ अड़तालीस रन, चार विकेट के नुकसान पर। अभी भी मात्र तेरह गेंदों का खेल बचा हुआ है। गेंद एक बार फिर से गीली हो चुकी है, लगातार एंजेलो मैथ्यूज लगे हुए हैं एक टॉवल के साथ, एक टॉवल से गेंद को पहुंचने में लगातार। तो चलिए यहाँ से देखना होगा। जी हाँ, इस ओवर की अभी भी आखिरी गेंद बची हुई है, आखिरी गेंद बची हुई है। सामने स्ट्राइक पर होंगे तिशारा परेरा। जी हाँ, बड़ा शॉट तो आएगा, बड़ा शॉट तो आएगा, लेकिन कहाँ तक जाएगा ये देखना यहाँ से दिलचस्प होगा। चलिए डोमिनिक ड्रेक्स एक बार फिर से दौड़ते हुए सामने स्ट्राइक पर होंगे तिशारा परेरा। फुल टॉस ये गेंद थी, ऑफ स्टंप से इस गेंद को खींच कर भेजा है लॉन्ग ऑन की दिशा में, पीछे फील्डर मौजूद हैं, एक रन मिल जाएगा, दूसरा रन लेने के लिए आधी पिच तक एक बार फिर से शोएब मलिक दौड़कर आ गए थे, लेकिन वापस भेजा यहाँ पर तिशारा परेरा ने। चलिए टीम का स्कोर एक सौ उनचास रन, ओवर्स हो चुके हैं अट्ठारह, बारह गेंदों का खेल अभी भी यहाँ से बचा हुआ है। देखना दिलचस्प होगा कि बारह गेंदों में कितने रन ये टीम यहाँ से बना पाती है। जो हम बात कर रहे थे एक सौ सत्तर, एक सौ पिछहत्तर बिल्कुल पॉसिबल है यहाँ पर। जब तक तिशारा परेरा क्रीज के ऊपर खड़े हुए हैं तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि हर शॉट पर, हर गेंद पर एक बड़ा शॉट आपको देखने के लिए मिलने वाला है बाकी की बची हुई बारह गेंदों पर। तो चलिए देखते हैं यहाँ पर गेंदबाजी में बदलाव, एक बार फिर से नवीन उल हक के हाथ में गेंद है। हालांकि ये कॉन्टेस्ट काफ़ी बढ़िया होने वाला है, नवीन उल हक वर्सेस तिशारा परेरा, क्योंकि तिशारा परेरा बड़े शॉट्स लगाने के लिए जाने जाते हैं और नवीन उल हक अपनी यॉर्कर लाइन लेंथ की गेंदों के लिए जाने जाते हैं, तो आसान नहीं होगा तिशारा के लिए यहाँ पर यॉर्कर गेंदों पर बड़े शॉट्स लगाना। चलिए यहाँ से एक बार फिर से फील्ड सेट होते हुए, जी हाँ, क्योंकि तिशारा परेरा स्ट्राइक पर हैं तो आपको कुछ फील्डर्स यहाँ पर बाउंड्री लाइन पर ज़रूर रखने पड़ेंगे। तो देखते हैं किस तरीके से एक फील्डर को यहाँ पर भेजा गया है डीप थर्ड मैन की तरफ। डीप थर्ड मैन पर एक एक्स्ट्रा फील्डर यहाँ पर लगाया गया है। तिशारा परेरा लेफ्ट हैंडेड बल्लेबाज तैयार होते हुए नवीन उल हक ने दौड़ना शुरू किया है। काफ़ी मज़ेदार ये बारह गेंदें होने वाली हैं। चलिए काफ़ी ज़्यादा ऑफ स्टंप के बाहर ही बाहर ये गेंद थी और थोड़ा सा एंगल के साथ और बाहर की तरफ निकलते हुए बड़ा शॉट लगाने का प्रयास, गेंद सीधा जाते हुए मिड ऑफ के फील्डर के पास। जी हाँ, कोई रन नहीं मिलेगा। डॉट गेंद के साथ यहाँ पर शुरुआत करते हुए नवीन उल हक अब तक 3.1 ओवर में 17 रन दिए हैं। जी हाँ, 6 रन प्रति ओवर से भी यहाँ पर रन देते हुए नवीन उल हक तो काफ़ी बढ़िया काम किया है आज अपनी टीम के लिए। जाफना की टीम का स्कोर अभी भी रुका हुआ एक सौ उनचास रन 4 विकेट के नुकसान पर। चलिए तिशारा परेरा अब तक 5 गेंदों में 7 रन बनाकर खेल रहे हैं। जी हाँ, ड्यू काफ़ी ज़्यादा है मैदान के ऊपर। चलिए इस बार एक बार फिर से ऑफ स्टंप के बाहर ये गेंद एंगल के साथ थोड़ा सा बाहर निकलते हुए पुल करने का प्रयास किया था, लेकिन गेंद ने बल्ले का निचला किनारा लिया। गेंद जाती हुई यहाँ पर लॉन्ग ऑन के फील्डर के पास। जी हाँ, ग्राउंडेड शॉट की शॉट हवा हवाई मारने की कोशिश की थी, लेकिन गेंद बिल्कुल ग्राउंड से चिपकते हुए गई है। चलिए एक बार फिर से यहाँ पर एक रन मिल जाएगा। स्ट्राइक पर आ चुके हैं शोएब मलिक। जी हाँ, कलात्मक बल्लेबाज है शोएब मलिक। जानते हैं बड़े शॉट्स अगर नहीं आएंगे तो किसी ना किसी तरह गैप्स में गेंद को खेलकर चौके तो यहाँ से प्राप्त कर ही लेंगे। चलिए शोएब मलिक खेल रहे हैं, 29 रन पर सामना करेंगे इस समय नवीन उल हक का। इस ओवर की अभी भी 4 गेंदें बची हुई हैं, रन अभी तक सिर्फ एक आया है। कम से कम 2 चौके, कम से कम 2 बड़े शॉट्स इस ओवर में चाहिए। चलिए शोएब मलिक यहाँ पर तैयार होते हुए नवीन उल हक के हाथ में यहाँ पर गेंद है, देखना होगा किस तरीके से मुकाबला चलता है। चलिए इसी के साथ अगली गेंद, इस बार यॉर्कर गेंद यहाँ पर फंसा लिया था शोएब मलिक को। जी हाँ, समझ नहीं आया कि गेंद की लाइन लेंथ को पढ़ने में पूरी तरह से यहाँ पर चूके शोएब मलिक, किसी तरह गेंद को खुद से दूर हटाया और तेज़ी से दौड़कर यहाँ पर एक रन प्राप्त कर लिया। जी हाँ, यॉर्कर गेंदबाजी अंत में, जी हाँ, अंत के कुछ ओवर्स में यॉर्कर गेंदबाजी जो गेंदबाज कर सके भाई सब बहुत बड़ा बहुत बड़ा स्टैचर हो जाता है उस गेंदबाज को। और नवीन उल हक यहाँ पर दिखाते हुए, चाहे आप कितने भी आक्रामक या फिर कितने भी बड़े बल्लेबाज हो, लेकिन अगर एक यॉर्कर गेंद सही जगह पर एग्जीक्यूट हो जाए तो बड़ा मुश्किल हो जाता है उस गेंद को खेलना। चलिए नवीन उल हक इस ओवर की यहाँ पर डालेंगे चौथी गेंद, सामने स्ट्राइक पर होंगे तिशारा परेरा। क्या इस समय भी इस गेंद पर भी रोक पाएंगे तिशारा परेरा को? चलिए ऑफ स्टंप के बाहर ये गेंद, हवा हवा ये शॉट, गेंद को खेला है कवर के फील्डर के ऊपर से गेंद जाते हुए 4 रन के लिए सीमा रेखा के बाहर। चलिए इस बार नहीं रोक पाएंगे, लेकिन गेंद ये भी काफ़ी अच्छी थी, लेकिन इस बार जो कनेक्शन था गेंद और बल्ले के बीच में वो काफ़ी कमाल का था। गेंद ने जब बल्ले को छुआ तो उसी समय पता लग गया था कि ये गेंद सीमा रेखा को पार करने वाली है। तो चलिए यहाँ पर एक बेहतरीन चौका होता हुआ, इस चौके के साथ टीम का स्कोर हो चुका है 155 रन 4 विकेट के नुकसान पर। ओवर्स हो चुके हैं 18.4, करंट रन रेट यहाँ पर 8.30 की रफ्तार से बढ़ता हुआ तिशारा परेरा पहुंच चुके हैं 12 रन पर। चलिए इस ओवर की पांचवी गेंद लेकर दौड़ते हुए सामने एक बार फिर से स्ट्राइक पर होंगे तिशारा परेरा। देखना दिलचस्प होगा बाकी की बची हुई 2 गेंदों पर किस तरह से वापसी करेंगे या किस तरह से खुद को बचाएंगे नवीन उल हक, ये देखना दिलचस्प रहेगा।
चलिए दौड़ते हुए यहाँ पर नवीन उल हक ये गेंद एक बार फिर से ऑफ स्टंप के बाहर, ये गेंद इस बार स्लोअर गेंद का इस्तेमाल किया, wide outside the off stump, ये यॉर्कर गेंद थी। जी हाँ, अच्छी गेंद थी और इस गेंद को खेलना जरूर चाहते थे कवर्स की दिशा में, लेकिन कामयाब यहाँ से हुए नहीं, लेकिन एक सिंगल यहाँ से मिल जाएगा। चलिए स्ट्राइक आ चुकी है अब शोएब मलिक के पास। उन्नीसवें ओवर की आखिरी गेंद का सामना करेंगे शोएब मलिक। चौबीस गेंदों में तीस रन बनाकर खेल रहे हैं। क्या एक बार फिर से नवीन उल हक कामयाब होंगे यॉर्कर गेंद डालने में, क्योंकि यॉर्कर गेंद एकमात्र ऐसी गेंद है जहां पर आप बच सकते हैं अंत के कुछ ओवर्स के अंदर बड़े शॉट्स लगने से। चलिए टीम का स्कोर है एक सौ छप्पन रन। एक बार फिर से दौड़ते हुए गेंद को हल्का सा एक बार फिर से टॉल से पूछा जरूर है, क्योंकि जब जब गेंद आउटफील्ड में जाती है तो गेंद गीली अक्सर हो जाती है, तो बार बार गेंद को पहुंचना जरूर पड़ता है। चलिए इसी के साथ दौड़ते हुए यहाँ पर नवीन उल हक सामने होंगे शोएब मलिक। चलिए इस बार हवा हवाई शॉट यहाँ पर गेंद को खेलने का प्रयास किया था, सीधा गेंदबाज के सर के ऊपर से गेंद ने लिया बल्ले का बाहरी किनारा, गेंद जाती हुई थर्ड मैन सीमा रेखा के बाहर चार रन के लिए। तो चलिए यहाँ पर थोड़े से निराश जरूर नवीन उल हक, क्योंकि बीट तो किया था पूरी तरह से, लेकिन जो अंतिम फैसला है वो बल्लेबाज के पक्ष में जाता हुआ, क्योंकि चार रन मिल चुके हैं यहाँ पर शोएब मलिक और उसके साथ साथ उनकी टीम को भी। चलिए जाफना का स्कोर हो चुका है एक सौ साठ रन, चार विकेट के नुकसान पर, छः गेंदों का खेल अभी भी बचा हुआ है। तो देखना दिलचस्प होगा बाकी की छः गेंदों में क्या दस रन आएंगे, क्या बारह रन आएंगे, क्या पंद्रह रन आएंगे। वैसे भी डोमिनिक ड्रेक्स आखिरी का शायद ओवर और डोमिनिक ड्रेक्स ही डालेंगे, और जिस तरह की आज उनकी गेंदबाजी रही है, आखिरी ओवर दिख रहा है, आखिरी ओवर दिख रहा है यहाँ से पिटाई वाला, तो देखना दिलचस्प होगा। स्ट्राइक पर होंगे तिशारा परेरा, गेंदबाजी देखना होगा किसके हाथ में यहाँ पर होगी। तो चलिए यहाँ से शुरुआत काफ़ी ज़बरदस्त हुई थी आज जाफना की टीम की, लेकिन धीरे धीरे थोड़ा सा बीच में जो रन गति है वो काफ़ी कम हो गई थी, लेकिन इस समय चलिए डोमिनिक ड्रेक्स की यहाँ पर पहली गेंद काफ़ी ज़्यादा बाहर थी, ये गेंद ऑफ स्टंप के अंपायर ने तुरंत बाजुएं खोली और यहाँ पर एक अतिरिक्त रन मिल जाएगा वाइड के तौर पर। थोड़ा सा बचने का प्रयास करते हुए जी हाँ कोशिश कर रहे हैं कि जो तिशारा परेरा का आर्क है वहाँ पर गेंद ना डाली जाए, क्योंकि अगर आपने वहाँ पर गेंद डाली तो तिशारा परेरा किसी भी सूरत में छोड़ने नहीं वाले हैं, क्योंकि जिस हाई बैकलिफ्ट के साथ बल्ला घुमाते हैं अगर गेंद आधी भी लग जाए उनके बल्ले पर तो गेंद सीमा रेखा के बाहर जाने की क्षमता रखती है। चलिए डोमिनिक ड्रेक्स एक बार फिर से, जी हाँ इस बार ऑफ स्टंप के बाहर ये गेंद थी, बल्ले को घुमाया, गेंद जाती हुई फील्डर नीचे है, लेकिन जी नहीं, फील्डर से थोड़ा सा पहले ये गेंद गिर जाएगी, लेकिन दो रन यहाँ से प्राप्त कर लेंगे। चलिए डोमिनिक ड्रेक्स यहाँ पर अच्छी गेंदबाजी करते हुए बिल्कुल wide outside the off stump की जो लाइन है उसको पकड़ के रखा हुआ है। हालांकि पहली गेंद वाइड गई थी, लेकिन इस बार कामयाब रहे थे, जहां पर गेंद डालना चाहते थे बिल्कुल वहीं पर एकदम गेंद डालते हुए डोमिनिक ड्रेक्स।
तिशारा परेरा को थोड़ा सा ऑफ स्टंप की तरफ मूव करना पड़ता है ये बड़े शॉट्स लगाने के लिए और इसी वजह से शॉट के अंदर वो ताकत जनरेट नहीं हो पाती है। चलिए डोमिनिक ड्रेक्स एक बार फिर से दौड़ते हुए ये गेंद यहाँ पर तिशारा परेरा को इस बार ऑफ स्टंप के बाहर ये गेंद थी। जी हाँ, पहले से ही पहुंच गए थे ऑफ स्टंप की तरफ, थोड़ा सा शफल करते हुए गेंदबाज के सर के ऊपर से उठाकर मारा है एक चौका यहाँ पर। जी हाँ, ये शॉट नहीं था, ये थप्पड़ था। जितनी ताकत के साथ ये शॉट लगाया है यहाँ पर तिशारा परेरा ने, देखते ही बनता है। तो चलिए जी हाँ, देखते हैं बाकी की बची हुई पांच गेंदों में किस तरह की गेंदबाजी होती है। यहाँ पर बच नहीं पाएंगे, बच नहीं पाएंगे ऑफ स्टंप के बाहर अगर आप गेंदबाजी करते हैं तो तिशारा परेरा भी क्षमता रखते हैं क्रीज का इस्तेमाल करने की। चलिए यहाँ पर बात होते हुए एंजलो मैथ्यूज आए हैं यहाँ पर कुछ बात करते हुए यहाँ पर डोमिनिक ड्रेक से देखना। जी हाँ, यहाँ पर इसी के साथ अगली गेंद, भाई माफ़ी चाहते हैं, थोड़ा सा माइक डिस्कनेक्ट हो चुका था, लेकिन एक बार फिर से जुड़ जुड़ चुके हैं यहाँ पर डोमिनिक ड्रेक्स की इस गेंद पर एक सिंगल यहाँ पर ले लिया है तिशारा परेरा ने और स्ट्राइक आ चुकी है यहाँ पर शोएब मलिक के पास। तो मौका होगा यहाँ पर शोएब मलिक के पास आखिरी की तीन गेंदें खेलने का और क्षमता रखते हैं कम से कम तीन गेंदों पर यहाँ पर दो बड़े शॉट्स तो चाहिए। चलिए जैसे ही शोएब मलिक पहुंचे हैं स्ट्राइक के ऊपर तो फील्ड में यहाँ पर थोड़ा सा बदलाव होते हुए दौड़ते हुए यहाँ पर डोमिनिक ड्रेक्स एक बार फिर से सामने होंगे यहाँ पर शोएब मलिक। चलिए यहाँ पर थोड़ी सी छोटी गेंद की गेंद की लाइन को अपनी तरफ खींचा जरूर था और कामयाब रहे यहाँ पर, सिर्फ एक रन यहाँ से मिल जाएगा। चलिए शोएब मलिक यहाँ पर प्रयास जरूर किया था, लेकिन ना तो गेंद की लाइन में थे ना ही बल्ला इतनी तेज घुमाया था कि गेंद सीमा रेखा के बाहर तक यहाँ से पहुँच जाए। चलिए सिंगल यहाँ पर आखिरी ओवर के अंदर आते हुए उम्मीद नहीं की थी कि आखिरी ओवर में भी <laughs> आपकी जो टीम है वो यहाँ पर सिंगल से ही संतुष्ट रहने वाली है, लेकिन चलिए तिशारा परेरा लेफ्ट हैंडेड बल्लेबाज एक बार फिर से आ चुके हैं स्ट्राइक पर। डोमिनिक ड्रेक्स आखिरी दो गेंदे, आखिरी दो गेंदे किस तरह से यहाँ पर बचते हैं, किस तरह से बचाव करते हैं अपना, देखना दिलचस्प होगा। चलिए डोमिनिक ड्रेक्स की यहाँ पर ये गेंद इस बार बिल्कुल आर्क में ये गेंद डालते हुए जिसकी हम बात कर रहे थे और गेंद को भेजा है लॉन्ग ऑन सीमा रेखा के बाहर छः रन के लिए। चलिए बेहतरीन छक्का यहाँ पर बटोरते हुए इस बार तिशारा परेरा अब तक ऑफ स्टंप के बाहर गेंदबाजी करके बच रहे थे। ये पहली गेंद डाली थी डोमिनिक ड्रेक्स ने सीधा तीन स्टंप्स के बीच में और ये फेवरेट एरिया है। जी हाँ, तिशारा परेरा पसंद करते हैं जो भी गेंद यहाँ पर आती है, जी हाँ क्षमता रखते हैं गेंद को ग्राउंड से बाहर भेजने की। और ये देखिएगा क्या बेहतरीन ये शॉट, गेंद काफ़ी ऊपर और काफ़ी दूर, सतासी मीटर का ये छक्का था। किसी भी बड़े से बड़े मैदान पर ये गेंद सीमा रेखा के बाहर पहुंच जाती। चलिए पांचवी गेंद पर यहाँ पर छक्का आते हुए, इसी के साथ आखिरी गेंद यहाँ पर डोमिनिक रेक्स की। जी हाँ, एक बार फिर से बल्ला घुमाया है, इस बार गेंद ने बल्ले का बाहरी किनारा, गेंद ऊपर काफी ऊपर जाते हुए और लीजिए कैच छूट गई, कैच छूट गई है यहाँ पर विकेट कीपर से और दो रन यहाँ पर डेफिनेटली मिलने वाले हैं इस गेंद पर भी। आ, तो चलिए यहाँ पर दौड़ चुके हैं, तीसरे रन के लिए भी यहाँ पर दौड़ चुके हैं और यहाँ पर आउट हो जाएंगे। चलिए तीसरी गेंद, तीसरा रन दौड़ने के चक्कर में यहाँ पर अपना विकेट गंवा देंगे। चलिए टीम का स्कोर हो चुका है एक सौ अठहत्तर रन, एक सौ अठहत्तर रन हो चुका है टीम का स्कोर, चार विकेट गिरने के बाद बीस ओवर समाप्त हो चुके हैं। तो चलिए जाफना का स्कोर है एक सौ अठहत्तर रन। कोलंबो की टीम को अगर ये मुकाबला जीतना है तो एक सौ उनासी रन बनाने होंगे। हालांकि आसान नहीं होगा, लेकिन जिस तरह से ग्राउंड की कंडीशन है, पिच लग रही है थोड़ा सा बल्लेबाजी के अनुकूल, और जो यहाँ पर ड्यू का, जी हाँ ड्यू का जो इंट्रोडक्शन हुआ है इस मुकाबले में, तो गेंदबाजी करना आसान होगा नहीं जाफना किंग्स की टीम के लिए। तो चलिए देखते हैं कितना आसान रहेगा, कितना मुश्किल रहेगा इस मुकाबले को चेज़ करना, क्योंकि मस्ट विन मुकाबला है यहाँ पर कोलंबो की टीम्स के लिए। तो चलिए इनिंग्स ब्रेक यहाँ पर हो चुका है, छोटा सा लेंगे यहाँ पर ब्रेक और ब्रेक के बाद जुड़ते हैं आप सभी लोगों के साथ इस मुकाबले में। तो जुड़िएगा सभी, तैयार हो जाइएगा, क्योंकि कोलंबो की टीम यहाँ से आज इस चेज़ को, जी हाँ एक बड़ा स्कोर क्या यहाँ से चेज़ कर पाएगी, देखना दिलचस्प होगा। तो चलिए मिलते हैं आपसे छोटे से ब्रेक।
वो दिक्कत यह है कि हम छोड़ भी रहे हैं ना, हम छोड़ रहे हैं तब भी व्यू आ रहे हैं। तो हम छोड़ रहे हैं इसलिए आ रहे हैं लगातार देखने के लिए, या फिर लोगों को मज़ा नहीं आ रहा कहीं और। देखना दो तीन मिनट का वॉच टाइम हो गया। टू पे देख, टू पे भी उन्नीस हज़ार है और थ्री पे भी इक्कीस हज़ार है। कुल मिला के अस्सी हज़ार तो मैंने रिपीट ही चुके हैं। पता है एक मैच छोड़ के हम कम से कम से कम अपना एक लाख एक लाख व्यूज़ का नुकसान करते हैं ना। दो दिन नींद आ गई थी भाई तेरी कमेंट्री सुनते सुनते। मैं तो आराम से कमेंट्री सुन रहा हूँ, आराम से ऐसा चला। तो पूरे पूरा आलस कर दिया था, मुझे भी आलस आ गया था देख के। लेटा हुआ आराम से, तो मेरे को लगा लेट जाता भाई। तो याद दिलाया ना कि अरे वो तो बोल दे। मैंने फ़ोन किया था नारायण को, मैंने नारायण को
मैं तो देखा
नहीं बैठ के तो अभी एक एक हज़ार सात, एक हज़ार छः सौ सत्रह सौ लोग हैं।
वो मैं मुड़ने के लिए देखा ना, हिला भी तब था, मैं देख रहा था कि गेंदबाज कौन है असल में।
देख ना करोड़ा से बैठा रहा बैठा रहा तीन साल से किस तरह से बैठा हुआ नहीं करो कौन सी देख रहे हैं।
हेलो।
तो नमस्कार सारे व्यूअर्स से और जुड़ जाइए live match में। यहाँ पर इनिंग ब्रेक समाप्त हो चुकी है। इस मुकाबले में इनिंग ब्रेक समाप्त हो चुकी है। तिसारा परेरा के हाथ में गेंद है। तिसारा परेरा करेंगे गेंदबाजी। पहले ओवर की टारगेट दिया है 179 रन्स का। तो क्या चेज कर पाएगी कोलंबो स्टार, देखना होगा। और निशान डिकवेला और निशान मधुशंका ओपन करने आए हैं। आज थोड़ी सी चेंज दिखी है, चेंज दिखा है ओपनिंग में और सही सोच भी है क्योंकि लगातार एंजेलो मैथ्यूज जो है वो फ्लॉप रह रहे हैं। इस बीच तिसारा परेरा की पहली गेंद गेंद जाके पैर से टकराई है, उछाल थोड़ा सा गेंद पर ज़्यादा था यहाँ पर, इसलिए अंपायर ने इस पर कोई रिस्पांस नहीं दिया। तो पहली गेंद जो है वो डॉट गेंद है। अगर बात करें यहाँ पर टारगेट की तो 179 रन का टारगेट है। तो देखते हैं किस तरीके से खेल जो है वो यहाँ पर चलता हुआ नजर आएगा। तो जुड़ जाइए हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live हिंदी के साथ। यहाँ से इनिंग ब्रेक समाप्त हो चुकी है। टॉस जीता था आज कोलंबो ने, पहले गेंदबाजी कर निर्णय लिया था। एक सौ अठहत्तर रन पर रोका जरूर था यहाँ पर जो है जाफना किंग्स को, मगर अब अब बल्लेबाजी करनी है। अब बल्लेबाजी करके यहाँ से 179 रन का स्कोर बनाना है इस बार निशान डिकवेला को। अगली गेंद, दूसरी गेंद, इस बार कदमों का इस्तेमाल करके बड़ा शॉट लगाने जरूर गए, मगर डॉट गेंद, लगातार दो डॉट गेंदें करवा दी है यहाँ पर तिसारा परेरा ने। देखते हैं यहाँ से गेम जो है वो किस तरीके से आगे रहेगा। चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, स्ट्रीम को लाइक कर दीजिएगा और जुड़ जाइएगा हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live हिंदी के साथ। दो गेंदें हो चुकी हैं यहाँ से, अब देखते हैं किस तरीके से खेल जो है वो आगे बढ़ता है। तो लाइक करते रहिए, सब्सक्राइब करते रहिए, चैनल को जुड़ रहिए हमारे साथ इस मुकाबले में। तिसारा परेरा के ओवर की तीसरी गेंद इस ओवर की सामने है निशान डिकवेला, एक बार फिर से रूम बनाया जरूर है, गेंद अंदर की तरफ आई और पूरी तरीके से चारों खाने चित्र नजर आए यहाँ पर। और निशान डिकवेला, कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद पर। तो लगातार लगातार तीसरी गेंद जो है वो डॉट करा दी है यहाँ पर निशान डिकवेला से। तो डिकवेला जो है वो शायद आज थोड़ा जल्दी नजर आ रहे हैं, शायद पिच को भापना नहीं चाहते, इसीलिए जो है वो आते ही बड़े शॉट लगाने का प्रयास जरूर कर रहे हैं यहाँ पर। अगली गेंद इस बार इस बीच यहाँ पर जो है तिसारा परेरा की, यहाँ पर निशान डिकवेला को बढ़िया ये गेंद थी, पहला झटका लगता हुआ कोलंबो स्टार्स को। यहाँ पर पहला विकेट गिरता हुआ तिसारा परेरा ने कर दिया है क्लीन बोल्ड निशान डिकवेला को। तो यहां से जिस तरीके से लग रहा था पिछले तीन गेंदों के अंदर लग रहा था थोड़ा सा जल्दी में नजर आ रहे हैं यहाँ पर निशान डिकवेला, मगर उसका पूरा फायदा उठाया। इस बीच गेंद अंदर की तरफ आई थी और क्लीन बोल्ड हो गए और डिकवेला यहाँ पर शून्य के स्कोर पर। तो पहला झटका लगता हुआ कोलंबो स्टार्स की टीम को, और ये टीम ये टीम को शुरुआत अच्छी चाहिए थी, मगर इनफॉर्म बल्लेबाज निशान डिकवेला पवेलियन जाते हुए यहाँ पर शून्य के स्कोर पर गिर गया है कोलंबो का पहला विकेट। डिकवेला चार गेंदे खेलकर शून्य के स्कोर पर पवेलियन जाते हुए यहाँ पर क्लीन बोल्ड किया थी सारा परेरा ने, बहुत अच्छी गेंद थी, अंदर की तरफ आई थी गेंद और क्लीन बोल्ड कर दिया यहाँ पर। टारगेट जो है वो 179 का है, 116 गेंदों में बनाना है यहाँ पर, और पहला विकेट जो है वो जल्द ही खो दिया है कोलंबो स्टार्स ने। तो यहाँ से अब देखते हैं कौन बल्लेबाजी करने आएगा। जी हाँ, यहाँ पर थोड़ा सा आज सोच में बदलाव देखने को मिल रहा है। दिनेश चंडीमल आए हैं शायद बल्लेबाजी करने के लिए, या फिर असलंका को भेजा गया है, देखा जाएगा। जी हाँ, यहाँ पर देख रहे हैं कि कौन बल्लेबाजी करने के लिए आया है। लाइक कर दीजिएगा आप चलो, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को, जुड़ रही है हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में। cricket live हिंदी के साथ मुकाबला चल रहा है Jaffna Kings versus Colombo Stars का, जहां पर आज टॉस जीता था कोलंबो स्टार्स ने। पहले यहां पर जो है गेंदबाजी करने का निर्णय, बल्ले गेंदबाजी करने का निर्णय लिया था और टारगेट जो है वो बनाने की कोशिश जरूर की है। तिसारा परेरा के ओवर की अगली गेंद लेग स्टंप के बाहर ये गेंद थी, एक एक्स्ट्रा रन जुड़ता हुआ यहाँ पर आ, खाते में, कोलंबो स्टार के खाते में जुड़ता हुआ एक रन। बल्लेबाजी करने के लिए नवोद प्रणव विथाना जो है वो आए हुए हैं यहाँ पर। प्रबोध नर्व विथाना जो है वो बल्लेबाजी करेंगे। अब देखना होगा किस तरीके से ये खेल आगे की तरफ बढ़ता है। चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, स्ट्रीम को लाइक कर दीजिएगा।
जुड़ रहिएगा हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live हिंदी के साथ। मुकाबला काफी इंटरेस्टिंग रहने की उम्मीद है। क्या यहाँ से कुछ कमाल के बल्लेबाजी होगी एक बार फिर से? अगली गेंद लेग स्टंप के बाहर ये गेंद थी और पूरी तरीके से मिस कर गए इस गेंद को, मगर ये लेग स्टंप के बाहर थी इसलिए वाइड करार देंगे अंपायर। दो लगातार दो लगातार यहाँ पर वाइट गेंद कर चुके हैं तिसारा परेरा। एक विकेट चटकाया जरूर है इस इस मुकाबले में और यहाँ से थोड़े से संभली हुई बल्लेबाजी, संभली हुई गेंदबाजी जो है वो करनी पड़ेगी। अब देखते हैं किस तरीके से खेल चलता है। अगर बात करें इस मुकाबले की तो मुकाबले में स्कोर बहुत बड़ा चेस करना। चलिए अगली गेंद, इस बार पांचवी गेंद इस ओवर की, आ, सिंगल लिया इस गेंद पर। यहाँ पर नवोद प्रणव थाना ने स्ट्राइक पे आ गए हैं निशान मधुशंका, मगर ये लेग बाय का सिंगल है तो खाता नहीं खुलेगा यहाँ पर। आ, नवोद का तो तीन रन एक विकेट नुकसान पर पांच गेंदें हो चुकी हैं, पांच गेंदें हो गई हैं इस ओवर की। देखना होगा किस तरीके से खेल यहाँ पर चलता हुआ नजर आता है, क्योंकि अभी तक 115 गेंदों में चाहिए एक सौ छिहत्तर रन जीतने के लिए। रिक्वायर रन रेट 9.18 का है। आज रवि भोपारा भी टीम में नहीं है तो थोड़ा सा इन दो युवा बल्लेबाजों को जो है वो साथ देना होगा, स्कोर को यहाँ पर चेज करना होगा। अगर बात करें यहाँ पर स्कोर की तो स्कोर अभी भी चाहिए एक सौ छिहत्तर रन जीतने के लिए। तिसारा परेरा के ओवर की आखिरी गेंद है, आ, सामने मौजूद है निशान मधुशंका। यहाँ से थोड़ा सा एक बल्लेबाज को जो है आक्रामक रुख अपनाना होगा। यहाँ पर निशान मधुशंका को अगली गेंद एक बार ऑस्टन के बाहर ये गेंद है, ड्राइव किया है, गेंद गई है कवर फील्डर के पास, थोड़ी सी गेंद मिसफील्ड हुई और एक रन मिल जाएगा इस गेंद पर जो है यहाँ पर मधुशंका को। तो इस ओवर की समाप्ति होती हुई एक ओवर की समाप्ति के बाद चार रन एक विकेट नुकसान पर कोलंबो स्टार्स का स्कोर है। 114 गेंदों में चाहिए एक सौ पचहत्तर रन जीतने के लिए, 114 गेंदों में चाहिए 175 रन जीतने के लिए। अब देखते हैं यहाँ से किस तरीके से जो है वो खेल आगे की तरफ बढ़ता है। अगर यहाँ से मैच को जीतना है तो इस र, इस रन चेज में काफ़ी अच्छी बल्लेबाजी करनी होगी यहाँ पर कोलंबो स्टार्स को। तो क्या कोलंबो स्टार्स यहाँ पर एक अच्छी बल्लेबाजी कर पाएगा, क्या इस मुकाबले में गेम को आगे लेके जा पाएगा, वो देखने वाली बात होगी। तो काफ़ी लोग जुड़ चुके हैं हमारे साथ, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, स्ट्रीम को लाइक करिएगा। कोलंबो स्टार थोड़ी सी मुश्किलों में है, पहला विकेट खो दिया है। इन फॉर्म बल्लेबाज निशान डिकवेला जो है वो शून्य के स्कोर पे आउट हो गए हैं। आने वाले बल्लेबाज अगले मैथ्यूज हैं, चंडीमल हैं, असलंका हैं, बैनी होवेल हैं, यहाँ पर प्रसन्ना है, सिकू का प्रसन्ना है, साथ में डोमिनिक ड्रेक्स इस टीम के अंदर है। तो देखिए बल्लेबाजी स्ट्रांग है, मगर इस बल्लेबाजी अगर स्ट्रांग तो है, मगर यहाँ से आपको थोड़ा सा पावर प्ले जो है यूटिलाइज करना होगा। आप चाहेंगे पावर प्ले के अंदर कम से कम 45 से 50 रन जो है वो जोड़े, मगर यहाँ पर एक और मुसीबत आती हुई कोलंबो स्टार्स के लिए महेश टीकासेना। महेश टीकासेना जो है वो गेंदबाजी करने आए, बढ़िया मिस्ट्री स्पिनर गेंदबाज है। आसान नहीं होता कि गेंदबाजी के सामने रन बनाना, तो क्या यहाँ से रन बनाते हुए नजर आएंगे, वो देखने वाली बात होगी। जुड़ जाइए हमारे साथ इस मुकाबले में, मुकाबला ऑन है। चलिए चलते हैं जरा अगली गेंद की तरफ। सामने मौजूद महेश यहाँ पर ठीक है सेना, इस बार बल्लेबाज मधुशंका सीधे बल्ले से खेलने की कोशिश, गेंद गई मिड विकेट दिशा में, फील्डर मौजूद है, कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद पर। तो पहली गेंद जो है वो जॉर्ज गेंद है, चार रन एक विकेट नुकसान पर स्कोर है कोलंबो स्टार्स का। दिनेश चंडीमल यहाँ पर ड्रेसिंग रूम में बैठे हुए हैं, एक्सपीरियंस खिलाड़ी हैं। और यहाँ पर अगली गेंद ठीक है सेना की लेग स्टंप के बाहर ये गेंद थी, वाइड करार देना चाहिए। जी हाँ, वाइड करार दिया अंपायर ने इस गेंद को, तो एक अतिरिक्त रन और मिलता हुआ यहाँ पर कोलंबो स्टार की टीम को। तो कोलंबो स्टार का स्कोर पहुंचता हुआ पांच रन एक विकेट नुकसान पर, एक दशमलव एक गेंद हो चुकी है। यहाँ से थोड़ा सा संभली हुई संभली हुई बल्लेबाजी, स्टार्ट चाहिए यहाँ पर कोलंबो स्टार को। चलिए अगली गेंद इस बार मधुशंका को, इस बार फिर से अंदर आती हुई गेंद थी, इनसाइड एज लगा है, गेंद गई है स्लिप फील्डर के पास, यहाँ पर कोई मौका नहीं। जी हाँ, सिंगल के लिए तरस रहे हैं, सिंगल के लिए बिल्कुल छटपटा रहे हैं यहाँ पर मधुशंका। लगता है शंका को काफी ज्यादा यहाँ पर शंका हो रही है। अब देखते हैं कि इस शंका को किस तरीके से दूर करेंगे। आप सब लोग जुड़ रही है, चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए, स्ट्रीम को लाइक करते रहिए। अगली गेंद है, अगली गेंद बाहर गेंद को स्वीप कर दिया, गेंद जा रही है स्क्वायर लेग फील्डर के हाथ में, एक और विकेट गिरता हुआ। जी हाँ, यहां से मधु, यहां पर जो है महेश टीका सेना ने आउट कर दिया मधुशंका को, और शंका की शंका जो है वो दूर कर दी यहाँ पर महेश टीका सेना ने एक और झटका लगता हुआ। यहां से अगर बात की जाए तो स्कोर हो चुका है पांच रन दो विकेट नुकसान पर, एक दशमलव तीन गेंदें हो चुकी हैं। यहाँ पर प्रेशर जो है अब कोलंबो स्टार्स के ऊपर है, एक सौ ग्यारह गेंदों में चाहिए एक सौ चौहत्तर रन जीतने के लिए। रिक्वायर रन रेट नौ दशमलव चार एक का है और निशान मधुशंका चार गेंदों में एक रन बनाकर कैच आउट होते हुए, गेंद थी फुल रन की गेंद स्वीप किया और स्क्वायर लेग की दिशा में यहाँ पर फील्डर ने कैच पकड़ा है। महेश टीका सेना को मिली है पहली सफलता और ये बहुत यहाँ पर झटका लगता हुआ कोलंबो स्टार्स को। तो क्या कोलंबो स्टार यहाँ से जो है कुछ कमाल कर पाएगी वो देखना होगा, क्योंकि कोलंबो कोलंबो स्टार के अब दिमाग में जो है वो शंका डाल दी है। मगर आज थोड़ा सा बैटिंग ऑर्डर से है सही यूज किया गया है। यहाँ पर जो है अगर बात की जाए तो यहाँ से दिनेश चंडीमल आए हैं बल्लेबाजी करने के लिए। यहाँ पर आप देखते हैं दिनेश चंडीमल क्या अपनी टीम का स्कोर आगे लेके जा पाएंगे, क्या अपनी टीम को आगे लेके जा पाएंगे, ये देखने वाली बात होगी किस तरीके से गेम चलता है। चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, स्ट्रीम को लाइक कर दीजिएगा, जुड़ जाइएगा हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live हिंदी के साथ। मुकाबले में अभी जो है पलड़ा जो है वो भारी है जाफना किंग्स, और जाफना किंग्स की गेंदबाजी भी काफ़ी अच्छी है यहाँ से। और यहाँ पर थोड़ा सा थोड़ा सा अब दिनेश चंडीमल को एक एंड से संभाल के बल्लेबाजी करने की, क्योंकि स्कोर बहुत बड़ा है यहाँ पर। आपको प्रति ओवर जो है वो नौ रन प्लस निकालने हैं, तो आपको हर ओवर में एक बाउंड्री लगानी होगी। जैसे कि मैंने शुरू में बताया था आपको कि तीन मुकाबले खेले हैं जाफना किंग्स ने, दो बार चेज करने आए हैं और दोनों बार इनसे चेज नहीं हुआ है। चलिए चलते हैं जरा अगली गेंद की तरफ। महेश टीका सेना के ओवर की अगली गेंद, स्ट्राइक पे है चंडीमल, एक बार फिर से गेंद अंदर की तरफ आई थी, सीधे बल्ले से खेला जरूर है, गेंद जाएगी लॉन्ग ऑन की दिशा में, एक रन मिलता हुआ इस गेंद पर दिनेश चंडीमल को। स्ट्राइक पे आ जाएंगे नवोद। तो यहाँ से थोड़ा सा थोड़ा सा यहाँ पर पार्टनरशिप बिल्ड करना होगा नवोद और दिनेश चंडीमल को, आपस में साथ में सात आठ ओवर जो है बल्लेबाजी करनी होगी, एक मोमेंटम जो है वो शिफ्ट करना होगा अपनी तरफ, क्योंकि अभी प्रेशर सिचुएशन है। महेश टीका सेना के ओवर की अगली गेंद, नवोद है स्ट्राइक पर, क्या यहाँ से थोड़ा सा अपने अपने सीनियर पार्टनर दिनेश चंडीमल का साथ दे पाएंगे, वो देखने वाली बात होगी।
अगली गेंद इस बार महेश टीका सेना की, सामने है नवोद, बाएं हाथ के बल्लेबाज, फुलर की गेंद ड्राइव किया है, यहाँ पर गेंद को फील्ड कर देंगे जेम्स फुलर, कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद पर। स्कोर अभी भी स्कोर अभी भी छह रन दो विकेट नुकसान पर। आपने भाई के साथ रहो, लॉस नहीं होगा भाई। फोर ट्वेंटी सेवन पर भाई बिल्कुल सही कह रहे हैं, जस्ट फैक्ट भाई। मैं तो पहले ही बोला था यहाँ पर मुझे जाफना किंग्स पसंद भी है, लॉस कट तो हो जाता कम से कम यहाँ पर। चलिए अगली गेंद पर फिर से अंदर आती हुई गेंद, डिफेंस कर लिया इस गेंद को। जी हाँ, आज भी यहाँ पर कोलंबो स्टार की शुरुआत उस तरीके से हुई नहीं है। दो ओवर समाप्त हो चुके हैं, छह रन दो विकेट नुकसान पर स्कोर हो चुका है कोलंबो स्टार का। 179 रन का टारगेट मिला हुआ है, अभी भी एक सौ तिहत्तर रन चाहिए जीतने के लिए अब 108 गेंदों में। देखिए यहाँ से आप समय नहीं ले सकते, आपको हर ओवर में एक या दो बड़े शॉट खेलने ही पड़ेंगे, रिस्क लेना ही पड़ेगा। और पावर प्ले में अब चार ओवर बचे हैं तो आप चाहेंगे कि पावर प्ले के चार ओवर में चालीस रन तो जोड़े, क्योंकि आप चाहेंगे कि पैंतालीस रन जो है वो पावर प्ले के अंदर हो, एक स्टार्ट मिले। स्टार्ट नहीं मिलेगा कोलंबो स्टार की गाड़ी को आजकल स्टार्ट मिलता कहाँ है, गाड़ी पहले ओवर में ही जो है आ, जो है खराब होना शुरू हो जाती है। तो थोड़ा सा एक बल्लेबाज को यहाँ से रिस्क लेना होगा, पार्टनरशिप बिल्ड करनी होगी, खासकर दिनेश चंदीमल एक्सपीरियंस है, उनको पता है इस रनचेज में किस तरीके से बल्लेबाजी करनी है। अगर नवोद का साथ मिल जाए तो आने वाले बल्लेबाज कमाल कर सकते हैं। चलिए चलते हैं जरा अगली गेंद की तरफ। इस बार यहाँ पर तिसारा परेरा एक और ओवर लेके आए हैं, स्ट्राइक पे हैं दिनेश चंडीमल, ऑस्टन के बाहर ये गेंद कट कर दिया, गेंद को गेंद जा रही है डी पॉइंट की दिशा में चार रन के लिए इस चौके के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ कोलंबो का दस रन दो विकेट नुकसान पर। दो दशमलव एक ओवर की समाप्ति के बाद तिसारा परेरा पहला ओवर बड़ा जबरदस्त किया था, निशान डिकवेला, इनफॉर्म निशान डिकवेला को जो है पवेलियन भेजा था। और मुकाबला मुकाबले में अगर कोलंबो को एक फाइट भी करनी है, देखिए ड्यू फैक्टर जो है वो रहेगा। ड्यू फैक्टर जब ही यूज हो पाएगा जब आप गेंद को बाउंड्री की तरफ डालेंगे, आप ग्राउंड के अंदर फेंकेंगे, क्योंकि आप अगर गेंद को छुएंगे नहीं तो गेंद गेंद गीली कैसे होगी यहाँ पर। तो थोड़ा सा चंडीमल जिस तरीके से बल्लेबाजी करे, इनको थोड़ा बड़ा खेलना होगा। अगर बड़ा खेलेंगे तभी गेम थोड़ा सा बनता नजर आएगा कोलंबो स्टार के लिए। चलिए अगली गेंद इस बार तिसारा परेरा की फिर से पटकी हुई गेंद, इस बार ड्राइव किया एक बार फिर से कर्व फील्डर से मिसफील्ड हुई, वहां पर एक रन मिल जाएगा क्या? जी नहीं, जी नहीं, यहाँ पर रन नहीं मिलेगा इस गेंद पर। और स्कोर अभी भी यहाँ पर दस रन दो विकेट नुकसान पर। थोड़ा सा दिनेश चंडीमल को यहाँ से नवोद को भी साथ देना होगा। देखिए कि यहाँ से अगर आपको नौ रन साढ़े नौ रन प्रति ओवर बनाने हैं तो एक बल्लेबाज के काम नहीं चलेगा, आपको साथ ही बल्लेबाज नवोद से भी चाहिए होगा कि यहाँ से वो शॉट खेलें, बाउंड्रीज बटोरे, क्योंकि प्रेशर अगर आप डालना है तो गेंदबाज के ऊपर तो आपको कदमों का इस्तेमाल तो करना ही पड़ेगा यहाँ पर। चलिए अगली गेंद एक बार फिर से, इस बार फिर से ये गेंद थी, इस गेंद को ड्राइव किया है, दो फील्डरों के बीच से गेंद निकलती हुई चार रन के लिए। एक और यहाँ पर चौका आता हुआ यहाँ पर दिनेश चंडीमल के बल्ले से स्कोर पहुंचता हुआ चौदह रन दो विकेट नुकसान पर। दो बेहतरीन शॉट खेले हैं इस ओवर में, एक बार डीप पॉइंट की दिशा में, इस बार कवर की दिशा में बैकफुट से पंच किया था इस गेंद को, दो फील्डरों के बीच से गेंद को निकाला और कोई भी फील्डर मूव नहीं कर पाया।
आए क्लासिकल खिलाड़ी हैं, काफी मैचेस से जो है बिल्कुल बिल्कुल लोअर ऑर्डर में बल्लेबाजी कर रहे थे, मगर आज नंबर चार उनकी जो बेस्ट पोजीशन है, नंबर चार पर बल्लेबाजी करने आए हैं। पिछले सीजन तो ओपन भी कर रहे थे, मगर इस सीजन में जो है बल्लेबाजी में अगर थोड़ा सा ऊपर बल्लेबाजी करेंगे तो काफी बेटर रहेगा। दिनेश चंडीमल टाइमिंग अच्छी करते हैं, अच्छी बल्लेबाजी करते हैं, इनका खेलना बहुत जरूरी है। चलिए अगली गेंद तिसारा परेरा के उस ओवर की, एक बार फिर से स्लो वन गेंद सीधे बल्ले से खेलने गए, इनसाइड एज लगा, गेंद गई कवर फील्डर के पास, कोई मौका नहीं रन बनाने का। चार गेंदें हो गई हैं इस ओवर की, आठ रन आ चुके हैं, चौदह रन दो विकेट नुकसान पर। कैमरा मैन भी अपना जो है बिल्कुल तैयार है और कैमरे को अलग अलग जगह दर्शकों के बीच में जो है लेके जा रहे हैं और अच्छा लग रहा है देखकर, क्राउड भी काफी खुश लग रहा है। मगर देखिए कोलंबो अगर फाइट बैक करेगा, चाहे मैं हूं, आप हैं, चाहे हमारी टीम, चाहे जाफना हो, मगर हम भी चाहेंगे कोलंबो यहाँ से थोड़ा फाइट बैक करे, एक मजा आए, एक लास्ट ओवर फिनिश जो है वो देखने को मिले। हम सब व्यूअर्स हैं और हम चाहते हैं ऐसे ही है कि एक लास्ट ओवर फिनिश हो यहाँ पर। चलिए अगली गेंद तीसरा परेरा के ओवर की, एक बार फिर से फुलंत की गेंद, ड्राइव लगाया है, गेंद जा रही है कवर फील्डर के पास, कोई मौका नहीं रन बनाने का। तो आठ रन आए इस ओवर से, अभी तक पांच गेंदें हो गई है। क्या एक और चौका इस ओवर में लगा सकते हैं दिनेश चंडीमल? अच्छी सोच दिनेश चंडीमल की है कि वो कदमों का इस्तेमाल ज़्यादा ज़्यादा जल्दबाजी में लग नहीं रहे हैं, वो स्टेबल हो रहे हैं, यहाँ पर देख रहे हैं जो गेंद खराब है उसी पे बाउंड्री बटोर रहे हैं। और ये एक सेंसिबल बल्लेबाजी है कि आपको देखिए रन चेस तो करना है नौ रन प्रति ओवर, मगर आप ग्राउंडेड शॉट भी लगाकर आठ रन जोड़ सकते हैं, तो फिर आपको जल्दबाजी करने की जरूरत क्या है। यहाँ पर दो दशमलव पाँच गेंदें हो चुकी है, चौदह रन दो विकेट नुकसान पर। चलिए अगली गेंद तिसारा परेरा के ओवर की, थोड़ा सा पटकी हुई गेंद, सीधे बल्ले से खेला जरूर है, मगर यहाँ पर गेंद को फील्ड कर लेंगे तिसारा परेरा, कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद पर। चौदह रन दो विकेट नुकसान पर स्कोर हो चुका है कोलंबो स्टार्स का। देखिए कोलंबो स्टार्स के फैंस को भी कहूंगा कि कोई टेंशन की बात नहीं है, अभी ड्यू फैक्टर जो है वो रहेगा यहाँ पर, थोड़ा बहुत हो सकता है अगर दिनेश चंडीमल अगले तीन चार ओवर तक खड़े रहे तो शॉट वो लगाना, शॉट लगाना जो है उनके लिए आसान हो जाएगा, क्योंकि ड्यू ड्यू पड़ने के बाद गेंद फुल टॉस ही पड़ेगी, गेंद कंट्रोल करना भी मुश्किल होगा। तो 179 का स्कोर जो है वो बड़ा ज़रूर है, मगर यहाँ पर चेज हो सकता है, चेज हो सकता है। कोलंबो फैन के लिए बोलूँगा यहाँ पर अभी भी अभी भी जो है यहाँ पर चांसेस है, क्योंकि आने वाले बल्लेबाज एंजेलो मैथ्यूज हैं, असलंका है, बेनी होल भी बल्लेबाजी करते हैं, सेगुगा प्रसन्ना है, डोमिनिक डोमिनिक ड्रेक्स है। तो यहाँ से मगर नवोद और चंडीमल को एक पार्टनरशिप बिल्ड करनी होगी। चार ओवर यहाँ पर तीन ओवर समाप्त हो चुके हैं, चौदह रन दो विकेट नुकसान पर, थोड़ा सा यहाँ पर बढ़ाना होगा। अगली गेंद इस बार यहाँ पर जो है महेश टीका की गेंद थी, लेग स्टंप पे गेंद थी, इस गेंद को स्वीप कर दिया, गेंद जाती हुई फाइन लेग बाउंड्री की तरफ चार रन के लिए। इस बार देखा कि गेंद थोड़ा सा बाहर की तरफ आ रही है, इसलिए शफल करके ऑफ स्टंप की तरफ आए, पूरा रूम बनाया और फाइन लेग की दिशा में खेल दिया इस शॉट को। चौका बटोरेंगे नवोद, यहाँ पर स्कोर पहुंचता हुआ कोलंबो स्टार्स का अठारह रन दो विकेट नुकसान पर। यहाँ पर मुकाबला काफी बढ़िया रहेगा। यहाँ पर यहाँ से देखते हैं किस तरीके से खेल चलता है। अगली गेंद इस बार महेश टीका सेना के इस ओवर के अठारह रन बन चुके हैं, दो विकेट नुकसान पर, तीन दशमलव एक गेंद हो चुकी है। यहाँ पर टारगेट ए 179 का है और उम्मीद करेंगे 179 जो है यहाँ से बनते हुए नजर आए। बनते हुए नहीं तो कम से कम एक लास्ट ओवर फिनिश देखने को मिल जाए। बाकी अब डिपेंड करता है बल्लेबाजी किस तरीके से होगी कोलंबो की। अगली गेंद महेश टीका सेना के ओवर की दूसरी गेंद, बाद रिवर्स स्वीप कर दिया इस गेंद को, गेंद जा रही है डी पॉइंट की दिशा में, एक और चौका इस ओवर में, दो चौके आते हुए और गेंद थोड़ी थोड़ी गीली होती हुई, जितनी गेंद गीली होती जाएगी उतना मुश्किल होता जाएगा बल्ले गेंदबाज के लिए गेंदबाजी करना। दो चौके पिछले ओवर में आए, दो चौके इस ओवर में आए, तो टोटल सोलह रन आ चुके हैं। तो अभी आठ गेंदों के अंदर, तो स्कोर धीरे धीरे आगे की तरफ बढ़ता हुआ बाईस रन दो विकेट नुकसान पर। अगर ऐसे चौके लगाएंगे तो थोड़ा सा मेंटेन रहेगा स्कोर और गेम जो है वो आगे की तरफ बढ़ता नजर आएगा कोलंबो स्टार्स के लिए। दो चौके इस ओवर में आ चुके हैं, अब शायद सिंगल रोटेट करने की कोशिश भी करनी चाहिए नवोद को, क्योंकि ये महेश टीका सेना बड़े खतरनाक गेंदबाज हैं। चलिए अगली गेंद महेश टीका सेना के इस ओवर की, आ, सामने मौजूद है नवोद। नवोद पर्वताना जो है वो स्ट्राइक पे हैं, दो चौके लगा चुके हैं इस ओवर में। अगली गेंद पटकी हुई गेंद थी ऑस्टन के बाहर, कट करने गए, थोड़ी सी गेंद नीची रही और कोई मौका नहीं रन बनाने का यहाँ पर नवोद के सामने। अभी भी स्कोर बाईस रन दो विकेट नुकसान पर, तीन दशमलव तीन गेंदें हो चुकी हैं। धीरे धीरे आपको कैलकुलेटिव रिस्क लेना पड़ेगा और कैलकुलेटिव रिस्क लेंगे तो शायद गेम को शिफ्ट कर सकते हैं। कल भी हमने देखा था इंडिया वुमेन्स के मैच में कैलकुलेटिव रिस्क ले गए, जहां जहां जरूरत थी वहां वहां शॉट्स खेले गए, तो उस तरीके का गेम अगर खेला जाए तो शायद ये रन बन सकते हैं यहाँ पर। चलिए अगली गेंद पर फिर से पटकी हुई गेंद अंदर की तरफ आई थी, थोड़ा सा आउट साइड लगा और गेंद जो है स्लिप की दिशा में गई, विकेट कीपर दौड़ के गेंद को फील्ड कर लेंगे, कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद पर। तो लगातार दो चौकों के बाद अच्छी गेंदबाजी महेश टीका सेना की, दो लगातार डॉट गेंदें यहाँ पर, चार गेंदें हो गई हैं इस ओवर की, आठ रन बने हुए हैं अभी तक इस ओवर में और बाईस रन का स्कोर हो चुका है कोलंबो स्टार का, दो विकेट नुकसान पर। अगली गेंद पांचवी गेंद महेश टीका सेना के इस ओवर की, सामने मौजूद सामने मौजूद है बल्लेबाज यहाँ पर जो है यहाँ पर जो है नवोद। नवोद को ये पांचवी गेंद इस ओवर की ओवर द स्टंप आए हैं, इस बार स्वीप करने का अपील हुई है, जोरदार अपील, पैर से टकराने के बाद दौड़ के निकल गए जी, रन पूरा कर लिया नवोद ने, क्योंकि बिल्कुल जान हथेली पे लेके दौड़े थे, क्योंकि गेंद पैर से टकराने के बाद चंडीमल ने कॉल किया और नवोद जो है वो काफ़ी डिसबैलेंस हुए ज़रूर थे, मगर दौड़ कर गेंद को यहाँ पर रन जो है वो पूरा कर लिया। आ, शायद बल्ला लगा था इसलिए अंपायर ने यहाँ पर आउट भी नहीं दिया है। क्या बल्ला लगा था कि नहीं वो देखना हुआ, अंपायर ने फैसला क्या दिया है, लेग बाय का दिया है कि सिंगल का दिया है, मगर एक रन तो मिल गया है यहाँ पर और काफ़ी दूर थे, अगर डायरेक्ट हिट होता तो यहाँ से आउट हो जाते, काफ़ी दूर थे यहाँ पर नवोद। ऐसी रनिंग से बचना होगा क्योंकि आपने दो विकेट खो दिए हैं। लेग बाय का वो सिंगल था, एक अतिरिक्त रन जुड़ता हुआ खाते में यहाँ पर कोलंबो स्टार के तेईस रन दो विकेट नुकसान पर। चंडीमल को अगली गेंद एक बार फिर से थोड़ा सा पटकी हुई गेंद थी, उछाल लिया था इस गेंद ने, कलायु के सारे खेल दिया स्क्वायर लेग की दिशा में, एक रन और मिलता हुआ यहाँ पर इस ओवर की आखिरी गेंद पर तो दस रन आए, इस ओवर से अच्छा ओवर गया है। चार ओवर की समाप्ति के बाद चौबीस रन यहाँ पर दो विकेट नुकसान पर स्कोर हो चुका है कोलंबो को। वहाँ अभी भी छियानवे गेंदों में एक सौ पचपन रन चाहिए जीतने के लिए, नौ दशमलव छः नौ का रन रेट है यहाँ पर। देखिए रिक्वायर रन रेट जो नौ दशमलव छः नौ का है, ये प्रति ओवर आपको दो बड़े शॉट खेलने होंगे, थोड़ा सा कैलकुलेटिव रिस्क लेना पड़ेगा क्योंकि यार आपको रन भी बनाने हैं और प्लस विकेट भी विकेट बचाना है। कल के मुकाबले में भी देखा था India women's versus Australia women's में कि ड्यू फैक्टर जो है वो क्या कर सकता है यहाँ पर। ड्यू फैक्टर कितना परेशान करता है गेंदबाजों को, गेंद पकड़ना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, रन बनाना आसान हो जाता है। तो यहाँ के इस ग्राउंड के अंदर भी बल्लेबाजी ऐसा नहीं कि बल्लेबाज कोलंबो स्टार्स के पास नहीं है, है बल्लेबाज, मगर उनको संभल के, एक छोर संभल के बल्लेबाजी करनी होगी, एक पार्टनरशिप बिल्ड करनी होगी यहाँ पर। और पार्टनरशिप अगर बिल्ड, बिल्ड हुई तो कोलंबो गेम में वापसी भी कर सकती है, यहाँ पर कोई बड़ी बात नहीं है। यहाँ से थोड़ा सा कैलकुलेटिव रिस्क यहाँ से दिनेश चंडीमल को एक बड़ा खेलना होगा, क्योंकि दिनेश चंडीमल जितना बड़ा खेलेंगे उतना ही फायदा पहुंचाएंगे कोलंबो स्टार्स की टीम को। चलिए यहाँ पर अब जेम्स फुलर को बुलाया गया है गेंदबाजी करने के लिए। स्ट्राइक पे होंगे दिनेश चंडीमल। पावर प्ले के बची हैं बारह गेंदें, इन बारह गेंदों में क्या बीस रन और जोड़ सकते हैं क्या? चलिए अगली गेंद इस बार जेम्स फुलर के ओवर की दिनेश सामने है दिनेश चंडीमल। पहली गेंद फुलर की पटकी भी गेंद, इस बार ड्राइव लगा है, गेंद निकल गई कवर की दिशा में चार रन के लिए। लीजिए चंडीमल के बल्ले से आता हुआ एक और चौका, यहां पर स्कोर पहुंचता हुआ कोलंबो का अट्ठाईस रन दो विकेट नुकसान पर। धीरे धीरे इस गेम को आगे ले जाना है तो ऐसी बाउंड्रीज जो है वो बटोरनी पड़ेगी। आ, स्कोर जो है वो बड़ा है, मगर ऐसा नहीं कि इस ग्राउंड पर चेज नहीं हो सकता, क्योंकि देख सकते हैं अभी भी ग्राउंड पे जो है जब रोशनी पड़ रही है, लाइट्स पड़ रही है, तो थोड़ा ग्राउंड चमक सा रहा है, क्योंकि ड्यू फैक्टर जो है वो रहेगा। क्योंकि आपने देखा होगा यहाँ पर गेंदबाजी करते हुए भी कोलंबो स्टार को ड्यू ने बहुत परेशान किया था, उसी से रन जो है बने थे। तो इसका फायदा अगर कोलंबो स्टार्स को उठाना है तो वेट करना होगा, रन्स बनाने होंगे और खराब गेंद पर बाउंड्री से बाहर पहुंचाना होगा। चलिए अगली गेंद इस बार सामने मौजूद है यहाँ पर दिनेश चंडीमल एक बार फिर से पटकी हुई गेंद, सीधे बल्ले से डिफेंस कर लिया इस गेंद को दिनेश चंडीमल ने। इस ओवर में एक चौका आ चुका है, स्कोर पहुंच चुका है अट्ठाईस रन दो विकेट नुकसान पर। धीरे धीरे अगर चौके ऐसे बटोरते रहेंगे, एक पार्टनरशिप बिल्ड करते रहेंगे, तो आखिरी समय में आप अगर रिक्वायर रन रेट बारह का भी हुआ तो आखिरी के पांच ओवर में आप बारह रन प्रति ओवर बना सकते हैं, अगर आपका, आपके पास विकेट आपके हाथ में हुआ तो। यहाँ पर देखते हैं क्या होता है इस मुकाबले में। जुड़ रही है हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live हिंदी के साथ। मुकाबला चल रहा है Colombo Stars versus Jaffna Kings, जहां पर टारगेट जो है 179 का है। अगली गेंद एक बार फिर से जेम्स फुलर की अंदर आती हुई गेंद थी, इस गेंद को खेल दिया मिड विकेट दिशा में। महेश टिकसेना है फील्डर, गेंद को फील्ड कर लेंगे, कोई रन नहीं मिलेगा। तीन गेंदें हो गई हैं इस ओवर की, चार रन बिना, चार रन आए हैं इस ओवर के अंदर। बात करें यहाँ पर स्कोर की तो अट्ठाईस रन दो विकेट नुकसान पर। धीरे धीरे गेम को आगे ले जाना होगा, तभी इस गेम को अब आगे तक ले पाएंगे। देखिए पावर प्ले आपका चाहे बेशक से खराब रहे, मगर सात से लेकर पंद्रह ओवर के बीच में आपको टारगेट करना होगा गेंदबाजों को। <coughs> और टी ट्वेंटी में टी ट्वेंटी में हमने देखा है एक बड़ा ओवर गेम को शिफ्ट कर देता है, मोमेंटम शिफ्ट कर देता है, गेम को चेंज कर देता है। तो क्या यहाँ पर गेम को चेंज करेंगे? चंडीमल को अगली गेंद एक बार फिर से ड्राइव लगा है, गैप में थी ये गेंद, फील्डर ने गेंद को फील्ड कर लिया, मगर एक रन मिलेगा। अच्छी फील्डिंग वहां पर जाफना किंग्स की तरफ से, क्योंकि तैयार थे फील्डर, तेज काफी शॉट था मगर सीधा फील्डर की बाईं तरफ ये गेंद थी और गेंद को फील्ड किया और तुरंत थ्रो किया, वहां पर एक ही रन ले पाए दिनेश चंडीमल। तो पांच रन आ चुके हैं इस ओवर में, चार गेंदें हो चुकी हैं, स्कोर हो चुका है कोलंबो स्टार्स का उनतीस रन दो विकेट नुकसान पर। थोड़ा सा यहां पर नवोद को भी अच्छी बल्लेबाजी करनी होगी यहां पर। चलते हैं जरा मुकाबले की तरफ, देखते हैं क्या होता है इस मुकाबले में। अभी तक तो धीमी गति से बल्लेबाजी हो रही है, मगर क्योंकि दो विकेट खो दिए हैं इसीलिए आप रिस्क नहीं ले रहे हैं, कैलकुलेटिव रिस्क ले रहे हैं। जहां गेंद मिल रही है वहीं चौका लगा रहे हैं, बाकी गेंदों को सम्मिलित तरीके से खेल रहे हैं। नवोद को अगली गेंद जेम्स फुलर की एक बार लेग स्टंप पे गेंद थी, पड़ने के बाद गेंद अंदर, गेंद बाहर की तरफ निकली और बोल्ड कर दिया। यहां पर क्लीन बोल्ड कर दिया नवोद को जेम्स फुलर ने। एक और विकेट गिरता हुआ यहां पर कोलंबो स्टार्स का। तो कोलंबो स्टार को लग गया एक और झटका, उनतीस रन तीन विकेट नुकसान पर। चार दशमलव पांच गेंदें हो चुकी हैं यहाँ पर। नवोद प्रणविथाना जो है वो आउट हो चुके हैं। नौ गेंदों बनाए थे सिर्फ आठ रन। जेम्स फुलर को मिल गई है पहली सफलता, उनकी पहली सफलता मिली है इस ओवर में आए पांच रन पांच गेंदों के अंदर और एक विकेट। नवोद प्रवथाना जो है वो आउट हो गए हैं। एक बार देखना होगा, एक बार देखना होगा क्योंकि पिछला पांव जो है वो पिछली क्रीज से टच हुआ है कि नहीं वो चेक किया जा रहा है। यहाँ पर, यहाँ पर देखा जा रहा है कि पिछला जो पांव है वो पिछली क्रीज पे टच हुआ है कि नहीं, एक बार चेक जरूर कर रहे हैं मगर लगता तो नहीं है। गेंद थी लेग स्टंप पे, पैर से टकराई और सीधा जाके स्टंप पे लगी है। बोल्ड हो गए हैं नवोद पर्वथाना। आठ नौ गेंदों में बनाए हैं सिर्फ आठ रन और पवेलियन जाना पड़ रहा है यहाँ पर। चलिए अब नए बल्लेबाज कौन होंगे? क्या एंजेलो मैथ्यूज खुद बल्लेबाजी करने आएंगे या फिर यहाँ पर असलंका को भेजेंगे? यहाँ से मेरे हिसाब से मैथ्यूज को अगर, अगर वो नीचे रहें बल्लेबाजी करने के लिए तो शायद बेटर रहेगा, क्योंकि आखिरी के ओवर में आप रन बना सकते हैं यहाँ पर। चलिए यहाँ पर बल्लेबाजी करने के लिए नए बल्लेबाज आते हुए ग्राउंड के अंदर एंजेलो मैथ्यूज तो नहीं लग रहे हैं शायद। यहाँ पर देखते हैं इनका नाम क्या होगा। लाइक कर दीजिएगा आप सब लोग, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को और Deltin 7 ऐप के साथ जुड़ जाइएगा। लिंक है डिस्क्रिप्शन में, लाइक में पिन कर दिया, उस लिंक को क्लिक करके आईडी क्रिएट करिए, खेलिए और जीतिए Deltin 7 ऐप पे। लिंक है डिस्क्रिप्शन में, लाइक में मैंने पिन कर दिया है। यहाँ पर जुड़ रही है, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, एंजॉय करिए इस मुकाबले को। पावर प्ले में ही तीन विकेट खो दिए हैं। अब नए बल्लेबाज आ, आ चुके हैं चरिता असलंका। चरिता असलंका को हम जानते हैं अच्छी बल्लेबाजी करते हैं, श्रीलंकन टीम के यहाँ पर जो है टॉप ऑर्डर बल्लेबाज हैं, मगर यहाँ पर थोड़ा सा बल्लेबाजी करने के लिए नंबर पाँच भेजा गया है चरिता असलंका को। सत्रह मुकाबले खेले हैं, दो सौ छियालीस रन बनाए, एक स्ट्राइक रेट जो है एक सौ इकतीस का रहता है, चवालीस रन इनका बेस्ट है। बाकी अगर बेस्ट जितना ही रन बना दे तो आज शायद बेटर रहेगा अपनी टीम के लिए। बाएं हाथ के बल्लेबाज है, दाएं हाथ और बाएं हाथ का कॉम्बिनेशन जो है वो मेंटेन रखा है यहाँ पर कोलंबो स्टार ने। चलिए चलते हैं जरा मुकाबले की तरफ। सामने मौजूद है अब चरिता असलंका, जेम्स फुलर के ओवर की आखिरी गेंद सामने है चरिता असलंका। एक बार फिर से फुलर की गेंद कलाइयों के सहारे खेल दिया मिड विकेट दिशा में, एक रन और जुड़ता हुआ यहाँ पर जो है कोलंबो स्टार्स के खाते में। तो तीस रन का स्कोर हो चुका है, तीन विकेट नुकसान पर, पांच ओवर समाप्त हो चुके हैं। स्ट्राइक पे होंगे चरिता असलंका, दिनेश चंडीमल। देखिए अगर आप मुझसे पूछेंगे, यहाँ मुझसे पूछेंगे अगर यहाँ पर कोलंबो स्टार क्या कर सकते हो, देखिए कोलंबो स्टार के लिए बहुत मुश्किल हो गया है यहाँ से। अब जो आ, कहते हैं ना कि बड़े बल्लेबाज, तो चरिता असलंका और दिनेश चंडीमल दोनों जो है बहुत बड़े बल्लेबाज हैं। और मेरे हिसाब से अगर इस इस मुकाबले में अगले दस ओवर जो है वो बहुत अहम रहेंगे, क्योंकि इस इस दस ओवर में अगर चरिता असलंका और दिनेश चंडीमल अगर खेल जाएं तो शायद अपनी टीम के लिए यहाँ पर जो है नब्बे या पचानवे रन जो है वो जोड़ सकते हैं। तो थोड़ा सा दोनों जो है बड़े कैलिबर के प्लेयर हैं, बड़े बड़े शॉट लगाना पसंद करते हैं। बाकी अब कोलंबो स्टार पर डिपेंड करता है चरिता असलंका और दिनेश चंडीमल किस तरह से खेलते हैं, क्योंकि जो लोअर ऑर्डर के बल्लेबाज है खासकर मैथ्यूज और बेनी होवल, वो आखिरी के पांच ओवर में जो है यूज कर सकते हैं टीम कोलंबो की। मगर यहाँ से पार्टनरशिप चाहिए गेम को शिफ्ट करने के लिए, मोमेंटम को शिफ्ट करने के लिए। चरिता असलंका और दिनेश कार्तिक एक कहते हैं ना कि इस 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 कंडीशन जो सिचुएशन है इसके लिए बिल्कुल सटीक बल्लेबाज है। मेरे हिसाब से शायद थोड़ा बहुत रन जो है अगर आ जाएं इनके बल्ले से तो गेम थोड़ा सा कोलंबो जो है गेम में थोड़ी सी वापसी कर सकता है। बाकी अभी थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है, बाकी अब डिपेंड करता है छठा ओवर कैसे मिलता है। यहाँ पर, अ, जेम्स मिलर ने अच्छी गेंदबाजी की। यहाँ पर अशिता, अशिता फर्नांडो के हाथ में गेंद है। अश-, अशिता फर्नांडो जो है वो गेंदबाजी करते नजर आ सकते हैं। यहाँ पर गेंदबाजी कर रहे हैं अशिता फर्नांडो और सामने होंगे चरिता असलंका। चरिता असलंका को आप सब जो जानते हैं, श्रीलंकन टीम में खेलते भी हैं, ज़बरदस्त बल्लेबाजी करते हैं। अब देखना होगा चरिता असलंका किस तरीके से खेलते हुए नजर आएंगे। चैनल को करिए सब्सक्राइब, स्ट्रीम को कर दीजिए लाइक। जुड़ रही है हमारे साथ अशिता फर्नांडो। फर्नांडो करेंगे गेंदबाजी। यहाँ से पावर प्ले का ये आखिरी ओवर है कि चरिता यहाँ से सिंगल रोटेट करेंगे। जी हाँ, मेरे हिसाब से गेम को जितना क्लोज लेके जाएं, अ, कोलंबो टीम की, कोलंबो टीम शायद उतना ही, अ, रहेगा यहाँ पर। और बाकी अब डिपेंड करता है, जाफना किंग्स एक स्ट्रॉन्ग टीम है, काफ़ी लोग कोलंबो को सपोर्ट कर रहे थे, आज मैं देख रहा था। अ, उनके लिए ये कहूँगा कि भाई प्रे करिए कि चंडीमल और, अ, चरिता असलंका जो है वो एंड तक बल्लेबाजी करें, आखिर तक बल्लेबाजी करें, सत्रह ओवर अठारह ओवर तक बल्लेबाजी करें। अगर ये बल्लेबाज, दोनों बल्लेबाज बल्लेबाजी कर जाए तो इन पर कै-, कैलिबर है कि ग्यारह बारह रन प्रति ओवर के हिसाब से अगर रन रेट चाहिए तो ये बना सकते हैं। बाकी अब डिपेंड करता है किस तरीके से आगे खेलते हैं। अ, छठा ओवर है, पावर प्ले का आखिरी ओवर है, देखते हैं किस तरीके से गेम आगे घूमता है। दोनों हाई कैलिबर के बल्लेबाज हैं, दोनों एक्सपीरियंस बल्लेबाज हैं, अ, श्रीलंकन टीम को रिप्रेजेंट कर चुके हैं, एक तो कर भी रहे हैं, एक कर चुके हैं यहाँ पर दिनेश चंडीमल, और टी ट्वेंटी का एक्सपीरियंस भी है चंडीमल के पास। चलिए चलते हैं ज़रा, देखते हैं एक्सपीरियंस और एक्सपीरियंस और युवा दोनों खिलाड़ी हैं। अब यहाँ से श्रीलंका प्रीमियर, lanka premier league में एक बहुत मुश्किल सिचुएशन में है कोलंबो। कोलंबो की मैं कह रहा हूँ, कोलंबो तीन मुकाबले खेले, दो बार चेस करने गए, दोनों बार हारे हैं ये। चलिए अगली गेंद इस बार अशिता फर्नांडो की पहली गेंद सामने चरिता, चरिता असलंका पड़ने के बाद गेंद बाहर की तरफ निकली है और यहाँ पर कोई रन नहीं मिलेगा चरिता असलंका को। तीस रन बने हुए हैं, तीस रन बने हुए हैं यहाँ पर, तीन विकेट नुकसान पर। पहली गेंद काफ़ी तेज़ गति से गेंदबाजी करी यहाँ पर अशिता फर्नांडो ने, तेज़ गति की गेंद थी, इसको पड़ने के बाद गेंद बाहर की तरफ निकली, थोड़ा फुल की गेंद भी थी, जाने दिया इस गेंद को। और देखते हैं, देखते हैं किस तरीके से गेम जो है वो आगे चलता हुआ नजर आता है। लाइक करते रहिए आप सब लोग, सब्सक्राइब करते रहिए चैनल को, जुड़ रहिए हमारे साथ इस मुकाबले में। सामने मौजूद हैं चरिता असलंका, गेंदबाजी कर रहे हैं यहाँ पर जो है आशिता फर्नांडो। पावर प्ले का ये आखिरी ओवर है, करंट रन रेट छः के आसपास ही चल रही है, रिक्वायर रन रेट बढ़ रही है, उसको अगर कंट्रोल रखेंगे, हर ओवर में एक दो बाउंड्री लगाते चले जाएंगे तो शायद प्रेशर जो है वो शायद गेंदबाजी टीम के ऊपर आ सकता है, क्योंकि देखिए आपको काउंटर अटैक करना होगा। ड्यू फैक्टर तो बहुत है ग्राउंड के अंदर, जी हाँ, ग्राउंड थोड़ा सा चमक भी रहा है, आप देखेंगे तो पानी, पानी की बूंदों से गेंद चमक भी रहा है। चलिए अगली गेंद एक बार फिर से ऑस्टन के बाहर ये गेंद थी, इनसाइड एज लगा है, गेंद जाएगी विकेट कीपर के पास, कोई रन नहीं मिलेगा। दूसरी गेंद भी डॉट गेंद है, दो लगातार डॉट गेंद यहाँ पर करवा दी है आशिता फर्नांडो ने। पावर प्ले का यह आखिरी ओवर है लंका प्रीमियर लीग का दसवां मुकाबला, Jaffna Kings versus Colombo Stars का। कोलंबो स्टार की सिचुएशन थोड़ी सी यहाँ पर मुश्किल में मुश्किल में जान है। कोलंबो स्टार के तीन विकेट खो चुके हैं। चरिता असलंका, दिनेश चंडीमल दोनों जो है वो क्रीज पे मौजूद है। चरिता असलंका अभी भी बल्लेबाजी करने आए हैं। तीन गेंदें खेली है, मात्र एक रन बनाया है। ताबड़तोड़ बल्लेबाज है चरिता असलंका, बड़े बड़े शॉट लगाना पसंद करते हैं। आप देखते हैं यहाँ से किस तरीके से खेलेंगे। अगली गेंद, तीसरी गेंद, पटकी हुई गेंद थी, इस बार थोड़ा ड्राइव लगाया है, गेंद गैप गैप में थी ये गेंद, मगर वहाँ पर फील्डर ने ड्राइव लगाकर गेंद को फील्ड कर लिया, कोई रन नहीं मिलेगा। तीन लगातार, तीन लगातार यहाँ पर डॉट गेंदे, तीन लगातार यहाँ पर डॉट गेंदे आ चुकी हैं। थोड़ा सा यहाँ पर चरिता असलंका जो है वो समय ले रहे हैं। देखिए समय तो उनको पूरा मिलेगा क्योंकि उनके बाद बल्लेबाजी में उतनी डेप्थ तो है, मगर वो बल्लेबाज नहीं लंबी पारी खेल सके। आप चाहेंगे नहीं कि एक और विकेट यहाँ पर खोएं, आप चाहेंगे कि ये दोनों बल्लेबाज जो हैं वो इस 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 गेम को आगे लेके जाए, पार्टनरशिप बिल्ड करें, इसलिए समय ले रहे हैं चरिता असलंका। चार गेंदें खेली, मात्र एक रन बनाया है, तीस रन तीन विकेट नुकसान पर। यहाँ पर पाँच दशमलव तीन ओवर की समाप्ति हो चुकी है। पावर प्ले का आखिरी ओवर है, तीन गेंदें बची हैं पावर प्ले की यहाँ पर। तो चलते हैं जरा अगले गेंद की तरफ। स्ट्राइक पे मौजूद यहाँ पर बल्लेबाज चरिता असलंका। क्या लंका लगा पाएंगे चरिता असलंका, देखना होगा लंका प्रीमियर लीग में। चलिए अगली गेंद, इस बार चौथी गेंद फर्नांडो की लेग स्टंप की तरफ गेंद थी, कलाई के सारे खेल दिया इसको स्क्वायर लेग की दिशा में, एक रन मिलता हुआ यहाँ पर असलंका को। स्ट्राइक पे आ गए दिनेश चंडीमल। स्कोर पहुंचता हुआ इकतीस रन तीन विकेट नुकसान पर, पांच दशमलव चार गेंदवा खेल हो चुका है समाप्त। यहाँ से मुश्किलें बढ़ती हुई कोलंबो स्टार के लिए, जाफना के लिए खेल जो है वो आसान बना हुआ है, मगर यहाँ पर जाफना के लिए भी कहूँगा कि यहाँ पर हल्के मत लीजिएगा क्योंकि आपको विकेट छटकाने और विकेट छटकाते रहिए। अगर हल्के मिलेंगे और यहाँ पर थोड़ा सा भी रास्ता देंगे कोलंबो स्टार को तो कोलंबो जो है वो फाइट बैक कर सकती है इस मुकाबले में। चलते हैं ज़रा आप क्या करते हैं, देखते हैं खेलते हैं किस तरीके से। दिनेश चंडीमल यहाँ पर पांचवी गेंद है इस ओवर की, यहाँ पर सामने मौजूद हैं बल्लेबाज दिनेश चंडीमल। बारह गेंदें खेली, सिर्फ पंद्रह रन बनाए अभी तक। यहाँ पर वो भी प्रेशर महसूस कर रहे हैं। एक बार फिर से ऑफ स्टंप के बाहर ये गेंद थी, इस बार ड्राइव लगाने गए, बल्ले और गेंद का संपर्क हुआ नहीं और गेंद गई विकेट कीपर के पास, वहां पर कोई रन नहीं मिलेगा। चार नहीं पांच गेंदें हो गई हैं इस ओवर की, मात्र एक रन आया है। पावर प्ले का ये आखिरी ओवर है, इकतीस रन तीन विकेट नुकसान पर कोलंबो स्टार का स्कोर है। पाँच दशमलव पाँच गेंद, पाँच दशमलव पाँच ओवर का खेल हो चुका है समाप्त। आखिरी गेंद बढ़ी हुई है और एंजेलो मैथ्यूज थोड़ा सा टेंस नजर आ रहे हैं क्योंकि ड्रेसिंग रूम के अंदर है, आज ओपनिंग करने नहीं आए हैं। आज वो सोच रहे हैं कि ओपनिंग करने आज क्यों नहीं आए, क्योंकि अगर वो होते तो शायद एक छोर से विकेट को संभाल के चलते हैं। यहाँ पर देखना होगा अब आखिरी गेंद किस तरीके से खेलते हैं दिनेश चंडीमल इस ओवर की। पावर प्ले की आखिरी ओवर है यहाँ पर, पावर प्ले की ये आखिरी आखिरी गेंद है ये। चलिए अगली गेंद पर शॉर्ट पिच गेंद कलाई के सारे खेल दिया इसको स्क्वायर लेग की दिशा में, एक रन मिल जाएगा इस गेंद पर और एक नहीं दो मिल जाएगा। जी हाँ, दो रन दौड़ लिए, अच्छी रनिंग बिटवीन दोनों बल्लेबाजों के बीच। इस दो रन के साथ स्कोर पहुंचता हुआ कोलंबो स्टार का तैंतीस रन तीन विकेट नुकसान पर छह ओवर की समाप्ति के बाद। आप सब लोग जो है Deltin 7 आपके साथ जुड़ जाइएगा, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, लाइव में पिन कर दिया है, उस लिंक को क्लिक करिए, आईडी क्रिएट करिए। मिनिमम बेट से दस रुपये है, मिनिमम डिपॉजिट जो है सिर्फ सौ रुपये का है। टोटली जो है यहाँ पर फास्ट विड्रॉल है, पंद्रह मिनट के अंदर विड्रॉल जो है बैंक अकाउंट के अंदर मिल जाता है। डिपॉजिट करना बहुत आसान है, गूगल पे, फोन पे, पेटीएम से आप डिपॉजिट कर सकते हैं। तो लिंक है डिस्क्रिप्शन में, लाइव में पिन कर दिया है, उस लिंक को क्लिक करके आईडी क्रिएट करिए, खेलिए और जीतिए Deltin 7 ऐप पे। आईडी क्रिएट करना बहुत ही आसान है, लिंक को क्लिक करिए, रेफरल कोड डालने की जरूरत नहीं है, यूजर नेम बनाइए, अपना पासवर्ड बनाइए, मोबाइल नंबर डालिए, आपकी आईडी क्रिएट हो जाएगी। उसके बाद जाइएगा AE CRICKET पे, डिपॉजिट करिएगा, उसके बाद AE CRICKET पे जाइएगा, वहाँ पर सारे मुकाबले आप live भी देख सकते हैं, प्लस खेल सकते हैं, जीत सकते हैं। तो खेलिए और जीतिए Deltin 7 ऐप पे, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, लाइव में पिन कर दिया है, तो जाइए और खेलिए Deltin 7 ऐप के साथ। चलिए यहाँ से अगर बात की जाए तो अभी पावर प्ले समाप्त हो चुका है। पावर प्ले तो देखिए सही गया नहीं है, मगर cricket में एक, एक कहावत है ना कि अंत भला तो सब भला। अब अंत में किस तरीके से बल्लेबाजी होती है कोलंबो स्टार्स की, वो देखना होगा। यहाँ पर विजयकांत व्यासकांत जो है वो बल्ले गेंदबाजी करना है। विजयकांत जो है वो अच्छे गेंदबाज है, 9 मुकाबले खेले हैं, 12 विकेट चटकाए हैं, छः दशमलव दो दो का इकोनॉमी रहता है। यहाँ पर विजयकांत के ओवर की पहली गेंद, इस बार यहाँ पर स्ट्राइक पे मौजूद असलंका स्वीप कर दिया और फिसल गए, वहाँ पर गिर गए थोड़ा सा वहाँ पर असलंका। शायद ड्यू जो है वो पिच पे भी कर रही है भाई, पिच पे भी ड्यू पड़ रही है। जी हाँ, वो स्माइल भी करते हुए एक रन मिल जाएगा इस गेंद पर। चरिता असलंका को फ्रंट फुट निकाल के जो है वो स्वीप करने गए थे और पैर जो है वो फ्रंट फुट का पैर जो है वो बिल्कुल रिगड़ता हुआ आगे की तरफ चला गया। थोड़ा सा ये मुश्किल है सिचुएशन बल्लेबाजी यहाँ पर बल्लेबाजी करना, क्योंकि पैर फिसलेंगे, ड्यू गिरेगी पैर तो फिसलेंगे यहाँ पर प्लेयर प्लेयर्स के। थोड़ा सा अपने आप को कंट्रोल्ड बैलेंस रखना पड़ेगा यहाँ पर बल्लेबाजों को। तो पहली गेंद पर आया सिंगल विजयकांत की, स्कोर हो चुका है 34 रन 3 विकेट नुकसान पर। 6.1 गेंद का खेल हो चुका है समाप्त। अगली गेंद, अगली गेंद इस बार दूसरी गेंद सामने मौजूद है बल्लेबाज यहाँ पर चंडीमल, इस गेंद को सीधे बल्ले से खेला है, गेंद जाती हुई सीधा लॉन्ग ऑफ की दिशा में एक रन मिल जाएगा इस गेंद पर। और यहाँ पर और यहाँ पर जो है स्कोर धीरे धीरे आगे बढ़ रहा है जी, धीरे धीरे आगे बढ़ रहा है, गाड़ी जो है वो धीरे धीरे चल रही है। यहाँ से मुश्किलें बढ़ चुकी है, यहाँ से मुश्किलें थोड़ी सी बढ़ रही हैं कोलंबो स्टार के लिए। एक बल्लेबाज को यहाँ से यहाँ पर यहाँ पर जो है अगर देखा जाए तो थोड़ा सा थोड़ा सा यहाँ से गेम को घुमाना पड़ेगा चरिता असलंका को। अगली गेंद यहाँ पर विजयकांत की और इस गेंद को डिफेंस कर लिया है। इस ओवर की अगर बात की जाए तो 3 गेंदें हो गई हैं, 2 रन आए हैं इस गेंद पर। मुकाबला मुकाबला काफ़ी बढ़िया चल रहा है। अब देखना होगा किस तरीके से गेम जो है वो आगे की तरफ बढ़ता है यहाँ से। और चलिए यहाँ पर एक और विकेट गिरता हुआ, लीजिए चरिता असलंका जो है वो आउट हो गए हैं। तो लंका लग गई है अब कोलंबो स्टार की। 35 रन 4 विकेट नुकसान पर, 6.4 गेंदें हो चुकी हैं। 80 गेंदों में 144 रन चाहिए जीतने के लिए। और चरिता असलंका 8 गेंदों में 3 रन बनाकर पवेलियन जाते हुए एलबीडब्ल्यू आउट किया यहाँ पर और विजयकांत व्यासकांत ने। तो भैया कोलंबो स्टार की रही चाहिए आशाएं भी जो है वो धीरे धीरे खत्म हो रही है। और फुल की गेंद थी, उस गेंद को स्वीप करने जा रहे थे, गेंद जाके सीधा पैड से टकराई और बिल्कुल लेग बिफोर विकेट यहाँ पर होते हुए चरिता असलंका 8 गेंदों बनाए सिर्फ 3 रन, 80 गेंदों में 144 रन चाहिए जीतने के लिए। यहाँ पर रिक्वायर रन रेट 10.80 का है। जब टॉस जीता था यहाँ पर कोलंबो ने तो मैंने सोचा था शायद बल्लेबाजी करेंगे, मगर कोलंबो ने कहा नहीं हम गेंदबाजी करेंगे। देखिए कोलंबो को यहाँ पर दो बार दो बार चेज करने आए और दोनों बार हारी है ये टीम। आ, तीसरी बार भी चेज करने आए हैं, मेरे को समझ में नहीं आया कि ये शायद एंजेलो मैथ्यूज सोच क्या रहे थे, ड्यू फैक्टर सोच रहे थे। अगर आप यहाँ पर 200 रन प्लस बना दें तो ड्यू फैक्टर चाहे कितना भी आए मैच को जीत नहीं सकते, 200 रन 200 रन होते हैं यहाँ पर। मगर देखिए बल्लेबाजी आज ताश के पत्तों तक ढह रही है। कप्तान खुद बल्लेबाजी करने आए हैं एंजेलो मैथ्यूज। अब देखते हैं एंजेलो मैथ्यूज और दिनेश चंडीमल क्या पुरानी यादें ताज़ा कर पाएंगे अपनी बल्लेबाजी की, जिस तरीके से ये बल्लेबाजी करते थे श्रीलंकन टीम में, क्या अपनी टीम को यहाँ से वापसी करवा पाएंगे। 80 गेंदों में चाहिए 144 रन जीतने के लिए। रिक्वायर रन रेट दस दशमलव आठ शून्य का हो चुका है। ऐसा लग रहा है कि सिर्फ महज एक औपचारिकता बची है इस मुकाबले में। चार विकेट तो खो दिए हैं, मगर देखिए cricket एक अनिश्चितताओं खेल है। एंजेलो मैथ्यूज 18 मुकाबले खेले हैं, दो सौ निन्यानवे रन बनाए हैं, दो बार अर्धशतक बना चुके हैं। स्ट्राइक रेट एक सौ तेरह का रहता है, तिहत्तर इनका बेस्ट है। तो क्या एंजेलो मैथ्यूज यहाँ पे सिंगल डबल रोटेट करेंगे या फिर बड़े शॉट लगाएंगे, वो तो समय बताएगा अब। मगर कोलंबो स्टार की हालत जो है वो पतली है। यहाँ पर चरिता असलंका आउट हो गए हैं और कोलंबो स्टार जो है ज़मीन पे पड़ी हुई है। यहाँ पर उस ज़मीन से अगर उठना है तो दोनों बल्लेबाजों को संभल के और प्लस रन बटोरने पड़ेंगे, बिना रन बनाए ये काम चलेगा नहीं। चलिए विजयकांत के ओवर की अगली गेंद इस बार यहाँ पर पहली गेंद कोई अगली गेंद खेल रहे थे, सीधे बल्ले से खेला गेंद लॉन्ग ऑन की दिशा में, एक रन मिल जाएगा यहाँ पर। इस एक सिंगल के साथ स्ट्राइक पे आ जाएंगे दिनेश चंडीमल। स्कोर हो चुका है छत्तीस रन चार विकेट नुकसान पर, छः दशमलव पाँच गेंदें हो गई हैं। यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि कोलंबो स्टार का दिन जो है वो चेस करने में बन ही नहीं रहे। तीन बार मतलब हद होती है, दो बार आप समझ गए कि दो बार चेस करने गए, दोनों बार आपसे हुआ नहीं। एक बार आपने डिफेंड किया, वो टोटल को डिफेंड कर पाए आप, तो कहीं ना कहीं डिफेंड करने जाना चाहिए था। अगली गेंद एक बार फिर से फुल की गेंद थी, इस बार कलाई के सारे खेल दिया इसको स्क्वायर लेग की दिशा में, एक रन तो मिल जाएगा। दूसरा रन लेने की कोशिश थी दिनेश चंडीमल की, मना किया एंजेलो मैथ्यूज ने। वहां पर सात ओवर समाप्त हो चुके हैं, सैंतीस रन चार विकेट नुकसान पर कोलंबो स्टार्स का स्कोर है। मुकाबला धीरे धीरे जो है वो हाथ से निकल रहा है, हाथ से निकल रहा है कोलंबो स्टार्स के, क्योंकि अठहत्तर गेंदों में चाहिए एक सौ बयालीस रन जीतने के लिए। रिक्वायर रन रेट ग्यारह की तरफ बढ़ रहा है, दस दशमलव नौ दो का रिक्वायर रन रेट हो चुका है यहाँ से। अब देखते हैं किस तरीके से खेला होबे, खेला होबे कि अब कोलंबो जो है पहला होबे, पता नहीं क्या होगा इस मुकाबले में। आप देखो क्या होता है। आ, मैं तो शुरू से ही भरोसा नहीं करता, क्योंकि जब ये चेस करने आए तो मुझे तभी डाउट हो गया था कि चेस करने आए क्यों हैं ये। देखिए अभी भी cricket अनिश्चितताओं खेल है, मगर ऐसी बल्लेबाजी जिस तरह की शुरुआत हुई, आपका पहला बल्लेबाज शून्य पे आउट हुआ, दूसरा बल्लेबाज एक रन पे और तीसरा बल्लेबाज आठ पे यहाँ पर, और पांचवा बल्लेबाज तीन रन बनाकर गया है। तो ऐसे तो मैच जीतेंगे नहीं, क्योंकि टारगेट 179 का है यहाँ पर और सैंतीस रन बने हुए हैं, चार विकेट नुकसान पर। पार्टनरशिप चाहिए चेतन भाई, पार्टनरशिप नहीं, अब अब पार्टनरशिप नहीं, अब फिनिशिंग चाहिए भाई। फिनिशिंग करना, फिनिशिंग रोल निभाना होगा दोनों बल्लेबाजों को, सोचना होगा कि भाई हमें टारगेट करना है तो अब यहाँ से थोड़ा सा एक एक बल्लेबाज को बल्ला, दोनों बल्लेबाजों को बल्ला घुमाना पड़ेगा, क्योंकि बच्चा कुछ है नहीं कोलंबो के लिए। अगर यहाँ पर सिंगल डबल रोटेट करने सोच रहे हैं तो गेम जो है वो और दूर जाता जाएगा यहाँ पर। चलिए अशिता फर्नांडो आ चुके हैं गेंदबाजी करने के लिए, पहला और काफ़ी अच्छा किया था, तीन रन बनाए थे उस ओवर में। अगली गेंद इस बार सामने मौजूद अशिता फर्नांडो, अंदर आती हुई गेंद थी, डिफेंस कर लिया इस गेंद पर, डिफेंस कर लिया इस गेंद पर, कोई रन नहीं मिलेगा। स्कोर अभी भी सैंतीस रन, चार विकेट नुकसान पर सात दशमलव एक गेंद हो चुकी है। अभी भी दिनेश चंडीमल जो है वो डिफेंसिव अप्रोच जो है वो अपना रहे हैं। देखिए मेरे हिसाब से यहाँ पर ये सोच रहे हैं कि अगले जो है कुछ ओवर सिंगल डबल रोटेट करते हैं, आखिरी के आठ ओवर में अटैक करेंगे, तो देखिए वो हो नहीं पाएगा, वो हो नहीं पाएगा। अगर आपको अटैक करना भी करिए, क्योंकि खोने के लिए आपको कुछ बचा ही नहीं है। अगर यहाँ से सिंगल डबल रोटेट करेंगे तो रिक्वायर रन रेट कब कब बारह का होगा, कब पंद्रह का होगा, कुछ पता नहीं चलेगा। चलिए अशिता फर्नांडो गेंदबाजी कर रहे हैं यहाँ पर। दूसरी गेंद इस ओवर की सामने है दिनेश चंडीमल, एक बार फिर से अंदर आती हुई गेंद थी, बोल्ड कर दिया। लीजिए पड़ने के बाद गेंद अंदर की तरफ आई और बोल्ड हो गए यहाँ पर दिनेश चंडीमल। तो रही सही कसर अब आशिता फर्नांडो पूरी करते नजर आ रहे हैं। सैंतीस रन चार विकेट नुकसान पर यहाँ पर एक और झटका, जी हाँ एक और झटका लगता हुआ कोलंबो स्टार्स की टीम को। यहाँ से कोलंबो के फैंस जो है वो नाखुश है और कोलंबो के लग रहे हैं मालकिन भी जो है वो बहुत ही नाखुश होंगे अभी टीम के परफॉर्मेंस से। गेंद जो है वो बिल्कुल पिच पे पड़ने के बाद गेंद अंदर की तरफ आई और ऊपर वेल्स को बेल्स को जो है वो टच करके निकल गई और बोल्ड हो गए यहाँ पर दिनेश चंडीमल। अब अब जो है अब जो है ऐसा लग रहा है कि अब बस अब सोने का समय आ चुका है कोलंबो का, क्योंकि दिनेश चंडीमल यहाँ पर अठारह गेंदों में उन्नीस रन बनाकर तीन चौके लगाकर पवेलियन जाते हुए सैंतीस रन पाँच विकेट नुकसान पर सात दशमलव दो गेंदें हो चुकी हैं। और यहाँ पर कोलंबो स्टार जो है वैसा लग रहा है कि शायद इन पे कोई जो है ऐसा प्रॉब्लम है कि जब वो जब जब चेज़ करने जाते हैं सबसे पहले रन ज़्यादा देते हैं कि गेंदबाज चेज़ करने में, और ऊपर से फिर जब बल्लेबाजी करने आते हैं तो ऐसा लगता है कि डर के माहौल में बल्लेबाजी कर रहे हैं और यहाँ पर विकेटें जो है वो गिर रही हैं। अब देखते हैं कौन आया बल्लेबाजी करने के लिए। जी हाँ, यहाँ पर अब नए बल्लेबाज आ चुके हैं बल्लेबाजी करने के लिए। सेकू का प्रसन्ना, जी हाँ सेकू का प्रसन्ना को भेजा गया है बल्लेबाजी करने के लिए। पाँच विकेट हाथ में ज़रूर है मगर रिक्वायर रन रेट धीरे धीरे अब ग्यारह दशमलव दो एक का हो चुका है। तो मैथ्यूज की सोच क्या रहेगी, बल्ला घुमाएंगे या फिर सिर्फ आराम से यहाँ पर डिफेंसिव सिंगल सिंगल लेकर सिर्फ बीस ओवर को पूरा करेंगे कि आप हार तो मान ही लिया आपने, अब गेम को देखिए जैसे मर्जी जाए, अब आराम आराम से गेम को आगे लेके चलते रहिए। अपनी बैटिंग जो है वो पूरी करेगी यहाँ पर अब कोलंबो स्टार, या फिर जो है यहाँ से कुछ एक एक फाइट बैक करेगी कि रिस्क लेना चाहिए, शॉट लगाने चाहिए। यहाँ पर चलिए अशिता फर्नांडो के ओवर की अगली गेंद, इस बार तीसरी गेंद सेकुगा प्रसन्ना को गेंद लगने के बाद, पड़ने के बाद गेंद जो है उनके कोहनी पे जाके लगी है, कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद पर। मेरे हिसाब से देखिए सेकुगा प्रसन्ना से बढ़िया बल्लेबाज बैनी होवल है। बैनी होवल बड़े बड़े शॉट लगा लेते हैं, बांग्लादेश प्रीमियर लीग के अंदर नंबर पाँच बल्लेबाजी करते हैं, मगर इस कोलंबो टीम के अंदर उनकी जगह जो है वो नंबर सात पे भी नहीं है। तो कहीं ना कहीं ये सोच है या फिर बैनी होवल खुद बल्लेबाजी नहीं करना चाहते, क्योंकि बैनी होवल को हमने देखा है यार द हंड्रेड में देखा है बल्लेबाजी करते हुए, बांग्लादेश प्रीमियर लीग में देखा है बल्लेबाजी करते हुए, मगर श्रीलंकन लीग में उनको एज ए गेंदबाजी खिलाया जा रहा है, ज़्यादा उनको मौके दिए नहीं जा रहे बल्लेबाजी करने के लिए। अगर आप मौके नहीं देंगे तो गेम आगे बढ़ेगा कैसे यहाँ पर। चलिए चलते हैं जरा मुकाबले की तरफ। सेकुगा प्रसन्ना है स्ट्राइक पर इस ओवर की अगली गेंद, चौथी गेंद यहाँ पर सामने मौजूद है बल्लेबाज यहाँ पर सेगु का प्रसन्ना एक बार फिर से पटकी हुई गेंद, इस गेंद को ढकेल दिया है स्क्वायर लेग की दिशा में, एक रन मिल जाएगा इस गेंद पर। स्ट्राइक पे आ जाएंगे एंजेलो मैथ्यूज। मुझे लग नहीं रहा सेगु का प्रसन्ना के बल्ले से कुछ रन बनेंगे। यहाँ पर लेग बाय का इशारा दिया एम्पायर ने, गेंद जाके पैड से टकराई है, थाई पैड से टकराई थी और एक रन मिल गया यहाँ पर जो है अब कोलंबो स्टार्स को। अड़तीस रन पाँच विकेट नुकसान पर ग्यारह दशमलव चार तीन का रिक्वायर रन रेट हो चुका है। अब आपको प्रति ओवर बारह रन तो बनाने पड़ेंगे। तो यहाँ पर एंजेलो मैथ्यूज के लिए अब क्या सिचुएशन रहेगी वो देखना होगा। लाइक करते रहिए, सब्सक्राइब करते रहिए चैनल को। और यहाँ पर यहाँ पर कहीं ना कहीं लंका प्रीमियर लीग का ये मुकाबला जो है ऐसा लग रहा है कि एक तरफा ही कर दिया है यहाँ पर जाफना किंग्स ने। चलिए अगली गेंद इस बार सामने मौजूद है बल्लेबाज एंजेलो मैथ्यूज। अभी जो है वो एक गेंद खेली, एक रन बनाया। एक बार फिर से पटकी हुई गेंद, उछाल लिया था इस गेंद ने और गेंद को कंट्रोल करने गए थे। यहाँ पर ग्लव्स पे गेंद लगी और गेंद गई पॉइंट की दिशा में, फील्डर मौजूद, कोई रन नहीं मिलेगा यहाँ पर। ठीक है, ठीक है यहाँ पर, क्योंकि कहा था कि हैंडल पे जाके गेंद लगी है। जी हाँ, यहाँ पर ग्लव्स की जगह पे गेंद लगी है, ज़्यादा चोट नहीं है, ये अच्छी बात है। गेंदबाज ने भी वहाँ पर माफ़ी मांगी एंजेलो मैथ्यूज से और इशारा किया था, बिल्कुल बोला ठीक है कि नहीं, बिल्कुल माफ़ी नहीं, बिल्कुल बोला ठीक है कि नहीं, ठीक है। मैथ्यू ने कहा ठीक है, हम तो ठीक है, मगर टीम की हालत जो है वो बहुत ही कमज़ोर है यहाँ पर और ख़राब है यहाँ पर। अड़तीस रन पाँच विकेट नुकसान पर आठवां ये ओवर है और यहाँ पर यहाँ पर जो है अब आशिता फर्नांडो का ये दूसरा ओवर भी बहुत अच्छा जाता है। अगली गेंद इस बार पटकी हुई गेंद, टॉप एज लगा है, यहाँ पर कैच पकड़ने गए थे मगर गेंद जस्ट आगे ये गिर गई। तो एंजेलो मैथ्यूज लग रहा है कि शायद आप पूरे ओवर खेलना चाहिए कोलंबो टीम की। यहाँ पर कम से कम नेट रन रेट तो हम कम कर सकते हैं। अड़तीस रन पाँच विकेट नुकसान पर आठ ओवर समाप्त हो चुके हैं। अब स्ट्राइक पे होंगे सेगु का प्रसन्ना। यहाँ से अब कोलंबो की जीत जो है वो धुंधला गई है। ग्यारह दशमलव सात पाँच का रिक्वायर रन रेट है और कोलंबो की जो जीत है वो धुंधला गई है। अब एंजेलो मैथ्यूज की आंखों में भी ऐसा लग रहा है। आशिता फर्नांडो ने दो ओवर किए, तीन रन दिए, एक विकेट चटकाया है। और यहाँ पर कोलंबो को कहते हैं ना कि एक मैजिकल इनिंग्स चाहिए होगी दो बल्लेबाजों से, तभी इस गेम को मैं वापसी कर पाएंगे। अब देखते हैं बहत्तर गेंदों में एक सौ इकतालीस रन चाहिए जीतने के लिए। रिक्वायर रन रेट बारह के करीब बढ़ रहा है। कोई कोई भी बल्लेबाज जो है वो चांस लेना नहीं चाहता यहाँ पर, क्योंकि अगर चांस लेंगे तो विकेट जाने का खतरा जो है वो रहेगा। मगर मुकाबला तो देखिए आप ऑलमोस्ट ऐसा लग रहा है कि सब अब हार चुकी है, महज एक औपचारिकता बची हुई है यहाँ से कि गेम को बस फिनिश करा जाए और स्कोर बनाया जाए यहाँ पर। देखते हैं अभी क्या होता है इस मुकाबले में। चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, स्ट्रीम को लाइक कर दीजिएगा, जुड़ जाइएगा हमारे साथ इस मुकाबले में। शोएब मलिक ने भाई पूछ रहे हैं भाई शोएब मलिक का स्कोर क्या था? शोएब मलिक ने बनाए थे भाई छब्बीस गेंदों में पैंतीस रन, पांच चौके लगाए थे। चलिए यहाँ पर अगले गेंदबाज आ चुके हैं विजयकांत व्यासकांत आ चुके हैं गेंदबाजी करने के लिए। पहली गेंद, गेंद पर ड्राइव लगाया सेकुगा ने, गेंद गई लॉन्ग ऑफ की दिशा में, एक रन मिल जाएगा इस गेंद पर। स्ट्राइक पे आ जाएंगे बल्लेबाज एंजेलो मैथ्यूज। बस काम वही करना है एंजेलो मैथ्यूज के, दो छक्के पर ओवर लगाते चले जाइए या दो बाउंड्रीज आप लगाते चले जाइए हर ओवर में और कोशिश करिए गेम को फिनिश करने का। मगर ये काम आसान नहीं, काम मुश्किल है। ड्यू फैक्टर कितना भी हो, मगर यहाँ पर जो है आपके पास विकेट ही नहीं है, आपके पास वो इंटेंट ही नहीं है बल्लेबाजी करने का, तो कैसे जीतेंगे। चलिए अगली गेंद एंजेलो मैथ्यूज को एक बार फिर से सीधे बल्ले से ड्राइव लगाने गए थे, गेंदबाज ने गेंद को फील्ड करा था, वहां पर कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद पर। स्कोर अभी भी उनतालीस रन पाँच विकेट नुकसान पर, आठ दशमलव दो गेंदें हो चुकी है। यहाँ पर अभी भी कम से कम जो है एक सौ चालीस रन चाहिए जीतने के लिए। यहाँ पर जो है आपको सत्तर गेंदों के अंदर। चलिए बारह रन प्रति ओवर का रिक्वायर रन रेट हो चुका है। एक बार फिर से अगली गेंद, एक बार फिर से गुगली ये गेंद थी, उसको कलाई को सारे खेल दिया मिड विकेट दिशा में, एक रन तो मिल जाएगा एंजेलो मैथ्यूज को। स्ट्राइक पे आ जाएंगे सेकू का प्रसन्ना है यहाँ पर, और किस तरीके से गेम चलेगा आगे देखते हैं। दुनित भाई गेंदबाजी करेंगे, टेंशन मत लीजिए लकेश भाई, दुनित जो है वो गेंदबाजी करते नजर आएंगे आपको, वो करेंगे भाई के फेवरेट स्पिनर हैं दुनित और विजयकांत और महेश टीकसेना, तीनों जो है वो गेंदबाजी करेंगे यहाँ पर। चालीस रन बने हुए हैं, पाँच विकेट नुकसान पर। सेगू का प्रसन्ना है स्ट्राइक पर। यहाँ से मुकाबला जो है बिल्कुल रेत की तरह हाथ से निकलता हुआ जा रहा है कोलंबो स्टार्स के। यहाँ से थोड़ा सा यहाँ से इंटेंट जो है दिखा नहीं पाई। चलिए अगली गेंद सेगू का प्रसन्ना को ऑप्शन के बाहर ये गेंद थी, कट करा है, गेंद जाएगी पॉइंट फील्डर के पास, कोई रन रन नहीं मिलेगा इस गेंद पर। यहाँ से स्कोर अभी भी चालीस रन, चालीस रन पाँच विकेट नुकसान पर। नवा ये ओवर है, नवा ये ओवर है और कहीं ना कहीं बल्लेबाजी में ज़मीन आसमान का अंतर दिखने को मिल रहा है जाफना किंग्स और कोलंबो स्टार्स के लिए। चलिए अगली गेंद इस बार सेगू का प्रसन्ना के लिए, थोड़ा सा पटकी हुई गेंद, कट कर दिया गेंद को, गेंद जा रही है डी पॉइंट की दिशा में, फील्डर मौजूद है वहां पर, थोड़ी सी मिसफील्ड हुई मगर एक ही रन मिलेगा इस गेंद पर सेगू का प्रसन्ना को। स्ट्राइक पे आ जाएंगे एंजेलो मैथ्यूज। विजयकांत का ये ओवर जो है वो बढ़िया जा रहा है यहाँ पर। आखिरी गेंद है इस ओवर के सामने मौजूद है एंजेलो मैथ्यूज। तो क्या मैथ्यूज यहाँ पर गेम को क्लोज ले जा रहे हैं या फिर सिंगल डबल रोटेट करके अपनी रही से ही कसर जो है वो पूरी कर रहे हैं इस मुकाबले में कि सिंगल सिंगल लेके जो है गेम को क्लोज लेके जाएंगे। चलिए अगली गेंद शॉर्ट पिच गेंद, ऑस्टन के बाहर ये गेंद थी, कट कर दिया इस बार गेंद गई है डी पॉइंट की दिशा में चौके के लिए, चौका मिल जाएगा इस गेंद पर जो है। यहाँ पर जो है अब एंजेलो मैथ्यूज़ को बल्ला छूट जरूर गया था हाथ से, मगर गैप में ये गेंद थी, चौका मिलेगा यहाँ पर एंजेलो मैथ्यूज़ को। पहला चौका इस मुकाबले में एंजेलो मैथ्यूज़ का। सिक्सटी सिक्स बॉल्स में एक सौ चौंतीस रन चाहिए जीतने के लिए, बारह दशमलव एक आठ का रिक्वायर रन रेट है। पैंतीस रन, पैंतालीस रन पाँच विकेट नुकसान पर नौ ओवर की समाप्ति हो चुकी है। स्ट्राइक पे होंगे सेकू का प्रसन्ना, जो कि पाँच गेंदें खेली हैं, दो रन बनाए और यहाँ पर स्ट्रेटेजिक टाइम आउट ले लिया गया है। यहाँ से ग्यारह ओवर बचे हुए एक सौ चौंतीस रन चाहिए आपको जीतने के लिए। यहाँ तो आपको बस कुछ है ही नहीं यार, आपको हर ओवर में दो बड़े शॉट, दो या तीन बड़े शॉट चाहिए होंगे, एक बड़ा ओवर चाहिए होगा गेम में वापसी करने के लिए। मगर अब देखना होगा किस तरीके से इंटेंट रहेगा एंजेलो मैथ्यूज और सेगू का प्रसन्ना का। नंबर सात के बल्लेबाज हैं सेगू का प्रसन्ना यार। उसके बाद उसके बाद जो है बेनी होवल हैं, डोमिनिक डोमिनिक ड्रेक्स इस टीम के अंदर है। क्या यहाँ पर डोमिनिक ड्रेक्स को भेजा जा सकता था? बाएं हाथ के बल्लेबाज, बाएं हाथ के बल्लेबाज हैं और बड़े शॉट लगाना पसंद करते हैं, तो क्या वो आ सकते थे? मगर अब देखना होगा किस तरीके से बल्लेबाजी होगी। जिस तरीके की शुरुआत की ज़रूरत थी आज उस तरीके की शुरुआत हुई नहीं है। यहाँ पर जो है अब कोलंबो स्टार्स है, तो आप सब लोग जो है Deltin 7 आपके साथ जुड़ जाइएगा। लिंक है डिस्क्रिप्शन में, लाइव चैनल में पिन कर दिया है, उस लिंक को क्लिक करके आईडी क्रिएट करिए, खेलिए और जीतिए। मिनिमम बेट सिर्फ दस रुपये है, मिनिमम डिपॉजिट जो है सिर्फ सौ रुपये का है। यहाँ पर यहाँ पर जो है को यहाँ पर जो है Deltin 7 आपके साथ जुड़ जाइएगा, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, लाइक में मैंने पिन कर दिया है। पंद्रह मिनट के अंदर विड्रॉल बैंक अकाउंट के अंदर आ जाता है। डिपॉजिट करना बहुत आसान है, गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम से आप यहाँ पर डिपॉजिट कर सकते हैं, खेल सकते हैं, जीत सकते हैं। तो खेलिए और जीतिए Deltin 7 ऐप के साथ। आईडी क्रिएट करना बहुत ही आसान है, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, लाइक में पिन कर दिया है, उस लिंक को क्लिक करके आईडी क्रिएट करिए। रेफरल कोड डालने की जरूरत नहीं है, यूजर नेम बनाइए, पासवर्ड बनाइए, मोबाइल नंबर डालिए, आपकी आईडी जो है वो क्रिएट हो जाएगी Deltin 7 ऐप पे। तो यहाँ से अब टाइम आउट जो है वो खत्म होने वाला है। क्या यहाँ पर दुख के बादल जो है कोलंबो स्टार्स के लिए वो छटेंगे क्या, देखना होगा यहाँ पर। यहाँ से कोलंबो स्टार इस मुकाबले में जीतना तो थोड़ा सा बहुत ज़्यादा मुश्किल हो चुका है, नामुमकिन नहीं है यार। cricket एक फ़नी गेम है, अगर बारह रन प्रति ओवर के हिसाब से रन चाहिए आपको, और टारगेट करने होंगे कुछ ओवर जहां पर आपको पार्टनरशिप चाहिए होगी, मगर आपके साथी बल्लेबाज एंजेलो मैथ्यूज़ हैं, cricket cricket छोड़े काफ़ी साल हो चुके हैं यार एंजेलो मैथ्यूज़ को। थोड़ा सा यहाँ से जो है यहाँ पर टी ट्वेंटी खेले हुए बहुत दिन हो चुके हैं, मगर यहाँ पर अब क्या एंजेलो मैथ्यूज़ वो कमाल कर सकते हैं जो जो कि इंटरनेशनल cricket में करते थे। यहाँ से अगर आपको टारगेट करना है किसी एक गेंदबाज को टारगेट करिए जहाँ पर आप हर ओवर में दो बाउंड्रीज की ट्राई कर सकते हैं, सिंगल डबल रोटेट करके। अगर गेम को आखिरी के चार ओवर तक लेके जाएं और रिक्वायर रन रेट को मेंटेन रखें, बारह या तेरह तक भी रखें तो कोई दिक्कत नहीं है, तेरह तक भी आप मेंटेन कर सकते हैं, मगर आपको थोड़ा सा यहाँ पर इंटेंट और माइंडसेट जो है वो चेंज करना होगा, गेंद को गैप में डालना पड़ेगा। स्ट्राइक पे होंगे अब सेगु का प्रसन्ना, देखते हैं अब दसवां ओवर लेके कौन आएगा। जुड़े रहिए हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में, cricket live हिंदी के साथ। यहाँ पर यहाँ पर जो है मुकाबला काफ़ी बढ़िया होगा। क्या आगे की तरफ गेम बढ़ता हुआ जा रहा है, यहाँ तो डूबता हुआ जा रहा है आ, कहीं ना कहीं गेम ये अब जो है कोलंबो स्टार्स के लिए, क्योंकि जिस तरीके की शुरुआत आज दी है कोलंबो स्टार को, ऐसे ऐसी शुरुआत की तो मुझे भी उम्मीद नहीं थी। आज एंजेलो मैथ्यूज़ ने अपना बैटिंग ऑर्डर जो है वो चेंज किया था। आज यहाँ पर लोअर ऑर्डर में आए थे, मुझे समझ में नहीं आया लोअर ऑर्डर में आए क्यों, क्योंकि रवि बोपारा जो है वो बीमार थे, सिक थे, और उसके बाद फिर आज एंजेलो मैथ्यूज़ ने जिम्मेदारी उठाई है मिड ऑर्डर के लिए। देखते हैं हम किस तरीके से खेल होगा। यहाँ पर जेम्स फुलर के हाथ में गेंद है, स्ट्राइक पे है सेकू का प्रसन्ना। स्कोर हो चुका है पैंतालीस रन, पाँच विकेट नुकसान पर नौ ओवर की समाप्ति के बाद स्ट्राइक पे है प्रसन्ना। पांच गेंदें खेली हैं, दो रन बनाए हैं। यहाँ पर आप समय नहीं ले सकते, आपको हर ओवर में दो शॉट तो लगाने ही पड़ेंगे। चलिए अब क्या दो शॉट हर ओवर में लगा पाएंगे वो देखने वाली बात होगी। चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए, स्ट्रीम को लाइक करते रहिए। चलिए भूलिएगा नहीं, कल बिग बैश का मुकाबला भी है, कल दिन में जुड़ेंगे आप सबके साथ। बिग बैश के बिग बैश लीग स्टार्ट हो रही है, कल पहला मुकाबला है। यहाँ पर Sydney Thunder versus Melbourne Star का जुड़ेंगे आप सबके साथ, तो जुड़िएगा, स्ट्रीम को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जेम्स फुलर के हाथ में गेंद है, जेम्स फुलर करेंगे गेंदबाजी दसवें ओवर की। स्ट्राइक पे हैं सेकू का प्रसन्ना। सेकू का प्रसन्ना को अगली गेंद, पहली गेंद दसवें ओवर की सामने है यहाँ पर प्रसन्ना। एक बार फिर से फुल टॉस गेंद थी, लो फुल टॉस ये गेंद थी, सीधे बल्ले से खेला है, गेंद जा रही है लॉन्ग ऑन की दिशा में, एक रन मिल जाएगा इस गेंद पर। स्ट्राइक पे आ जाएंगे एंजेलो मैथ्यूज।
एंजलो मैथ्यूज करेंगे बल्लेबाजी यहाँ से। अभी भी दिल्ली बहुत दूर है भाई, दिल्ली दिल्ली नहीं कोलंबो बहुत दूर है कोलंबो के लिए भाई, क्योंकि यहाँ पर जिस तरीके की सिचुएशन में फंस चुकी है कोलंबो की टीम, यहाँ पर मुश्किलें ये हैं कि आपने देखिए शुरुआत में विकेट भी ज़्यादा दे दी है और रन बनाए नहीं। अगर रन बनाए होते तो शायद रिक्वायर रन रेट अगर दस ग्यारह का होता तो मैं शायद सोच सकता था कि हाँ आप टारगेट कर सकते हैं एक बाउंड्री। चलिए अगले गेंद जेम्स फुलर के ओवर के ऑस्टन के बाहर ये गेंद ड्राइव लगाया है, सिंगल ले लिया है इस गेंद पर। इस सिंगल के साथ स्कोर जो है वो आगे बढ़ता हुआ कोलंबो स्टार्स का सैंतालीस रन पाँच विकेट नुकसान पर। तो यहाँ से अब जो है एंजेलो मैथ्यूज और सेकुगा प्रसन्ना के बीच छोटी सी एक पार्टनरशिप जो है वो बिल्ड हो रही है। Single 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 rotate कर रहे हैं यहाँ पर दोनों बल्लेबाज। अब देखना होगा किस तरीके से खेला होवे, खेला किस तरीके से चलता है वो देखना होगा। चलिए अगली गेंद इस बार यहाँ पर सामने मौजूद हैं अब सेकुगा प्रसन्ना, एक और डॉट गेंद। जी हाँ, तीसरी गेंद जो है वो डॉट गेंद है, कोई मौका नहीं यहाँ पर जो है रन बनाने का। यहाँ पर अब देखते हैं किस तरीके से खेल जो है वो आगे चलता नजर आता है। लाइक कर दीजिएगा आप सब लोग, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को। जुड़ रही है हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live हिंदी के साथ। यहाँ तो जेम्स फुलर जो है वो मौका ही नहीं दे रहे हैं सेकुगा प्रसन्ना को सिंगल लेने का भी। तो अब स्ट्राइक पे कैसे आएंगे एंजेलो मैथ्यूज। चलिए सामने मौजूद हैं बल्लेबाज यहाँ पर सेकुगा प्रसन्ना, जेम्स फुलर कर रहे हैं गेंदबाजी। चौथी गेंद है इस दसवें ओवर की और अभी तक पचास का आंकड़ा पूरा नहीं हुआ। चलिए अगले गेंद जेम्स फुलर की एक बार फिर से सेकुगा प्रसन्ना को पटकी हुई गेंद थी, पुल करने गए थे और बीट हो गए इस गेंद पर सेकुगा प्रसन्ना। लगातार दो डॉट गेंदे, दो डॉट गेंदे यहाँ पर जो है, यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर जो है दो डॉट गेंदे हो गई इस ओवर की, दो सिंगल आए हैं यहाँ पर। कोलंबो स्टार, कोलंबो स्टार की टीम बहुत ज़्यादा मुश्किलों में आती जा रही है क्योंकि रिक्वायर रन रेट अब तेरह के तेरह के करीब पहुंचने वाला है। क्या जेम्स फुलर के ओवर में दो बाउंड्रीज बटोर सकते हैं यहाँ पर? सेकू, सेकुगा प्रसन्ना देखना होगा। पांचवी गेंद है इस ओवर की, सामने है सेकुगा प्रसन्ना। अगली गेंद, पांचवी गेंद सामने है सेकू का, एक बार फिर से पटकी हुई गेंद, सीधे बल्ले से खेला जरूर है, गेंद जाएगी लॉन्ग ऑन की दिशा में, एक रन मिल जाएगा इस गेंद पर। इस एक रन के साथ स्कोर पहुंचता हुआ कोलंबो का अड़तालीस रन पांच विकेट नुकसान पर। नौ दशमलव पांच गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त। इकसठ गेंदों में एक सौ इकतीस रन चाहिए जीतने के लिए और रिक्वायर रन रेट तेरह का हो चुका है, तेरह का बस पहुंच रहा है जी। यहाँ तो बहुत ज़्यादा मुश्किल हो चुकी है अब कोलंबो स्टार्स के लिए, क्योंकि जब मैच शुरू हुआ था तो शायद नौ रन प्रति ओवर के हिसाब से रन चाहिए थे, मगर अब तेरह हो चुका है, तेरह हो चुका है रिक्वायर रन रेट यहाँ पर। चलिए अगली गेंद इस बार जेम्स फुलर के ओवर की सामने है यहाँ पर जेम्स एंजेलो मैथ्यूज, पड़ने के बाद गेंद अंदर की तरफ आई, डिफेंस कर लिया उस गेंद को। यहाँ पर दस ओवर में चाहिए एक सौ इकतीस रन जीतने के लिए और इंटेंट जो है वो नहीं है भाई, सो जाओ यहाँ पर कोलंबो स्टार का कोई इंटेंट नहीं है कि एंजेलो मैथ्यूज भी अब विकेट बचाते हुए नजर आ रहे हैं। यहाँ पर आठ गेंदें खेली, सिर्फ सात रन बनाए हैं। साठ गेंदों में चाहिए एक सौ इकतीस रन जीतने के लिए। तेरह दशमलव एक शून्य का रिक्वायर रन रेट हो चुका है और ये रिक्वायर रन रेट जो है पंद्रह का भी होगा, सत्रह का भी होगा और बीस का भी होगा, क्योंकि जिस तरीके से बल्लेबाजी हो रही है कोलंबो की, यहाँ तो ऐसा लग रहा है कि शायद कोलंबो जो है सिर्फ बीस ओवर पूरे खेलना चाहता है और मैच को तो वो छोड़ चुका है, मैच को तो कब को कब का पीछे पीछे छोड़ चुका है। यहाँ पर लग रहा है मैच के लिए खेल ही नहीं रहे हैं। यहाँ पर थोड़ा सा यहाँ पर बल्लेबाजों के दिमाग में पड़ने की कोशिश कर रहे हैं कि यार अगर आपको मैच जीतना है तो आप कोशिश करेंगे कि सिंगल तो निकाले, कम से कम सिंगल तो लेते चले चले यहाँ पर। और अब क्या होगा इस मुकाबले के हार देखते हैं किस तरीके से गेम चलता है और यहाँ पर किस तरीके का गेम जो है आगे बढ़ता नजर आता है। चलिए चलते हैं ज़रा, चलिए चलते हैं ज़रा अगली गेंद की तरफ। इस बार यहाँ व्यासकांत गेंदबाजी करना है। पहली गेंद से गुगा प्रसन्ना को कदमों का इस्तेमाल किया, गेंद को भेजा है डीप मिड विकेट दिशा में, फील्डर मौजूद, एक और विकेट गिरता हुआ कोलंबो स्टार्स का। यहाँ पर थोड़ा सा इंटेंट दिखाया सेगुका प्रसन्ना ने, गेंद कदमों का इस्तेमाल करके गेंद को भेजा था डीप मिड विकेट दिशा में और यहाँ पर कैच जो है वो पकड़ लिया फील्डर ने। सेगुका प्रसन्ना दस गेंदों में चार रन बनाकर पवेलियन जाते हुए कोलंबो स्टार्स का स्कोर है अड़तालीस रन छह विकेट नुकसान पर, दस दशमलव एक गेंद हो चुकी है। विजयकांत विजयकांत व्यासकांत को मिले हैं एक और सफलता यहाँ पर और विकेट मिल गया जी। दो विकेट चटका चुके हैं विजयकांत व्यासकांत। यहाँ पर स्कोर हो चुका है ग्यारह ग्यारह रन दिए, एक विकेट चटकाया यहाँ पर, अड़तालीस रन छः विकेट नुकसान पर दस दशमलव एक गेंद हो चुकी है। अब नए बल्लेबाज कौन होंगे? उनसठ गेंद में एक सौ इकतीस रन चाहिए जीतने के लिए और जब जब जो है बड़ा शॉट लगाने जा रही है यहाँ पर कोलंबो स्टार की टीम आउट हो जा रही है। अब डोमिनिक ड्रेक्स और डोमिनिक ड्रेक्स जो है वो गेंद बल्लेबाजी करने के लिए आए हैं। डोमिनिक ड्रेक्स जो है बाएं हाथ के बल्लेबाज हैं, एंजेलो मैथ्यूज दाएं हाथ के बल्लेबाज हैं, तो कॉम्बिनेशन बन जरूर रहा है, मगर आपको यहाँ से उनसठ गेंदों में एक सौ इकतीस रन चाहिए जीतने के लिए। तेरह दशमलव तीन दो का रिक्वायर रन रेट हो चुका है। यहाँ से डोमिनिक ड्रेक्स आते ही बड़ा शॉट नहीं खेल सकते हैं, तो आप थोड़ा और समय लेंगे एंजेलो मैथ्यूज यहाँ पर और गेम को जो है और स्लो करेंगे। जब तक रन रेट जो है सत्रह अठारह की नहीं होगी तब तक बड़ा शॉट लगाना जो है वो आसान नहीं होगा यहाँ पर कोलंबो स्टार के लिए। डोमिनिक ड्रेक्स आ चुके हैं बल्लेबाजी करने, पहले मुकाबले में अच्छी बैटिंग की थी। चलिए विजयकांत के ओवर की अगली गेंद, एक बार डोमिनिक ड्रेक्स हैं स्ट्राइक पर, ऑस्टन के बाहर ये गेंद थी, ड्राइव लगाया है, गेंद का ये कवर की दिशा में एक रन मिल जाएगा, स्ट्राइक खाता खुल जाएगा डोमिनिक डोमिनिक ड्रेक्स का और स्कोर पहुंचता हुआ यहाँ पर कोलंबो स्टार्स का उनचास रन छः विकेट नुकसान पर दस दशमलव दो ओवर की समाप्ति हो चुकी है। और यहाँ पर यहाँ पर जिस तरीके की बल्लेबाजी कोलंबो ने करी है, ऐसा लग रहा है कि शायद वो अब यहाँ से पूरे बीस ओवर खेलना चाहेगा, सिर्फ सिर्फ और सिर्फ पूरे बीस ओवर जो है वो खेलना चाहेगा। और चार विकेट हाथ में है, एंजेलो मैथ्यूज कप्तान खुद क्रीज पे मौजूद हैं, उनका साथ देने आए हैं डोमिनिक ड्रेक्स और नंबर आठ पे बल्लेबाजी करते हैं। चलिए अगली गेंद, इस बार एंजेलो मैथ्यूज को बड़ा शॉट खेलने गए थे, यहाँ पर जो है इन साइड एज लगा, गेंद नहीं मकड़ी, गेंद जाके पैर से टकराई है, कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद पर। यहाँ पर अब थोड़ा सा जो है हाथ खोलने की कोशिश जरूर करी है एंजेलो मैथ्यूज ने, मगर देखिए रिफ्लेक्शन जो है उस तरीके से हो नहीं रही बॉडी के जिस तरीके से होनी चाहिए थे आज एंजेलो मैथ्यूज़ के, क्योंकि हर बार स्टार्ट मिला है एंजेलो मैथ्यूज़ को, मगर वो बड़ी पारी में तब्दील नहीं कर पाए हैं। चलिए अगली गेंद इस बार विजयकांत के ओवर के सामने एंजेलो मैथ्यूज पटकी हुई गेंद गेंद को कट कर दिया, गेंद गई है पॉइंट फील्डर के पास। एक और डॉट गेंद, कोई रन नहीं मिलेगा, लगातार दो डॉट गेंद है यहाँ पर इस ओवर में आते हुए। एंजेलो मैथ्यूज यहाँ पर थोड़ी सी मुश्किलों में लग रहे हैं, यहाँ पर देखना होगा किस तरीके से गेम जो है वो आगे लेके जाएंगे। अगली गेंद विजयकांत के इस ओवर के सामने एंजेलो मैथ्यूज एक बार फिर से ऑफ स्टंप की तरफ ये गेंद थी, ड्राइव लगाया है, गेंद जाती हुई और फील्डर के पास, एक रन मिल जाएगा इस गेंद पर। अब चाहिए यहाँ पर चौवन गेंदें बची हैं भैया, चौवन गेंदें बची हैं यहाँ पर, और बिल्कुल माफ करिए यहाँ पचपन गेंदें बची हैं, एक सौ उनतीस रन चाहिए जीतने के लिए। डोमिनिक ड्रेक्स जो है वो बल्लेबाजी करेंगे, डोमिनिक ड्रेक्स जो है वो बल्लेबाजी करेंगे। सामने है यहाँ पर विजयकांत, एक बार विजयकांत की ये गेंद ऑफ स्टंप के बाहर ड्राइव लगाया है, गेंद जाती हुई कवर फील्डर के पास, एक रन मिल जाएगा इस गेंद पर। ओवर की समाप्ति हो जाएगी। तो चौवन गेंदों में चाहिए एक सौ अट्ठाईस रन जीतने के लिए। कोलंबो स्टार का स्कोर है इक्यावन रन छः विकेट नुकसान पर ग्यारह ओवर की समाप्ति के बाद। तो यहाँ से मुकाबला बहुत दूर है कोलंबो के लिए, कोलंबो से भी दूर है कोलंबो का यह मुकाबला। और यहाँ जो है बिल्कुल कोलंबो स्टार लग रहा है कि पूरे बीस ओवर खेलना चाहेगी। चौवन गेंदों में एक सौ अट्ठाईस रन चाहिए जीतने के लिए, चौदह दशमलव दो दो का रिक्वायर रन रेट है। इस रिक्वायर रन रेट को कम करने के लिए आपको दो तीन बड़े ओवर चाहिए होंगे, दो तीन मतलब दो तीन सत्रह अठारह रन के ओवर चाहिए होंगे इस रिक्वायर रन रेट को नीचे लाने के लिए और मेंटेन करने के लिए आपको हर ओवर में अब पंद्रह रन तो बनाने पड़ेंगे। तो क्या डोमिनिक ड्रेक्स और एंजेलो मैथ्यू, डोमिनिक ड्रेक्स और एंजेलो मैथ्यूज क्या ये कारनामा कर सकते हैं? जी हाँ, डोमिनिक ड्रेक्स ने पहले मुकाबले में बड़े बड़े शॉट लगाए ज़रूर थे, मगर कुछ काम आए नहीं थे वो शॉट्स। यहाँ वहाँ पर भी इस तरह की शुरुआत हुई थी कोलंबो स्टार्स की। एंजेलो मैथ्यूज एक छोर पर खड़े हुए हैं, ग्यारह गेंदें खेली हैं, अट्ठारह रन बनाए हैं, ग्यारह गेंदें खेली सिर्फ आठ रन बनाए हैं अभी तक। सामने मौजूद है डोमिनिक ड्रेक्स। विजयकांत व्यासकांत ने बढ़िया गेंदबाजी करी, तीन ओवर किए, चौदह रन दिए हैं और दो विकेट चटका चुके हैं। जी हाँ, आशिता आशिता फर्नांडो को बुला लिया गया है। आशिता फर्नांडो आ चुके हैं गेंदबाजी करने के लिए। आशिता फर्नांडो ने बढ़िया गेंदबाजी करी है यहाँ पर अभी तक। वो जो गेंद करी थी, अच्छा दिनेश चंडीमल को जो पड़ने के बाद गेंद अंदर की तरफ आई थी और बोल्ड कर दिया था, वो काफ़ी बढ़िया रहा था। कल ध्यान रखिएगा, कल जो है बिग बैश लीग स्टार्ट होने वाली है, पहला मुकाबला है बिग बैश लीग का कल। जुड़ेंगे आप सबके साथ यहाँ पर। चलिए अगली गेंद इस बार सामने मौजूद है डोमिनिक ड्रेक्स, शॉर्ट पिच गेंद थी, पुल कर दिया इस गेंद को, गेंद जा रही है डीप मिड विकेट बाउंड्री के बाहर चार रन के लिए। चलिए यहाँ पर डोमिनिक ड्रेक्स ने जो है वो बल्ला घुमाया ज़रूर है यहाँ पर, चौका बटोरा ज़रूर है और डब्बा खुला ज़रूर है यहाँ पर। अब देखते हैं क्या होता है इस मुकाबले में। हलचल मची है थोड़ी सी मार्केट के अंदर, क्योंकि तिरपन गेंदें में चाहिए एक सौ चौबीस रन जीतने के लिए। और डोमिनिक ड्रेक्स जो है वो वो अगर बल्ला चलाएंगे तो शायद बेटर रहेगा, क्योंकि चौदह दशमलव शून्य चार रन प्रति ओवर आपको बनाने हैं तो आपको ऐसे शॉट तो जो है हर गेंद पर ही लगाने पड़ेंगे। चलिए पहली चौ, पहला चौका आ चुका है अशिता फर्नांडो के ओवर की पहली गेंद पर। बारहवां ही ओवर है। प्रदीप भाई कह रहे हैं सी एस फेवरेट आ गया भाई, जल्दी से, अरे जल्दी आएगा भाई, बिल्कुल बहुत जल्दी आएगा, अभी देखना। डोमिनिक ड्रेक्स जो है वो अकेले जिता देंगे मैच को आज ग्यारहवें विकेट पे। चलिए अगली गेंद, अगली गेंद इस बार सामने है डोमिनिक ड्रेक्स और यहाँ पर गेंदबाजी कर रहे हैं आशिता, आशिता फर्नांडो, फर्नांडो के ओवर की दूसरी गेंद सामने है डोमिनिक ड्रेक्स, क्या इसको भी बाउंड्री के बाहर पहुंचा सकते हैं? एक बार फिर से पटकी हुई गेंद, इस बार कवर के ऊपर से खेल दिया इस शॉट को अच्छा, चार रन के लिए। यहाँ पर डोमिनिक ड्रेक्स लगातार दो चौके लगा चुके हैं और डब्बा और ऊपर बढ़ता हुआ, डब्बा खुलता हुआ यहाँ पर, यहाँ पर डब्बा खुलता हुआ और बिल्कुल सारे व्यूअर जो है वो जाग जाइए क्योंकि डोमिनिक ड्रेक्स जो है वो अच्छी बल्लेबाजी करते हैं, ये कुछ कमाल कर सकते हैं, बाकी किसी से मुझे उम्मीद नहीं है। और डोमिनिक ड्रेक्स से मुझे उम्मीद है कि हर ओवर में अगर आपको तीन बाउंड्री चाहिए तो ये लगा सकते हैं। बावन गेंदों में चाहिए 120 रन जीतने के लिए, उनसठ रन छह विकेट नुकसान पर कोलंबो स्टार्स का स्कोर है। स्ट्राइक पे हैं डोमिनिक ड्रेक्स, दो गेंदों में दो चौके लगा चुके हैं, क्या एक और बाउंड्री लगाएंगे, क्या एक और बड़ा शॉट खेलेंगे इस ओवर में, देखना होगा। अगली गेंद डोमिनिक ड्रेक्स को सामने मौजूद है यहाँ पर और डोमिनिक ड्रेक्स बार फिर से स्लो वन गेंद, इस बार इस बार गेंद उठी नहीं और विकेट कीपर के पास गई है, तो एक और डॉट गेंद, तीन तीसरी गेंद जो है वो डॉट गेंद है। स्कोर हो चुका है उनसठ रन छः विकेट नुकसान पर। कम से कम कोलंबो स्टार में कोई ऐसा बल्लेबाज जो है वो एफर्ट तो लगा रहा है, उसका नाम है डोमिनिक ड्रेक्स। और डोमिनिक ड्रेक्स ने एफर्ट तो लगाया, दो चौके जरूर लगाए इस ओवर में। अब तीन गेंदों में छः रन और चाहिए क्योंकि चौदह रन प्रति ओवर बनाने हैं तो दो तीन गेंदों में छः रन और जोड़ने होंगे। क्या एक छक्का और चौका लगा सकते हैं, कि एक छक्का और चौका बटोर सकते हैं, क्योंकि मोमेंटम को शिफ्ट करने के लिए आपको एक ओवर चाहिए होता है। बढ़िया, अगर यहाँ पर इन बची हुई तीन गेंदों में तीन, तीन, तीन में से दो भी बड़े शॉट लग गए तो शायद मोमेंटम जो है वो शिफ्ट हो सकता है थोड़ा सा। चलिए डोमिनिक ड्रेक्स को अगली गेंद ओवर the wicket, फिर से पटकी हुई गेंद, पुल कर दिया इस गेंद को, गेंद जाती हुई सीधा डीप मिड विकेट दिशा में, फील्डर वहां पर दौड़ के दौड़ के गेंद को फील्ड करेंगे, दो रन मिल जाएंगे डोमिनिक ड्रेक्स को। इस दो रन के साथ इस ओवर में आ चुके हैं दस रन चार गेंदों के अंदर। स्कोर पहुंचता हुआ स्कोर पहुंचता हुआ इकसठ रन छह विकेट नुकसान पर ग्यारह दशमलव चार गेंदों के बाद यहाँ पर डोमिनिक ड्रेक्स जो है वो छह गेंदों में बारह रन बनाकर खेल रहे हैं। पचास गेंदों में, जी हाँ पचास गेंदों में चाहिए एक सौ अट्ठारह रन जीतने के लिए। रिक्वायर रन रेट चौदह दशमलव एक छः का यहाँ पर हो चुका है। अगर डोमिनिक ड्रेक्स शायद पहले बल्लेबाजी करने आते और इस तरीके से खेलते तो शायद मोमेंट मोमेंटम जो है वो कुछ किसी और तरफ होता, मगर यहाँ पर देर आए हैं, दुरुस्त आए हैं, जब जैसे भी आए हैं आ गए हैं बल्लेबाजी करने के लिए डोमिनिक ड्रेक्स। डोमिनिक ड्रेक्स डोमिनिक डोमिनिक को अगली गेंद इस बार अशिता फर्नांडो के ओवर की पांचवी गेंद सामने है ड्रेक्स, एक बार फिर से थोड़ा सा पटकी हुई गेंद, कलाइयों को सारे खेल दिया इसको स्क्वायर लेग की दिशा में, एक रन तो ले लिया है, दूसरा रन भी ले लेंगे, दूसरा रन और ले लेंगे यहाँ पर, और इस दो रन के साथ इस ओवर में आ जाएंगे बारह रन पांच गेंदों के अंदर। स्कोर हो चुका है स्कोर हो चुका है तिरसठ रन छह विकेट नुकसान पर, ग्यारह दशमलव पाँच गेंदें हो चुकी हैं, उनचास गेंदों में एक सौ सोलह रन चाहिए जीतने के लिए, चौदह दशमलव दो शून्य का रिक्वायर रन रेट हो चुका है। ऐसे रिक्वायर रेट हमने देखे हैं मगर आखिरी के पांच ओवर में। आपसे वीडियो कॉल पे बात करूंगा और वहां सर क्या करें भाई, पता नहीं क्या बोल रहे हैं आजल भाई, अपनी अपनी बातें चला जा रहे हैं यहाँ पर। आ, चलते ज़रा मुकाबले की तरफ। अभी भी आखिरी गेंद बची है इस ओवर की और देखते हैं किस तरीके से यहाँ पर खेलते हैं। और अगली गेंद इस बार अशिता फर्नांडो के ओवर की डोमिनिक ड्रेक्स को एक बार फिर से पटकी हुई गेंद थी, पैड से जाके टकराई है, गेंद गई है पॉइंट की दिशा में, कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद पर। तो इस ओवर में आए टोटल यहाँ पर जो है बारह रन, अड़तालीस गेंदों में चाहिए एक सौ सोलह रन जीतने के लिए। चौदह दशमलव पाँच शून्य का रिक्वायर रन रेट हो चुका है, तिरसठ रन छः विकेट नुकसान पर। अब बारह ओवर की समाप्ति हो चुकी है और स्ट्राइक पे होंगे अब यहाँ पर एंजेलो मैथ्यूज। देखिए एंजेलो मैथ्यूज को भी थोड़ा सा ऐसे ही बल्लेबाजी करनी है क्योंकि आपने लेट कर दिया यार। जब बल्लेबाजी इस तरीके से करनी थी उस तरीके से बल्लेबाजी आपने करी नहीं है और यहाँ से आप लग रहे हैं, अगर यहाँ से थोड़ा सा, यहाँ से अगर देखा जाए तो अगले जो चार तीन तीन ओवर हैं इनमें आपको ज़्यादा से ज़्यादा रन बटोरने पड़ेंगे। थोड़ा सा प्रेशर जो है वो बिल्ड करना होगा दूसरी टीम के ऊपर। क्या बिल्ड कर पाएंगे देखते हैं अभी। अब आशिता फर्नांडो यहाँ पर बढ़िया गेंदबाजी कर रहे हैं, तीन ओवर किए हैं, पंद्रह रन दिए, एक विकेट चटकाया है। स्ट्राइक पे होंगे अब एंजेलो मैथ्यूज, खेलेंगे यहाँ पर तेरहवां ओवर। चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए, स्ट्रीम को लाइक करते रहिए। और यहाँ से कोलंबो जो है बिल्कुल दूर हो रही है। अब लग रहा है कि सिर्फ अपने जो है पूरे ओवर करना चाहेंगे आप। और यहाँ से क्या होगा इस मुकाबले का सूरत हाल देखते हैं किस तरीके से अब चलता है ये गेम। यहाँ पर दुनित दुनित को बुला लिया गया, काफ़ी लोग वेट करते दुनित कब आएंगे। दुनित आ चुके हैं भैया। यहाँ पर दुनित जो है वो गेंदबाजी करेंगे। पहली गेंद दुनित के इस ओवर की सामने है एंजेलो मैथ्यूज। पहली गेंद एक बार फिर से इस बार ऑफ स्टंप की तरफ गेंद थी, ड्राइव लगाया है, गेंद जा रही है कवर की दिशा में, फील्डर वहाँ में मौजूद नहीं। पहली गेंद चौके के साथ स्वागत किया है, पहली गेंद पर चौके के साथ स्वागत किया है दुनित का और इस चौके के साथ स्कोर पहुंचता हुआ स्कोर पहुंचता हुआ कोलंबो स्टार का 67 run loss of six wicket. यहाँ पर बारह दशमलव एक गेंद का खेल हो चुका है समाप्त। अगर बात करें स्कोर की तो स्कोर धीरे धीरे आगे बढ़ा रहे हैं अपनी टीम का, मगर ये ऐसी बाउंड्रीज जो है आपको हर ओवर में दो तीन लगा तीन तो लगानी पड़ेंगी। यहाँ पर आलोक कुमार कह रहे भाई दुनित बोल, दुनित तो बोल दिया भैया, दुनित बॉलिंग कर रहे हैं। अजीत कुमार भाई क्या कर रहे हैं आप? आलोक कुमार भाई दुनित कर रहे हैं गेंदबाजी और यहाँ पर पहली गेंद पर चौका जड़ दिया। चलिए आप यहाँ पर सामने मौजूद है एंजेलो मैथ्यूज, यहाँ पर वो एक पारी खेलते हुए नजर आ रहे हैं। यहाँ पर देखते हैं क्या होगा इस मुकाबले में। चलिए अगली गेंद है सामने है यहाँ पर एंजेलो मैथ्यूज एक बार फिर से बैकफुट पर जाके इस गेंद को खेला है कवर की दिशा में, एक रन लेने की कोशिश, यहाँ पर रन आउट करा दिया, रन आउट करा दिया एंजेलो मैथ्यूज ने डोमिनिक डार्केस को और डोमिनिक डोमिनिक ड्रेक्स को, सॉरी। यहाँ पर सीधे बल्ले से खेला था, ड्राइव किया था, गेंद गई थी कवर की दिशा में और डोमिनिक ड्रेक्स जो है वो दौड़ गए थे। उसके बाद मना करा वहाँ पर एंजेलो मैथ्यूज ने, जब वो वापस आए यहाँ पर रन आउट हो गए, यहाँ पर रन आउट हो गए डोमिनिक ड्रेक्स। एक और विकेट गिरता हुआ यहाँ पर जो है कोलंबो स्टार्स का और तिसारा परेरा की बढ़िया फील्डिंग वहाँ पर। चलिए एक और झटका लगता हुआ स्कोर पहुंचता हुआ sixty sixty seven run loss of seven wicket.
छियालीस गेंदों में चाहिए एक सौ बारह रन जीतने के लिए। चौदह चौदह दशमलव छः एक का रिक्वायर रन रेट हो चुका है यहाँ पर और डोमिनिक ड्रेक्स रन आउट हो चुके हैं। आठ गेंदों बनाए चौदह रन, दो चौके लगाए थे। एंजेलो मैथ्यूज अपने एक छोर से पारी खेलते रहेंगे और दूसरे जो छोर से जो है विकेटें गिरती रहेंगी, मगर अभी भी स्ट्राइक पे होंगे एंजेलो मैथ्यूज। स्ट्राइक पे एंजेलो मैथ्यूज होंगे, एक चौका जरूर लगाया है और दूसरी गेंद पर रन आउट करवाया है डोमिनिक ड्रेक्स को। स्कोर हो चुका है sixty seven run, loss of seven wicket, बारह दशमलव दो गेंदें हो चुकी हैं। छियालीस गेंदों में चाहिए एक सौ बारह रन जीतने के लिए और बेनी होवल बेनी होवल बल्लेबाजी करने आए हैं नंबर नौ पे और एंजेलो मैथ्यूज क्या बल्लेबाजी कर रहे हैं, इसे कहते हैं कप्तान अपनी टीम को खुद हरवा रहे हैं यहाँ पर, अपने प्लेयर्स को आउट करा रहे हैं, बल्लेबाजी खुद कर नहीं रहे हैं। तो कोलंबो स्टार को आ, क्या क्या लगता है कोलंबो स्टार जो है वो स्टार बन जाएगी यहाँ पर। मैथ्यूज तो डार्केस्ट मैच जिताएगा भाई, तो रन आउट करवा दिया भाई, बिल्कुल सही बात है भाई। डार्केस्ट के शॉट के बाद थोड़ा सा डब्बा खुला था, मैथ्यूज ने कहा डब्बा खुला कैसे, बंद करो बंद करो <laughs> बंद करो जल्दी, रन आउट कराओ उसको। दुनित आउट कर भाई, भाई वो कैसे आउट करेंगे भाई, रन आउट करा, मैथ्यूज आउट कर रहे हैं, मैथ्यूज जो है वो रन आउट करा रहे हैं, टेंशन क्यों ले रहे हैं आप। मैथ्यूज तीन रन आउट और कराएंगे, मैं और यहाँ पर ऑल आउट हो जाएगी कोलंबो स्टार की टीम। जिस तरीके से कोलंबो खेल रही है ना, ऐसा लग रहा है ये खेल क्यों रहे हैं यहाँ पर ये। चलिए चलते हैं ज़रा मुकाबले की तरफ। अब यहाँ पर सामने मौजूद है एंजेलो मैथ्यूज, एंजेलो मैथ्यूज टिके रहेंगे अंत तक, ध्यान रखिएगा। चलिए अगली गेंद इस बार <laughs> सामने मौजूद है एंजेलो मैथ्यूज और गेंदबाजी कर रहे हैं यहाँ पर दुनित। दुनित के ओवर की अगली गेंद इस बार तीसरी गेंद है, सामने है एंजेलो मैथ्यूज, क्या कदमों का इस्तेमाल करेंगे इस बार, देखते हैं। चलिए अगली गेंद इस बार कदमों का इस्तेमाल कर सीधे बल्ले से खेल दिया इस गेंद को डाउन the ground. यहाँ पर गेंद जा रही है बाउंड्री लाइन के बाहर चार रन के लिए, चौका मिलता हुआ इस गेंद पर। तो तीन गेंदें इस ओवर की हो चुकी हैं, आठ रन बने हुए हैं, स्कोर होता हुआ सीधा इकहत्तर रन सात विकेट नुकसान पर है Angelo Mathews. One man one man एक छोर से टिके हुए हैं आराम से और शॉट लगा रहे हैं क्योंकि दूसरे दूसरे छोर से जो है वो आउट करा दे रहे हैं ना एंजेलो मैथ्यूज, तो टिके टिकेंगे तो एंजेलो मैथ्यूज ही रहे एक छोर से। चलिए चलते हैं यहाँ पर किस तरीके से गेम चलता है। मैथ्यूज मिल गया है, बिल्कुल भाई बिल्कुल मिल गया अशोक को भाई, अशोक यादव भाई। मैथ्यूज जो है मैथ्यूज जो है बिल्कुल ऐसे ही खेलेंगे बल्लेबाजी। चलिए अगली गेंद इस बार यहाँ पर इस बार स्वीप करने गए थे, इनसाइड एज लगा है, गेंद जारी है फाइन लेग की दिशा में, एक रन मिल जाएगा यहाँ पर एंजेलो मैथ्यूज को। और नौ रन इस ओवर में आ चुके हैं, गेंदें हुई हैं चार, स्ट्राइक पे होंगे बेनी होवेल। अब बेनी होवेल किस तरीके से खेलेंगे वो देखना होगा। यहाँ पर एंजेलो मैथ्यूज की तरह खेलेंगे या फिर वो डोमिनिक ड्रेक्स की तरह खेलेंगे वो देखना होगा। सामने है यहाँ पर बेनी होवेल और गेंदबाजी कर रहे हैं दुनित यहाँ पर। लाइक करते रहिए आप सब, सब्सक्राइब करते रहिए चैनल को। आज एक बड़ी पारी हमें देखने को मिलेगी एंजेलो मैथ्यूज से, क्योंकि साथी बल्लेबाज कोई है नहीं और वो अकेले ही जो है बल्लेबाजी करेंगे इस मुकाबले में। चलिए अगली गेंद बेनी होवल को यहाँ पर दुनित कर रहे हैं गेंदबाजी, कदमों का इस्तेमाल किया, सीधे बल्ले से खेला जरूर है, गेंद जा रही है सीधा लॉन्ग ऑफ की दिशा में, एक रन मिल जाएगा इस गेंद पर। स्ट्राइक पे आ जाएंगे एंजेलो मैथ्यूज। ओवर की आखिरी गेंद बची हुई है ये और यहाँ से यहाँ से यहाँ से जो है अभी भी तिरतालीस गेंदों में एक सौ छः रन चाहिए जीतने के लिए।
तिरतालीस गेंद एक सौ छह रन चाहिए जीतने के लिए। सामने मौजूद है बल्लेबाज एंजेलो मैथ्यूज। तो यहाँ पर रिक्वायर रन रेट धीरे धीरे चौदह दशमलव सात नौ का हो चुका है। क्या इस ओवर की आखिरी गेंद में बड़ा शॉट लगा सकते हैं? एक बार फिर से एंजेलो मैथ्यूज को शॉर्ट पिच गेंद, इस बार पुल कर दिया गेंद को, गेंद जा रही है मिड विकेट बाउंड्री की तरफ, फील्डर मौजूद। एक ही रन से, एक ही एक रन से जो है एंजेलो मैथ्यूज धीरे धीरे आगे बढ़ रहे हैं। यहाँ पर ओवर की समाप्ति हो चुकी है। बात करें तेरह ओवर समाप्त हो चुके हैं, चौहत्तर रन सात विकेट नुकसान पर। करंट रन रेट पर नजर रखिएगा पाँच दशमलव छः नौ का, जहाँ पर रिक्वायर रन रेट था नौ का, यहाँ पर करंट रन रेट है पाँच का। तो ऐसी बल्लेबाजी अगर करेंगे तो एंजेलो मैथ्यूज तो काफ़ी बेटर रहेगा। बाकी अब डिपेंड करता है किस तरीके से खेला होवे, खेला नहीं यहाँ तो कोलंबो को जो है हराया होवे, गेम चल रहा है। अब देखते हैं आगे किस तरीके से गेम चलता है। लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को, जुड़ रही है हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live हिंदी के साथ। मुकाबला काफ़ी बढ़िया रहेगा। चलिए यहाँ पर मुकाबले में देखते हैं किस तरीके से गेम चलता है। आप सब लोग जुड़ रही है यहाँ से, मुकाबला जो है काफ़ी बढ़िया रहेगा। यहाँ पर बुढ़ापा का सहारा मैथ्यूज पर भाई क्या करें। चलिए अगली गेंद मैथ्यूज को ऑफ के बाहर ये गेंद थी महेश टीकासेना की, आउटसाइड एज लगा, गेंद गई सीधा थर्ड मैन की दिशा में, चौका मिलता हुआ महेश टीकासेना की इस गेंद पर एंजेलो मैथ्यूज के बल्ले से आता हुआ भाई चौका। अठहत्तर रन बन चुके हैं, सात विकेट नुकसान पर, तेरह दशमलव एक गेंद हो चुकी है। इकतालीस गेंदों में एक सौ एक रन चाहिए जीतने के लिए, रिक्वायर रन रेट चौदह दशमलव सात आठ का है। थोड़ा सा पटकी हुई गेंद थी, दूर करने की कोशिश थी, बल्ले का बाहरी किनारा लगा और स्लिप की दिशा से गेंद निकल गया। किस्मत का चौका भी कहेंगे इसको, क्योंकि किस्मत जो है वो आज एंजेलो मैथ्यूज के साथ है, क्योंकि एंजेलो मैथ्यूज ही आज अंत तक खेलेंगे, बाकी सब तो आउट हो जाएंगे यार। चलिए चलते हैं जरा अगली गेंद की तरफ। दूसरी गेंद एक बार एंजेलो मैथ्यूज का, इस बार थोड़ा सा ऑफ स्टंप की तरफ गेंद थी, शफल करके ऑफ स्टंप की तरफ आए हैं, गेंद को खेल दिया डीप मिड विकेट दिशा में चौके के लिए। एक और चौका यहाँ पर आता हुआ एंजेलो मैथ्यूज के बल्ले से, दो चौके, दो चौके यहाँ पर लगा दिए हैं। बयासी रन सात विकेट नुकसान पर स्कोर हो चुका है कोलंबो स्टार्स का। तो Angelo Mathews one man army की तरह एक छोर से टिके हुए हैं, क्योंकि दूसरे छोर से जो टिक रहा है उनको वो आउट करा देते हैं भाई, तो खुद टिके हुए हैं इसलिए खेल रहे हैं। दो चौके इस ओवर में आ चुके हैं, महेश टीकासेना कर रहे हैं गेंदबाजी। सामने है एंजेलो मैथ्यूज, तीसरी गेंद इस ओवर की, एंजेलो मैथ्यूज को पटकी हुई गेंद एक बार फिर से पुल करने गए थे, इनसाइड एज लगा, गेंद गई मिड विकेट दिशा में, एक रन तो मिल जाएगा इस गेंद पर। स्ट्राइक पे आ जाएंगे बैनी होवल। स्कोर हो चुका है यहाँ पर अब तिरासी रन सात विकेट नुकसान पर, तेरह दशमलव तीन गेंदें हो चुकी हैं यहाँ पर। यहाँ पर तीन तिरासी रन सात विकेट नुकसान पर स्कोर हो चुका है। अभी भी रिक्वायर रन रेट जो है वो बहुत ही पीछे है भैया, नौ रन आए हैं इस ओवर में। क्या है बैनी होवल एक बड़ा शॉट लगा सकते हैं, क्योंकि आपको पंद्रह रन प्रति ओवर के हिसाब से चलना है। पंद्रह रन प्रति ओवर के हिसाब से चलेंगे तभी कुछ हो पाएगा, क्योंकि आपको अब ऐसे शॉट जो है वो हर ओवर में लगाने पड़ेंगे। एक चौका आपको और चाहिए इस ओवर में रिक्वायर रन रेट के करीब पहुंचने के लिए। बैनी होवल को अगली गेंद महेश टीकासेना की बड़ा शॉट खेलने गए, मिस कर गए इस गेंद को बैनी होवल, कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद पर। तो चौथी गेंद जो है वो डॉट गेंद हो चुकी है, तिरासी रन सात विकेट नुकसान पर स्कोर हो चुका है कोलंबो स्टार्स का। यहाँ से बैनी होवल बल्ला घुमा रहे हैं, जी हाँ बल्ला घुमा रहे हैं, अगर लगी तो छक्का जाएगा, नहीं लगी तो कैच आउट हो जाएंगे, यहाँ पर ध्यान रखिएगा। चलिए अगली गेंद इस बार ओवर की पांचवी गेंद महेश टीका सेना की, अड़तीस गेंद में छियानवे रन चाहिए जीतने के लिए टीका टीका सेना की अगली गेंद ऑस्टम पे एक गेंद थी, ड्राइव लगाया है, गेंद जारी है कवर फील्डर के पास, एक रन मिल जाएगा इस गेंद पर। दस रन आ चुके हैं इस ओवर से, अब सैंतीस गेंदों में चाहिए छियानवे, जी नहीं पचानवे रन जीतने के लिए। सैंतीस गेंदे पचानवे रन चाहिए जीतने के लिए। क्या छक्का लगा देंगे इस गेंद पर, आखिरी गेंद पर क्या बड़ा शॉट खेलेंगे एंजिलो मैथ्यूज। दर्शक जो है वो काफ़ी खुश नजर आ रहे हैं एंजिलो मैथ्यूज की बल्लेबाजी को देखते हुए। क्राउड जो है वो झूम रहा है, बिल्कुल नाच रहा है एंजिलो मैथ्यूज की बल्लेबाजी देखने के देख, देखते देखते। चलिए अगले शॉर्ट पिच गेंद इस बार पुल कर दिया, गेंद को भेजा है डीप मिड विकेट दिशा में, मगर वहां पर फील्डर दौड़ के गेंद को फील्ड कर लेंगे। एक रन तो मिल जाएगा, जी हाँ दो रन मिल जाएंगे इस आखिरी गेंद पर। तो छत्तीस गेंदों में तिरानवे रन चाहिए जीतने के लिए, छत्तीस गेंदे तिरानवे रन जीत, जीतने के लिए चाहिए आपको। और रिक्वायर रन रेट हो चुका है पंद्रह दशमलव पाँच शून्य का। तो यहाँ से आपको अब हर ओवर में यहाँ पर पंद्रह दशमलव पाँच शून्य रन बनाने पड़ेंगे। मतलब आप समझ के चलिए कि हर ओवर में आपको सोलह रन तो मारने हैं। अब आपको कैलकुलेटिव रिस्क चाहिए। कैलकुलेटिव रिस्क मतलब कि आपको सोलह रन बटोरने हैं, तो आप पहली गेंद से ही आक्रामक रवैया अपनाना पड़ेगा। करंट रन रेट अगर थोड़ा सा सही होती, शायद थोड़े से रन और बने होते तो शायद रिक्वायर रन रेट थोड़ी कम होती। तो आखिरी के पाँच ओवर में अगर शायद यहाँ पर छः ओवर में बहत्तर रन चाहिए होते तो तब भी ठीक रहता, मगर यहाँ तिरानवे रन चाहिए, तो एक बड़ा ओवर चाहिए आपको बीस से बाईस रन का। तो कौन सा ओवर लगाएंगे वो देखना होगा। दुनित दुनित आए हैं गेंदबाजी करने के लिए यहाँ पर। अब देखते हैं दुनित किस तरीके से, नहीं जी यहाँ पर विजयकांत को, जी हाँ विजयकांत को बुलाया गया है गेंदबाजी करने के लिए। देखते हैं कौन करेगा गेंदबाजी। लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, एंजॉय करिए इस मुकाबले को। मुकाबला काफ़ी ख़राब चल रहा है कोलंबो स्टार्स के लिए। चलिए अगली गेंद यहाँ पर विजयकांत व्यासकांत को बुलाया गया है गेंदबाजी करने के लिए। पहली गेंद विजयकांत के सामने है, बैनी होवल कदमों का इस्तेमाल किया, सीधे बल्ले से खेल दिया डाउन द ग्राउंड. यहाँ पर गेंद जाती हुई गेंदबाज की दिशा से चार रन के लिए। यहाँ पर सीधा शॉट, बिल्कुल तीर के समान ये सीधा शॉट था, चौका मिलता हुआ इस गेंद पर बैनी होवेल को। तो अच्छा शॉट था बैनी होवेल का। ज़रूरत भी है भाई, ज़रूरत भी है ऐसे बड़े शॉटों की। अगर बड़े शॉट लगाएंगे तभी जो है वो कुछ आगे पहुंच पाएंगे। अब देखते हैं क्या करते हैं बैनी होवल, क्या इस ओवर को बड़ा बना पाएंगे? बीस से बाईस रन बटोर सकते हैं क्या इस ओवर में? कदमों का इस्तेमाल करके चौका बटोरा ज़रूर है यहाँ पर। स्कोर धीरे धीरे जो है वो आगे की तरफ बढ़ता हुआ जा रहा है। अब कोलंबो स्टार्स का नब्बे रन सात विकेट नुकसान पर। अगली गेंद इस बार, अगली गेंद यहाँ पर विजयकांत की और सामने बैनी होवल एक बार फिर से कदमों का इस्तेमाल किया, हाथ से गेंद लगी है और गेंद निकल जाएगी बाउंड्री के बाहर चार रन के लिए। इस बार लॉन्ग ऑफ की दिशा में इतना तेज शॉट था, विजयकांत ने गेंद को रोकने के लिए हाथ जरूर बढ़ाया था, मगर हाथ से गेंद लगने के बावजूद भी बाउंड्री की तरफ तेजी से निकली है और एक और चौका यहाँ पर बैनी होवल्स के बैनी होवल के बल्ले से दो लगातार दो बैक टू बैक चौके इस ओवर में आ चुके हैं। स्कोर बढ़ता हुआ, स्कोर बढ़ता हुआ चौरानवे रन सात विकेट नुकसान पर। बैनी होवल कदमों का इस्तेमाल कर रहे हैं, आठ रन बटोर चुके हैं इन दो गेंदों के अंदर। उंगली पे गेंद लगी है काफी तेज यहाँ पर विजयकांत, क्योंकि जितना तेज शॉट खेला है काफी तेज शॉट खेल रहे हैं यहाँ पर बेनी होवल। थोड़ा सा अगर इस ओवर को बड़ा बना सके, क्योंकि आठ रन आ चुके हैं, आप चाहेंगे कि इस ओवर में कम से कम बीस रन तो बटोरे जाएं। अब आठ रन आ चुके हैं, चार गेंदें बची हैं इस ओवर की, विजयकांत के ओवर की। अगली गेंद सामने मौजूद बल्लेबाज बेनी होवल। बेनी होवल को तीसरी गेंद एक बार फिर से सीधा बल्ले से खेला है शॉट को लॉन्ग ऑफ की दिशा में एक और मिसफील्ड हुई, वहां पर चौका मिल गया। जी हाँ, एक और चौका इस ओवर में आता हुआ, तीन बैक टू बैक चौके यहां पर आते हुए बारह रन बटोर लिए। जी हाँ, बारह रन बटोर लिए इस ओवर में। स्कोर पहुंचता हुआ अट्ठानवे रन सात विकेट नुकसान पर कोलंबो स्टार का स्कोर है। बेनी होवल अपने आक्रामक तेवर जो है वो दिखाते नजर आ रहे हैं बल्ले के साथ। अगर ऐसे शॉट लगा सकते हैं तो यहां से गेम को बना भी सकते हैं अपनी टीम के लिए। बस एक छोर से ऐसे शॉट जो है लगाने पड़ेंगे एंजेलो मैथ्यूज को भी। तीन चौके इस ओवर में आ चुके हैं, बारह रन आ चुके हैं इस ओवर से। अभी भी तीन गेंदें बची हैं, इस ओवर को बड़ा करना होगा जिससे रिक्वायर रन रेट थोड़ा सा थोड़ा सा खिसक के जो है नीचे की तरफ आएगी। अगली गेंद बैनी हॉल के शॉर्ट पिच गेंद एक बार फिर से सीधे बल्ले से खेला जरूर है, मिड ऑफ पे फील्डर ने गेंद को फील्ड कर लिया है, एक रन मिलेगा, एक रन मिलेगा, बिल्कुल फाइन। यहाँ पर मिड ऑफ रखा, मिड ऑन रखा हुआ है बैनी होवेल के लिए, सीधा शॉट खेलना पसंद करते हैं और चौका नहीं, इस बार सिंगल मिलेगा। तेरह रन आ चुके हैं इस ओवर में। अगर बात की जाए स्कोर की तो निन्यानवे रन बन चुके हैं, सात विकेट नुकसान पर। चौदह दशमलव चार गेंदवा, चौदह दशमलव चार ओवर का खेल हो चुका है समाप्त, बाईस गेंद बचाइए अस्सी रन। एक बार फिर से एंजेलो मैथ्यूज को ये गेंद सीधे बल्ले से खेला है, इस बार लॉन्ग ऑन की दिशा में एक रन, एक रन यहाँ पर मिलता हुआ इस गेंद पर। स्ट्राइक पे आ गए हैं बैनी होवल। चौदह रन हो चुके हैं इस ओवर से, एक बड़ा शॉट और चाहेंगे। रिक्वायर रन रेट को अगर कम करना है तो एक बड़ा शॉट और लगाना होगा, तो क्या लगा पाएंगे यहाँ पर इस गेंद पर बैनी होवल? विजयकांत का ये ओवर थोड़ा सा महंगा हो चुका है, चौदह रन आ चुके हैं इस ओवर से। चैनल को सब्सक्राइब करिए, स्ट्रीम को लाइक करिए आप सब लोग। अगली गेंद बैनी होवल को शॉर्ट पिच गेंद, बार बल्ले को पुल किया है इस गेंद को, गेंद को भेजा है डीप मिड विकेट दिशा में चार रन के लिए एक और चौका, एक और चौका इस ओवर में आता हुआ, चौथा चौका इस ओवर में आया है। इस ओवर की अगर बात की जाए तो इस ओवर में आया टोटल अट्ठारह रन, एक अच्छा ओवर यहां पर आता हुआ कोलंबो स्टार्स के लिए। तो स्कोर हो चुका है एक सौ चार रन सात विकेट नुकसान पर। अभी भी तीस गेंदों में पचहत्तर रन चाहिए जीतने के लिए, पंद्रह रन प्रति ओवर के हिसाब से बनाने हैं। अगर हम टी ट्वेंटी की बात करें तो टी ट्वेंटी में हमने कई बार देखा है कि पंद्रह रन प्रति ओवर बनाते हुए टीमों को, मगर यहाँ पर प्रॉब्लम की बात यह है कि विकेट जो है वो सात गिरे हुए कोलंबो स्टार्स के, सेट बल्लेबाज है नहीं, एंजेलो मैथ्यूज है, मगर एंजेलो मैथ्यूज क्या उस तरीके की बल्लेबाजी कर सकते हैं जिस तरीके से बेनी होवेल ने खेला है? आपको चौके छक्के चाहिए, अब हर ओवर में आपको दो या तीन बड़े शॉट चाहिए होंगे। अगर मैच को क्लोज लेके जाना है, अगर मैच को आगे लेके जाना है तो क्या ले जा पाएंगे? क्या बैनी होवल और एंजेलो मैथ्यूज इस मुकाबले को अंत ओवर तक लेके जाएंगे? अगर अंत ओवर में पंद्रह रन चाहिए हो या यूं कहें अठारह रन चाहिए हो तो शायद आप चांस ले सकते हैं, मगर यहां से आपको आ, कम से कम जो है आ, जो पिछले अगले चार अगले पांच ओवर हैं इनमें हर गेंद पर बल्ला घुमाना पड़ेगा। चलिए यहाँ पर अब गेंदबाजी करने के लिए बुलाया गया है यहाँ पर नए गेंदबाज आ चुके हैं गेंदबाजी करने के लिए। जिस तरीके से बैनी होवल ने शॉट खेले हैं देखकर अच्छा लगा है। कदमों का इस्तेमाल करके बिल्कुल तेज शॉट खेलते हैं, सीधे बल्ले से खेलते हैं। अच्छी सोच ये है कि सीधे बल्ले से खेल रहे हैं यहाँ पर। चलिए अगली गेंद, अब तिसारा परेरा गेंदबाजी करने आया। स्लोअर वन गेंद थी, पटकी हुई गेंद, पुल कर दिया गेंद को, गेंद जा रही है मिड विकेट दिशा में, एक रन मिलेगा इस गेंद पर। स्ट्राइक पे आ जाएंगे बैनी होवल। बैनी होवल आएंगे स्ट्राइक पर। स्कोर हो चुका है 105 रन, सात विकेट नुकसान पर। पंद्रह दशमलव एक गेंद हो चुकी है, उनतीस गेंद है, चौहत्तर रन चाहिए जीतने के लिए। अब चौहत्तर रन छोड़िए, बस आपको ये गिनना है कि हर ओवर में आपको पंद्रह रन बनाने हैं। तो यहाँ से पहली गेंद पर एक रन आ चुका है, अब चौदह रन और चाहिए आपको। तिसारा परेरा स्लोअर वन गेंदबाजी का इस्तेमाल बहुत करते हैं, तो तैयार रहेंगे बैकफुट पे। यहाँ पर बेनी होवल को अगले गेंद स्लोअर वन गेंद सीधे बल्ले से खेल दिया गेंद को लॉन्ग ऑफ की दिशा में छह रन के लिए। यहाँ पर देखना होगा लाइन पे टप्पा खाया है या फिर लाइन से पहले टप्पा खाया है यहाँ पर। जी हाँ, यहाँ पर छक्का बटोरा है जी, छह रन दे दिए हैं। पहली दो गेंदों में सात रन आ चुके हैं, तो अगली तीन गेंदों में आपको कम से कम यहाँ पर चाहिए आठ रन। अगली चार गेंदों, माफ करिए, अगली चार गेंदों में आठ रन चाहिए। बैनी होवल यहाँ से थोड़ा सा अपने कप्तान के विश्वास पे जो है खरे उतरते नजर आ रहे हैं। एक बार देखना होगा। जी हाँ, रोप पे टप्पा खाया है, छक्का है कि चौका देखना होगा। अंपायर ने छक्का दे दिया, उसे एक बार चेक जरूर कर रहे हैं। थर्ड अंपायर बैनी होवल अपनी ताकत का पूरा प्रयोग कर रहे हैं और बैकफुट में तैयार हैं यहाँ पर खेलने। अगली गेंद पर फिर से स्लो गेंद पर फिर से बल्ला घुमाया है। इस बार डीप मिड विकेट दिशा में फील्डर गेंद को फील्ड कर लेंगे। एक मिलेंगे कि दो, जी हाँ, एक रन से संतुष्ट होंगे यहाँ पर। इस ओवर की अगर बात की जाए तो तीन गेंदों में आठ रन आ चुके हैं। क्या एंजेलो मैथ्यूज एक बाउंड्री इस ओवर में और बटोर सकते हैं? एक क्या दो बटोर लेंगे तो शायद सोने पर सुहागा हो जाएगा यहाँ पर इस ओवर के लिए। तो क्या एक और बाउंड्री बटोर पाएंगे, देखते हैं यहाँ पर। चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, स्ट्रीम को लाइक करते रहिए। स्कोर की अगर बात की जाए तो स्कोर धीरे धीरे आगे की तरफ बढ़ रहा है। एक सौ बारह रन बन चुके हैं यहाँ पर, सात विकेट नुकसान पर। अभी भी सत्ताईस गेंदें बची हैं। मैथ्यूज अगली गेंद स्लोअर वन गेंद थी, पुल कर दिया गेंद को, गेंद हवा में है, क्या बाउंड्री होगी? जी हाँ, इस बार स्क्वायर लेग बाउंड्री की तरफ छह रन के लिए। यहां से इस बार थोड़ा सा अब एंजेलो मैथ्यूज ने जिम्मेदारी ली है बड़ा शॉट खेलने के लिए, छक्का बटोरा है इस गेंद पर और स्कोर धीरे धीरे आगे की तरफ बढ़ता हुआ लगता हुआ लगता है कि कोलंबो का जो शेर था वो जाग गया है। यहाँ पर एंजेलो मैथ्यूज जिस तरीके से खेला है इस शॉट को, मजा आया देखकर। इस ओवर की अगर बात की जाए तो इस ओवर में अभी तक चौदह रन आ चुके हैं चार गेंदों के अंदर। अच्छी बल्लेबाजी, चार गेंदों में चौदह चौदह रन आए हैं, छब्बीस गेंदों में इकसठ रन चाहिए जीतने के लिए। तो क्या एक और क्या एक और इन दो गेंदों में दो पड़े प्रहार हो सकते हैं। ये इस ओवर को बड़ा बनाना होगा। पिछले ओवर में भी काफी रन आए थे, इस ओवर में भी बड़ा बनाना होगा इस ओवर को। अगली गेंद तीसरा बॉल का शॉर्ट पिच गेंद फिर से पुल कर दिया गेंद को, गेंद जा रही है मिड विकेट बाउंड्री की तरफ, फील्डर से मिस फील्ड हुई है। यहाँ पे फील्डर का सर जाके जमीन पर लगा जरूर है, मगर दो रन मिल जाएंगे। जी आप ड्यू फैक्टर, जो जिस ड्यू फैक्टर की हम बात कर रहे थे वो ड्यू फैक्टर अब फील्डिंग में नजर आ रहा है, क्योंकि फील्डर दौड़ रहे हैं, उनके पैर जो है वो स्लिप कर रहे हैं यहाँ पर, और यहाँ पर गेंदबाजी करना भी काफ़ी मुश्किल हो रहा है। तो यहाँ से चाहिए अब जो है पच्चीस गेंदों में उनसठ रन जीतने के लिए। अभी भी यहाँ पर आ, इस ओवर की आखिरी गेंद बची हुई है, छक्का लगा दीजिए, लगा दीजिए एक छक्का, क्योंकि यहाँ से हमने देखा है अगर ये ओवर बड़ा होता है तो शायद आख अब बची हुई चौबीस गेंदों में शायद अब यहाँ पर स्कोर जो है वो कम रह जाएगा। यूं कहें कि पचास रन अगर चार ओवर में शायद बन सकते हैं। चलिए अगली गेंद में उसके पटकी हुई गेंद बार फिर से पुल कर दिया गेंद को, इस बार मिड विकेट फील्डर से जस्ट आगे ये गेंद गिरी है और चौका हो जाएगा। जी हाँ, यहां से अब कोलंबो का सोया हुआ शेर जाग चुका है। एंजेलो मैथ्यूज, क्या बल्लेबाजी करी है एंजेलो मैथ्यूज ने यहाँ पर, चौका बटोरा इस गेंद पर। ये एक महत्वपूर्ण ओवर, महंगा ओवर आता हुआ यहां से। और इस बात करें यहां पर स्कोर की तो स्कोर आगे बढ़ रहा है, चौबीस गेंदों में पचपन रन चाहिए जीतने के लिए। क्या यहां से एंजेलो मैथ्यूज अपनी टीम के लिए वो कारनामा करके दिखा सकते हैं? क्योंकि डब्बा खुल गया है, डब्बा खुल चुका है यहाँ पर, काफी लोग जो है खुश भी है, एंट्री एग्जिट हो चुकी है। क्या ये एक बहुत बड़ा जैकपॉट हो सकता है क्या? क्योंकि ऐसा लग रहा था कि यहाँ पर शेर जो है वो सोया हुआ है एंजेलो मैथ्यूज, मगर यहाँ पर जाग गए। शायद बैनी होवल के जो वो चौके जो है उनके सर के ऊपर से जो निकले थे गेंदे, उन्होंने उस गेंदों ने उनको दबा जो है जगा दिया है यहाँ पर एंजेलो मैथ्यूज को। देखिए अभी भी गेम दूर नहीं है, चौबीस गेंदों में पचपन रन चाहिए जीतने के लिए। अगर अगले ओवर में भी पंद्रह रन आ जाते हैं तो आखिरी के तीन ओवर में चालीस रन बनाना आसान हो आसान हो जाएगा, क्योंकि ड्यू फैक्टर बहुत ज्यादा है। फील्डर जो है अगर आपको गेम में गेंद डालेंगे तो फील्डर के पास मौका नहीं होगा गेंद पकड़ने के लिए। यहाँ पर मजा आ रहा है जी, मजा आ रहा है, जिता दीजिए कोलंबो को, मैं तो कह रहा हूँ जिता दीजिए, एक सुपर डुपर हिट मुकाबला हो जाएगा। यहाँ से जो पिछले दो ओवर में इंटेंट दिखा है बैनी होवल और एंजेलो मैथ्यूज का, वो काफी बेटर दिखा हुआ है। बात करें यहाँ पर स्कोर के तो काफी अच्छा रहा है। आप सब तब तक जो है Deltin 7 ऐप पे जो है आईडी क्रिएट कर लीजिए, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, लाइसेंस में पिन, पिन कर दिया, उस लिंक को क्लिक करके आईडी क्रिएट करिए, खेलिए और जीतिए Deltin 7 ऐप पे, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, लाइसेंस में पिन कर रखा है, आईडी क्रिएट करिए, खेलिए और जीतिए। अगर बात करें पिछले पिछले दो ओवर को आप देखेंगे, दो कहीं तीन ओवर को देखिए, पिछले तीन ओवर को देखिएगा आप तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका ओवर टाइमलाइन में पहले ओवर में अगर बात करें यहाँ पर तो कम से कम जो है सोलह रन आए थे, सोलह रन आए थे उस ओवर में। पिछले ओवर में चार चौके लगाए बेनी होल ने, अट्ठारह रन उस ओवर में आए और इस ओवर में भी दो छक्के एक चौका, सोलह प्लस तीन उन्नीस, अठारह तो बीस रन आए हैं इस ओवर में। यहाँ पर भी बीस रन बटोरे हैं इस ओवर में। तो अभी भी चौबीस गेंदों में पचपन रन चाहिए जीतने के लिए। रिक्वायर रन रेट देखिएगा सोलह से तेरह दशमलव सात पांच तक आ चुका है। तो यहाँ से अब लग रहा है थोड़ा सा इंटेंट दिख रहा है कोलंबो स्टार का। स्टडी टाइम आउट हुआ है, टाइम आउट के बाद अब देखना होगा क्या बेनी होवल और एंजेलो मैथ्यूज दोनों जो है इस तरीके से खेलेंगे, क्योंकि एंजेलो मैथ्यूज को देख रहे थे जब पंद्रह गेंदें खेली थी, रन नहीं बनाए थे, मगर अब थोड़ा सा एंजेलो मैथ्यूज का बैट फ्लो जो है वो अच्छा लग रहा है, बॉडी लैंग्वेज जो है वो काफ़ी अच्छी लग रही है। तो यहाँ से मुश्किल नहीं होगी। प्राइवेट भाई जुड़ चुके हैं। मिश्रा जी आ, मैंने एग्जिट ले लिया है भाई। अरे यार एग्जिट क्यों ले लेते हैं यार आप? ये प्राइवेट भाई ऐसी एग्जिट एंट्री लेते रहोगे तो काम बनेगा कैसे? यहाँ से मैं कह रहा था बार बार कि भाई एक पार्टनरशिप चाहिए, एक पार्टनरशिप चाहिए, पार्टनरशिप बना ही नहीं रहे थे। अब देखिए ड्यू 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 का फायदा अब होगा, क्योंकि गेंद जो है वो गीली हो चुकी है, पकड़ना आसान नहीं होगा यहाँ पर।
उम्मीद है यही है कि आखिरी के आखिरी ओवर तक जाए यार, आखिरी गेंद तक ये गेम जाएगा तो काफ़ी बेटर रहेगा। अब क्या आखिरी आखिरी ओवर तक पहुंचा पाएंगे इस गेम को एंजेलो मैथ्यूज या बैनी होवल? स्ट्राइक पे बैनी होवल है। अगर इस ओवर में, मतलब ये मान के चलिए सत्रहवां ओवर जो है बहुत अहम रहेगा, सत्रहवां और अठारहवां ओवर बहुत अहम रहेगा। अगर इन दो ओवरों में तीस रन जोड़ लेते तो आखिरी के दो ओवर पच्चीस रन चाहिए होंगे, तो टारगेट करना होगा आपको हर गेंद पर जिस तरीके से आप मोमेंटम को लेके चलें उसी तरीके से बल्लेबाजी करनी होगी। सामने मौजूद है बल्लेबाज यहाँ पर बैनी होवल, दस गेंदें खेली हैं, छब्बीस रन बनाए हैं। अब गेंदबाजी करने के लिए बुलाया गया है महेश टिकासेना को। महेश टिकसेना जो है वो गेंदबाजी करने आए हैं। उनके स्पेल का ये आखिरी ओवर है, ड्यू पड़ रही है, जी हाँ काफ़ी ड्यू पड़ रही है, ग्राउंड थोड़ा सा गीला हो चुका है यहाँ पर। अब जो है थोड़ी सी मुश्किलें होंगी गेंदबाज के लिए, खासकर महेश टिकासेना के लिए भी गेंद पकड़ना आसान नहीं होगा उनके लिए भी। बैनी होवल है स्ट्राइक पर, सामने है बैनी होवल, एक बार फिर से पटकी हुई गेंद थी, सीधे बल्ले से ड्राइव किया इस गेंद को, गेंद गई है लॉन्ग ऑफ की दिशा में, एक रन तो मिल जाएगा इस गेंद पर। स्ट्राइक पे आ जाएंगे एंजेलो मैथ्यूज। अगर इस ओवर में चौदह रन भी बटोर ले तो कोई दिक्कत की बात नहीं रहेगी, क्योंकि आपको आप एक सीनियर गेंदबाज, एक एक्सपीरियंस गेंदबाज के सामने चौदह रन भी बटोर ले तो ठीक रहेगा, क्योंकि आखिरी के तीन ओवर आप टारगेट कर सकते हैं, फिर किसी भी एक गेंदबाज को टारगेट करके जो है उस ओवर उस ओवर को बड़ा बना सकते हैं। सामने है एंजेलो मैथ्यूज, इनका अंत तक खेलना अब जरूरी हो गया है। कोलंबो स्टार के लिए एंजेलो मैथ्यूज का अंत तक खेलना बहुत जरूरी हो गया है। महेश टिकसेना के ओवर की अगली गेंद सामने Angelo Mathews, low full toss ये गेंद थी, कलाइयों के सहारे खेल दिया, डीप मिड विकेट दिशा में फील्डर मौजूद है, वहां पर एक ही रन मिलेगा। दो दो रन आ चुके हैं इस ओवर में दो गेंदों के अंदर। यहां से बाईस गेंदों में चाहिए तिरपन रन जीतने के लिए। कम से कम आप चाहेंगे कि दो बाउंड्री या एक बाउंड्री तो इस ओवर में बटोरा जाए यहाँ पर, तो क्या बटोर पाएंगे देखना होगा। बैनी होवल है स्ट्राइक पर, महेश टिकसेना रुमाल से, बिल्कुल रुमाल से गेंद को पोंछ रहे हैं, सुखा रहे हैं गेंद को। चलिए अगली गेंद, तीसरी गेंद महेश टिकसेना के ओवर की पटकी भी गेंद, बैनी होवल को इनसाइड एज लगा है, गेंद जा रही है स्क्वायर लेग की दिशा में, बाउंड्री फील्डर मौजूद, एक सिंगल और मिलता हुआ यहाँ पर, एक सिंगल और आता हुआ यहाँ पर बैनी होवल के बल्ले से। तीन गेंदें इस ओवर की हो चुकी है, तीन सिंगल, तीन रन आए इस ओवर में, इक्कीस गेंदे बावन रन चाहिए जीतने के लिए। हमने देखा है अट्ठारह गेंदों में पचास रन बनते हुए, तो अभी भी कोलंबो के फैंस जो है दिल थाम के बैठिएगा, अगर एक आध बाउंड्री इस ओवर में आती है तो आप टारगेट कर सकते हैं कि महेश टिकसेना एक चालाक गेंदबाज है, एक्सपीरियंस गेंदबाज है, उनके सामने आसानी आसान नहीं है शॉट लगाना उनकी गेंदबाजी के ऊपर। हाँ, यहाँ पर एंजेलो मैथ्यूज स्ट्राइक पर, महेश टिकसेना अगली गेंद बार सीधा बल्ले से खेल दिया गेंदबाज के सर के ऊपर से, वन बाउंस इस बार लॉन्ग ऑफ का फील्डर जो है वो फाइन खड़ा हुआ है। शोएब मलिक थे फील्डर, वहां पर एक ही रन मिलेगा इस गेंद पर। तो चार सिंगल इस ओवर में आए अभी तक, बीस गेंदों में चाहिए इक्यावन रन, एक छक्का चाहिए होगा इस ओवर में, क्योंकि आपको चौदह रन चाहिए प्रति ओवर बनाने के लिए और चार ही रन आए इस ओवर से। क्या कुछ कमाल करके दिखाएंगे यहाँ पर बैनी होवेल। अगली गेंद बैनी होवेल को यहाँ पर महेश टिकसेना की दो गेंदें बची हैं इस ओवर की। ये सत्रहवा ये ओवर है, प्रेशर जो है वो अब कोलंबो स्टार्स के ऊपर ही है। चलिए अगली गेंद महेश टिकसेना की फुल की गेंद सीधे बल्ले से खेल दिया। इस गेंद को थोड़ी सी यॉर्कर लेंथ गेंद थी, गेंद को खेल दिया लॉन्ग ऑन की दिशा में। एक सिंगल और आता हुआ, पांच सिंगल आए हैं इस ओवर में। उन्नीस गेंदे पचास रन चाहिए जीतने के लिए, उन्नीस गेंदे पचास रन चाहिए जीतने के लिए। इस ओवर में महेश टिकसेना ने जो है कोई भी मौका नहीं दिया है अब बल्लेबाज को बड़ा शॉट खेलने के लिए, क्योंकि गेंदबाजी इतनी अच्छी करी है। सामने मौजूद है एंजेलो मैथ्यूज, आखिरी गेंद है इस ओवर की। रुमाल से बार बार गेंद को पोंछ रहे हैं। यहाँ पर ड्यू फैक्टर जो है वो काफ़ी आ रहा है, ड्यू काफ़ी गिर रही है। यहाँ पर कुछ बात हो रही है शायद, यहाँ पर जो है कुछ हुआ है शायद, तो गेम थोड़ा रुका है। उन्नीस गेंदों में पचास रन चाहिए जीतने के लिए। महेश टिकसेना ओवर की आखिरी गेंद लेकर चल रहे हैं, सत्रह ओवर की आखिरी गेंद। सामने एंजेलो मैथ्यूज फुलन की गेंद, इस गेंद को खेल दिया डीप मिड विकेट दिशा में, गेंद जा रही है बाउंड्री की तरफ, डाइव लगाया है, गेंद को रोक नहीं पाएंगे, गेंद को रोक नहीं पाएंगे, चौका मिल जाएगा इस ओवर की आखिरी गेंद पर। तो नौ रन आए इस ओवर से, अट्ठारह गेंदे छियालीस रन चाहिए जीतने के लिए। पंद्रह रन प्रति ओवर के हिसाब से ही रन चाहिए आपको अभी भी। क्या ये अट्ठारहवां ओवर, अट्ठारहवां ओवर बहुत अहम रहेगा। अगर अट्ठारहवें ओवर में बीस से बाईस रन जोड़ लिए जाएं तो आखिरी दो ओवर में जो है रन कम रह जाएंगे। तो यहां से गेम जो है वो आखिरी कुछ ओवर्स की तरफ बढ़ता हुआ, अट्ठारह गेंदें बची हैं इस पारी की। अट्ठारह गेंदों में आपको यहाँ पर छियालीस रन चाहिए जीतने के लिए। एक मोमेंटम सा बनाया है यहाँ पर, मोमेंटम को शिफ्ट किया है बैनी होवेल और एंजेलो मैथ्यूज ने। अब यहाँ से दुआएं करिए कि एंजेलो मैथ्यूज जो है वो आखिरी गेंद तक क्रीज पर टिके रहे और मैच को फिनिश करें, क्योंकि यहाँ से आपको बड़ा ओवर चाहिए जी। यहाँ से आपको बड़ा ओवर चाहिए, एक बड़ा ओवर पंद्रह से बीस, अब सत्रह अठारह रन का एक ओवर चाहिए होगा। क्या वो अट्ठारहवां होगा या वो या अठारहवां ओवर होना चाहिए मेरे हिसाब से तो, क्योंकि अगर अठारहवां ओवर में भी नौ आठ रन आए तो प्रेशर जो है वो फिर से जो है कोलंबो के ऊपर होगा। देखिए कोलंबो के कोलंबो के पास पहले ही हार मान चुके थे, ये तो एक मोमेंटम शिफ्ट किया है, तो कोलंबो को थोड़ा सा अब खुल के खेलना चाहिए। अट्ठाईस गेंदों में उनचास रन बनाकर खेल रहे हैं एंजेलो मैथ्यूज, उनका साथ दे रहे हैं बैनी होवेल। और बैनी होवेल को मैं कह रहा था कि बल्लेबाजी अच्छी कर लेते हैं, पता नहीं क्यों कोलंबो उनको नीचे की तरफ रखती है, मगर आज नीचे आके भी अपने कप्तान पे भरोसे पे बिल्कुल खरे उतरे हैं। तेरह गेंदों में उनतीस रन बना चुके हैं बैनी होवेल। अब यहाँ पर जेम्स फुलर, देखिए ध्यान रखिएगा, इस अट्ठारह गेंदों में से बारह गेंदें जेम्स फुलर कराएंगे। यहाँ पर आप देख लीजिएगा अट्ठारहवां और बीसवां ओवर जेम्स फुलर कराएंगे यहाँ पर। तो अब यहाँ पर अठारहवें ओवर की पहली गेंद स्ट्राइक पे मौजूद है बैनी होवल। क्या बैनी होवल के इस ओवर को बड़ा कर सकते हैं क्या यहाँ पर, माफ करिए, यहाँ पर जेम्स फुलर के ओवर को बड़ा कर सकते हैं क्या? एक बार फिर से स्लोअर बाउंसर ये गेंद थी, पुल कर दिया गेंद को, गेंद जा रही है यहाँ पर, यहाँ पर मिड विकेट दिशा में एक रन मिलता हुआ बैनी होवल को इस गेंद पर। सत्रह गेंदे पैंतालीस रन चाहिए जीतने के लिए।
सत्रह गेंदे पैंतालीस रन चाहिए जीतने के लिए। स्ट्राइक पे है एंजेलो मैथ्यूज। यूं कहें कि अब पैंतालीस की बात करो तो सात छक्के लगाने हैं बस, सात छक्के, दो छक्के इसमें लगा दीजिए, तीन छक्के लगा दीजिए, इसमें मजा आ जाएगा गेम में। तो चलिए चल देखते हैं क्या करते हैं एंजेलो मैथ्यूज। अभी भी सत्रह गेंदें बची हुई हैं, आपको पैंतालीस रन चाहिए जीतने के लिए। पंद्रह रन प्रति ओवर के हिसाब से आपको पंद्रह रन जोड़ने हैं। बेनी होवल बकरिया यहाँ पर अगली गेंद एक बार फिर से थोड़ा सा शॉर्ट पिच गेंद थी ये, उसको खेलने जा रहे थे ऑफ स्टंप की तरफ, मिस कर गए इस गेंद को एंजेलो मैथ्यूज। तो स्कोर अभी भी एक सौ चौंतीस रन सात विकेट नुकसान पर, सत्रह दशमलव दो गेंदें हो चुकी हैं, सत्रह दशमलव दो गेंदें हो चुकी हैं यहाँ पर। सोलह गेंदों में पैंतालीस रन चाहिए जीतने के लिए। इस ओवर में पंद्रह रन चाहिए, मगर अभी तक सिर्फ एक रन आया है इस ओवर में। चार गेंदें बची हैं, चार गेंदें बची हैं। सामने मौजूद हैं एंजेलो मैथ्यूज। तीसरी गेंद जेम्स फुलर की, सामने है एंजेलो मैथ्यूज। एक बार फिर से पटकी हुई गेंद, एक बार फिर से सीधे बल्ले से खेला है, गेंद जा रही है मिड ऑन की तरफ, एक रन मिलेगा इस गेंद पर। और अब चाहिए सिर्फ और सिर्फ पंद्रह गेंदों में चवालीस रन। तो यहाँ से मुकाबला अब फिर से जाफना के हाथ, जाफना किंग्स के हाथ में आ चुका है। दो सौ दो रन आए हैं इस ओवर में, दो रन आए हैं इन तीन गेंदों के अंदर। स्कोर हो चुका है एक सौ पैंतीस रन सात विकेट नुकसान पर। पंद्रह गेंदों में चाहिए चवालीस रन जीतने के लिए। दो बड़े शॉट, कम से कम तीनों गेंदों पे आपको तीन बाउंड्री चाहिए होगी, क्योंकि आप चाहेंगे कि पंद्रह रन तो इस ओवर में आए, मगर सिर्फ आए हैं सिर्फ दो रन अभी तक। चलिए बेनी होल है स्ट्राइक पर। अगली गेंद इस बार चौथी गेंद जेम्स फुलर के इस ओवर की चौथी गेंद, सामने मौजूद बेनी होवल एक बार फिर से ऑफ स्टंप के बाहर ये गेंद कट करा है, गेंद जा रही है सीधा यहाँ पर जो है कवर फील्डर के ऊपर से एक रन के लिए दो रन मिल जाएंगे। जी हाँ, दो रन मिल जाएंगे इस गेंद पर। इस दो रन के साथ स्कोर पहुंचता हुआ एक सौ सैंतीस रन सात विकेट नुकसान पर। चार गेंदें हो गई इस ओवर की। चौदह गेंदों में चाहिए बयालीस रन जीतने के लिए। चौदह गेंदें बयालीस रन चाहिए जीतने के लिए। इन दो गेंदों में दो बाउंड्रीज तो आपको लगानी ही पड़ेगी, दो बाउंड्रीज आपको लगानी ही पड़ेगी यहाँ पर। तो क्या लगाने में कामयाब रहेंगे बेनी होवल। स्कोर हो चुका है एक सौ सैंतीस रन सात विकेट नुकसान पर। सत्रह दशमलव चार ओवर खेल चुका समाप्त। जेम्स फुलर के ओवर की अगली गेंद फिर से शॉर्ट पिच गेंद, एक बार फिर से स्लोअर वन गेंद थी, ये मिस कर गए पूरी तरीके से इस गेंद को बेनी होवल। डॉट गेंद पूरी तरीके से मिस कर गए इस गेंद को। यहाँ पर मुकाबले में क्या करते हैं, क्या करें यहाँ पर। मैंने बैंक से एक लोन लोन लिया, अरे लेकर के कोई बात नहीं प्राइवेट भाई, कोई बात नहीं, आराम से एंजॉय करिए यार। वैसे टीम हमारी जाफना किंग्स थी, वैसे तो बैठे हुए थे आराम से एंजॉय कर रहे थे गेम को, मगर यहाँ पर एक मोमेंटम बनाया था, मगर उसके बाद फिर से वही ट्रैक पे आ चुकी है अब कोलंबो कोलंबो की टीम, क्योंकि तेरह गेंदों में बयालीस रन चाहिए जीतने के लिए। इस गेंद पर बड़ा शॉट चाहिए। चलिए अगली गेंद फिर से ऑफ स्टंप के बाहर ये गेंद थी, ड्राइव लगाया इस गेंद को कवर की दिशा में, चौका जाता हुआ। तो अब चाहिए बारह गेंदे अड़तीस रन। जी हाँ, बारह गेंदे अड़तीस रन चाहिए जीतने के लिए, उन्नीस रन प्रति ओवर।
उन्नीस रन प्रति ओवर चाहिए। अभी भी मार्केट समझ रही है कि बन सकता है। एंजेलो मैथ्यूज जब तक खड़े रहेंगे, लगता है मार्केट को पता रहेगा कि भाई एंजेलो मैथ्यूज हैं तो कुछ भी कर सकते हैं। यहाँ पर आप उन्नीसवें ओवर में कम से कम आपको, अगर आखिरी ओवर में कम रन छोड़ने हैं तो उन्नीसवें ओवर में कम से कम आपको बीस से बाईस रन बटोरने होंगे। बीस से बाईस रन बटोरने होंगे और आपको दोनों ओवरों में रन चाहिए होंगे। अभी तक जेम्स फुलर ने ये ओवर अच्छा किया है, बीसवां ओवर भी जेम्स फुलर करेंगे, मगर उन्नीसवें ओवर में कितने रन बनेंगे वो डिपेंड करता है गेंदबाजी के ऊपर, किसे देंगे ओवर। यहाँ पर अशिता अशिता फर्नांडो गेंदबाजी करने आएंगे या फिर तिसारा परेरा जो है वो खुद गेंदबाजी करेंगे। अब देखते हैं, मेरे हिसाब से अशिता अशिता के साथ जाएंगे क्योंकि उन्होंने तीन ओवर किए हैं, पंद्रह रन दिए, एक विकेट चटकाया है। क्या इस ओवर को बड़ा कर सकते हैं? चौबीस पच्चीस रन का ओवर आ सकता है ये, चौबीस पच्चीस रन का ओवर होगा तभी आखिरी ओवर में आपके पास प्रेशर जो है वो कम होगा, अगर क्योंकि यहाँ से आपको उन्नीस रन तो चाहिए इस ओवर में। चलिए चलते हैं ज़रा अगले गेंद की तरफ। यहाँ पर जी हाँ, आशिता के साथ गए हैं, आशिता गेंदबाजी करने आए हैं, आशिता फर्नांडो करेंगे गेंदबाजी। एंजेलो मैथ्यूज होंगे स्ट्राइक पर, तो क्या एंजेलो मैथ्यूज इस पूरे ओवर को यूटिलाइज कर पाएंगे? अशिता फर्नांडो की स्पीड काफ़ी अच्छी है, क्या उनकी स्पीड का फ़ायदा उठा पाएंगे एंजेलो मैथ्यूज या फिर विकेट चटकाएंगे यहाँ पर आशिता फर्नांडो? देखने वाली बात होगी। चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, स्ट्रीम को लाइक करिएगा। चलिए अगली गेंद इस बार, यहाँ पर पहली गेंद उन्नीसवें ओवर की, उन्नीसवां ओवर बहुत अहम होता है यहाँ पर। चलिए अगली गेंद अशिता फर्नांडो की, यॉर्कर गेंद थी, सीधे बल्ले से खेला जरूर है, गेंद जारी है डीप मिड विकेट दिशा में, एक रन तो मिल जाएगा और दूसरा रन भी लेने की कोशिश रहेगी। जी हाँ, एक ही रन, एक ही रन मिलेगा इस गेंद पर। ग्यारह गेंदे सैंतीस रन चाहिए जीतने के लिए और पहली गेंद ही सटीक यॉर्कर करने की कोशिश, तो लो फुल टॉस ये गेंद थी, मगर ताकत इतनी थी, गेंद पे स्पीड इतनी थी कि बल्ला जो है वो घूम ही गया था यहाँ पर। चलिए अब देखते हैं क्या होता है इस मुकाबले में। लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को। अभी भी यहाँ से ग्यारह गेंदों में यहाँ से सैंतीस रन चाहिए जीतने के लिए, यूँ कहें कि हर गेंद पर चौका लगाना पड़ेगा। चलिए अगली गेंद इस बार यहाँ पर अशिता फर्नांडो के ओवर की अगली गेंद, दूसरी गेंद स्ट्राइक पे है बेनी होवल। दो बड़े छक्के तो चाहिए होंगे इस ओवर में। पहली गेंद स्लोअर वन गेंद पुल कर दिया गेंद को, स्क्वायर लेग बाउंड्री की तरफ गेंद जा रही है, फील्डर से जस्ट ऊपर से गेंद निकल जाएगी। जी हाँ, स्लोअर बाउंसर गेंद थी, छह रन बटोरे इस गेंद पर बेनी होवेल ने। इकतीस रन चाहिए, इकतीस रन चाहिए जीतने के लिए यहाँ पर दस गेंदों के अंदर। तो शशांक भाई भी मुस्कुराते हुए इस मुकाबले को देखते हुए यहाँ पर काफी हद तक बढ़िया मुकाबला चल रहा है। दस गेंदे इकतीस रन, क्या बेनी होवल कर सकते हैं? क्या बेनी होवल इन चार गेंदों के अंदर क्या अपनी टीम का स्कोर जो है वो अट्ठारह रन और जोड़ सकते हैं, वो देखना होगा। सामने मौजूद है यहाँ पर अशिता फर्नांडो, स्लोअर बाउंसर की थी तो पनिशमेंट मिली थी, छक्का बटोरा है इस दूसरी दूसरी गेंद पर। जी हाँ, सामने मौजूद है बैनी होवल। ओवर की तीसरी गेंद फिर से यॉर्कर गेंद सीधे बल्ले से खेला जरूर है, एक रन तो मिल जाएगा, क्या दूसरा रन ले पाएंगे देखना होगा बैनी होवल। जी नहीं, एक ही रन मिलेगा। तीसरी गेंद पर सिंगल आता हुआ, तो अब चाहिए नौ गेंदे तीस रन, नौ गेंदे तीस रन चाहिए जीतने के लिए। अमूमन हमने देखा है पिछले सीजन में हमने देखा था कि एक ओवर में चौबीस तेईस रन चाहिए थे, वहां पर मैच टाई हो गया था। तो क्या ये कोलंबो स्टार वो काम कर सकती है? उस टाइम बल्लेबाज थे ईसुरु उड़ाना, जिन्होंने अच्छे खासे रन लगाए थे अपनी टीम के लिए आखिरी ओवर में। और यहाँ पर स्ट्राइक पे हैं एंजेलो मैथ्यूज, इकतीस गेंदों में इक्यावन रन बना रहे हैं, मगर अभी भी तीन गेंदें बची हैं, तीन गेंदें बची हैं आशिता फर्नांडो की यहाँ पर इस ओवर की। आप कम से कम दस रन चाहेंगे इस ओवर में, कम से कम दस रन चाहेंगे इन बची हुई तीन गेंदों के अंदर। अगर अब यहाँ पर चौदह आ जाए तो शायद बेटर रहेगा, चौदह आ जाए तो काफ़ी बेटर रहेगा इन तीन गेंदों के अंदर। चलिए अगली गेंद इस बार अशिता फर्नांडो की लो फुल टॉस ये गेंद थी, कलाई सारे खेल दिया मिड विकेट दिशा में, एक ही रन मिलेगा। जी हाँ, एक ही रन लिया है यहाँ पर, दूसरा रन भी ले रहे हैं, जी हाँ ले लेंगे, जी हाँ दूसरा रन भी ले लेंगे यहाँ पर। आठ गेंदे अट्ठाईस रन, दो गेंदें बची हैं इस ओवर की। इन दो गेंदों में दो छक्के लगवा दो प्राइवेट भाई, मजा आ जाएगा गेम में। यहाँ पर दो गेंदे, आठ गेंदें बची हैं, अट्ठाईस रन चाहिए आपको। चौका कंपलसरी है भाई, एक चौका तो लगाना ही पड़ेगा। दो गेंदों में दो चौके तो चाहिए होंगे, क्योंकि आखिरी ओवर में चाहेंगे कि बीस रन तो कम से कम हो। अगर चौबीस या छब्बीस रह गए तो फिर तो फिर आप भूल जाइए कि बहुत मुश्किल हो जाएगा आपके लिए। यहाँ पर एक्स्ट्रास देखिए इस ओवर में दिए नहीं गए हैं। अगर बात करें इस मुकाबले की तो अभी तक बढ़िया ओवर चल रहा है। इस ओवर में चार गेंदें हो गई हैं, पांचवी गेंद एंजेलो मैथ्यूज के फुलंत की गेंद इस बार रूम बनाया था, डीप पॉइंट की दिशा में खेला जरूर है, थोड़ी सी मिसफील्ड हुई है और दो रन और जुड़ते हुए खाते में यहाँ पर एंजेलो मैथ्यूज और कोलंबो स्टार्स के लिए सात गेंदे छब्बीस रन, सात गेंदों में चाहिए छब्बीस रन जीतने के लिए। यहाँ पर एंजेलो मैथ्यूज जो है वो जिद्दोजहद करते हुए अपनी टीम को किसी तरीके से आखिरी ओवर तक लेके लेके जाते हुए यहाँ पर जेम्स फुलर से थोड़ी सी मिसफील्ड हुई, वहाँ पर ड्यू बहुत गिर रही है, मगर अभी भी देखिए यार बहुत दूर है, दिल्ली बहुत दूर है। यहाँ पर आपको चाहिए कम से कम यहाँ पर छब्बीस रन, सात गेंदों में चाहिए छब्बीस रन जीतने के लिए, पच्चीस रन मैच को टाई करने के लिए। चलिए अगली गेंद इस बार आशिता फर्नांडो की ओवर, क्या बड़ा शॉट लगेगा इस गेंद पर, देखते हैं। चलिए अगली गेंद तैयार है एंजेलो मैथ्यूज, एक बार फिर से यॉर्कर ये गेंद है, कलाइयों के सहारे खेल दिया, डीप पॉइंट की दिशा में गेंद जा रही है बाउंड्री की तरफ, फील्डर ने डाइव लगाई, गेंद को रोका, बाउंड्री होगी। जी हाँ बाउंड्री हो गई है यहाँ पर, एक चौका लगता हुआ आखिरी ओवर में चाहिए बाईस रन जीतने के लिए, आखिरी ओवर में चाहिए बाईस रन जीतने के लिए यहाँ पर कोलंबो स्टार्स को। मुश्किल है, नामुमकिन नहीं है। आपको याद होगा आईपीएल में देखा था राहुल तेवतिया राशिद खान को वो कारनामा करते हुए, तो क्या यहाँ पर लंका प्रीमियर लीग में एंजेलो मैथ्यूज और बैनी होवल वो कारनामा कर सकते हैं? क्या बाईस रन लगा सकते हैं आखिरी छह गेंदों के अंदर? देखना होगा। चैनल को सब्सक्राइब करिएगा आप सब लोग, स्ट्रीम को लाइक करिएगा, जुड़ रहिएगा हमारे साथ इस मुकाबले में। आखिरी की छह गेंदें, रन चाहिए बाईस आपको।
इक्कीस रन बनाते तो मैच टाई हो जाएगा। बाईस रन के लिए आपको शुरुआत की दो गेंदों के अंदर ही आठ से नौ रन जोड़ने होंगे, क्योंकि यहाँ पर शुरुआत की दो गेंदें बहुत अहम रहेगी। उन दो गेंदों में आपको शुरुआत में ही दो चौके या फिर एक छक्का एक चौका बटोरना होगा, क्योंकि अगर शुरुआत के दो गेंदों में दस या आठ रन आते हैं तो प्रेशर जो है वो गेंदबाज के ऊपर होगा। यहाँ पर आखिरी ओवर में सब जेम्स फुलर ही करने आएंगे। तीन ओवर किए, सत्रह रन दिए, एक विकेट चटकाया है। बीसवां ओवर है, गेंद है गीली। यहाँ पर थोड़ी सी बात करते हुए अंपायर यहाँ पर गेंदबाज के तिसारा परेरा से गेंद काफ़ी गीली हो चुकी है, सूखी गेंद लेके आइए आखिरी ओवर के लिए, तो क्या अंपायर मानेंगे, क्या अंपायर मानेंगे यहाँ पर ये देखना होगा, क्योंकि आखिरी की छः गेंदें बची हैं। यहाँ पर बाईस रन चाहिए जीतने के लिए कोलंबो स्टार्स को, मगर दिक्कत यह है कि स्ट्राइक पे होंगे यहाँ पर आ, बैनी होवल। बैनी होवल को शुरुआत की पहली गेंद से ही आक्रामक शॉट खेलना होगा। जेम्स फुलर करने आएंगे गेंदबाजी यहाँ पर आखिरी ओवर की तैयारी कर लीजिएगा, क्या ये मैच सुपर डुपर हिट होगा? जी हाँ, गेंद लेकर अंपायर, जी हाँ गेंद को चेंज किया जा रहा है। जी हाँ, यहाँ पर गेंद को चेंज किया जा रहा है, थोड़ा सा सूखी गेंद, सूखी गेंद जो है वो दी जाएगी। अमूमन देखते नहीं है कि आखिरी छः गेंदों के लिए आप गेंद को चेंज कर दें यहाँ पर, तो गेंद यहाँ पर चेंज हो रही है। लगता है कि अब यहाँ पर थोड़ा सा अंपायर जो है गेंद को चेंज कर रहे हैं और अब सूखी गेंद, बिल्कुल बिल्कुल सूखी गेंद जो है वो दे दी गई है गेंदबाज को और बैनी यहाँ पर जेम्स फुलर को। तो आखिरी की छः गेंदें, इक्कीस रन चाहिए। शुरुआत की दो गेंदें बहुत अहम रहेगी, क्या शुरू की दो गेंदों में दो बड़े शॉट यहाँ पर लगा पाएंगे बल्लेबाज बैनी होवेल? मोमेंटम को शिफ्ट करने में इनका रोल बहुत अच्छा था। दो चौके, अब शुरुआत में चार चौके लगाए थे उस ओवर में, आज भी चार चौकों की ज़रूरत है भैया, चार चौकों की ही ज़रूरत है यहाँ पर शुरुआत की चार गेंदों के अंदर। बैनी होवेल है तैयार, जेम्स फुलर के ओवर की पहली गेंद सामने है बैनी होवेल। एक बार फिर से शुरू गेंद, पटकी हुई गेंद, पुल करा है गेंद हवा में है, फील्डर नीचे आते हुए यहाँ पर बैनी होवेल हो जाएंगे कैच आउट। यहाँ पर पहली गेंद पर विकेट मिलता हुआ जेम्स फुलर को, और यहाँ से कोलंबो स्टार की आशाएं जो है वो खत्म होती हुई एक सौ सत्तावन रन सात विकेट नुकसान पर, और आखिरी आठ विकेट नुकसान पर उन्नीस दशमलव एक गेंद हो चुकी है। और पहली गेंद पर ही और पटकी भी गेंद, स्लोअर बाउंसर ये गेंद थी, पुल किया था गेंद को और मिड विकेट दिशा में वहां पर फील्डर थे मौजूद शोएब मलिक, कैच पकड़ा जेम्स पर यहाँ पर बैनी होवल का और पहली गेंद पर आ गया है विकेट। दिक्कत की बात यह है कि अब नॉन स्ट्राइकर एंड पे मौजूद हैं बल्लेबाज यहाँ पर एंजेलो मैथ्यूज, नए बल्लेबाज आएंगे यहाँ पर। पांच गेंदों में चाहिए इक्कीस रन, पांच गेंदों में अब चाहिए इक्कीस रन जीतने के लिए। यहाँ से मुकाबला ऑलमोस्ट खत्म हो चुका है। अब नए बल्लेबाज आते हुए यहाँ पर स्ट्राइक पे है बल्लेबाज, अब नाम बताएंगे उनका आपका, क्योंकि पांच गेंदें बची हैं यहाँ पर।
स्ट्राइक पे मौजूद हम होंगे यहाँ पर नए बल्लेबाज Angelo Mathews non strike end पे खड़े होंगे यहाँ पर। अगर शायद एंजेलो मैथ्यूज स्ट्राइक पे होते तो शायद कुछ कारनामा हो सकता हो सकता था यहाँ पर, मगर अब थोड़ा सा मुश्किल हो गया है। चलिए चलते हैं ज़रा मुकाबले की तरफ, देखते हैं क्या होता है। यहाँ पर एक सौ सत्तावन रन आठ विकेट नुकसान पर स्कोर हो चुका है कोलंबो स्टार्स का, और अभी भी छः गेंदों में चाहिए बाईस रन, पाँच गेंदों में चाहिए बाईस रन जीतने के लिए। यहाँ पर माफ़ी चाहेंगे, बाईस रन चाहिए जीतने के लिए, और मुकाबला जो है वो हाथ से निकल गया है। मुकाबला जो है वो हाथ से निकल गया है यहाँ से कोलंबो स्टार के। अगर शुरुआत में शायद थोड़ा रन बनाए होते तो शायद यहाँ तक पहुँच जाते। जी हाँ, कसुन रजिता जो है वो बल्लेबाजी करने आए हैं। एंजेलो मैथ्यूज उनसे बात करते हुए क्या सिंगल मांगेंगे या फिर कहेंगे शॉट लगाइए? मेरे हिसाब से सिंगल मांग रहे होंगे कि सिंगल ले लीजिएगा, आ, मुझे आखिरी की चार गेंदें खेलने दीजिए, शायद कुछ कमाल हो जाए यहाँ पर। मगर दबाव दबाव डाल दिया जी, बिल्कुल दबाव डाल दिया था यहाँ पर जेम्स फुलर की गेंदबाजी ने, जिस तरीके से उन्होंने अठारहवां ओवर किया था। चलिए अगली गेंद इस बार कसुन रजिता को शॉर्ट पिच गेंद पुल कर दिया गेंद को, गेंद जा रही है डीप मिड विकेट दिशा में। यहाँ पर एक रन लेंगे कि दो रन लेंगे? जी हाँ, दो रन ले लिए, वाह, यहाँ पर दो रन ले लिए हैं इस गेंद पर जो है एंजेलो मैथ्यूज ने। दो नहीं, माफ करिए, एक ही रन लिया है शायद। जी हाँ, एक ही रन लिया है यहाँ पर एंजेलो मैथ्यूज ने, और स्कोर को जो है अब कंट्रोल में रखा है, अपने पास स्ट्राइक रखी है। यहाँ पर अच्छी सोच है एंजेलो मैथ्यूज को। चार गेंदे इक्कीस रन, तो यहाँ से आपको तीन नहीं चार बड़े शॉट चाहिए, चार चौके नहीं, आपको दो छक्के और दो चौके चाहिए मैच को टाई करने के लिए। अगर मैच को जीतना है तो तीन छक्के लगाने होंगे। चलिए अगली गेंद फुलर के इस ओवर की अगली गेंद पटकी हुई गेंद, ऑफ स्टंप करते गेंद थी, खेलने गए, पुल लगाने गए, गेंद हवा में गई है छह रन के लिए। यहाँ पर छक्का जड़ दिया है तीसरी गेंद पर। यहाँ पर ये क्या हुआ, ऐसा लगा कि शायद गेंद हवा में रह जाएगी, मगर ताकत इतनी थी बल्ले के ऊपरी हिस्से में गेंद लगने के बावजूद भी यहाँ पर गेंदबाज के दिशा में, लॉन्ग ऑफ की दिशा में जो है छक्का बटोर लिया। तो पहली गेंद तीसरी गेंद पर आया छक्का, स्कोर पहुंचता हुआ धीरे धीरे आगे की तरफ। तीन गेंदे पंद्रह रन चाहिए जीतने के लिए। क्या एक और छक्का लगा सकते हैं, देखना होगा। यहाँ पर तीन गेंदों में चाहिए पंद्रह रन जीतने के लिए। यहाँ पर एंजेलो मैथ्यूज ने जड़ दिया है छक्का। तीन गेंदे चाहिए पंद्रह रन। यहाँ पर जेम्स फुलर कर रहे हैं गेंदबाजी, सामने मौजूद है एंजेलो मैथ्यूज। दूसरी चौथी गेंद इस ओवर की फिर से पटकी हुई गेंद, पुल कर दिया गेंद को, गेंद हवा में है, एक और छक्का लीजिए। दो बैक टू बैक छक्के यहाँ पर एंजेलो मैथ्यूज के बल्ले से। दो गेंदों में चाहिए अब सिर्फ नौ रन, दो गेंदों में चाहिए नौ रन। शॉर्ट पिच गेंदबाजी, एंजेलो मैथ्यूज का पुल, और यहाँ पर नौ रन नौ रन चाहिए अब दो गेंदों में। क्या यहाँ से बड़ा शॉट लगा पाएंगे, देखना होगा। लाइक कर दीजिएगा आप सब लोग, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को। अगर एक और छक्का लगा देते हैं तो यहाँ पर आखिरी गेंद में रह जाएंगे सिर्फ तीन रन। दो रन लेके भी आप टाई कर सकते हैं मुकाबले को। देखते हैं क्या करेंगे। आखिरी की दो गेंदे, दो गेंदों में चाहिए नौ रन। आपको एक छक्का चाहिए होगा यहाँ पर, या तो एक चौका जरूर बटोरना होगा। इस गेंद पर आपको एक चौका जरूर बटोरना होगा। तो क्या एंजेलो मैथ्यूज कमाल कर पाएंगे?
जेम्स फुलर की दो गेंद में दो, दो छक्के लगा चुके हैं यहाँ पर। अगली गेंद जेम्स फुलर के ओवर की, यहाँ पर पांचवी गेंद सामने है एंजिलो मैथ्यूज, गेंदबाजी करे फुलर, एक बार फिर से यॉर्कर गेंद थी, सीधे बल्ले से खेल दिया गेंद को, गेंद जा रही है डीप मिड विकेट दिशा में, मिसफील्ड हुई जरूर है यहाँ पर, दो रन तो मिलने चाहिए। जी हाँ, यहाँ से दो रन मिल जाएंगे। आखिरी गेंद पर चाहिए छह रन मैच को टाई करने के लिए, आखिरी गेंद पर चाहिए छक्का यहाँ पर मैच को टाई करने के लिए, क्योंकि अब चाहिए एक गेंद पर सात रन, एक गेंद पर चाहिए सात रन जीतने के लिए, यहाँ को जीतने के लिए यहाँ पर एक गेंद पर सात रन तो बनता नहीं है। अगर छक्का लगा देंगे तो टाई देखने को मिल जाएगा। अभी तो टाई नहीं हुआ है लंका प्रीमियर लीग में, तो क्या ये मुकाबला टाई हो सकता है क्या? क्या एंजेलो मैथ्यूज दो गेंदों में दो छक्के लगाए थे जेम्स फुलर की गेंदबाजी के ऊपर, तो क्या एक छक्का जड़ सकते हैं क्या? यहाँ पर एक बार बाउंड्री भी शायद चेक की जा रही है। जी हाँ जी, बाउंड्री तो नहीं है क्योंकि फील्डर ने बहुत जल्दी से गेंद को अंदर तो ढकेला था। जहां पर देखते हैं क्या होता है। यहाँ पर सामने मौजूद है बल्लेबाज एंजिलो मैथ्यूज, बाउंड्रीज चेक की जा रही है। एक बार अब प्लेयर देख रहा है कि पैर लगा जरूर था बाउंड्री पे, मगर अमूमन तौर चौका नहीं होना चाहिए, दो रन मिलने चाहिए। यहाँ पर अंपायर चेक जरूर कर रहे हैं, चेक जरूर कर रहे हैं कि पैर जब लगा है बाउंड्री पे तो गेंद जो है वो बिल्कुल अंदर थी और बिल्कुल यहाँ पर दो रन मिलेंगे। आखिरी की गेंद बची हुई है, एक गेंद चाहिए सात रन जीतने के लिए, छक्का लगा देंगे तो मैच टाई हो जाएगा। अगली गेंद एक बार फिर से रुक गए हैं, रुक गए हैं यहाँ पर, रुक गए हैं और यहाँ पर एंजेलो मैथ्यूज गेंदबाज भी गिर गए हैं। यहाँ पर शायद कुछ बता रहे थे कि सामने कुछ आ गया है, उनका रुमाल शायद गिर गया था वहां पर। जी हाँ, वहां पर शायद इशारा किया, आ, बताया वहां पर जेम्स फुलर भी डिसबैलेंस हो गए थे यहाँ पर। तो क्या हुआ, क्या हुआ, शायद आ, कुछ प्रॉब्लम थी वहाँ पर, सामने कुछ गिरा था, इस वजह से शायद यहाँ पर रुक गए एंजेलो मैथ्यूज। तो यहाँ से अभी भी कुछ हो सकता है क्या कि ये मैच टाई हो सकता है, क्योंकि एक गेंद पर चाहिए सात रन जीतने के लिए, एक गेंद पर सात रन के लिए आपको वाइड कराना होगा। क्या जेम्स फुलर वाइड गेंदबाजी कर पाएंगे? क्या यहाँ से वाइड गेंदबाजी कर पाएंगे? देखना होगा, क्योंकि सात रन बनते नहीं, अगर छक्का लगाएंगे तभी ड्रॉ होगा। यहाँ पर आपको क्या एक पाँच रन, पाँच रन एक्स्ट्रा मिल सकते हैं क्या, देखना होगा। चलिए अगली गेंद इस बार आखिरी गेंद इस मुकाबले के सामने एंजेलो मैथ्यूज पटकी हुई गेंद पुल करा है, गेंद नहीं जाएगी बाउंड्री के बाहर, क्योंकि यहां से सिर्फ मिलेगा एक रन और छह पांच रन से इस मुकाबले को जीत गई है, पांच रन से इस मुकाबले को जीत गई है यहां पर जाफना किंग्स। मैच होता हुआ समाप्त। यहां पर आखिरी गेंद पर छह रन चाहिए थे, सात रन चाहिए थे, मगर आया सिर्फ सिंगल। तो यहां पर कहीं ना कहीं कोलंबो स्टार को मिल गई एक और हार और मुकाबला हो गया है फिनिश। यहां पर जाफना किंग्स इस मुकाबले को जीत गई है, बिल्कुल जी जीत गई है इस मुकाबले को टोटल पांच रन से। जी हाँ, पाँच रन से इस मुकाबले को जीत गई है जाफना किंग्स। मैच हो गया है खत्म यहाँ पर। अगर बात करें एंजेलो मैथ्यूज की तो अड़तीस गेंदों में चौहत्तर रन बनाए, आठ चौके, तीन छक्के लगाए। ये पारी जो है जिस जो उन्होंने अपनी जो पारी की जो है तेज़ी प्रदान की थी, शायद पहले करते, शायद स्टार्ट से ही करते तो शायद बेटर रहता। यहाँ से अब मुकाबला समाप्त हो चुका है और यहाँ पर जाफना किंग्स जाफना किंग्स पाँच रन से इस मुकाबले जीत चुकी है। हमारी टीम भी जाफना किंग्स थी और जाफना किंग्स को सपोर्ट कर रहे थे और जाफना किंग्स ही जीती है इस मुकाबले को। रोमांचक मैच हुआ मगर आखिरी के कुछ ओवर में हुआ और शायद पहले कोलंबो अच्छा खेला तो शायद कुछ कमाल हो जाता, मगर यहाँ पर हार मिल गई है, हार मिल चुकी है। मैच का सूरत हाल ये था कि टॉस जीता था आज कोलंबो स्टार्स की टीम ने, पहले गेंदबाजी करना निर्णय लिया। जाफना किंग्स ने 20 ओवर बनाए, एक सौ अठहत्तर रन, पाँच विकेट नुकसान पर। कोलंबो स्टार बीस ओवर में एक सौ तिहत्तर रन बना पाई, आठ विकेट नुकसान पर। जाफना किंग्स पाँच रन से इस मुकाबले जीत चुकी है। अब लेते हैं आप सबसे विदा, मिलेंगे आपसे अगली स्ट्रीम पे। आप प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, स्ट्रीम को लाइक कर दीजिएगा यहाँ पर। और यहाँ पर यहाँ पर जो है आ, कल जो है वो जुड़ेंगे आप सबके साथ बिग बैश प्रीमियर लीग में। तो ये क्या बिग बैश मैं बिग बैश लीग में जुड़ेंगे आप सबके साथ। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, स्ट्रीम को लाइक करिएगा और जुड़ रहिएगा हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live हिंदी के लिए। यहाँ पर चलिए चलते हैं ज़रा, अब लेते हैं विदा आप सबसे। <laughs> ओ भाई साहब बहुत गुस्सा, बहुत गुस्सा प्राइवेट भाई, बहुत गुस्सा है आज। चलिए यहाँ से लेंगे छोटा छोटा सा प्राइवेट भाई का मैसेज देख के हंसी आ गई यार। चलिए लेंगे छोटा सा, अब विदा लेते हैं आप सब लोगों से यार। ग्यारह बज रहे हैं, अब खाना वाना खाएंगे, अब फिर उसके बाद जो है सोएंगे। तो मिलते हैं आपसे अगली स्ट्रीम पे। अभी के लिए गुड नाइट, शब्बा खैर, जय हिंद, जय भारत। मिलेंगे आपसे कल दोपहर बिग बैश लीग में। तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, एंजॉय करिए इस मुकाबले को। सभी भाई को गुड नाइट, शब्बा खैर, जय हिंद, जय भारत। मिलेंगे आपसे अगले स्ट्रीम में।